अलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग मेरा नाव मैस वासकर है आज की जो बेसिकली क्लास होगी इस क्लास में राश्ट्री जो आयोग है नेशनल कमिशन्स हैं आपके सिलेवस में कई सारे कमिशन लिखे वे हैं उनके बारे में लोग डिसकस करने वाले क्लास थोड़ी सी लंबी ह होगी कोशिस यह करेंगे कि सारे कमिशन एक साथ कर लिए जाएं और आप लोगों को एक अच्छा कंटेंट अविलेबल हो जाए मैरा अथन क्लास का यह मतलब नहीं होगा कि आपको इसमें सोट में से करवा दिया जाएगा या हर एक चीज को जो कंस्टिटूशन में लिखी लिए है हर एक चीज को अपन डिसकस करेंगे यहां पर पर्टिक्लर आर्टिकल क्या कहते हैं अंदर क्या लिखा हुआ है अदर पेक्च्ट्वल टिटेल जो अपन कवर कर सकते वो सारी करेंगे आप लोग हैडिंग डालेंगे रास्ट्री आयोग नेशनल किया आयोग भी हे सबसे पहले वह आयोग देखेंगे जिनका उलेक समीदान में किया हुआ है उनको constitutional समीदानीक आयोग बोला जाता है कुछ आयोग ऐसे जिनका समीदान में उलेक नहीं किया और समय के साब से जब जैसे से समय निकला संसद कुछ कानून बनाए बनाने के बाद में कुछ आयोग बना दिये गए एक आयोग आपके सिलेबस में एसा भी है नीति आयोग इसका ना संसद ने इसके लिए करना धान मंतरी जी ने घोशना करी और एक कार्य आदेश से एक्जेकेटिव ओडर से कमिशन बना दिया जिसका नाम नीति आयोग है तो सबसे पहले अपन सिलेबस को देख लेते हैं कि कौन-कौन चायोग बेसिकली अपन को यहां पर चर्चा करनी है इनको अपन तीन बागों में डिवाइड गर के देखने वाले हैं यहां पर देखेंगे सम्मेधानिक आयोग इट मींस कंस्टिट्यूशनल कमिशन सम्मेधानिक आयोग में दो आयोग अभी अपने को बात करनी है एक इलेक्शन कमिशन की केंद्रिय चुनाव आयोग की केंद्रिय चुनाव आयोग अलंकि सविधान में केंद्रिय चुनाव आयोग जैसा कोई सब्सक्राइड लिखावा केवं चुनाव आयोग वहां पेंवर्ड मेंसिन किया इसकी बात अपना आगे करनेवाले और एक आयोग पढ़ेंगे अपन C.H.G. इन्ट्र का महालेखा परिक्शक तो ए कंप्ट्रोलर जांग तो आप केवल शेलेबस के साब से लिखेंगे कुछ आयोग ऐसे हैं जो इस्टेचुएट्री है जिसको आप साम विधीक लिख सकते हैं ता मतलब यह जो कमिशन है इस्टेचुएट्री है इसमें विधी वर्ड आ रहा है इसका मतलब विधी के दुवाराये बनायें विधी-भारत में बनाने का काम औभी सी बात है संसद में कानून बनाया और फिर कुछ आयोग बना दिये इसमें शया आयोग अपने स्थारकत आयोग लगा हुए है सबसे पहले बात करेंगे सतर्कता योग की एक अर्क तायोग अब यह सतर्कता योग लिख रहें कि यह आयोग इसको लिख लेंगे आप सेंट्रल विजलेंस कमिशन इसके बाद में जो सेकेंड कमिशन अपने पढ़ने वाले को पढ़ेंगे केंद्र ये सूचना योग इसको बोलते है सेंट्रल इन्फोर्मेशन कमिशन उसके अलावा थर्ड जो कमिशन पढ़ेंगे रास्ट्री मानवा दिका रहा होग रास्ट्री मानवा दिका रहा होग इसको आप नेशनल वुमन राइट कमिशन लिख सकते है अन्तीम पढ़ेंगे लोगपाल आप इसको नोगपाल को लिख सकते हैं इसका मतलब पहली केटेगरी समयदानिक हुई दूसरी केटेगरी साम भी दीक हुई एक बीच की केटेगरी और अपन कर लगते हैं और उसका नाम अपन लिखेंगे जो कारियकारियादेश से इसको फोर्म किया गया है एक आयोग लिखेंगे जो कारियकारियादेश से बना है कारियकारियादेश से एक्जेकेटिव ओडर कारियकारियादेश एक्जेकेटिव ओडर से कौन सा बना हुआ है नित्ति आयोग नित्ति कमिशन योग ता मतलब केंद्रिय चुनाव योग, किये जी, नित्ति आयोग, चेंट्रल विजिलियन्स कमिशन, चेंट्रल इंफर्मिशन कमिशन, नेशनल हुमन राइट कमिशन एर लोगपाल पुल मिला के आपके सिलेवस में साथ आयोग लिखेवे हैं राज्य वाले आयोग अपने ओलेडी फिनिस कर लिया तो ये साथ आयोग वन बाई वन करके अपने एक एक पर डिसकस करेंगे साथ कमीशन अपने सबसे पहला जो आयोग देखेंगे उस आयोग का नाम होगा इलेक्षन कमिशन या फिर निर्वाचन आयोग या फिर केंद्रिय निर्वाचन आयोग बहुत विस्तार से कई बातों को डिसकस करना है कि आप आए दिन न्यूजपेपर में पढ़ते रहते हैं भारत में कितनी प्रावदान है कि अचार सहीता वर्ड आप बार बार देखते हैं नेशनल पार्टी को अगर नेशनल पार्टी का स्टेटस चाहिए उसके लिए क्या करते हैं जो उनको पूरी करनी होती है साथ इसाथ में कुछ और बाते भी यहां पर देखेंगे परीशीमन आयों क्या होता है कई सारे डाइमेंशन आपके इस टॉपिक से कलीर होने ही वाले हैं एक आध फेक्च्वल डिटेल ऐसी होती है कि वर्तमान में अध्धिक्स कौन है अब यह क्लास चूंकि लंबी चलने वाली एक लास तो हमेशा रहने वाली यूटूब पे उस एक फेक्ट से में बच्चों का की वर्तमान वाले से की वर्तमान में यह आपन वैसे तो डिसकस कर लेंगे पर वो क्योंकि बदलता रहता है इसलिए इस पे वह जदा करनेक जोड़ तनी रहेगी सबसे पहले आप है पहले तो यहीं पर वर्ड आपको क्लियर कर लेना कि भारत के सम्मिधान में केंद्र ये निर्वाचनायोग सब्द नहीं लिखा हुआ है तो इसको अभी क्लियर करने के लिए आप लिखेंगे सम्मिधान में केवल निर्वाचनायोग लिखा हुआ है क्या पता आपकी परीक्षा में साब पूछ ले केंद्री निर्वाचनायोग के लिए भारत के सम्मिधान में कौन सा सब्द यूज किया गया है केंद्री निर्वाचनायोग केवल निर्वाचनायोग रास्ट्रे निर्वाचनायोग इन में से कोई नहीं यह जो जो मैं कोशिन बोल रहा हूँ आपको करना यह है इन कोशिन्स को भी साथ में नोट डाउन कर लेना है लिखेंगे तो उससे थोड़ा सा समय ज्यादा लगेगा इसलिए आप इन कोशिन्स को लिख लीजिए कोशिन क्या बनेगा केंद्री निर्वाचनायोग के लिए भारत के सम्मिधान में किस सब्द का उले क्या गया है ए लेवल निर्वाचन कमिशन या इस परकार का कुछ चोथा उप्षन आप पहली बात आपको यही कलीर करने की सम्मिधान में जो चुनाव आयोग अपन पढ़ने वाले हैं इसके लिए सम्मिधान में निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमिशन वर्ड इस मेंशन इन ठीकैन अर्ड परतॉ प्राण हैं इन कर में अर्दिटुिए हैं यहा हैं अर्ड ज एंसी स्वेशन फिर्ब्ह एं उखल अर्ड इन इलेक्शन इसका मतलब only election commission word mention किया गया है instead of central election commission एक यह word कामका है इसलिए इस पर ज्यादा फोकुस कर रहे है ठीक है अब इस वाले topic में चुनाव आयोग पन पढ़ रहे हैं तो इसमें से अपने क्या-क्या क्लियर होगा अभी आप यह लिखने की जूरुत नहीं है देखिए जनरली कोई आयोग पढ़ते हैं तो अपने यह पढ़ सकते हैं इनका गठन कब हुआ कि उसके बाद में कि इसमें सदस्य संक्या कितनी होती है कि इसके बाद में न्यूक्ति कैसे होती है है उसके बाद में सपत कैसे होती है इसके बाद में कारी जकृत होता है कि पुनन न्यूक्ति होती है नहीं होती है इसके बाद में इसके कार ये क्या क्या होते हैं और कुछ अन्य डिटेल अन्य एक्ट इट मिन्स कंपोजिशन नंबर अपॉइंटमेंट ओथ तर्म ओफ ओफिस अर्य अपॉइंटमेंट फंक्शन इंड अधर फेक्चुल डिटेल कोई भी आयोग पढ़ते हैं तो ये सारी ब सबसे पहले देखने साथ इसका गठन की स्तारीक को हुआ इसमें सदस्य कितने हो सकते हैं न्युक्ति किसके द्वारा कि जाती है क्या होते हैं और अधर फेक्ट लिटेल में देखनी है इतने से फिर एक स्लाइड में चुनावाय पूरा हो जाएगा और इक्जामिनर से अच्छे बन जाएंगे अगर यह सारी चीजह आप अलग डाइमेंशन में पढ़के चलते हैं तो इसलिए इनका वर्डिंग नहीं डालके अपन एक एक चीज यह वाली डिसकस करने वाले एक अलग फॉर्मेट में आपको पढ़ाने वाला हूं उसको आपको फोलो करना है सब से पहले बात कर लेते हैं इसके गठन की या फिर सबसे पहले से बात कर समीधान में क्या status लिखा हुः है election Commission का समयधान में status क्या है What is status in constitution समीधान में長 में क्या है जैसा कि आप लोग जानते हैं समीधान में अभरीजिनले अपना constitution बना मूल रूप से जम समिधान बना कुछ समय राज्य चुनावायोग तो था नहीं यह मैंने लास्ट क्लास में आपको पढ़ाया क्योंकि वो पंचायती राज के बाद में स्थितों में आये राज्य में लोकल बोडीज के चुनाव करवाने इसका मतलब अपने कंस्टिटुशन में केवल एक आयोग का उलेख था मूल समिधान में उसका नाम क्या है केंद्रिय चुनाव आयोग मैं यह वर्ड तो बार-बार में वर्ड यूज करूंगा केंद्रिय चुनाव आयोग पर इधर राज्यों के लिए है कि कि अंदर के लिए चुनाव आयोग है इसके लिए आपको पार्ट याद करना भाग और अनुछेद यह बहुत हल्की सी एक फेक्ट्वल डिटेल है ताकि यह आपके दिमार्ग में रहेगे तो कई सारी चीज़े आपके कलीर होती चलेंगे ठीक आपको यह द्यान रखना की आर्टिकल वाइज अगर कई चीज़े लेकर चलते हैं तो कई सारी चीज़े आपको और आपके डाइमेंशन कलीर हो जाते हैं को सबसे पहले तो आपके दिमार्ग में यह क्लीर करके सब आर्टिकल वाइज देख लें तो ज्यादा ठीक रहेगा और अगर आर्टिकल वाइज आप नहीं भी देखना चाहें और आपको लगता है कि नहीं ऐसे सिधा भी ठीक है तो सिधा भी मैं आपको बता देता हूं वह तो बेसिकली आप याद रखेंगे कि 324 से लगा के 329 तक अलंग की एक अनुचे है जो सारी बात कह देता है वो 324 है सारी बात यहीं पर लिखी हुई है पर हां यहां से यहां तक आप देख सकते हैं और राज्य के लिए अगर देखना चाहें तो 243 क और जेड़ के पार्ट की बात करें तो पार्ट 15 है इधर भाग नो और नो क्या यहां पर लिखा हुआ है यह वाली तो बेसिक बात आप लोगों को पता भी है यह तो वाइस का सम्मिधान में स्टेटस क्या लिखावा है कि साब सम्मिधान में कहां पर लेकिया गया तो मैं थलका सा आपको आईडिया रखे लेना है कि 24-329 तक अनुछेद और चेट के लिए जो प्रोविजन है वो 243 के से जैड नोट्स आप साथ में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं नहीं लिखना चाहें तो जैसे राज्या आयों कि काई की आपको पीडिएम अविलेबल करवा है वैसे इसके आपको फूर्प टेलीज्व्ब्राम पर अविद्विल करवा दूगाा अब अरां से इसको सुन सकते हैं जैज से खुदके ऊचि tiger अब बात करते हैं कि इसकी गठन की गठन को समझने से पहले आपको दो बाते ज़ूर समझ लेनी है कि आहरत का जो समिधान है वो 26 नवंबर नाइनटी फॉर्टीनाइन सबीस नवंबर निसो उन्चास को कम्प्लीट तयार हो गया था और चाते तो उसी दिन लागू करत सकते थे उसको पर आपने इधियास में पढ़ा उक साब रावी नदी के तठ पर 26 जनवरी 1930 को तिरंगा घंडा फेराया और उस दिन के एधियासिक महत्व को हमेशा जिन्दा रखने के लिए 29 नवंबर उन्चास को समिधान लागू नहीं करके अगली डेट को 26 जनवरी को लागू किया पर कुछ अनुचेद इतने महत्व पूर्ण थे जिनको लागू उसी दिन करना जरूरी था अपना जो समिधान आन्सिक रूप से कब लागू आ कि डेट इसलिए बता रहा हूं इसे एक चीज आपके समझ में अने वाली है आन्सिक रूप से भारत का समिधान 26 नवंबर पूर्ण समिधान को लागू हो गया कि आप ध्यान रखेंगे भारत का समिधान पार्चियली आन्सिक रूप से मतलब कुछ अनुचेद कुछ का मतलब 16 जो अनुचेद हो इसी दिन लागू कर दिये गए कि बहुत जरूरी नुचेद थे वो लागू करना था वेट नहीं कर सकते थे देश जो समिधान है इसको पूर्ण समिधाना बोल सकते पूर्ण समिधान है वो 20 जनवरी 1950 को लागू किया गया ठीक यह बात डिसकस यहां पर क्योंकि यह जो 16 अनुचेद लागू करें आप अगर देखना चाहें जिसमें आप देखेंगे कि अनुचेद 5 अनुचेद 6 अनुचेद 7 अनुचेद 8 अनुचेद 9 अनुचेद 6E 60 अनुचेद 3 flexible अंनुचेद 367 अनुचेद 379 अनुचेद 851 अनुचे değ90 में 333 में और एक खुद अनुछेद 304 में 304 में वे नम्मर का जो अनुछेद कुछ आर्टिकल के बारे में बात बताता है कि कौन अनुछेद किस दिन कैसे परवर्थ होंगे इसकी बात अपने किसी और क्लास में करेंगे जब आर्टिकल वाइस क्लास करेंगे तब इसमें मैंने एक अनुछेद का नाव बोला है वह उनुछेद है 324 और पीछे मैंने आपको बताया 324 का जो उनुछेद ऑफ शारी बात बता देता है किसके बारे में केंद्रち ये चुनावायों के बारे में इसका मतलब 324 का अनुछेद बहुत ज्यादा महतों पूर्ण है चुनावायों के लिए 324 का अनुछेद कीस दिन लागू हो गया 26 नॉबर 1949 को इन फ्यूचर कोशन आजाए कि चुनावायों का अनुछेद जो है वो आनसिक समिधान में ही लागू हो गया था जब आनसिक समिधान लागू हो गया उसी समय 324 का अनुछेद लागू हो गया यह बात सही है जैसे अनुछेद लागू हो गया और यह चुनावायों के गठन की बात कहता है अब चुनावायों का गठन कर दो तुकि चुनावायों का गठन करना इतना बड़ा इसका इस्ट्रेक्चर तयार करना अपोइंडमेंट करना थोड़ा सा टाइम तो लेता ही है ये बात तो 26 नवूंबर की है के बाद में 26 दिसंबर आया और 26 जनवरी दो महिने से एक दिन पहले इन्होंने 50 से 60 दिन के बीच में पुनावायों के गठन का काम कर लिया है ये मान की चलिए और डेट आई अगली 27 दिसंबर छोड़ दीजिए 26 जनवरी को तो समीधा लागो ना उससे ठीक एक दिन पहले द देट थी 25 जनवरी है क्या आप याद रखेंगे 30 जनवरी 1950 को कि तुनावायों का गठन किया गया कि वाचनायों कि दें तो ज्यादा ठीक रहेगा कि वाचनायों का क्या हुआ हुआ है इसका मतलब 25 जनवरी की डेट भी इंपोर्टेंट है और 1950 की डेट भी इंपोर्टेंट है अब 20 जनवरी को बारत में गंतंतर दिवस मनाय जाता है और 25 जनवरी को क्योंकि निर्वाचन आयोग जुनाव आयोग बना है बहुत पावर्फूल इंस्टिटूशन है लोक तंतर का एक आधार है इसलिए 25 जनवरी को राष्ट ये मतदाता दिवस मनाय जाता है 25 जनवरी को चलिबरेट नशनल वोतर दे द्युक्त जनवरी को मनाय जाता है उन्नी सो पाचास का दिन भी तो बहुत महतोव पून है यहां पर मनाय यह है जो 90-50 यह टोल फ्री नंबर है अगो फ्री नंबर आप हिंदी में लिख सके हैं और फ्री नंबर तोलफ्री नंबर किसका है चुनाव आयोक का मतलब आप 1950 अपने फोन में डायल करते हैं तो आपको इलेक्शन को लेकर भोग सारी बाते चुनाव को लेकर भोग सारी बाते आपको पता लग जाती है तो आपके इलेक्शन का चुनाव का स्टेटिस क्या है आपका इलेक्टोरल रोल के बारे में स्टेटिस क्या है परदाता सूचियों के बारे में स्टेटिस क्या है और जो आपको अन्य सूच नाए चाहिए वो इस आप यहां पे ले सकते है तो 1950 का आपको महत्तवय पता लगी अब जो बात करनी है अपन को यह चुनावायोग की डेट की बरे में अब बात करनी आर्टिकल वाइज चूंकि अभी तक आपने देख लिया एक साथ यह अपना सिलेबस है इसमें अपन को चुनावायोग पढ़ना है चुनावायोग मुख्य रूप से आपको दो इस्तर पर केंदर इस्तर पर राज्य के इस्तर पर इंदर इस्तर पर अपन जो चुनावायोग देखेंगे उस वह तीन सो चौविस के अनुछे से शुरू है इसका मतलब क्यों ना अनुछे 324 ही पल दिया जाए अब बात करेंगे आर्टिकल पर कि देखेंगे बेसिकली अनुछे 324 क्या बताता है इसमें मुख के रूप से 6 सब क्लोज है यह आप लिख सकते हूँ है सेक्षन ऐसा लिख सकते है इसका मतलब अनुछे 324 को 6 वागों में विवाजित किया है समिधान ने भी एक कर रखा है मूल समिधान से अपन देख रहे चीजों कि छेजे लिखी वी है 324 एक लिखा हुआ है फिर दो लिखा हुआ है फिर तीन से करके 6 चीजे लिखी है 324 एक पहले ही अनुछेद कार ये बता देता है जब चुनाव जब भी होंगे इसमें चार चुनाव का उले किया गया है रास्ट पती उप्रास्ट पती धंटल इलेक्षन का कारिये कंट्रोल का कारिये ये चुनावायों करेगा ये बात 324 में लिखी हुई देखते है 324 का अपन ख्लोज 1 पकड़ते ने शे बते हैं और बात करते हैं कि 321 क्या कहता है कि 321 3バते बताता आपको कि 324 एग 3 बाते बताताइ पहली बात क्या बताता है पहली बात इविए बताते संब जोभी चुनाव होङे जो भी एलेक्शन होगे उसमें निर्देशन का कारिये, दूसरा प्रेवेक्षन का कारिये और तीसरा नियंतर्ण का कारिये चुनावायो करेगा, अभी में हुब हुए एक आर्टिकल भी आपको दिखा दूगा, चाकि लिक कताब क्या यह नहीं, पहली बात लिखी गई है, इसको अगर इंग्लिश में लिख सकते ताकि याद रिजे CDS, इन्दी में लिखते, तो चुनावाँ में रिदेशन, कोमा नियंतर्ण, कोमा प्रेवेक्षन, आजकल एक्जाम जिस परकार से हो रहे हैं, ये वर्ड भी बहुत में तो पूर्ण होते हैं, कि क्या सब्दों का उलेक वहाँ पे है, दिदेशन, नियंतर्ण, एंद प्रेवेक्षन, इसमें कंट्रोल होगा, डाइरेक्षन होगा, एंद सुपरिटेंडेंडेंस होगा, ये तीन कामों का उलेक की आगया है, कि चुनाव आयोग, देकि शुरुआत में कुछ चीजे आपको बिखरी सी लगेंगी, दिरे दिरे जैसे से क्लास बढ़ेगे आगे, ये चीजे सारी एक साथ जूड़ती चली जाएंगी, और एक सांदार कंटेंड आक पास प्यार हो ज होगा, देकि कितने सर्प्राइजिंग ली बात है, पहले ये अनुछेद की पहली बात में इसके कार ये लिख दिये, अभी अपने तो कभी दिमाग लगाए ही नहीं, चुनावाए के कार ये बाद में लिखे जाएंगे, पहले गठन लिखा जाएगा, पहले में इकार ये पता दिया कि ये काम करेगा चुनावायोग, 124-1 की दूसरी बात ये लिख दी कि कि किस किस के चुनाव में एकार ये करेंगे, तो चार चुनाव के नाम लिख दिये, संसद के सदस्यों के चुनाव, राज्यों के विधानमंडली के सदस्यों के चुनाव, राष्ट पती के के चुनाव और उप्राश्पति के चुनाव? तो कोशन पूछा जाए कि कितने चुनाव को वहां पर उल्ले किया ऊप? च्यार प्रकार के यलक्शन की वहां पर ऊख न ग्या आगै? यह बात भी हाव ध्यान रखेंगे. कौन से चुनाव की बात करते हैं यह? एक करते संसंस्द सद्धस्यों की चुनाओ एक करते राज्य विधान मंडल के चुनाओ एक बात करते राष्ट पति के चुनाओ और उपराष्ट पति के चुनाओ एक तुनाव योग दोनाव में निदेशन नियेंतर्ण और परवेक्षण के कारिये करेंगे किसके चुनाव में तनसत के सदस्य है जहां एम्याएं फियाद मन्दल में विदान सबावर विदान परीसे की सदस्य जाएंगे पराष्ट्ट पती के द्वारा bilang कि द्वारा और कितने परकार के दारेक्सन का का रिए एंड कंटरोल का का रिए यहां तक बात आपके समझ में आ गई होगी कि और इंडरेस्टिंग बात क्या लिखी गई यह बहुत महतुपन बात है जिसको जनली एपनी स्कीप कर देते हैं जब मूल समिधान बना तो वहां पर एक लाइन ओर लिख दी कि जब भी चुनाव होंगे एक चुनाव न्याया धीकरण का गठन होगा यह क्या चीज आ गई इसका मतलब यह था कि अगर चुनाव में लेकर कोई भी गड़बड़ी कोई भी संभाव न होती है या इस परकार की कि चुनाव में कुछ समझें आती है उसके लिए इलेक्षन ट्रिबूनल एक बनाया जाएगा चुनाव न्याया धीकरण बनाया जाएगा कि इस पूछलिया जाए कि चुनाव आयोका प्रावदान की सनुचहद में तो अनुच्छे 324 बता देंगे ऐसा को पूछलिया संसोधन उसमें से पहले चुनाव नियायाधी कर्म का उले किया गया था नियायाधी कर्म क्लियर पर अब नहीं है इसका मतलब कोशन जैसा पूछा जाए कि संसोधन के बाद में चुनाव नियायधी कर्म को हटा दिया गया उनिश्वा संसोधन 1966 के द्वारा इट मीन्स हाद आपके पास वहा आगई तका आपके पास वह अगई है ने आगे इसका मिन्स ऑन जैसा ड्र। यह बात कता तीनसोचोवीस एक कितनी होगी निउक्ती कैसी होगी सारी बाते के करके आएंगी पर तीनसोचोवीस में तीनसोचोवीस का अगर आर्टिकल देखेंगे तो यह बात वहापे आपको मिलेंगी यह बात वहापे मेंसन की मिलेंगी वहापे लिखावा मिलेगा क्या क क्याश सबसे पहले तरफ करें इमगते ही लिखिवी है उसके बाद में चार बाते यह लिखी गई एक बात यह कैसे होगी 324-2 में और ये question बना सकता एक्जाम में अब लिखेंगे 324-2 फिरम आपको complete 324 का मूल समिधान में क्या लिखावा वो और आपको दिखा दूगा 324-2 में और 2 में क्या क्या देना है एक तो हमें संख्या fix करके देनी है एक nukty करके देनी है तो 324-2 में दो बातें आपके mention की गई है एक इनका number और एक इनकी appointment ये दोनों चीज़ आप ध्यान रखेंगे और दोनों में एक एक question की गुणजाईस है question पूछा जाए in future आपको 324-2 का समन्द किस से है आप एंगे सर संख्या और निक्ति से है संख्या कितनी होगी कैसा समिधान में लिखावा है क्या नहीं लिखावा है निक्ति किस के द्वारा की जाएगी रास्टपति के द्वारा की जाएगी दोनों में एक एक चीज़ क्लीर करके चलते है एक लिखावा है इनकी संख्या इसकी चुनावायोग की एक लिखावा इनकी अपोइंटमेंट न्यूपती है आप लिख सके इसको नंबर एंड टम अपोइंटमेंट नंबर एंड अपोइंटमेंट अगर एक से देखा जाए तो इसमें यह लिखावा कि सब संख्या भी कौन ते करेंगे रास्ट पती और न्यूपती भी कौन करेंगे रास्ट पती अग्या भी कौन फिक्स करेंगे रास्ट पती और न्यूपती भी किसके द्वारा की जाएगी रास्ट पती के द्वारा अब यहां पर ध्यान से आप वो समझना है यहां पर केवल इतना लिखावा है कि संख्या रास्ट पती के द्वारा ते की जाएगी और कुछ नहीं लिखा हुआ है और यहां पर यह लिखावा कि निवक्ति राष्ट पती के द्वारा की जाएगी पर संसद की कानून के तैत इसका मुलब निवक्ति राष्ट परी करेंगे संसद द्वारा बनाएगे कानून के तैत संसद द्वारा बनाई गई विधी के अधिन कि आपको लगीगा इसमें क्या नहीं बात है नहीं बात है कि संख्या राष्टपती अपने साफ से तै करेंगे लांकि जहां-जहां में राष्ट पती वर्ड यूज़ कर रहा हूं। इसकी पर काम करेंगे. तधान मंतरी या फिर केबिनीट की पर काम करेंगे. अमझा पार्लियमेंट का कोई रोल नहीं है, संसदगा संख्याते करने में, प्र न्युक्ति के लिए पर्ल्यामेंट पहले लोग बनाेगी, लोग बनाने का मतलब फ़ले लोक स्वाम में बिलाएगा, फिराजय स्वाम फिराश्ठ्पति सांइन करेंगे, पर पर लोग बनाया जाएगा कि ऐसे इनकी न्युक्ति होगी, यहां पर केवल राष्ट पति और प्रदांतरी दोनों मिलकर संख्या तैय कर देंगे कि दो करनी हां कर दीजिए तीन करनी कर दीजिए ऐसा हुआ भी है जब चुनावाए इसकी कहाणी तो अपनागी डिसकस करेंगी 1950 में चुनावाए बना तो इसमें एक ही सदस्य था 1989 में फिर इसमें दो और सदस्य जोड़ दिये फिर 1990 में वापस एक सदस्य कर दिया फिर वापस 1993 में तीन सदस्य कर दिये तो देखो कितना फ्रीप्यट चेंज हुआ है क्यों हुआ है आज आपका संख्या राष्ट पति तै तरदान मंत्री के इसके लिए कोई बनाने की दोरता आपको नहीं है इसका मतलब यहां से एक एक चीज और आपको समय में आएगी सभीधान में संख्या नहीं लिखी हुई है यह कथन आएगा कभी एक्जाम में आप गलत नहीं करेंगे अब सम्विधान में कि इनकी संख्या का उलेख नहीं है ठीक दूसरा न्युक्ति संसंद्वारा बनाई गई विधी के दीन रतेव की जाएगी यहां पर देखे कितना बड़ा कुश्चिन मारक है न्युक्ति कर रहे हैं तो कोई कोलेजियम नहीं है लोक्तंत्र का सबसे मजबूत जो इस्थम्भ है जो चुनाव करवाता है चुनाव आयोग इसके सदश्यों की न्युक्ति कैसे होती है कोई कोलेजियम नहीं है इसका मतलब रास्ट्रपति साव अपोइंट कर देंगे धानमंत्री जी मंदल कहेगी इस वेक्ति को चुनाव आयोग में चुनाव आयुक नूट करना है कोई वेक्ति जाके कल को फिर अठानमंत्री और मंत्रिष्ट के चुनाव करवाएंगे कोई आचार सा हिताय लगवाएंगे और पारधर्सी चुनाव करवाएंगे किस से परबावित है और वेसी बात है भारत में कितने सारे आईएस अधिकारी हैं उन में से किसी एक आईएस अधिकारी को चुना जाता है और मुख्य चुनाव वेक्त बना दिया जाता है तोच के देखिए जिस आईएस अधिकारी को सारे आईएस बनते हैं सब बढ़ा पत्वडी मिल पाता है इस वेक्ति को चुनाव आयूक्त बनाया गया मुख्य चुनाव बनाया गया कितना ऑबलाइज करेगा कितना वह तो मान पर्दशित करेगा प्रधान मंत्री जी के परती किसर आपने मुझे इस पत्तक पहुचाया। और अगले चुनाव में प्रधान मंत्री जी का चुनाव जब होना होता है, तब वो फिर आचार सहीता हैं , कि Groß इंविक्त कर दिए इस व्यक्तति ने मुझे नियुक्त करवाया है कि या मामले निकाल दूगा भार कि यह किया आपने यह गलत किया ऐसे चुनाव सही नहीं करवाया यह आचार सहीता का उलंगन किया आपने यह आपने अक्स्ट्रा पैसे चुनाव में खर्च कर दिये यह आपने भरस्ट आचन किया यह निर्वाचन कापराद किया आपने अभी नही योगी पर जब पढ़ेंगे तब आपके आखे फटी फटी रहे जाएंगे इतना बड़ा लेकुना कैसे समिधान में इस इस पर कभी मैं एक गोल्डन टेन गोल्डन जीरो टेन के नाम से यहां पर कोई भी कॉलेजियम नहीं है यह सबसे बड़ी बात है कि कॉलेजियम नहीं नहीं है कि दोनों में इंतर जान लेना है संख्या राष्ट पति तैक करेंगे संख्या खाव लेक नहीं है नुक्ति भी राष्ट पति करेंगे पर करेंगे किस के द्वारा संशद की विदी के द्वारा प्रिले इन दोनों में इंतर करना है विदान में का नंबर फिक्स नहीं किया गया है, there is no collegium for appointment, पर सबसे बढ़ा लेकुना और लूफोल से constitution का golden 0 है यहां पर, यह बात आपको समय में आगे होगी 342, क्या क्या देखा अपने, 324 बेसिकली टू चीज़ डिस्क्राइब करता है, first one is the number, number would be fixed by precedent, constitution does not, does not prescribe any specific number, second one is, these members will be appointed by precedent, under the law of parliament, parliament law बनाएंगी, उस parliament law के तहत, president है, इनकी निप्ति करेंगे, यहां तक बात समय में आ गई होगी, तो निप्ति वाला point आपके clear हो गया, संख्या वाला point clear हो गया, और इनका गठन का बुआ, यह point अपने पहले कर लिया, 25 जन्रुनिशो, अब बात करते हैं, 324 तीन की, 324 तीन आसान है, आसान इस सेंस में की, आपर यह लिखा हुआ है, कि जैसे चुनाव आयोग में, पहले इसको समझ लें तो साइड आसान रहेगा, चुनाव आयोग में एक मुख्य चुनाव आयोगत होता है, तो, तीस ही बोलते हैं, और दो अन्य चुनाव आयोगत होते हैं, ए और भी, अमिधान निर्माताओने आगे का सोचा तो है, उन्होंने का कि अगर, चुनाव आयोग में एक है तो कोई बात नहीं, अगर तीन है, दो है, तीन है, पांच है, तो यह जो मुख्य चुनाव आयोगत है, यह चुनाव आयोग का अधेक्स की रूट में काम करेगा, इन फ्यूचर अगर परिक्षा में कोशिन पूछ लिया जाए, चुनाव आयोग के अधेक्स कौन है, तो आपको अब ध्यान रखना है, चुनाव आयोग के अधेक्स, मुख्य चुनाव आयोगत है, यह बात देखे, सम्विधान में लिख दी, 324-3 में, या दखे, तो 324-3 में आपको एक बात धान रखनी है, कि, अधेक्स के रूप में काम करेंगे, अधेक्स के के रूप में, 3% के रूप में काम करेंगे, क्लियर, ओके, अब आपको 324-4 ध्यान रखना है, 324-4 याद करने के लिए, आपको पहले मैं यह बता दू, क्योंकि चुनाव आयोग में आपको पता है कि एक मुख्य निर्वाचनायुक्त और दो अन्य निर्वाचनायुक्त, टोटल मेंबर कितने वे, टोटल मेंबर वे तीन, पूरे भारत के चुनाव करवाने, इलेक्टोरल वोटरलिस्ट तयार करना, अदिजूचने जारी करना, आचार सहिंदाओ का पालन वागनी, इसका ध्यान रखना, इतनी सारी EVM मसीन्स होती है, इसलिए कुछ प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्तों का प्रावधान समीधान में कर दिया, तुनाव का सफल संचालन करने के लिए, तुनाव आयुक्तों होंगे, मुख्य चुनायुक्त भी होंगे, पर साथ ही साथ में, यह आपको जरूर ध्यान रखना है, कि कुछ अध अधिकारी जिनको आप प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्तों बोलते हैं, उनकी निर्वाचन आयुक्तों की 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 निर्वाचन आयु वो बहुत ज़्यादा हो जाए का के लिए फिर 324 रिजनल इलेक्षन कमिशनर प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्त इसको आप समझ तो गए ना प्रादेशिक का मतलब प्रदेश से आप ले सकते हैं पुरे भारत में चुनाव का संचालन करने के लिए अलगलग पुछ अधिकारी नियुक्त कर दिये जाएंगे आप एक बार क तो न्यूपति किसके द्वारा की जाएगी राष्टपती के द्वारा कि इसमें राष्टपती सला लेंगे कहिए और सला नायों संसचध लीजाएगी ना मंत्री पिरशद की न्युक्त कर दो रहाएंगी pública किंशं की जनाव आयोग से न मुक्त कर निर्लवाच नायूच से इन फ्यूचर अगर कोशन बनता है आपको परीक्षा में प्रादेशिक निर्वाचन आयुकतों की नुक्ति की जावेगी तो आप याद दखने राष्ट्रपति द्वारा किसकी सलापर तुनाव आयोग निर्वाचन आयोग की सलापर यहां भी एक कोशन बनाईए प्रादेशिक निर्वाचन आयोग नुक्त की जाएंगे प्रादेशिक निर्वाचन आयोग द्राष्ट पति द्वारा नुक्त की जाएंगे नमबर एक संसद की सलापर नमबर दो संसद की विधी के तैट नमबर दो प्रधान मंत्री मंत्री पुरिषद की सलापर नमबर 3 मुक्रे निर्वाचन आयूपर नमबर 4 तुनाव आयोग पर अदिक्तर बच्चे किसमें चांस लेंगे या तो आप मंतरी, पुरिशत या प्रदानमांत्री में चांस ले सकते हैं या फिर आप ले सकते हैं मुक्रे निर्वाचन आयूपर यजबकि यहां पे acad prim कि दे कंसल्टेशन ओफ इलेक्शन कमिशन इंस्टीड ओफ चीफ इलेक्शन कमिशन और एनी पार्लियमेंट लोग ठीक है यह हो गया तीनसोचोवीस च्यार तीनसोचोवीस पांच बेसिकली आपको तीन बाते बताता है इसमें पहली बात यह लिखी गई कि यह जो निर्वाचन आयूग थे इनकी सेवासरते प्लस प्रादेशिक जो निर्वाचन आयूग थे इनकी सेवासरते कैसे ते की जाएंगी दूसरा इनकी पदावदी कितनी होती है चुनावायोग में जो मुख्य चुनावायोग तो और जो निर्वाचनायोग तो होते हैं तीसरी इनको हटाएं कैसे जाता है कई सारी चीज़ें यहां पर है तीन सो चोवीश पाच 324-5 में आपको तीन बाते ध्यान रखनी है पहली बात कि एक तो निर्वाचनायोग और दूसरा प्रादेशिक निर्वाचनायोग तो है कि फिर एक्जामिनर इतना पूछा जा सकता है पर हाँ आपको याद रखना है कि 324-5 में तीन बाते आपको ध्यान रखनी है पहला यह कि निर्वाचन जो आयूगत हैं अपने बात करी प्लस जो प्रादेशिक निर्वाचन आयूगत है प्रादेशिक निर्वाचन आयूगत जो होते इनकी सेवा सरते राश्पती क्यों तैय करेंगे सा हो सकता है पर ध्यान रहिए इनकी न्युक्ति वी राश्पती द्वारा की जाती है इनकी सेवा सरते वी राश्पती द्वारा की जाती है पर यह पर बड़ा इंपोर्टेंट है रास्ट्पति खुज से सेवा सर्टे तरह नहीं करेंगे तो वही न्युक्ति वाली बात संसद विधी के तैत न्युक्ति रास्ट्पति द्वारा संसद विधी के तैत इसका मतलब जो निर्वाचन आयुक्त है और जो प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्त है इनकी न्युक्ति इनकी न्युक्ति और शेवा सर्टे कोन करेंगे रास्ट्पति करेंगे किसे पूछ कर संसद को संसद की लोग के दिन रतिव की जाएगी अब बात करते हैं इनकी पदावदी को लेकर इनका टम कितना होता है पदावदी तर्म ओफ ओफिस थोड़ा सा ध्यान रिखिए यहां पर कोशन बनाया जासकता है कि पहले जो पदावदी थी हूँ केवल 65 वर्स थी तर्म विधान में पदावदी का ऐसा कोई खास उलेक नहीं किया गया है एक जाब पार्लियमेंट लोग बनाके फिरिन की पदावदी टै करती है तो पहले कितना किया गया था पहले 65 वर्स तब एज ओफ रिटायरमेंट थी ने की कारियकाल था ऐसा कोशन बनाया जा सकता है कि समविधान निर्मान के समय या मूल समविधान में तुनाव आयुकतों के लिए कारियकाल नहीं होके एज ओफ रिटायरमेंट थी तो एक अथन सह भी है पर 1991 में 1991 में इसको 6 वर्ष कर दिया यह थोड़ा आप देहान रखेंगे कब चुनाव आयुक थे इनका कार्येकाल जो है यह 6 वर्ष कर दिया गया और भी है दो आन जाय пропवावन तो यह संख्या लिए प्रोसेस लिखी है ना इसका मतलब इसकाल में नहीं यह भी आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ज़्कीता को आ सकता फरीक्षा में कि कि विदान में इसका अब इंट्रेस्टिंग बात है रिमूवल की अर्थार्थ हटाने की अब बात करते हैं यह भी 324-5 में लिखावा हटाना और आप देखेंगे बहुत सर्प्राइजिंगली की सम्मिधान में इसके लिए भी बहुत बड़ा एक लेकुना चोड़ा हुआ है चुनावायोग में न्युक्ति कारियकाल पदावदी हटाना योग्यता इस पर सम्मिधान पूरा ही मोन है कुछ सारे विवाद चुनावायोग को लेकर हटाने का देखें इंट्रेस्टिंग लिए क्या लिखा हुआ है कैसे हटाएंगे हटाने मिमिन को दो बाग में बांट लिया एक मुखे निर्वाचना युक्त और एक अन्य निर्वाचना युक्त कि इस इलेक्षन कमिशनर और अधर इलेक्षन कमिशनर यह का गया कि साब मुखे जो निर्वाचना युक्त हैं मुखे निर्वाचना युक्त इनका रिमूल का प्रोसेस इस आप इनको हटाने इनको रिमूल किया जाएगा मुखे निर्वाचना युक्त हैं अन्य निर्वाचना युक्त हैं इनको मुखे निर्वाचना युक्त की सिफारिस पर राष्ट पति अटाएंगे अन्य निर्वाचना युक्तों को कि इसी लिखा मुशोट में सी इसी इसी की सिफारिस पर रास्पति आपको बजागी बात दो जार नोखी है दो जार नो में जब नवीन चावला गोपाल एन गोपाल स्वाम्मी मुखे चुनाव आयुक्त थे और नवीन चावला उसमें अन्य निर्वाचना युक्त थे उसमें कोपाला स्वाम्मी ने राष्ट पती जी को लिखा था नवीन चावला को हटाने के लिए तब ये बात कई बार अख़वार में चाही रही है जब चुनाव मुखे चुनाव आयुक्त है उसको रिमूव कैसे किया जा सकता है उसको रिमूवल के लिए इतना क्साइब सीसी सि है कि 324 है काफी आसान है यह आपको याद हो जाएगा कि यहां पर यह लिखा हुआ है कि सब चुनाव आयों के रिक्वेस्ट करते हैं कि इलेक्शन कमिश्ण अगर रिक्वेस्ट करें तो राज्यपाल या राष्पति करमचारी उपलब्द करवाएंगे नगरपालिका अदिनियम 2009 की धारा आपको मैंने 18 बताई और 19 बताई वहां पर यह एकसाब चुनाव करवाने के लिए आपके घर में भी कोई क्युनाव आयोग के समय दूटी लगती है जब चुंब करवाने करमचारी चाहिए ऊटそんな राज्येव्में एक्राव करवाने है धर राज्येपाल से रेक्वेस्ट करेंग है सरह करमचारी चाहिए वर के अंदर में मान नोई चुनाव या MLA MP के चुनाव करवाने तो राष्ट पती से रिक्वेस्ट कर सकते करमचारी उपलब्द करवाए जाएंगे तो 324 में बस एक बात लिखी गई है राष्ट पती राष्ट पाल याद रखना ज्यादा पढ़ने के बाद दिमार्ट में यह आता क्यार केंदर का चुनावा योग राष्ट पाल से क्यों रिक्वेस्ट करेंगे तो भी है राष्ट पाल से करमचारी प्रिंद लिखावाएं पर कि इंप्लोई है कि अप्लब्द करवाने के लिए कि अज़ते हैं कि पूली मिला के 324 के पार्ट छैपने डिसकस कर लिए है कि वापस से एक बार बात कर लें कर लेते हैं आपको सबसे पहले तो याद ही रख लेना एक साब 324 अब इसको सोट करते हैं कि 324 एक और चलो एक अलग बैग्राउंड में आपको इसको याद दिखा देते हैं ताकि आपकी अपन के इसको थोड़ा सा बैग्राउंड चेंज करकर करके आपकी मोनोटोनी तोड़ते रहेंगे ताकि आपकी मोनोटोनी तोड़ जाए क्योंकि लंबा समय तक अपनको क्लास पढ़नी है कुछ क्लास बदलती रहती है कुछ पीछे स्लाइड बदल जाती है तो आपके लिए एक इसके लिए अपन क्या अच्छा सा बेग्राउंड यह ले ले लेते हैं इसमें आपको थोड़ी से एक मोनोटोनी तोड़ जाएगी कि हां कुछ नया बता रहे हैं अपन को डिसकस करना है 324 का थोड़ा सा बढ़ाकर के लिए 324 यहां पर देखते हैं 324 एक उसके बाद में देखते हैं 324 दो लापने 324 थीन और तीन अगली स्लाइड पर लेंगे 324 एक में क्या लिखा हुआ है एक में देखा जाए तो 324 एक में कई सारी बाते लिखी गई है तीन बाते मुख्य रूप से पहला सोट में एस डी सी लिखा हुआ है चुनाव में डाइरेक्शन supervision control का काम चुनावाय करेगा किस किस के चुनाव में चार चुनाव की बात लिखी गई है MLA MP राष्पति उप्राष्पति एक चुनाव न्याय धिकरण का उले है न्याय धिकरण कि यह कब था निश्वा समधान समस्योद निश्वा से सग्षाट तो दे रहा है फिर 324 दो, दो में क्या दो हमें, दो चीज करके दो, एक हमें नुकति दो, और एक हमें संख्या फिक्स करके दो, संख्या कौन फिक्स करेंगे, राष्ट पती, इसके लिए कोई संसद की कानून की ज़रूत नहीं है, नुकति कौन करके देंगे, राष्ट पती, पर इसके लि एसे लिखते तीन और आपको पता साब अध्धेक्स जो है वो भी ऐसे लिखा जाता अध्धेक्स ऐसे लिखा जाता है इस कामदब 324-3 में का अध्धेक्स जो है अध्धेक्स यह मुख्य निर्वाचनाय उत्तोंगे ठीक अब बात कर लेते 324-4 की 324-4 और यार को ऐसे याद करेंगे आप 4 4 एफ ओ यू आर आर में लास्ट में आर आरा है और इदर इदर रीजिनल में लास्ट में आरा आरा है रीजिनल का मुद्ब छेटतर है दिर्वाचन आयूत की बात 4 में लिखी गई है ऍढ़ी कोईlı धीन सोइस पाँच अपार में वैसे ही कार्या काल पात्साल नहीं इसका मतलब तीन सोइजी जो पाँच आपको बेसिकली बात बता यह कई बाते बताता है जैसे इनका इमोल किस इस प्रकार से किया जाता है यह वाली बात कि 324 6 सारे करमचारी 6 लगाएंगे चुनाव में इसका मतलब करमचारियों की बात है वह कहां पर लिखी गई कि इसका मूल आर्टिकल और देख लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है मूल आर्टिकल आर्टिकल यह देखते हैं वह ध्यान से आप कोई चीजों को अगर मूल समीधान आप फोलते हैं तो यहां पर लिखावा है 324 में तुप्रिटेंडेंडेंस डायरेक्शन और कंट्रोल ओफ इलेक्शन तुबी वेस्टेड इन इलेक्शन कमिशन 324 एक, 324 दो, 324 तीन, 324 चार, 325 और 326 है बाते अपने अपने ओलेडी डिसकस कर ली फर्स्त क्या कहता है अब जब इंग्लिश में कुछ बात बताओं तो हिंडी वाले थोड़ा सा देहरे तो आपको रखना पड़ेगा क्योंकि इंग्लिश वाले तो हिंडी में पड़ी काम चला रहे पूरा इंग्लिश में नहीं बोल रहा हूं कि आपको कुछ टेमिनोलोजी में बता रहा हूं इंग्लिश में अग्लिश तो हिंडी इंग्लिश इंग्लिश जाट रहा हूं क्युक्श आपको रहा हूं फूरा रहा हूं though the election commission shall consist of chief election commission and such number of the election commissioner if the president may from time to time fix and the appointment of the chief election commission and the other election commission shall be subject to the provision of the law made by behalf of parliament it means number would be fixed by president but appointment also would be done by president but under the law of parliament when any other election commission is so appointed the chief election commission shall act as the chairman of this commission it means three close three kya kata chief election commission would be considered as a chairman before each general election the house of people and the legislative assembly of each state the before the first general election is it means the regional election commission to be appointed by president before election fifth subject to the provision of law made by parliament the conduct of service and tenure of office of the election commission and the regional commission shall be such as the president by the rule provided the chief election commission shall not be removed from his office accept the like manner on the ground of judge of the supreme court and the condition of the service of the chief election commission shall not be varied this advantage after the appointment of providing further the chief election commissioner the president or the governor there will be employment available Africa eligible yeah my so आपको प्रेश आने का सामना होगा इसमें लिखाव आ कि कैसे अटाय जाएगा मुख्य निर्वाचन आयुक्त को सुप्रीम कोर्ट के न्याय धीस की तरह है न्याय धीस उसमें आधार भी वह होंगे अटाने के रिमूवल के और मेनर्स रीति भी वह होगी इसलिए दिक्कत आती है मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है इसको तो चलो कार्यकाल की सुरक्षा मिली वी है इनका देखी अन्दे निर्वाचनाय तो कभी भी ता देते राष्ट पती जब मुखें निर्वाचनाय उत्केते हटा देंगे इनको इनको कारीकाल की सुरक्षा ही नहीं है यहां पुद्धान रखना है तो अब यहां पर दिक्कत क्या एगी यह लिखा गया है कि नुक्ति के बाद में इसको लेकर नुक्ति के बाद में कि एलाब कारी परिवर्टन नहीं इसका मतलब जब नियुक्त कर देंगे उसके बाद में इसकी सर्विश कंडिशन वग्यरा चेंज नहीं कर सकते इनके बारे में कुछ नहीं लिखावा कुंस्टिटूशन में साइलेंट है इसका मतलब निक बोड़ी है अब इस इसको फिल कीजिए तर्टिटूशनल कमिशन है उसके आयुक्तों को यहीं नहीं पता है कि मुझे कब अठा दिया जाएगा कोई ग्राउंड नहीं है यहां पर जरूर सुप्रीम कोट मुख्य निर्वाचनायुक्त को अठाने में वह सकता सरकार को जोर आए पर इनको कभी अठाय जा सकता राष्ट पती द्वारा मुख्य जोड़ना चाहे तो एक चीज और एड़ कर सकते हैं यह काम तो करेंगे करेंगे साथ में निर्वाचन की सूचियां इलेक्टोरल रोल और तयार करेंगे निर्वाचन सूची तयार करना निर्वाचन सूची तयार करना लेकिन मेरा मतलब यह है कि एक भी वर्ड जो समिधान में लिखाओ छुटे नहीं फेक तो आई जाएंगे तो निर्वाचन सूचियां तयार करना चुनाव में निदेशन ये काम करना ये वाला करना और ये वाला आपको क्लीर हो गया होगा अब बात करते हैं अगली अपन यहां तक आपको समझ में आ इस संख्या को लेकर अपने तीन डिविजन कर लेते हैं 1950 से लेकि 1989 तक 1950 से 1989 तक एक बात तो ये दूसरी बात ये कि साथ 1789 में ये जो है इसका कि स्टरक्चर चेंज हुआ 1929 में ठीक है उसके बाद में वापस नब्ब में स्टरेक्चर चेंज हुआ तो 1990 और फिर वापस उनिसव तर्याणम में स्टरेक्चर चेंज हुआ ये कोश्चन आ सकता है इतना समझ लिया तो आपके कई चीज़े क्लीर हो जाएंगे 1950 से लेकिं 89 तक ये सिंगल मेंबर रहा सोच के देखिए एक सदस से एक सदस से सिंगल मेंबर बोडी नव अच्छी में पहली बार इसको मल्टी मेंबर गोडी मतलब दो और सदस से जोड़े गए बहुषदस से क्यों किया गया इसको बहुषदस से इसका महा आपको बता देता हूं तारकुंडे कमेटी बनाएगी तारकुंडे समीति लिखना चाहिए तो तारकुंडे समीति जुनाव सुधार को लेकर पिचेतर में इस तारकुंडे समीति ने शिफारिस करी कि जो निर्वाचक की जो आयू है उम्र है वोट देने की उसको 21 से गटाकर 18 वर्स कर देनी चाहिए ये किस ने कहा तारकुंडे समीति ने कहा पर इस पर उस समय कोई काम नहीं किया गया फिर गटीवुत चुजते से emerged do you can make with this only SHE a五 आपको पता कि शुनाव के पास बहो सारा काम बढ़ गया इसलिए लगासे में इसको क्या कर दिया का टिमेंबर भुस जपा自 आईक बना दिया एक प्लस दो कर दिया इसमें नब्वे में वापस काम ही पूरा हो गया, तो फिर नब्वे में वापस काके काम पूरा हो गया, तो इसको वापस एक सदसे बना दिया फिर एक important समीति बनी दिनेश गो स्वामी समीति, चुनाव सुधार को लेकर आगे बात करेंगे दिनेश गोश्वामी समीटी की सिफरिस के आधार पर चुनावायो को बहुसद से बना कि यह question उपीएस इने पुछा हुआ है यह यहां पर क्या अधार बैस कि बना दिया ऑनजी सम Mt bloody में में बना लिया कौन चीह आंती चिफर दिनेश गोश्वामी समीटी इसका मतलब 1950 से लेके 1989 तक एक सदसे ही रहा 1989 में बहु सदसे ही क्यों बनाया गया क्योंकि एक तारकुंडे समीती बनी थी उसने कहा था कि मद्दान की उमर गटानी चाहिए 21 से ठारा कर दो और यह गटाई 1989 में जाके सब चुनावा के पास काम बढ़ गया तो बहु सदसे करदिया एक साल में नहीं काम कर लिया अग्शनी से बनान दिया 1993 में बहु सदसे ही बना दिया दिनेस गोषओसवा मी समीती के सिवार इस जो बहुसादी जबनाई इसमें एक प्लस दो कर दिए और वर्तमान में यही हैं. वर्तमान में एक प्लस दो मेरे साबसे यहां तक आपके कोई दिक्कत नहीं आई हो. परिक्षा में यहां से दो क्वेशन पूछे जा सकते हैं. पहला किस सम्मीती की सीफारीस क्या? दार्पर मद्दान की उम्र को गटाया गया तार कुंडे समीती कब बनाए गई थी पिछेतर में कब गटाई गई 61 समीदान 1789 कब हुआ 59 में कितनी करी 21 से कितनी कर दी गठारा कर दी फिर 90 में वापस इसको एक सदसे कर दिया 993 में इसको वाउसदसे किया किस समीती की सिफार इसकी आदार पर दिनेज गोश्वामी आदार पर अब देखते हैं आगे की बात इसको नेक्स बात अब पॉश्चन तो में में का आरेस में का आई इस में का पर आपको कुछ चीज तो समझ में लेनी है ताब मुद्दे क्या क्या चुनावा यह अलग से बोक्स आपको बनाना है ताकि परीक्षा में कई बार कोश्चन आये तो उसको डिरेक्ट आप डील कर पाऊ हो हो मुद्दे प्वॉच के लिए इस्च्ण क्याओ्डे क्या अभी अभी बहुत बाकि पढ़ा है आराम से बहुत साऱ चीजे आपनेसद धिसक्स करनी है मुद्दे जंबे इनकी निुक्ति के ले तु सब्सेरा निुक्ति न्यूक्ति में मुद्धा है क्या कोलेजियम नहीं है और ना ही चाहिए आपको अगर आरेस में कभी पूछा जाए या आरेस के इंट्री में पूछा जाए कि बताओ चुनावायों के लेकर क्या क्या इश्यू है मुद्धे क्या क्या तो करणा सिर्प hele तो न्युप्ति में इस्छु हैינ। दीशत्रम में पाइवास में नहीं नहीं है। को नहीं ही तीसा थी बात कि कार्यव काल की इस्षाइं नहीं है। इसका मतलब जब नुक्त कर देंगे तब चलो मुख्य निर्वाचनायुक तो फिर भी पद पे रह सकते पर अन्य निर्वाचनायुक तो कुछ भी करें जब प्रदान मंत्री जी को कहेंगे आपके चुनाव में गड़ बढ़ी हुई है वो गेंगे रूख्य आपको अटवात सबसे बड़ा मुद्दा क्या है योगयता का कोई निर्वाचनायोंग में मुख्य निर्वाचनायुक तो बनेगा कोई योगता नहीं है तो चोथी बात तो पांच वी बाद देखिए जब कार्ये काल पूरा हो जाता इनका उसके बाद कोई अगर यह फर्दर जोब लेना चाहे अन्य न्युक्ति पर परतिबन नहीं है परतिबन नहीं तो जो स्टूडेंट आरे स्मेंज की तहरी कर रहे है वो तो यह लिखेंगे चुनाव आयो को लेकर मुद्दे है या चुनाव आयो को लेकर समझ आय चुनाव आयो इसमें कोन से इस्शू जाए उसमें पहला है अपोइंटमेंट विडाउट कोलेजियम second one is there is no specific number fixed by constitution थार्ड वार आप्टर री अपोईटमेंट इन फर्दर जोब आप्र रिटर मेंट इसका मुद्द ये सारे मुद्दे है चुनाव आयो को लेकर लालकस्न आडवानी जी ने कहा था अडवानी जी ने क्या पता पूछा जाये कि किस ने कोलेजियम की आला कि कोलेजियम की बहुत सारे लोगों ने सिफारीज करी पर लालकस्न आडवानी ने मुखे उप्से एक आता है कि साब कोलेजियम तो उना ही चाहिए इसको लेकर तो अपोईटमेंट न्युक्ति क्वालिफिकेशन री एक आप QRT तो याद रखना है रखना QRT साथ में NA QRT परीक्षा में कोशन आ सकता है नोक ना QRT याद कर सकते हैं अब इसका अगला जो पड़ाव है इसमें अपने देख लिए क्या क्या सीख लिया इनकी इनका गठन कब हुआ इनकी निफ्ति किसके द्वरा की जाएगी और इसके बाद में आप यह देख सकते हैं किसा आप यह जो अपोईंट किये जाएंगे मेंबर इनके लिए योगेत कारी एडिंग लगाएंगे को डियान से देखने क्योंकि कई सारी बाते अपनियां पे इसक्स करने वाले है कि सब्सेपले चंदक्च इलेक्शन ला ऋ करवाना से दूसरा जो महत्तो पुन कारे चुनावाय का वह ये रियसका परी सीमन करना इ डेलीविटेशन सारी बात आएंगे इसके सलाः कारिकारिये टे वाएजिरी फंक्शन के तुछ रहां कि रहुद अच्त जलेटू पुन कर यह वो साब यह कि जो राज नितिक दल होते हैं एक बाँदन्यतिक दलों को मानेता देने कुछ अलई है वह चुनावी के द्वारा किया जाता तो राज 시청ец के ना पांचवा चुनाव का कारिय देखे तो कुछ अन्य कारिय आप इसको केटेग्राइज कर सकते हैं अन्य कारिय अदर फंक्शन तो इस पेसिब लिए चार पांच केटेग्री में अपने इसको डिवाइड कर लेंगे चुनाव के कारिय सबसे पहले सब चुनाव करवाना तूसरा परीशी मन समंदी कारिये तीसरा सला कारी कारिये तुथा पॉलिटिकल पार्टीज को माननेता देने का कारिये और पाच्वा आपन देख लेंगे पाच्वी केटेगरी अपन अन्य कारियों की स्रेणी में बाट लेंगे ठीक है कि अब चुनाव आयोक के जो कारिये विसक्ली में उसको आप नियुक्त इसनद इस Minnie आप लूगों को यह कारी जュरूर पता है सब चुनाव करवाने समंदीट क्योंकों से कारी चुनाव द्वारा किया जाते हैं को यहां पर लिखेंगे अनंवर250 भाज़ा के आगएं पर सम् आ यह चुनाव करवाने वाले कारियों का मतलब भी होता है कि सबसे पहले अदीसूचना जारी होती है उसके बाद में चुनाव होते हैं उसके बाद में मत गणना होती है यह तीन काम तो मुख्य रूप में करनी है आपको बीच में कुछ काम एक साब वोटर लिस्ट है वो प्रिपेर आपको करनी है कोड ओफ कंडक्ट आचार सहीताय लगानी है और वोटर लिस्ट को लेकर कुछ कानून बनाने एक समंधित कारिये भी हो सकते हैं नोटिफिकेशन उसके बाद में चुनाव काकारिये चुनाव करवाना चुनाव करवाना को नोटिफिकेशन निकालेंगे उसके बाद में चुनाव करेंगे और उसके बाद में मतगन्ना करेंगे अब अधी सुजना से पहले वोटर लिस्ट भी तयार करेंगे तो वोटर लिस्ट तयार करना एक बात दूसरी जो बात है वो चुनाव को लेकर चुनाव में तो चुनाव में आचार सहीता हैं लागू करना यह important काम है अचार सहीता 30 से लेकर 90 दिन के बीच में लागू की जा सकती है अचार सहीता अपने आप में एक अलग टोपी के जिस पर कभी बात में बात करेंगे अचार सहीता code of conduct अचार electoral role लिख सकते है preparation of electoral roles code of conduct code of conduct जो होती है अचार सहीता तो मुख्य रूप से 30 से लेकिन 90 दिन तक इसको लगाया जा सकता है अचार सहीता का मतलब यह होता है इसाब चुनाव के समय में किन की नियमों का पालना आपको rules and downs क्या होते है क्या करना क्या नहीं करना है अगला साब मत गंड़ना करना और मत गंड़ना के लिए आजकर जो सबसे अच्छा जो system वोटिंग का वो EVM से इस पर बात करेंगे EVM if electronic Warting machine गय5000 और साथ ही साथ मैं आस आजकर में साब वोट्रलीस त्यार कि जाती है वोट्रलिस आप प्रिपेर करेंगे लोट्र एस्ट पर ठैक में पुछह जा सकता है कि वोट्रलीस्ट को लेकर कानून किस के दौरा बनाय जाएका दान सब्सक्रा Calvin schaffen बंा खोड़ी शी गयरी बात है पड़ लिख क्लो कोटर अगर अगर संसद का सकता depart नहीं है राज ज विदान दो राज ज्ञुशन Имन्डल नुए आगंगे को यह काम तो बेसिक करवाने का कारी है तुनाव करवाने वाले कार वो तीन बढ़ों माट लिया एक अधिसे नोकिकेशन जारी करना कि चुनाव करवाना आचार सहीता का पालन करवाना और मत करना पर तो क्मोरद और साथ यसाथ में ऐसा भी काम हो सकता कि अगर चुनाव करना यहीं पर लिख लेए तो ज्यादा ठीक रहेगा तो ना हुए है चुनाव में कोई गड़बड़ हुई है इंसा लूट पार्ट इंसा हुए है कोई लूट हुए है या फ्रोड हुआ है ऐसे में कहा चुनाव रद करना तो आप एक चीज और ध्यान रखेंगे अगर चुनाव रद कर दिया तो इसे चलेंज नहीं किया जाएगा फिर इसे चलेंज नहीं किया सकता कोर्ट में कि कोर्ट में चुनोती नहीं चुनाव रद कर दिया तो क्या उसे आप कोर्ट में चुनाव रद कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं अगर उन्हें सब्सक्राइब किया है तो चुनाव रद करना अगर कोई हिंसा हुई है कोई फ्रोड हुआ है कोई र आपको लगार, करता है कि मत करना कामी, EVM. इसके आगे बात करेंगे, आचार सहिता, आपको पूचह जा सकता है कि कितने जुनों के लिए 30 दिन चैनल करवाने का कारिये कि, चुनआवायों का है, वोट्रिडीन सण्सता वो संसद बनाती है और संसद का कानून नहीं यह तो राज्य का विधान मंडल बना सकता है अब बात करते हैं दूसरे कारिये की परी सीमन तो कुल कारिये परी सीमन परी सीमन करना परी सीमन करना er vah rgaat yeah sB ょegas Lektor अर्टिकल यह इंपोर्टेंट लगा लीकर कुछक्षाइन परी सीमन के कारिये को बतव कि मद्स प्षूप हे इसका मतलब होता है कि जैसे जनगण्णा हुई उसके बाद में कि छेत्र को कितनी सीटे देनी है साथ साथ में पहले आपका चुनाव छेतर हो सकता है कि रिंगस विदानसवा में आ रहा होगा इसको सिफ्ट करके जेपूर विदानसवा करती है या पहले आपका विदानसवा छेतर हो सकता है पाली में आ रहा हो अब आप जोदपूर की नीचे से ले गए पहले हो सकता है कि साव आपको इतनी सीटे मिली उगी थी अब आपकी सीटे बढ़ा दी अब आपकी सीटे घटा दी state, full मिला के छुनाऊ के समय, यह चुनाऊ से पहले, वैसे दो जन गुना का आदार है, संजाऊँ आपको, पर आप इतना अकमान के चलिए कि साब जो इलेक्शन जब होंगे तो प्रतेग जनगर्णा के बाद में समीधान में यह लिखाओ गिजनगर्णा के बाद में परीशिमन किया जाएगा परीशिमन के चीटों का अड़िश्टमेंट किया जाएगा इसको लेकर अनुचेद समीधान में कौन कौन से है बेसिकली इसको लेकर चार अनुचेद आपको डिसकस करें एक अनुचेद 82 जिसको मैंने पढ़ाया संसद में एक अनुचेद 170 का सब क्लोस 3 जो मैंने पढ़ाया जल्टाण कोईओ आपको है नहीं है इसको लेकर अनुचेद कौन कौन से है अनुचेद 4 आप डिसकस कर सकते 32 का कि 120 का को और देखे 170 का जब आर्टिकल मैंने बताई तो 170 में क्लोस तीन मैंने बताई था विदान जबा में थीज थर्ड नमर का क्लोस आप यहां पर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं नहीं लिखना चाहें तो ज़रूद नहीं है इसके बाद में 327 और 329 परिसीमन को लेकर अगर कोशन पुचा जाता तो अभी तक चार बार परिसीमन आयों का गठन हो चुका है वह आपको देखना है अभी तक घठन इतने परीशिमन बन चुके है अगला या दखना है कि परीशिमन की स्ट्रेक्चर सरंचना कैसी होती है परीशिमन कमिशन की और उसके बाद में थोड़ा सा आप देखेंगे एक फेक्ट और 1971 की जनसंख्या और 2001 की जनसंख्या एक बाद तो आपको इतना लिखने बाद समझ में आई गई होगी तब परीशिमन का जो कार ये है 82 270 कैसे है ये लोग सबा राज्य सबावालों के लिए है विधान सबा और विधान परिशत के अनुछेद के लिए है 327 में लिखावा कि परिशिमन के लिए जो लो है अनून संसक बनाएंगी और 329 में दिखावा कि एक बार आपका च्छेतर किसी पर्ट्यूलर च्छेतर में दे दिया परिशिमन होगया तो court में challenge नहीं करेंगे, आप यह नहीं करेंगे, मेरा जो पाली का जो छेत्र है, मेरा जो छेत्र है पाली में नहीं हा कि मुझे तो सरजोद्पुर में सामिल करो, court में चले गए, यह संभव नहीं है, ठीक है, आपको यह वाले दोनुर उन छेत्र मैंने आपको उलेडी बाद ये पर फिर भी एक एक पर बात कर लेते हैं अनुछेद वाइज लेकर है अनुछेद वो लेकर है कि एटिट्टू है और एक अनुछेद 82 का अनुछेद ये काता है कि प्रतेख जनगर्णा के बाद में इन दोनों में क्या लिखा है वह एक साथ ही बता देता हूं अनुछेद जनगर्णा के बाद करी सीमन किया जाएगा मतलब 10 साल में एक बार जन्गर्ना होती है 10 साल में जब जन्गर्ना हो गई तो फिर आप 10 साल बाद में परीशिमन कर लेंगे मतलब सीटों का वापस अड्जेस्ट्मेंट कर लेंगे परीशिमन का मतलब होता है कि जैसे जिसे आपकी जन्गर्णा क्या बढ़ेगी वैसे आपको सीट अक्स्टा मिलती जाएंगी परीशिमन कर दिया अब एक बार परीशिमन नहीं होगा कब नहीं होगा कौन से संसोतन से नहीं होगा अब याद रखेंगे इसलिए प्रावदाउन तो यह था कि साब हर आपको द्यान रखना की दस साल बाद भी परीशिमन होगा यह बात मैंने उलेडी बता रखिए जब आपको 171 का नुचेद, 170 का नुचेद, डिसकस किया है, 82 के नुचेद में बात सारी डिसकस की वी है खिर भी आपको द्यान रखना की साब परीशिमन नहीं क्या जाएगा, परीशिमन को फ्रीज कर दिया, रोक दिया, अंतिम जो परीशिमन है, को कुल्दीप सिंग जी के देखस्ता में 2002 में गठित वा, उसके बाद कोई परीशिमन का गठन नहीं हुआ है, अभी तक कितने प परीशिमन बन चुके, यहां पर क्या लिखाव, बहिया सी और 170 में, यहां पर दिसक्स करेंग, थोड़ा सा लंबा लेक्चर हो जाएगा, वैसे बहुत लंबा होने वाला है, तो यह मैंने बता दिया आपको 170 में, खेत्रों का निर्दारण जो है, ठीटों का जो निर्दार लोग है, अभी तक, चार परीशिमन बन चुके है, ठीक है, पहला जो परीशिमन बना वो नाइंटी फिप्टी टू में, जो बाउन में, नया नया कॉंस्टिटुशन लगुआ था, उसमें परीशिमन कर लिया, फिर बना गया गया, अब 62 में, फिर 1973 में आपस परीशिमन की रिपोर्ट आई, फिर अंतिन 2002, इसके आप देख से आद रखना चाहिए, पुल्दीप सिंग नहीं है, पुल्दीप सिंग आद रख लें, आपके दिमार्ट में आएगा, परीशिमन वाला यहां टोपी क्यों पढ़ रहे है, अभी थोड़े देर में समझ में आजाएगा, परीशिमन के लिए कि सम्विदान में नुचेद कौन से है, आपको नुचेद समझ में आ गई, कौन-कौन से चार नुचेद है, वो दो नुचेद आपको बताएं नहीं है, एक जो नुचेद है, जो आपको यहां पर डिस्कुस करना 327 का नुचेद, और एक करना 329 का, तो थोड़ा सा देख लीजिए, 327 का जो नुचेद है, वो यह बताता है कि साब परीशिमन को लेकर, जो कानून है, लो है, वो राज्य नहीं बना सकता, संसद बनाएजिए, परीशिमन कानून, संसद द्वारा, डिलिमिटेशन लो फॉंट बाई पार्लियामेंट, संसद द्वारा, सबसे इंट्रेस्टिंग आर्टिकल 329 है, यहां पर यह लिखा, कि मालत है कि परीशिमन आपने कर लिया एक बार, और किसी छेत्र किया सीट का निदान कर दिया, तो आप किसी भी कोर्ट में उसको चैलेंज कर ही नहीं सकते, जो आपने परीशिमन कर दिया, वो फाइनल है, यह 330 में लिख दिया, मतलब इसको आप सुन में इसको चैलेंज नहीं कर सकते, तो चार आर्टिकल बहियांसी 170 में लिखा कि परतेख जनगर्णा के बाद में परीशिमन किया जाएगा, यह बात बहियांसी और 170 में लिख दी, 327 में यह लिख दिया कि परीशिमन कानून हो संसद की द्वारा बनाये जाएगा, अब ऐसा अगर कोशिन आता है तो आपने जनली बर्मी तो जाते हैं कि यह कोशिन कहां से दे दिया, परीशिमन कानून को बनायेगा, यह साफ-साफ लिखे में हैं यह आपे, संसद की बनायेगी, राज्य नहीं बनायेगा, और परीशिमन का आप पोर्ट में क्या नहीं कर सकते हैं, इसकी सरंचना में, अगली बात अपने इसकी देखने वाले, यह परीशिमन अभी तक 4 बन चुके हैं, 52, 63, 2002, अंतिम जो परीशिमन आयोग बना, उल्दीप सिंग ज परीशिमन आयोग की सरंचना, परीशिमन आयोग में एक तो अधेक्स होते हैं, जो कि सुप्रीम कोट के कोई भी रिटाइड जज, आप देखे कितना बढ़ाई स्टेटस है, सुप्रीम कोट के रिटाइड जज इसके अधेक्स होते हैं, कुछ इसमें सदस्य होते हैं, जिस कि साब परीशी मनायों के कौन होते हैं अद्धेक्स उसके बाद में सदस्थ से है अद्धेक्स कौन होंगे सुप्रीम कोर्ट के अवकास प्राप्त नय धीस इसके जो सदस्थ से हैं इनको आप चार क्याटेग्री में बाढ़ सकते हैं पहली क्याटेग्री है पदेन मेंबर होगे इसके पदेन सदस्थ होंगे अक्स ओफीस होंगे पदेन सदस्थ से अब चुनावायो का रोल आएगा मुख्य चुनावायुक्त और जो राज्यों के जो चुनावायुक्त होते हैं वो इसके सदस्य होते हैं मुख्य चुनावायुक्त होगे चीफ इलेक्शन कमिशन और जितने राज्य हैं राज्यों में भी एक एक चुनावायुक्त होते ही हैं जैसे हो सकता है कि किसी में दो हो किसी में तीन हो पर हां मुख्य चुनावायुक्त है रिजिनल नहीं काउंट करें मुख्य वो इनके क्या होंगे पदेल सदस्य होंगे तो पदेल सदस्य को भी दो बाग्माट सकते हैं कि पहले होगे मुख्य चुनावा यूप्थ और दूसरा राज्यों के चुनावा यूप्थ कि इसके लाओ इसे वी सदस्य हैं 10 सदस्यों पांच लोग सबागे सब्सक्राइथ उसी मे मुद्ध करता ही सब्सक्राइब और ऑर चैन तो चैन घर्सीत पा tenth से ओगाशन करता दो एस्थे और पांच विधान सभागे हैं, ये 10, अक्षरा और मेंबर हो गए, इसके बाद में ऐसा भी ऊसकता हैं कुछ अन्ये सहयोगी सदस्य हो जाएं, जैसे इनको जरुत पड़े किसी टेकनीकल सदस्योगी, तो कुछ अन्ये सदस्य भी हो सकतें, तो सहयोगी सदस्य हो सकतें कुछ और अगर आब सताथ तो जन्यका को हुआ सकता है और या अन्य अधिकारी को भुलाइश सकता है तो आवसेक्ता पढ़ने वाले सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्दождसं अब चता पढ़ने पर किस को बुला जा सकता है बागे जनगर्णायुथ को बुलाय जा सकता है महा-सरवेयर को बुलाय जा सकता है और कुछ अन्य अधिकारी बिलाए जा सकते हैं तो सर्वेर और फिर सेंसस कमिशनर सदस्य सहयोगी सदस्य कोई भी अन्य सदस्य हो सकते हैं अन्य सदस्य जिस बने पांच लोग सवासे पांच विदान सवासे मुख़्ए निरवा चनायूंत president और राज्यों की चुनावायोग तो होते हैं, तो ये काम तो चुनावायोग का होई गया, इसके बाद में ये आपको पता है कि साब ये अप्रूवल देते हैं तो जाके चुनावायोग का काम पूरा होता है, किसका डिलिमिटेशन का, परीसिमन का टेड़ा काम है, अब आपक के लिए पर चुकि इसमें थोड़ा ज्यादा समय लग जाएगा तो अलग से किसी दिन एक टोपिक ले लेंगे जम्मू का बता दिता हुआ काम की बात इसमें रंजना प्रकास देशाई है देशाई की थेख्षटा में इस परिशी मन आयो का घठन किया गया अधिक तेन से कभी बात की जाएगे एक चिज़ और रहाज रख लेंगे आख लेंगे परई सीवन आयों को पॉर्ट में चलेंज नहीं कह जाएगा ये बात तो बता दी मैंने परसाथ में आद देखेंगे भारत में एक तो 1971 की जनसें क्या है देखें इसको मैंने विदान सभावाले टोपिक में अनुचेद 170 से लेके अनुचेद 180 तक पढ़ाएं उसमें आप देखेंगे अच्छे से क्लीर हो जाएगा 1971 और 2001 की जन्गर्णा आप चनली 1971 को ही मान के चल रहे हैं पर गीटों का निर्धारन तो 20 जनसें क्यासे होता है और कि अधर का निर्दान इस जन्सें कैसे हैं इसके लिए वह सत्या सिवा से विदान संस्षोदल इसके लिए वह चोरा सिवा से विदान संस्षोदल और यह 2026 तक ऐसा ही रहने वाला है अब क्यूचर में कभी कोशन है तो गलत नहीं करना है बारत में छेतर का निर्दान की जन्सें के क्या दार्पर किया जाता है आप अपने तो सीधा सा एक्जाम में रटावा होता है और उ 217 पर गलत आ है यह था कौन सा चेतर किसके अंडर में आ रहा है 2001 की जन्व गलत क्या दार्परत किया जा रहा है कितनी सीटे में लेंगी यह उनिस्वी के रहने वाला है यह काम भूगे परीसिमन को अब बात करते हैं सलाकारी कारी कुछ एडवाइजरी कारी सलाकारी कारी है एक चीज में कुछ दिखाने वाला है आपको कर दो अगया है जो अगया है आप इसको खुद देखेंगे दिलिमिटेशन कमिशन फाइनलाइज दिलिमिटेशन ओडर तूड़े यह पी आई भी की न्यूज है यह साब पाच में 2022 की है दिलिमिटेशन कमिशन हेड़ेड वाइज जस्टीस रंजना प्रकास देशाई यह ध्यान रकना आपको पूशन अचा पूछे कि जम्मू कस्मीर परीशी मनायोग के जो आली में बना इसके अदेख्श की चर्चा में है तो जस्टीस रंजना प्रकास देश साई रिटायर्ड जजोफ सुप्रीम कोट एंड तुसील चंद्रा कोण है उस समय तो यह चीफ एलेक्शन कमिशन एंड केके सर्मा केके सर्मा कोण है स्टेट एलेक्शन कमिशनर है यूनियन टेर्ट्री ऑप जम्मू कस्मीर एज अक सोफीशियो मेंबर मैंने बता दिया प सब्सक्राइब के लिए यह बात होगी यहां तक की बात है उसके बाद में आप दे कंसल्टेशन असोशेट मेंबर साइक सब्सक्राइब होंगी मैंने आपको बताया रिपर्जेंटेटिव पॉलिटिकल पार्टी जा सकते हैं कुछ सीटिजन्स आ सकते हैं सीविल सोसाइट यह नो सीट रखी गई है वहाँ पर और चैसीट है तो यह चैस में चैसी इदर से और तीन इदर से यह सारी बात इसके लिए बताई गई है पर आपको एक दो कुशन दो दिमार्ट में रखी लेना एक साब जम्मू कस्मीर परी सीमन आयोग जो बना इसके अध्यक्स जस्टिस रंजना प्रकास देशाई और यह देखें यह सुसील चंद्रा जो मुखे चुनाओं जो पदान एक प्रकास देशाई याद रखेंगे जम्मू कस्मीर परीशिमनायों के लिख सकते इसके बाद बात करेंगे सलाकारी कारिये की एडवाइजरी फ़ंक्शन कोन कोण से किये जाएंगे अगर सलाकारी कारी आपको देखने हैं तो आपको अनुचेद सीधा का सीधा चलना पड़ेगा सब अनुचेद 102 में तो विदान का अनुचेद 102 खास कर अनुचेद 102 क्या कहता है अनुचेद 102 ये कहता है कि अगर कोई संसत का सदस्य है और वो अयोग्य गोसित हो रहा है मतलब उसने या तो लाब का पद ले लिया या विक्रिट चित दिमाग से विक्रिचित होगे या दिवाल या बेंक रप्ट होगे या भारत के नागरिक नहीं रहे या संसत ने ऐसी कोई लोग बना रखे जिसके तैत वो अयोग्य गोसित होगे या दल बदल हो गया इस आधार पर अगर कोई संसद का सदस से अयोगी गोशित हो जाए उसकी अयोगी ताका निर्धारन कोन करेगा ये बात 102 में तो लिखे गए है अयोगी ताक कोन कोन से अधार पर हो सकती है ऑगी तो फिर फैसला वो राष्ठ पति करेंगे इसकी चुनावयों की सला अयोगे को माननी पड़ेगी इसका मतलब चुनावयों का कारी this nature का ये सलाह का ये है परसिडेंट पर अनुचे लिखो 102 वैसे तो सिदा सिदा 103 लिख सकते हैं पर 102 लिखे भी आपको मजा नहीं एगा 103 नहीं समझे आएगा तो लिखो 102 संसर्थ सदस्यों की ऐयोगेता अब ये आधार दिये गए है 102 में संसर्थ सदस्यों की ऐयोगेता ये आधार 102 में आधार है पहला आधार क्या है लाब का पद्ध इसुम्हें कभी बात में बात करेंगे विष्तार से लाब का पद्ध पर यह भी लिखाओ कि कोई मंत्री लाब का पद नहीं होता है लाब का पद्ध इसमें मंत्री सामिल नहीं है यह यहां पर लिख भी आए एक बार दूसरा विक्रित चित और साउंड माइंड ओफिस और प्रोफिट विक्रित चित तीसरा दिवालिया बैंक इन्सोर्वेंश और बैंक्रप्ची दिवालिया चोथा भारत का नागरीक नहीं रहे देखें यहां तक यह भी लिखावा कि भारत का नागरीक नहीं रहे हो तो एक बात है पर इसने किसी नागरीकता को स्वेचा से अरजित कर लिया हो दूसरे देश की या विदेशी राज्य में अगर निस्टा भी दिखाई आपने वहां पे उनके उनका फेवर भी किया है कोई सांसद माल्नों, MP हैं और वह पाकिस्ताद चीन या किसी भी देश का उस देशन में निस्टा दिखा रहे हो उसमें इंट्रेस दिखाह रहे है तो भी आपकी सदसेता रदीकी जा सकती है पिस आधार पर तो या तो नागरीक नहीं या स्वेचा से विदेशी नागरीकतार ज पाच्वा संसद ने ऐसा कोई लोग बनाया है इसके तैत आपको इंगी गोशित कर दिया गया है संसद कानून के तैत अयोगे गोशित यह पांस तो पहले लिखिवी थी कि चट्थी दोड़ी दल बदल के अदार यह बाद में जोड़ी इसको अलग लिखते हैं दल बदल एक सो दो यह कहता है कि संसद के सदस्यों की ऐयोगेता कि क्या क्या अदार होंगे एक दो तीन चार पांच और छे संसद जो लोग बना रखा संसद सदस्य ऐयोगेता 1969 का लोग बना रखा है यह कानून है अपी इत्ता नहीं जाना गया रहा ही में कि इसका मतलब संसद का लोग बनाएवा नाइटी फिप्टी नाइन का अगर आप चाहें तो इसको अलग से मारक कर सकते हैं कि यह मारक किया इस पांच आधार अब इसको मैं एक बार काट रहा हूं इस पांच क्या अधार प्रगर कोई यह यह होता है तो निर्णे राश्टपती करेंगे किसकी सला पर निर्वा चनायों की और साथ में आप यह भी लिख लेंगे अला के अनुसारी कारिय करेंगे अला के अनुसार राश्टपती कारेंगे कि अला के अनुसार ही ऐसा नहीं कि चुनावा है कोई और सलाह दीर किराश्पती मानने नहीं माननी पड़ेगी अलग क्यों लिखा दल बदल पर जो फैसला है वो लोक्स बाक्या देख्स करेंगे लोक्स बात देख्स और इसके लिए कोई समय फिक्स नहीं है समय निर्दारित नहीं है कि यह हो तो हो लो यह तो हो लोन बनाम जो चलू एक मामला है उस पर दल बदल में आपस कभी एक बार और विस्तार से ग्लास में बात करेंगे इंट्रेसिंग टोपिक है कैसे होता है क्या होता है क्या अधार है निर्वाचित के लिए क्या मनोनित के लिए क्या सारी बात है अधारत का नागरिक नहीं कर सद्खानून के तहते हैं यह या योगी गोशीतalten कर दिया जाए सो इस आगे लिखते हैं, इसका मतलब 102 में आधार लिखे गए आधार, और 103 में निरने लिखा गया है, निरने, यहां पर निरने कौन करेंगे, राष्ट पती, और यहां पर कित्ते आधार लिखे गए, पाँच प्लस एक कर देता हूँ, प्लस एक तो अलग आधार है, यह तो वहां संसद को लेकर, पर माले कोई, राज्ये के कोई मेंबर है, मतलब राज्ये वाले हैं, और राज्ये वाले सदोशने को किसने गड़बड करी है, मेंबर ज बात है कि राजय में एक सो एक्याणम में तो आधार लिखे गए है और आधार कितने वह यह 5-1 और एक 102 में निर्णे लिखा गया और देंक करेगा किसको पूचकर कोई कैंदरवाले चुनावायोग के पूचकर किसको पूचकर यह राज्य चुनावायोग नहीं है हैय और हैंटरल इिलेक्ष्टन कमिशन और इसी के अनुशारकार्य करेगा अनुसार कारिये क्या समझे क्ला कारिये में आप कहेंगे एक 102 में कुछ आधार लिखे गए अटाने के और इसी आधार पर 103 के तहतरास्ट पती अटा देंगे और चुना आयो जो सला देगा कि विश्कें सार आपको काम करना है पर राज्य के मामले में 103 में क्या आधार लिखे गए है और निर्णे किसके द्वरा किया जाएगा रस्ट पती की द्वार और राज्य को लेकर ये वाला है पांच प्लस एक ये दल बदल है तो राज्य में दल बदल पर निर्णे कोन करेगा विदान सबाका अध्यक्स कितने समय म अब अगला काम करते हैं राजनीतिक दलों को माननेता देने के कारी है अगला कारी है राजनीतिक दलों को माननेता आपके साब से कितनी रजिस्टर पार्टी होंगी तुनावायग में आठ बताएगा कोई पचास बताएगा कोई सोग डाइज आर से आधा रजिस्टर पार्टी है येस पर इन पार्टी के दो स्टेटस अपन केटेग्राइज कर लेते हैं एक राश्ट्रिय पार्टी और एक स्टेट की पार्टी सबसे बड़ी दिक्कती है कि साब ये पार्टी का जो अधारव याद ही नहीं होता है कौन सी पार्टी को स्टेटेस मिलेगा याद नहीं होता है एक बात करते है राश्ट вещ party की मानेइट आपको कब मिलती है राश्टो यह डल की मानेता मानेता गगा कोण तुनावाएयो देगा माननेता देने कारिया किसका है अने तो दूके माननेता देने का करिया देख कौन देगा के लेक्शन कमिशन मानेता देने के कारी है तुनावायोग है वह सी बात है सेस्ट्रल कमिशन हो एग एक सेंट्रल कमिशन कमिशन मानेता के आधार क्या-क्या है किसा आदार प्रवानिता मिलती है तो क्या याद रखेंगे उसके लिए अलगादार है तो याद करने मजे की बात यह है और अगली मजे की बात यह है कि मैं कोशिस करना हूँ के आपके याद हो जाएगे अगर किसी पार्टी को रास्ट्रिय पार्टी का दर्जा देना है देना toxicity को रास्ट्रिय पार्टी का दर्जा के आपको इसके लिए याद करना 463 464 474 और 4 इसका मतलब लोगसबाया विदानशवा के चुनाऐंगे तो चार अत्वा दिख राज्यों में लोक सबा अत्वा विदान जभा चुनाओ में चार अथ्वा अधिक राज्यों में है प्रसेंट वोट है प्रसेंट वेलिड वोट वेदमध प्लस यहां पर आपको चार लोक्स वाकि सीट लेनी है चार लोक्स वासी तो क्या याद हुआ 464 से पहले क्या है पहले है तो नाव घिर क्या है मत घिर क्या है स्टेट आएगा स्टेट के बाद में आपको याद दखना है वोट आएगा और वोट के बाद में क्या प्ता सीट जाएगी तो S V S S V S या आपको या दखना है स्टेट वोट एंड सीट राज्य वोट और सीट या दो गया पहलादार या तो आपके पास में यह हो 464 वाला या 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 है या का मतलब कोई एक चाहिए या आपको ऐसा कि 23 43 का मतलब आपके पास 2% लूख सबह में आपने सीटें जित्यों सीट लोग सबह में टोटल सीटें मालो आप मालर के के चले कि 545 है तो आपने 2 परटेंट 2 इस इस लगगी सीट आपने जित्पे यू प्रू 3 राज्य जे से होनी चाहिए लोग सबहनें सीट तीन राज्यों से हैं तीन तो लोग स्वागी सीट तीन आपको राज्यों से मिलनी चाहिए अगली बात है एक साब कम से कम यह वापस यह कम से कम चार राज्यों में आपके पास में राज्य पार्टी का दरजा उना चाहिए तो क्या लिखेंगे चार राज्यों में राज्य पार्टी राज्य दिल की मानेता हुआ यह कोश्ण आरेसमें थे अगया पर्डीलि में तो आता ही आता है अगा चाहिए आठ लहाद को याद्गर्णा कि भारत में रास्ट पार्टी को मानेता कैसे मिलेगी हैभ इसकी ट्रीक क्या है ऐडिक राज्यों में आधिक राज्यों में 10% वोट क्लिस चार लोक्सवाइक सीट आगई या 2-3 2% लोगस बाद seat टोटल लोगस बाद seat है उनकी 2% seat आपको लाणी है 3 राज्यों से लेकिए आणी है अलगले राज्यों से या 4 राज्यों में राज्य दिल की मानने ताथोड़ से आँक बंद कीजिये 464, 244 याद गरना है 464, 244 है तो शोचिट में यार्क तो राज्यों से ठीक है चंपर सेक्ष्प्रेंट वोट होगे चार शीट हो गया क्लियर धीच में क्वर्तमान में कितनी रास्त की पार्टी है दो वर्तमान में साथ राष्ट्रिय पार्टी है ठीक याद कीजिए पर्थम आम चुनाव में जवदा राष्ट्रिय पार्टियां थी इत्ते 14 राष्ट्रिय पार्टियां आप चाहें तो एक मिनिट थोड़ा सा वेट कर लीजिए कुछ चीज दिखा दो आपको कि शु rounded कुछ तो इत्स gonna कुछ आपको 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 श दो ओ कि शुक कुछ तो फर्स्ट लोक सबा के लिए जो चुनावे उसमें कितनी रास्टे पार्टिया थी लग भग 14 रास्टे पार्टिया थी यह आप देख लीजिए यह पहली लोक सबाइक सारी डिटेल आ गई सब्सक्राइब कितने दिनों तो चलिए यह सारा सारी इसकी डिटेल है तो आप इस पे थोड़ा सा पिछे जाएंगे तो देखें टोटल लोक सबाइसीट वर 498 पर्थम लोक सबाद चुनाव में 449 सीटे थी वोटर चोड़िए कोंग्रेस को 346 वोट मिले और टोटल जो पार 40 नेशनल पार्टी फॉर्ट इलेक्शन इन नाइटी फिप्टीवन 14 जलों ने इसमें क्या लिया भाग लिया ठीक तो यह आपको ध्यान रख लेना है अब रास्टे पार्टी कौन सी है उसका चुनाव चिंक्या इसकी स्तापना को यह भी आपके लिए याद रखना जरूर एक लिस्ट बन जाए आपको अलग लग नहीं बटकना पड़े पहली बात आप करेंगे नंबर एक इंडियन नेशनल कॉंग्रेस और आपको पता कि लोग डफ्रीन के टाइम में एयो हूम द्वारा आप इसको लिख सकते हैं दूसरी बात एक साब बीजेपी इसकी चुनाव चिन कमल का फूल है और इसके बाद में ओल इंडिया तरनुमूल कॉंग्रेस या आपको याद रखना है ओल इंडिया तरनुमूल कॉंग्रेस तीसरी ओल इंडिया तरनुमूल कॉंग्रेस तुरुन्मून जो ओल इंडियाय कोउड टूरू तरुन का मतलब तो यह त्रण मुल का मतलब तो घास होता है तरुन साथ में आधा रखना कि बस पा उन्सो चोरा सी हाथ आपको याद रख लेना है उसके बात में कम्मिश्ट पार्टी अगली पार्टी कम्मिश्ट पार्टी कि अमिश्ट पार्टी उफ इंडिया माक्षवादि कमिनिष्ट पार्ट ऑर कमिनिष्ट पार्टि अ इंडिया दोनों अलग़ पार्टी की स्टाफना 1925 में और हसियाuir बाली सुध्री इसके बाथ में औलिव माख शवादी कम्मिनिस्ट पार्टी कर्सटो चौज पर Marshall Simmons पार्टी माख शवादी कम्मिनिस्ट पार्टी 960 टूनाव चिन लगभीしま've सेंट थुड़ा साइस में कहा हने गरेंगे यहां है हसी और थोड़ा और वहां पर हसी आवे बाली तो हसी जह थोड़ा इसके बाद में अगली पार्टी आप ध्यान में रखेंगे राष्टवार्दी कॉंग्रेस राष्टवार्दी कॉंग्रेस आज गी न्यूज़ पेपर में आयो अठागर आपने न्यूज़ पेपर की सेल देखी होगी तो 99 में स्तापनावी गडी इसका चुनाव चिन है उन्हीं सो निन्यान में और गडी और अन्तिम आपको याद रखना है किसा आप नेशनल पिपल पार्टी जो आपको बता है कि 2013 में इसको इस्टेटूट मिला किताब इनका चुनाव चिन है नेशनल पिपल पार्टी नेशनल पिपल पार्टी किताब पिए संगमा कोंड़ाड संगमा अपने नाव सुना होगा नेशनल पिपल पार्टी 2013 रास्वादी कॉंग्रेस नाइंट नाइन धड़ी बाक्ष्वादी कम्यूस्ट पार्टी कम्यूस्ट पार्टी मायावति जी वाली पार्टी बोल सकते हैं आधेक्स आपको लिखना जाए लिख सकते हैं यह हो गया साब करास्टिय पार्टी अब जो स्टेट पार्टी है उनके लिए भी आपको पता साब राज्य दलों को मानिता दिने का कारिये भी कौन करता चुनावे करता अगला एडिंग के लगाएंगे राज्य दलों को मानिता दिने के सम्मधित कारिये राज्य दलों सम्मधित मानिता दिने का टीक है राज्जे दलों को माननेता देने समन्दित आधार रंग पांच है एक विधान सब्था विदान सब्था लोक्षबा लोक्षबा विधान सब्था दोनों तो पहले याद करना है कि नमबर आधार क्या क्या करेगा अब राज्य दल का नाव लेती राज्य चुनावय नहीं कर देना आपको यह भी राष्ट्रे चुनावय करता है यह जरूर जानकडा है कोन करेगा कराश्ट्रिये ना आयोग कि एक बात हो गई है दूसरी कि आधार क्या क्या बेस क्या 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 अधार आधार को अधार में देखेंगे पिर लोग आ देखेंगे और फिर विदान सबाह प्लस लोक्ष्वा ग्रेकर कर आपग दोनों में के विदान सभा लोक सभा विदान सभा लोक सभा इन में देखना आपको क्या क्या आद करना है सब्सक्राइब बात करते हैं विदान सभा की विदान सभा की पहला या आपर निखा कि विदां स्वा fest आम चुनाव में जो आम चुनाव होते उसमें 6% वोट और दोशीथ लानी चाहिए आफको विदां स्वारई चुनावे आपको डकोकी नादर और टोटल वोट पेव्शीथद तो आप राजय पार्टी के रिए आप इलीजिबल है तो विदान सभा चुनाओं में आम चुनाओं में वोट और शीट से ये तो देखिए आम चुनाओं वड़ी से लिए यूज क्या जाता है क्योंकि आम चुनाओं में जनरल लेक्शन में आपको लेक्वाना है मत 6% और दो य विदान सभामया तो तीन परतिसत या तीन सीटे से आपको औरन सब्सक्राइक आपको बात करने है टोटल विदान सवामे मालों 200 हो अपने सवामे इसका 3% कितना होता है 6 seat या तो 6 seat या 3 seat जो ज्यादा हो लेक्या आणिए तो विदान सवामे 3% seat या 3 seat कैसा क्यों जो भी ज्यादा हो या तो यह कर लो या यह कर लो या लोग सबा में यह देखें 6% वोट अब थोड़ी बड़ी है तो 1 seat या किसी राज़े में लोग सबा की जित्ती seat है माल लो इसे लोग सबा में माल लो किसी राज़े में 25 seat है 25 seat में से आपको 1 seat लोग सबा की लेक्या आनी पड़ेगी तो लोग सबा की या लोग सभाकी जो 25 सीटे उसमें से एक सीट आपको लेकिया आनी पड़ेगी और 50 सीटे जो 2 सीट लेकिया नी पड़ेगी, 55 सीट जो 3 सीट लेकिया पड़ेगी 2011 में एक सर्थ और जोड़ी, लोग सभाय विदान सभाकी जो आम चुना होते हैं इन में से अगर आप पास कुछ भी है तो आपकी पास राज्य पार्टिग आपको दर्जा मिल गया याद करवा देता हूं पहले इधर देखते हैं इधर देखते हैं इधर देखते हैं नेशनल पार्टी अरिक्षा में आता है इधर पार्टी यहां पे सर्टे देखी तीन और यहां पे सर्टे देखी पांच यहां पे लिखा हुआ है कि यार सो चोशट्ट कि यहां पर लिखा हुआ है विदान सभा क्यासा कर लें जरूए विदान सभा लोग सभा विदान सभा लोग सभा विदान सभा विदान सभा व्लस लोग सभा विदान सभा विदान सभा है विदान सभा विदान सभा है विदान सभा है विदान सभा है उ प्लस एक सीट खिर विदान सवाम में तीन परसेंट या तीन सीट या लोग सवाम में 25 में से एक सीट दोनों में 8 परसेंट वोट इधर 464 परसेंट वोट या राजु में 6% वोट और प्लस सीट चार सीट रणी से लोग सवाम में 2% आपको सीट जो की तीन राजव में या राजय और आपको राजय दल की मानेत आप राजय पार्टि का दर्जा आपको ले ना तो यह काम अपको करना पड़ेगा आपको अपनी पार्टी राजय पार्टी बनानी कर लीजिए अराम से सुन लीजिए ये इसके अलाव कुछ नहीं करने के जोड़त होती है अक्स्ट्रीम ले रहे हैं जो अच्छी किताब्य है पॉलिटिक जो अच्छी किताब्य आ सबका निचोड उनकी समझ आपके सामने में रख रहा हूं फिर आपको ज्यादा ऐसे धर उदर मार्था पर्ची करने की जो नहीं रहेगी हां अगर कोई और अच्छा पढ़ा तो आप पढ़ सकते हैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं और मैं ही ग्यानी नहीं हूं मैं सभी नहीं इसलिए देखो मुझे तो कम एक पर्चेंट भी नहीं होगा पॉलिटी का नोलेज रहां पोस्थी सिये करें कि आपकी एक्जाम का ठीक चला जाए अब बात करते हैं अन्यकारियों की अधर फंक्शन अन्यकारिय क्या-क्या हो सकते हैं इसके अन्यकारिय आपने यह देखा ह अनुछे 356 आपने पढ़ाओगा मैंने यूट्यूब के आपको बताया था यह 356 में यह था कि अगर किसी राज्य में राश्टपती सासन लगता है तो राश्टपती सासन वो मिग्जिवन 3 साल के लिए लगा जा सकता है उस समय मैंने 3 साल डारेक्ट में लिखा कि 2 प्लस एक लिखाया था एक साल इस सिच्वेशन में कि मालों किसी राश्टपती सासन लगा हुआ है अब उस राज्यों में चुनाव करवाने है या नहीं करवाने है यह निर्वाचन आयोगी बताता बात है अन्यकारी में हो गया ऐसा लिख सकते है कि 356 के तैत 356 वाले राज्य मे इस राज्य में ऐसा लेखो जीस राज्य में है तीन सो चपन है कि अनुच्छे थिन सो चपन है अप्लीकेबल हुआ है तीन सो चपन लगा हुआ है हुआ है एक वर्ष में कि अगर वाने समंदी बाते हैं कि अगर वाने कि अनुचला है है अगर किसी स्टेट में आर्टिकल तीन सो चपन की दर फर्षिटे एंचल रूल वाहां पर अप्लीकेबल है विदीन द वन यह वाहां पर एलेक्शन हेल्ड करने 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 यह भी आपको पता कि एडवाइज इलेक्शन कमिश्न की द्वारा दी जाएगी जुनाव एयोग आपका मोटा मोटी पूरा हो गया है एक दो फिक्चुल दीटेईल और बचै जो कर लेते एंफेक्ट अब सबसे लंबा कारियकाल है एक अब यह तो कहीं से भी पढ़ सकते इन में समझाने का कॉशिव्ट नहीं होता है साबशे लंबा कारियकाल कि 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 कुमार सेन अभी लिस्ट निकालते हैं अपने इस लिस्ट में आ जाएगा तू कुमार सेन एक मात्र महिला उके निर्वाचना यूट महिला यह देखे दस मिनिट में चुनावाय। पूरा हो गया इसके बाद में दो मिनिट का टी ब्रेक करेंगे इसके बाद अगले आयुक पढ़ेंगे एक मात्र महिला उके निर्वाचना यूट्थ विएस रमादेवी रमादेवी पूत्विता की दो चुनाव ऐसे जिनों ने त्याग पत्र दिया एक नगेंदर शिंजी ने और एक असोक लबासा जो आली में चर्चा में बिने थे पद्ध पे रते त्याग पत्र वाले निर्वाचना यूट् त्याग पत्र मुखें निर्वाचना यूट्र निर्वाचना यूट्र इनकी लीष्ट अपन देखते हैं भी त्याग पत्र नगेंदर सिंग्ग और असोक लबासा कि यह यह हो यह में यह फैक्षूल लृटेल है इतने आप याद कर लें कि चल जाएगा है इसमें एक कामपण कर सकते हैं जो तुनाव आयोग है इस चुनाव आयोग में कि इस यिप टीपरहम तेंग नेख सकते हैं कि यह लीजिए यह लिस्ट आगई आपके अराम सेन की लिस्ट को देखना एक एक नाम को पहले नाम लिखा हुआ है तू कुमार सेन आप कारिय का लिखना चाहिए तो भी लिख सकते हैं मैं वो दीरी दीरी बता रहा हूँ सुकुमार सेन 21 मार्च 1950 से 19.58 तक लगबग देखे आठ साल का कारिय काल इनका रहा हूँ है तो रहा हूँ है क्योंकि पहले कारिय काल था ही नहीं रिटार्यमेंट की उमर थी मैंने आपको बता दिया था दूसरे के वी के सुंद्रम यह 20.58 से यह देखे यह लगबग 8-9 साल क थाट नंबर के है स्पी सेन वर्मा उनिसोंटymph सब्से लेकर उन्सोंट log krijgenंदर सींग यह मैंने क्या पता है उन्होंने क्या दिया था मैंदर सीग गखंोच सेततर तक ती स्वामीनाथिन नगेंदर संग जी एक टूबर 25 से उन्होंते तर तक छ्षै फर्मी तर तक लिखें ट स्वामीनाथन आपके इस्टोप करकर के लिख लीजिए ये श्वामीनाथन 7 फर्मी तर से 17 च्षै कर 7 तर तक से लेके 18.07 से लेके 17.082 तक तो आपको द्यान रखना एक चीज और तब आपातका लगा था बारत में आपातका मलब आंत्रीक ऐसान्ती के आदारपर जब आपातका लगा उस टाइम में टी श्वामी नाथन तेतर से 177 के बीच में भारत में मुखे निर्वाचनाव्यट थे अगर यशा क्वोचन पूचा जाए कि आंत्रीक ऐसान्ती क्या दारपरा आपातकाल के समएं गवर्नर के मुखे सीक्सट्युफाइब में लगा उस टाइम में बाणत में के वी सुन्दillance थे तो तो। पहली बार जब दोब पात्का लगे उस टाइम मुख्य निरवाचनाईुग के वी सुन्दrategy और जब अंत्रिक ऐसांति का दर्पा it का लगा तो टी स्वामी नातन उस टाइम बारत के सहीाञी और एसलंसक्दर साब 18 bon cilantro सातार सो स्थानमीष तक अज्ब भी ना आट सुश्यस्य से ईस्यस्यस नवियासि तक रहें पिर दिको विएष रभादयवी है यह सब्च फ्वीश नॉंबर 990-11 नॉंफ़ तक मतलब नॉनबर दिसंबर आप पर पर दिसम्बर तो तीन चार दिन तो यह 12-15 दिन के लिए बारत के मुख्य निरोचनवविक्त के पद्ध पर रहे तिर टीन सेशन सबसे पावरफुल सबसे ताकतवर जो चुनावाय त्रेव टीन सेशन साथ रहे वे पर दोक्टर एमेस गिल साब रहे उन्यसो चार्म से लेके 2001 तक जेम लिंग दो यह जो लिंग दो साब आपको पताए यूनिवर्शिटी में चुनावस होते हैं लिंग दो कमेटी 2001 से 2004 तक यह कृष्ण मूर्ती 2004 से लेके 2005 तक बीबी टंडन साब 2005 से 2006 तक गोपाल स्वामी 2006 से 2009 तक नवीन चावला आपको मैंने का था कि नवीन चावला साब को हटाने के लिए यह एन गोपालन स्वामी साब है इन्हों ने राश्पती जी को लिखा या नवीन चावला जी को टाओ क्योंकि उस टाइम नवीन चावला जी थे वो चुनावायुक्ति थे फिर मुझे से लेकि अप्रेल तक रहे फिर नसीम जदी आपने पढ़ाई है तो क्योंकि लेटेस्ट रहे से दोजार पद्रा से दोजार सत्रा तक फिर एके जोती साब 17-18 के बीच में ओपी राउट साब 11-18 जनवरी से लेगे दिसंबर तक फिर सुनिल अर्वरा साब और सुसील चंद्रा साब 14 मई 2022 तक लेटेस्ट आप लोग अपडेट करते रहेंगे अपना अपडेट आप लिख लेंगे फिर फोरिमर एलेक्शन आपको जो नोट्स तैयार करूंगा वह सारी उसमें विजवा दूँगा सबसे लंबा कारेगाल सबसे अरे कारेगा है यह आपको पिक्चर में दिखा दिया है चुनावायों के बारे में और तो आपको क्या जानना है कि एक्षिन कमिए करेंगे तो कुछ से कुछ नय मिलता ही जाएगा इतना ठीक है अब आप देख लेते हैं साब कुछ फेक्चुल लिटेल ओर लिखवा देता हूं आपको कि साब पहली बार जो इवी एम का प्रियोग उनीसों बैयांसी में के परूर विधान्स बासी किया गया था कुछ फेक इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन का पहली बार प्रियोग उनीसों यह भी मापको फेक्चुल लिटेल वापे नोट्स में एड़ करवा दूंगा अपने आप परूर कि एरल कि विधान्स बासीट से किया गया कोशिन पूछा जाए कि इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन के लिए आर पीए की कौन सी धारा में संसोद वाँ 61 ए में तो याद रखेंगे एवी एम के लिए आर पीए की धारा री पर्जेंटेसन और पिपल एक्ट की धारा 60A में 60A यह बदलाव करके और एवी एम मसीन को डाला गया याद रखने 60A 2004 के लोक्स बाचुनाव में एवी एम मसीन का प्रियोग कंप्रियोग किया गया 2004 लोक्स बाट इट यह इवी एम को लेकर फेक्ट है कि इसके बाद में आप द्यान रख लेंगे कि चुनाव सुदार को लेकर कुछ कमेटी बनाएगी कुछ समीति बनाएगी इन समीतियों की एक एक नाम आपको लिपा देता हूं ताकि दिकत नहीं है फेडिंग लान चुना और सुदार समीतियां कि इन में पहली आप संसद्य समीतिया रख सकते हैं नमर एक इसके बाद आप याद रखींगे तारकुंडे कमेटी इसकी बाद अपने कर लिए तारकुंडे तारकुंडे समीति 1975-1976 पीछेतर तारकुंडे समीति क्या सिपारिज करी मद्दान की उमर गटा दी जाए और चुनाव में जो प्रत्यासी है इनकी रासी के बारे में इनका प्रावदान था इनके वोगस वोटिंग की समस्या समाधान के लिए दिनेश गोश्वामी समीति बन दिनेश गोश्वामी यह जुरूर ध्यान अगना की कि समीति की सिफारिज के आधार पर चुनाव आयों को बहुसद से कर दिया दिनेश गोश्वामी और इनके सबसे इंपोर्टेन शिपारिज क्या थी कि जो मत्तदात जो चुनाव लड़ रहा है कोई भी जो उमीद्वार वो दो से अधिक स्तानों से चुनाव नहीं लड़ना चीए तो दो से अधिक इस्तानों से चुनाव नहीं लडे कमेए हैं तो आपको एक बार ज़रूर जान होगी कि अपने पास जो पोटे पैचान पत्तर है यह समीघ है इसी पैचान पत्तर कि है इससी प्लब आयदी करण जो यह प्लब परीन इसके अलावा इन सम्मीघ्यों की कुछ एक जो तो फेक्चुल डिटेल आपको जो नोट्स में दिलाऊंगा उसमें सारी सारी और एड़ करवा सकते एक के संथानम समीथी भी बनी जिन्नोंने नियूनतम सेक्षिन गयोगे ताको लेकर प्रावदान रखा गया तुनाव आयोग अपना एक बार के लिए पूरा हो गया है अब कि यह जी करने से पहले दो तीन चार मिनिट का चलू मैं आपको भी ब्रेक है और मेरा भी ब्रेक है पांच मिनिट का लास्ट ब्रेक कर लेते उसके बाद करते देखना तो चलिए मिलते अभी थोड़ देर में कि अ कि अ झाल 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 चलिए अपन सुरुआत करते हैं आगे यहां तक आपने टोपिक इसकस किया आप C.E.G के बारे में देखेंगे इसकस किया आप C.E.G के बारे में देखेंगे C.E.G के बारे में आप चर्चा करेंगे C.E.G का पहले आप हिंदी में लिखेंगे इसको इंदी में लिखना कंट्रोलर इंग्लिश में कंट्रोलर नहीं एक कंट्रोलर है एंड ओडिटर जन्दल कंट्रोलर एंड ओडिटर जन्दल नी एंट्रक वे महा लेखा परिक्षट इसको विस्तार से अपन बात करने वाले एक एक वर्ड पे K कंट्रोलर क्यों लिखावा कंट्रोलर क्यों नहीं लिखा क्या समिधान में क्या इस्टेट से हर एक बात को पर आराम से करने हम अ है कि सबसे पहले आपको ध्यान रखना की जो सीच है गेजी यह जिना तो प्रावदान ही बारत के समयदान की भाग-पाच English अपको मैं बताया था कि भाग पाच के पी अलग को ऑध्याय जो है दो फाक में इसका Olay Kia गया है अध्याय काफ भाग पाच कि इस थाई पाच और झो इसके लिए अनुछेद है को 148 151 तक है कि यह जी निय अंत्रगव मालेका प्रिक्षक कम्ट्रोलर और ओडिटर जनरल भाग पांच अध्याइप पांच और अनुछेद 148 155 के बीच में इसका उलेग किया कि यह का हिंदी में बोलते हैं निय अंत्रगव मालेका प्रिक्षक और साथ साथ में कि यह जी जो है इसको कंट्रोलर ने बोलके कंट्रोलर वो इसको बोला जाता है अनुछेद 148 से अपने अपनी शुरुवात करेंगे 151 तक पहुंचना है और सीएजी पूरा हो जाएगा एक एक वर्ड टू वर्ड आर्टिकल को देखते चलिए तब से पहले लिखेंगे 148 जो है एक वर्ड तालीस का जो आर्टिकल है इसमें कई सारी बातों का उले किया गया है मुख्य रूप से 148 जो नूच्य तरही छह बातों में बता हुआ है इस प्रकार अपने थोड़ी दर पहले चुनावायो के बारे में देखा रूप चुनावायो का जो आर्टिकल है कि वह आर्टिकल जिस प्रकार से 324 वा छह बाता हुएसे ही 148 का पहला जो भाग है नमबर एक उसमें तीन बाते लिखी वी हैं पहली बात लिखी वी है कि भारत में एक का पत तो हुगा ये बात लिखी ही है इनको हटाय कैसे जाएगा ये दो बाते और लिखी गई है तो पहले में दो तिन बाते लिख दी 148 एक की बात करेंगे 148 फर्स्ट में तीन बाते अफ्ली बात ये लिख दी कि भारत का एक सेजी हो गाए तो बैसिक बात लिख दी तो भारत में एक सीजी अजी है पूशन पूचा जाए कि सीजी पद्ध का प्रादां कि समय चैद में 148 में भारत में सीजी है एक है कि ये जी पॉस्ट होगी उसके बाद लिखाओ कि साब सीजी इसकी नुक्ति किसके द्वारा की जाएगी ये इंट्रेस्टिंग है नुक्ति इंट्रेस्टिंग क्यों है बताते है यहां पर ये लिखाओ कि साब सीजी है इनकी नुक्ति राष्ट पति द्वारा की जाएगी राष्ट पति या कोलेजियम इसके लिए नहीं कोई कोलेजियम नहीं है राष्ट पति जब भी न्युक्ति करेंगे तो आपको पता है कि वारेंट जारी करेंगे राष्ट पति जी कुछ पदों के लिए वारेंट जारी करते हैं उसमें CAG का पत्द भी है तो अपने स्ताक्स और मुद्रा सहीत एक अधिपत्तर एक वारेंट जारी करेंगे राष्ट पति मुद्रा सहीत अधिपत्तर अधिपत्तर मतल better अप्सक्रानत वारा आप लिग सकते सको वारेंट जारी करेंगे वारेंट क्युश्चन आ सकता की सीएजी को लेखकर राश्पती दो्राद जारी किया जएगा सब्सक्राइबाब इसके बाद लेको में हट़ाएंगे कैसे इनको हटाने की बात मिन्स गई है अटाना रिमूवल हटाना तो सेम वही बात लिखी गई जो मुख्य चुनाव आयुक्त को लेकर लिखी गई इसाब हटाने के लिए आपको ध्यानकना कि वही ग्राउंड होंगे सेम के सेम सुप्रीम कोट के जज को अटाय जाएगा उसी अधार पर अटाने के लिए इस परकार सुप्रीम कोट के निया धीस को अटाय जाएगा अब आपकी दिमार्यक में अगरे मुख्य नया धीस को नहीं लिखावा है वह सेम ही ग्राउंड है मुख्य नया धीस को नया धीस को अटाने के लिए इसलिए सुप्रीम कोट के नया धीस को इस प्रोसीजर से आए जाएगा इनको कार्यकाल अब यह इंट्रेस्टिंग बात है क्या है कार्यकाल यहां पर आपको आद नहीं कार्यकाल 665 साल है लिख लेते इसको भी कार्यकाल 665 कार्यकाल 148 में तीन बाते मुख्य रूप से चार बाते आगी जबकि भारत में सीएजी का पद होगा न्युक्ति राष्ट पती के दुवारा हटाना सुप्रीम कोट की नहीं अदिश के समान और मुद्रा वारेंट सईथ यह अलग से अपने स्टार लगा के इसको लिखा इसकी बात कि यह जो पदें का पद यह पन टरा चुज है अठ्यों का कली इमाय उसमें इसमें पूसरत जीएजचा उस टाइम उसका नाम महालेखा परीक्षित था फिर यह हम पने तक या थन अनस नाम ईंक्ट इस अच्वह सर अप्र हो आटा शुफ्वर्क्यांत है तो पंद कैसे जि पोस्ट कब क्रियेट किये गई वाइद है एटीन प्रियेट के एक्ट से एक्ट से पहली बार न्यूकती कम हुई प्रियेट किये गई 60 में कि नाम क्या रखा गया में नाम क्या था इनका एड़वर्ड ग्रुमंड कि इस पड़ काम समय क्या नाम था महालिका प्रिक्षक प्रिक्षक बात समझ में आ गई क्या क्या समझे इसमें यह समझ में 148 के आर्टिकल में तीन चार बाते हैं जो मैंने आपको बता दी पद्ध का सरीजर अठार सो ठ्याउन के एक्षे किया गया न्यूपती अठार सो साथ में नाम उनका क्या नाम था एडवर्ड डूमर्ड नाम था उनका और महलेखा परिक्षक इस पद का उसमें नाम था अब थोड़ा सा पीछे जलते हैं पीछे का पर चलेंगे देखिए आर्टिकल 148 पर एट और आप चाहें तो इसको अंदी में कर लेते हैं यह देखिए आराम से इतर देखते हैं सम्मेधानिक प्रावधान अनुचेद 148 भारत के नियंत्रक्त माहलेखा परिक्षक होगा जिसको राष्ट पती अपने स्ताक्स और मुद्रा सहीत अधीपत्तर द्वारा न्युक्त करेगा और उसे उसके पच्छे के उसी रीती से और उनिया अधार पर टाजाएगा जिस रीती से जिन अधार पर उच्छतम जाये लेकिन इसको टाय जाता है यह एक बात हो गई इसका मतलब अपने यह जो बात करी है इस बात के सारामस कारिये काल यहां पर यह वाला आर्टिकल आप देख लेंगे यह वाला आर्टिकल यहां पर देख लेंगे यह वाला आर्टिकल देख लेंगे और यह वाला आर्टिकल यहां पर देख लेंगे में भी बात है की अ कि क्या क्या लिखा बारत में बारत में सी क्या होगा नेंट की जाएगी कैसे हों मुद्रा से हटन में आ धार है को यह जो होगा और Papac डीद होगाção सम्मिधान में अनुछेद में लिखा हुआ है।ि सब्सक्राण में में नहीं है क्या पता कभी कोश्ण बने तो तो मिधान में नहीं है एक क्या याद किये ये बी अलग से आपको मैंने लिखवा दिये पद्धका सर्जन की से किया गया न्यूक्ती अठारहसुशाट कि नाम ये था और मालिका प्रिक्षक ठीके साथ अब बात करते हैं आर्टिकल 148 के पार्ट नंबर टूकी एक बात आपको सभुझ में आगए अब बात करते हैं पार्ट नंबर टूकी तो टालीस दो को में उधर क्या था दो में उधर न्यूक्ति और संख्या थी जब आपको पढ़ाया यहां पर एक साब सपत के बारे में प्रावदान किया गया सपत तो दो क्या दो सपत दो सपत और प्रतिज्ञान इसका मतलब इंगलिश में इसको बोलते है ओथ एंड अफरमेशन और नहीं लिख सकते है और लिख सकते और और जीज़ा होता हर जगर इसलिए लिखा होता है कि जो आस्तिक लोग है जो इश्वर में आशता रखते हैं वो तो लेती है सपत इसर के नाम की जो लोग नास्तिck होते हैं हो डिखे यहां पर लिखा होता है कि मैं इस्पत नाम की सपत लेता हूं कि मैं इस गेडिवेंगा निर्वेन बली वांती से करूंगा का माल्लों ऐसा है अब माल्लों में आस थी तो मैं क्या बोलूँगा मैंने पहले क्या बला मैं महेश बासकर इश्वर के नाम की सपत लेता हूं इसमें क्या बोलूँगा मैं महेश बासकर प्रतिज्ञान करता हूं कि मैं सिए जी के कारियों को करूंगा इसका इश्वर नाम न एडमिनिस्टर करेंगे इस ओथ को दूसरी बात इस ओथ का प्रारूप कहा पे तीसरी अनुसुची जब अनुसुचिया पढ़ाईती मैंने बताया था तीसरी अनुसुची में इसका प्रारूप है सपत लेंगे साथ में उस पर स्ताकसर भी करते हैं आप जरूर ध्यान रखें मैं भी सपत का फॉर्मेट आपको दिखांगा तीसरी अनुसुची और इस पर सपत लेंगे स्ताकसर भी करेंगे अब केवल सपत लेंगे केवल स्ताकसर करेंगे सपत लेके स्ताकसर करेंगे दोनों जी सही है अन्ती बात है इनकी सपत का सेम में नयाय दिखांबग कोलिकि में जो format है वो सैम एस सुप्रीम कोर्ट जज की कोट के या एदीज का प्रारूप है तो मत आ गया क्या वापस बोलता हूं मrekस अपत्व परतिजयान ओथ copernosition का परास्ट पति के मई प्राट हocy है इसरी सिडूल में नदुएयं स्थाकसर और प्रारूप सुप्रीम कोड के नहीं दिखा दू एक बार चलिए देखते हैं अगर मिल जाए तो कि अगर पे नहीं है कोई नहीं है को इसका मतलब एक दो चीज और अगर आपके समझ में राष्ट पती के समक्ष या उनके द्वारा प्रादी करत कोई व्यक्ति होता है उनके द्वारा प्रादी करत व्यक्ति है इनके समक्ष क्या ली जाएगी बोच ली जाएगी सपत ली जाएगी और पद्गरण करने से पूरव ली जाएगी पद्गरण से पूरव यह बात आपको यहां पर और एड़ ओन कर लेनी है कब ली जाएगी पद्गरण से पूरव ह है अब बात करते हैं 148 तीन में यहां पर लिखावा इनके वेतन है तो तेलरीज यहां पर यह लिखावा किसाब संसद फिक्स करेगी यह किती बड़ी बात है यह जी का जो वेतन है पर्साथ में सम्हिदान में यह भी लिख दिया जब तक संसद इसको फिक्स नहीं करेगी है तक वह मिलेगा जो जो दूसरी अनुसुची में लिखा हुआ है पारत के संविदान के जो विभिन पता दिकारें के वेतन बत्तों की बात करती है तो कहती है अब 343 कहता है कि वे तरन किसके द्वारा fix किया जाएगा अंसद के द्वारा को अब जो संसद ने fix ही नहीं किया हो तो व्याद जिंगे जब तक संसद fix नहीं करती है तिल लेट मों वो आलरीज प्राप्ट करेंगे जो schedule two में mention है तो जब तक संसद है तैनीं करें कि जब तक पार्लियमेंट्ट नहीं करें तब तक कि वह वेतन मिलेगा कि जो कि अनुसुची है कि डूल तू में में सने डूल दो में लिखीता है कि अगली बात कि अगली बात है कि जब इनको पत्र नुक्त कर दिया जाए उसके बाद एलाबकारी परिवर्तन नहीं हो सकता परिक्षा में गलती से लाबकारी परिवर्तन मत पर लीजिया आप एलाबकारी परिवर्तन लाबकारी किया जा सकता बढ़ाया जा सकता है वेतन को घटाया नहीं जा सकता तो क्या याद रखेंगे कि न्युक्ति के बाद कि एलाब कारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता परिवर्तन तो किया जा सकता है इस एडवांटेज चैंजेज कांट भी अकड़ आप्टर दे गेट पोस्ट चैंजेज दो प्रकार की हो सकते पोजिटिव और नेगेटिव नेगेटिव चैंजेज नहीं किया जा सकते पोजिटिव किये जा सकते हैं यह बात हो गई 148 तीन की 148 चार इंपोर्टेंट है वो यह बताता है एक बार सीएजी रिटाइड हो गए वो कोई अन्य पदप्राप नहीं कर सकते बढ़ना तो पता लगा है साब सीएजी साब के दूसरे राज्य में कोई और ही काम करें लेक्चरर बनके कोलेज के स्कूल के या वोटेवर तो फिर लगेगा यार सीएजी जैसा पर्दा वह बिनोक्री कर रहे हैं वो इस कंपनी में आ गए तो फिर थोड़ा सा दिक्कत होती है कि पार्सियली पर थोड़ा सा संदे होने लग जाता है तो 148 चार यह कहता है कि देवा निवुर्ति के बाद अन्यपद नहीं जब वो रिटाइड हो गए उसके बाद में अन्यपद वो प्राप्त नहीं करेंगे यह आपको ध्यान रखना है ठीक यह हो गई 148 चार की बात है 148 पांच यह बताती है इसकी सेवा सर्तेत है की जाएगी यह इंपोर्टेंट आर्टिकल एक सेंस में क्योंकि आप एक विभाग का नाम लिखा हुआ है आई एडी इंडियन ओडिट एंड अकाउंट डिपार्टमेंट पूरे भारत के समिधान में एक मात्र विभाग आई आई एडी है आप आई एस की परिक्षा देते हैं अगर अलाइड पोस्ट मिलती आपको या तो आप सीविल अकाउंट सर्विस में चले जाते हैं या फि सेवा सर्थे अंती बात 148 पांच 148 पांच में यह लिखावा कि जो स्केग है इसकी जो सेवा सर्थे सर्विष कंडिशन है मैं भी आर्टिकल आपको दिखाऊंगा सेवा सर्थे कि यह सेवा सर्थे राष्ट पती द्वारा टिया कीजाती हैं आपको द्यान कना पत्र यह पेंगिए की जाती यह सीएजी की प्रामर्स प्रामर्स ते बाद में टेक किए जाएंगे तो राष्ट पती द्वारा देखें CAG की सेवा सर्ते CAG के बाद राष्ट पती द्वारा CAG से प्रामर्स करने के बाद है लिए गजह है कि इनकी सेवा सर्ते कौन के राष्ट पती किसे प्रामर्ज करेंगे तीसरे बात आ जाये कि च आपकी बात नोत बहुत कम समभावना कि यह आपकी राष्ट पती CAG से प्रामर्स करके फिर सेवा सर्थेताय करेंगे यहां पर एक बात और लिखी गई है CAG की परसासनिक सकती और IIAD आती की जो सेवा सर्थे यह भी राष्ट पती द्वारा ते की जाएंगी CAG से प्रामर्स करने बाद तो सेवा सर्थेताय करेंगे राष्ट पती CAG से प्रामर्स करने बाद किस की सेवा सर्थे अब सवाल पूछेंगे किस की सेवा सर्थे एक तो CAG की परसासनिक सकती ओर एक विभाक का नाम लिखा हुआ है I A A T एक मात्र ऐसा विभाग जिसका विदान में क्या गारत्य लेखा प्रिक्षा एव लेखा विभाग बाद्य लेखा प्रिक्षा लेक्खा भी भाग है दिया जी की प्रसास नहीं सकती प्लस यहीड department की कुछ सकतियां सेवासर्थे इंडियनक्त अ quiet चैंड डिपार्टमेंट drip और और को टाम के राश्ट पति क्रेंगे किस को पूच्छング कर करने के बाद में कि या थी क अंतिम बात है कि C.A. G. के जो खर्चे C.A. G. कारिया लेकि जो खर्चे होते हैं वहाँ से देने हो तो वह देने होंगे समा भारती संचित निधी से अंतिम बात लिख लेते हैं फिर इसकी मूल कंस्टुटुशन में लिखाव हो देख लेते हैं कि यह कारिया लेके परसास्निक खर्चे है कि यह कारिया लेके परसास्निक खर्चे है कि कहां पर भारीत होंगे चार्ज ओं कॉंसिलेडरेशन फंड ओफ इंडिया भारत की कि यह राज़ नहीं यहांपे भारत की और चीत निथी कुझ में कि घाम राज़्य के लिए भी करेगा है पर भारीत होंगे इसका मतलब क्या है जब भी खर्चे दिये जाएंगे तब ऐसा नहीं किसा पर क्योई वोटिंग होगी डिसकसीन हो सकता वोटिंग यह टोटल मिलाके 146 तक की आर्टिकल अपने डिसकस कर लिए है कि अब मूल समिधान में देख लिए एक मिनिट लगेगे आपको 148 अब अपने से मिलान कीजिए जो अपने लिखा हुआ है बारत के एक नियेंत्रग मालेका प्रिक्स गौज इसको रास्ट पति अपने स्ताक्षर मुद्रा सहीत अधीपत्र द्वारा न्यूक्त करें उसको पद से केवल उसी रिति और उनी आदार पर टाय जा सकता जिसे उस में तीन बात समझ में आगई होगी दूसरा परते एक विक्ति जो भारत का मालेका प्रिक्षट न्यूक्त है पद ग्रेंट से पहले रास्ट पतिया उसके द्वारा निमीत विक्ति के समक्स तीसरी निसूची में सपत लेगा जो प्रारूप दिया हुआ है और प्रारूप क जो दिये वे हैं वो दिये जाएंगे प्रंतु दिये वेतन में अनुपस्तिती चुट्टी में पेंसने या सेवा नियूरति में नियूक्ति के पश्चात कोई एलाबकारी परियूरतन नहीं किया जाएगा डिस एडवांटेज एंजेज नहीं होंगे पदपड नहीं रहा वे बारतीय लेखा परिक्षा और विभाग में सेवा करने वाले वैक्टियों की सेवा सरतें और सिएजी की परसास्नीक सकतियां ऐसी होंगे जो सीएजी प्रामर्ज करने के बाद राष्ट पती द्वारा बनाई जाए ये पांच वी बात चठी के कारिया लेके प्रसासनिक खर्चें समंधित वेतन बत्यादी बात की संचीत निदिवर क्या होंगे भारीत होंगे ये बात आपको समझ में आ गई होगी यह देखिए यह आपे लिखावा है इसके टोटल से पाट है कम प्त्रोलर एंद ओडिटर जनरल देर सेल बीकम प्त्रोल ओडिटर जनरल अप इंडिया वू शेल बी अपोइंटेड बाई दर प्रसिदेंट बाई वारेंट अंडर हिज हैंड एंड सील जाल ओनली बी रिमूड फ्रों ओफिस इलाइक मेनर अंड लाइक ग्राउंट एज जुड आप इज इस प्रकार से उसी मैंनर पर उसको रिमूड किया जाएगा उसके बाद में लिखावा कि एवरी पर्शन अपोइंट बाई थे कम प्रोल रोडिटर जनरल सेल बिफोर दर इंटर अपोन इज ओफिस मेंग और सब्सक्राइब बिफोर देप्रेशन पर्सिदेंट पर देशन पर्शन पर्शन अपोइंट इन विहाब बाई हिम अन ओध अफर्मेशन अकोर्डिन तो फोर्मेट एट आउड दा पर्फोज ओफ थर्ड सीटूल और सिमिलर एज सुप्रीम कोट जज़ इस किसके जोरा फिक्स के जाएंगे बाई दर पार्लियामेंट और जब तक पार्लियामेंट फिक्स नहीं करती है तब तक वो सेलेंट अलाउं कि सर्विस और सीएजी के जो एड़िस्टेटी जो पावर से इनको फिक्स प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाएगा आप पर कंसल्टेशन ओप सीएजी और अंतिम दा अक्ष्पेंडेचर एंड सेलरी अलाउंसेस और अक्ष्पेंडेचर ओप सीएजी ओफिस पूड भी आपको बता है कि वोटिंग नहीं हो सकती बट इस डिसकेशन हो सकता है यह बात हो गई आपके अनुच्छे देख सो अड़तालीस पूरा हो गया यह सबसे इंपोर्टेंट है इसलिए इतना डिसकस किया है अब बात करते वन फोर्टी नाइन पे तो साब सीएजी के पद्श इसी अनुच्छेद में सीएजी के कर्तवे और पावर लिखे वे हैं अनुच्छेद एक सुगुंचास कर्तवे कर्तवे सक्तियां तो सीएजी के कर्तवे और सक्तियां बेसिकली आर्टिकल वन फोर्टी नाइन में में अगर देखा जाए तो केवल दो बाते लिखी गई है बहुत इंपोर्टेंट पहला लिखावा कि संग लब यूनियन राज्य और अन्यपदा दिकारिया निकाई के लेखा के समंद्ध में कर्तवे पालन जो संसत्य करें कुछ खास नहीं लिखावा है इसका मतलब क्या लिखावा है एक मिनिट आप देखिए वेट करेंगे ये बात लिखें केवल इतनी कि देखिए बहुत ध्यान से सुन लो एक बार ताकि कई देख लिए हो जाए आपके भारत के नियंत्रों को माले का प्रिक्षक के कर्तवे उड़ सक्तिया पावर और फंक्संग लिखेवे क्या लिखावा है माले का प्रिक्षक संग राज्य अन्य प्रादिकारी निकाय के लेखा के संब्ध में ऐसे करते होगा पालन करेगा जो संसद द्वारा इन्हें दिया जाए को कोई कारिये या पर साफ लिखें भी नहीं है संसद देगी इस निमित्व इस प्रकार उब्बन नहीं क्या तब तक संग राज्य लेका संग में ऐसे करते पालन जब तक पार्लियामेंट को लोग बनाए नहीं तब तक वह करते पालन होंगे जो भारत जब डोमीनियन था उस समय प्रांतों के संब्ध में और डोमीनियन भारत के संब् लखनी है इसमें 149 में पहली बात क्या लिखनी है कि जो सीएजी है कि ये जी वो क्यार पदों के बारे में आपके लिखावा कि इन से समझ्दित लेखा के समंध्में कारिये करेगा पहला संग यूनियर ध्यान रखना इसको कि दूसरा राज्य कि इस त्रहा अन्य प्राधिकरीर अन्य प्राधिकरी कोई बीखे जैлохल वो सकते हैं इस्तान या निकाय पंचाई काति वह सकते हैं पंचाहितों क्यों दduc क्योंसिक ऒंध॰wand एगा की अन्य प्राधिकरी और निकाय कोई भी कंपनी है उसका भी लेखा प्रिक्षा किया जा सकता है कोडी और परेट पहले समझ लो ये लिखावा है इन चार का उल्ले किया गया है क्या तो यूनियन के या स्टेट के या कोई भी अधर अट्थिरिटी के या कोई कॉर्परेट के लेखा के संबंद में करतवे पालन करेगा जो संसत बनाती है इसका मतलब इन चारों को लेकर इन चारों को लेकर इसका काम तो अकाउंट का है तो लेखा संसत्य करें कि इसका मतलब यहां तक तो यही समझ में आ रहा है कि कोई खास काम लिखाओ ही नहीं है यह लिखाओ कि संसत्य करेगी और किन-किन के समझ में Union के बारे में, State के बारे में, अन्य अप्रादिगारी के बारे में और निकाह के बारे में, इनके बारे में, जो संस्थ तैय करेगी हो, काम करेगा C& जी तो, ठीक है, अगली बात लिखेगी, जब तक संस्थ कानून बनाए नहीं तो, तो यह का कि सम्विदान प्रारम होने के पहले जो भारत डोमीनियन वों प्रांतों में तो माले का प्रीक्सित जो कारी कर रहा था वो कारी कर ले गए तो जब तक कानून नहीं बनाए जब तक संसद लो नहीं बनाए कानून नहीं बनाए जब तक संसद कानून नहीं बनाए जब तक संसद लो नहीं फोर्म करें तब तक भारत डोमीनियन डोमीनियन कि अधा प्रांतों के समन्द में कि मन में जो कर्तवे माले का प्रिक्षक कर रहे थे कि दुवारा किये जा रहे थे तो यह किये जाएंगे अगर आपके दिवार्ट में कुछ आ रहा है तो ध्यान रखिए यह जी के पावर इसके कर्तव और सक्तियां पावर एंड फंक्षन ड्यूटीज कहां पर में किये गए 148 में 149 में 149 कहता क्या है यह दो बाते बिताता है पहली बात तो कि साब सारे के सारे काम संसद ही तह करेगी और संसद जब तक तह नहीं करते हैं तब तक वह काम किये जाएंगे जो भारत डॉमीनियन या प्रांतों में जो कारिये किये जा रहे थे माले का प्रिक्ष के द्वारा वह कारिये इसके द्वारा किये जाएंगे तो कोश्चन ऐसा पूछा जाए कि सम्मिधान में क्या कारी है और का उले किया गया क्या है सम्मिधान में उतल खासकारी है लिखे भी नहीं है ये दो लाइन लिखे छोड़ दी सम्मिधान में तो इसका मतलब अब action में किसको आना पड़ेगा संसद वाना पड़ेगा संसद को लगेगा कि अब हमें rule बनाने ही पड़ेंगे क्यों क्यों क्यूंकि यहां पर क्या लिखावा है जो संसद तय करे और इसकोत संसद ने किया कब किया पहली बार 1953 में रूल बनाएं उसके बाद बी लीश ने करेगा बात समझ में आगी क्या 148 में सामाने बात पूगी 1949 में 149 में ये का गया है CAG वो कारिये करेगा जो संसद ते करती है और अगर संसद नहीं ते करें तो फिर देश आजाद होने से पहले जो पहले वाला जो CAG काम कर रहा था वो काम ये करता रहेगा संसद ने का कि इसकी नोबत आएगी नहीं हम लो बना देते हैं और संसद ने लो बना दिया उस लो का नाम रखा गया 1953 CAG DPC Duties, Power and Condition Duty का मदब करता वे सक्ति और सर्ते ऐसा करके 1953 में संसद ने लो बना दिया एक लो 1936 का भी है लो कब बनाया संसद ने संसद ने कब लो बनाया कब कानून मदब फोर्म किया रूल फोर्म करे ये किये 1953 में और नाम क्या रखा गया CAG Duties, Power and Condition 40 Atman की निक्ति वगेर हो गई गुन्चास में कह दिया CAG वो सारे कारिये करेंगे जो संसदे करें अगर नहीं संसदे करती है तो फिर वो कर लेंगे जो देशाजाद के पहले कारिये किये जा रहे थे संसद ने का कि हम लो बना देंगे और संसद ने पहली बार लो 1953 में बनाया जिसका नाम क्या रखा गया नियंत्रे को मालिका प्रिक्षत ड्यूटी करतवे सकती और सर्ते है इसके बाद में 1971 में वापस पार्लियमेंड ने रूल बनाये उसका नाम भी रखा गया CAG DPC वापस संसद ने 1971 में लो बनाया जिसका नाम क्या रखा CAG ड्यूटी पावर एंड कंडिशन इस इस 1971 के एक्ट में क्या-क्या कार यह लिखेगे उसके लिस्ट थोड़ी देर बाद में अपन देखी रहें पर साथ में आपको ध्यान रखना कि जो डिपीसी जो 9071 है चार बार इसमें संस्वद्र हुआ यह तर में वाद 84 सत्यासी सत्याण में में तो 9076 उसके बाद में 9084 उसके बाद में 9087 देखे उनी सो छेतर वाला जो अमेंडमेंट था यह सबसे महतुपन अमेंडमेंट यही है आपको दा कि चीजों को जोड़ना है 48 में सामाने बात होगी निक्ती होगी के बाद में सपत होगी नबर एक से शुरुआत कर देंगे कि करेगा बहुत लंबी लिस्ट है है इंपोर्टेंट एक एक से कोशन पूछा जा सकता है पहला कारी तो क्या होना चाहिए है पहला कारी एक के अंदर जो है इसकी संचीत ने दी कराज्यों की संचीत ने दी और जो के अंदर सासित पर्देश है जिन में विदान सबाएं उनकी संचीत ने दी की ओडिट करेगा है पहला कारी एक एक कारी की लिस्ट वाइज अपन देखते चलते हैं पहला कारी है फस्ट कारी क्या है नमर एक संग मलब के अंदर सरकार यूनियन यह काम आप समयदान में नहीं मिलेंगे आप समझगे होंगे क्यों नहीं मिलें क्योंकि संसद ने बनाए राज्य और के अंदर सासित पर्देश कि आप नहीं आएंगे क्योंकि उससे वह आएंगे जहां पर विदान सबाये है और आपको पता है साथ डिल्दी पंडी चैरी और अभी नया जेंड के वाला आप देख रहे हैं सब्भी में केंद्र शासित पर्देशों में विदान सबाये नहीं है इसलिए अभी क्योंकि जेंड के वाले किस्ति कई चीजों में क्लियर नहीं है इसलिए मैं थोड़ा सा बताने से इसको बच रहा हूं तो यहां पे आप द्यान रखेंगे कि तंग राज्य और केंशाशीद परदेश यहां पे विदान सभाएं सभी केंशाशीद परदेश ओके नहीं कथन गलत हो सकता है तब इक नकर तो सिए जिगा यह वह गया इस ऑपकेंगे सरकार के राज्य सरकार के और प没有 जो केसाथए प्रदेश है इनकी जो संचीत दीये संचीत दी है कि इस संचीत दिका क्या कर सकता है अडिट कर सकता एक काम दूसरा बहारत के आक्रेश्मिन गिती जाए राज्जे के आक्रेश्मिन हिदी और लोग लेखा देखो तीन प्रकार के फंड आपको में बता दूस्ट दी एक उती है आकश्मी निदी और एक उता लोक-लेखा प्रिक्षा करें हो सुथिरी बात क्या लिखेंगे आप दूसरा काम भारत की संची निधी भारत की सोरी आक्रिश्मी निधी कथा लोग लेखा दूसरा है अधि Means में कि से साथ के लोग लेखा कि अधित लिख लिए दोनों की अब भुआक्र देखे भेट्टनालवा ऑर लोग लेका इनका प्रिक्षा करेगा इसके अलावा देखी राज जे इनका लेखा प्रिक्षा भी करें गाई। तीसरा काम क्या है स्राइब केंद्र तथा राज्यों के विबागों का आप जोड़ पारें चीजों को पहले संचीत निदी का कर लिया तिर आकश्मिक निदी और लोग लेखा का कर लिया अब विबागों पर आगे सिधा आपन तो तीसरी बात है इन विबागों की कुछ चीजों का ध्यान रखेगा कौन कौन चीजे चली सभी ट्रेडिंग्स होती है जो ट्रेड करते हैं दूसरा वी निर्मान सभी ट्रेडिंग्स दूसरा इनका मेनुफेक्ट्ट्रिंग वी निर्मान तीसरा पी एंडल लाब हानी खाता पी एंडल अकाउंट फिर बैलेंस सीट तुलन पत्तर यह आपको लग रहा है कोमर्स वाले सी वात्य आ गई सभी ट्रेडिंग्स आ गए वी निर्मान आ गया पी एंडल अकाउंट आ गया बैलेंस सीट आ गया और अन्य जो अनुसंगी लेखा प्रिक्षा हो सारे कार यह करेगा तो अधर जो सबसीडरी जो अकाउंट से है अन्य अनुसंगी लेखा क्या समझे आपको पुछे कि सीए जी के कारी है क्या तो आप कहetr Luke से सुरूँ करता है इंदर मेरेकिंदर सरकार की संसी दिखा अलेखा प्रिक्षा कर लेगा ओडिट कर लेगा तिर अनुन के अंदर सासीत परदेसों में चला जाएगा ओडिट करने जहांपर विधान पurning दो किलो लोक लेखा पप्लिकर ओर आक्समिंग निधी की भारतकी संसी निधी लोक लेखा यहां पर union टेरिटरी नाम में संक्षा पी एंडल अकाउंट, बेलेंसीट और अधर सबसीडरी जो अकाउंट है, ये सारे कारी किसके द्वारा के जाएंगे, CAG के द्वारा, बवीशे में कोशिल पंच आए, CAG द्वारा सब्भी विबागों की लाभ हाने खाता, पी एंडल अकाउंट का ओडिट किया जाएगा, आप सोचने के लिए मजबूर तो होई जाएंगे, CAG करेगा नहीं करेगा, बिल्कुल करेगा, यहां पे लिखा हुआ है, तो विदान में लिखा हुआ है, नहीं, संसद ने कानून बनाया है, तो तीसरा कारी सोज में आ गया बाइक के पहला कारी वापस देखो, पहला कारी यह है, पहला कारी यह लिखा वाधा, अब केंदर सरकार का, राज्य सरकार कार, जां-जां केंदर साचित परदिशों में विधान समय है, उनकी संचीत निदी का ओडिट करेगा, भारत की आकस्मिंग निदी का बहinks जो लोग इन में यह पांच काम करेगा टी टीफोर ट्रेडिंग एम मेनिफेक्ट्रिंग पी एंडल बेलन्सीट और अन्य अनुसंगी लेखा परिक्षा कर लेगा अद्र अगर लेखा परिक्षा करना तो अब देखिए अब साब राजश्वर रेवेन्यू से समझेद कुछ बाते करेगा अब बात आगई रेवेन्यू की तो चोथा काम क्या करेगा राजश्वर समंधित कारिये राजश्वर कारिये का मतलब रेवेन्यू समंधित कारिये केंद्र राज्य में प्राप्ति वह वह वहा है उसका करेगा केंद्र राज्य के तो राज्यकी प्राप्तियां और वे इनकी लेखा प्रिख्षा करेगाों कितना आया कितना आगया इनका लेखा प्रिख्षा करेगा तो केंदर और राज्ये की प्राप्तिय। hearing that लेखा प्रिख्षा सारे याद गरादूंगामेन एक बार थोड़ासा 카ंसेट किजिए त मैं लेखा प्रिक्षा यह बात समझ में आगी इसका मतलब revenue से सम्मधित कारिये के अंदर और राज्ये की जो receipts and expenditure हैं इनका लेखा प्रिक्षा करेगा दूसरा जो टेक्स से सम्मधित काम होता है अब आपके दिमाग में एका काम करेगा बिल्कुल करका निर्धारन determination कैसे होता है अवंडर कैसे होता है उसमें कौन सी मियम और प्रकिरिया का पालन यह यह भी सीएजी देखेगा तो कर निर्धारन सेकेट जो काम है यह कर निर्धारन करते हैं तो माल लेते हैं कि टेक्स लगाना 100 रूपे फिर अधिकारी नियुक्त कर दिया आपने उस कलेक्ट करने के लिए जिन पर खर्चा 200 रूपे और तो टेक्स तो सही नहीं वाना तो उसका निर्धारन संग्रेन आवंटन निर्धारन इसका संग्रेन और आवंटन ये बात देखे ग अधिये सबका ओड़ीट करके आगे हैं अब कहा की इनका ओड़ीट हो गया तो आप जो लोट लेखा उनकी ओड़ीट फिकर लो तो सारी आकस्मिंग निधी और जो लोट लेखा उनकी ओड़ीट कर ली इसके बाद में पता लगा कि आग्षाब जो भी भाग है इनकी आप प्राप्तियां और जो वे हैं इसका लेखा ओडिट कर लिया और कर निर्धारन का संग्रेण और इसका आउंटन प्रकिरिया नियम है इनके बारे में इन्होंने देख लिया है अब कुछ और ऐसे जिनका लेखा प्रिक्षा भी कर सकता है वह निकाय हो सकते सरकारी कंपनी हो सकती है इनका लेखापीक कर सकता हुए इनका निपका लिखत गए पर काल निपकाल गे अंदर सरकार आगयी राज्य आगे राज्यों की विभाग आगे और राज्य राज्जास्व्ग आगया ये बारे समय में आ गई केंदर में केंदर की संचीद सनी दिया गई पॉणन्सोलिटीशन हमान वगा वडिक अकाउंट और राज्यों टिंवी अकाउंट में er इंब आ गया इन के बारे में लेखा और साथ ही साथ इनका जो टेक्स है तेक्स का निर्धार्ण शंग्रण॥ आगया और तक आपके बात समय में आगई एक बात ये हो गया कि से अनुदान ले रहे हैं जैसे अलो यूजी सी है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमिशन या कोई और आप एंटी है या कोई और ऐसा निकाय बोड़ी प्रादिकरण जैसे अपने पास इस प्रकार का एक ओटोनिमस इसको के अंदर सरकार अनुदान देती हो उसकी की जा सकती है तरकारी कंपनी की सीयजी द्वारा की जा सकती है या कोई अन्य कोई भी निकाय है उसकी की जा सकती है तो अन्ने के देख लेते अन्ने वाले में तो क्या देखेंगो अपस है अधिक लिगाओ आगे थोड़ा सा निम लिखित की ओडिट की ओड़िट पर किजा सकती है इसमें पहला क्या सभी निकाई बोडी ना प्रादिकरन नमर एक किसक जासकते हैं नमबर एक सभी निकाई अफरादिकरन कि अंदर से अनुदान लेते हों एसा कोई भी और परेट बोड़ी या एनी अथिरोटी विच तिक्स ग्रांट फ्रों इस्टेट और इंटर पीज कैन बी ओडिटेड वाई C.A.G. दूसरी बात सभी सरकारी कंपनिया ओल गवर्मेंट कंपनी सारी सरकारी कंपनियों के ओडिट C.A.G. द्वारा अंभव है की सरी अन्य कोई भी प्राद दिकरन कोई भी ऐसी अथिरोटी हो अन्य कोई भी प्राद दिकरन हो कोई भी अथिरोटी हो उसकी भी जरुद जब पढ़ती है कोई भी निगम या निकाय जब जरुद पढ़ती है उसकी ओडिट भी की जा सकती है यहां तक बात आपके सब्सक्राइब भी ठीक इसके बाद में अपन बात करते हैं यह ओडिट हो गई किस-किस की निकाय की सरकारी कंपनियों की और अन्य कोई भी प्रादी कंडिस की जा सकती एक मिनिट प्रादी जिकाय जा है हाओ तो इनकी रोड़ीन के द्वारा की जा सकती है और के polished और करेंदाद सरकार की जो लेंदेन है उन लेंदेनों क्यों कि भी इसक के द्वारा की जा सकती है कि ये जी के दवारा येस जैसे केंदर सरकार राज्जी सरकार कुछ लेंदेन करते हैं कुछ ट्रांजेक्शन करते हैं उन ट्रांजेक्शन की ओडिट भी किसके दवरा की जा सकते हैं सीजी के दवारा वो ट्रांजेक्शन या तो रीन हो सकते हैं कोई लोन लिया हुआ है या सकती है audit CAG के द्वारा की जा सकती है बहुत important CAG हो सकता है आपको लगिया बड़ा बोर कर रहा है एक एक वर्ड से question अगर एक्जामी दर बना सकता है तो यह मान के जली कि एक भी question सही नहीं हो सकता योग से जिस तिन राज्य सरकार के लें देन डो ट्रांजेक्शन जो होते है लें देन इसका मतलब सेंटर एंड स्टेट के जो जो ट्रांजेक्शन्स है उन ट्रांजेक्शन्स की बी ओडिट CAG की द्वारा की जा सकती है इसमें लोन हो सकता है आपने कितना रिन ले रखा है रिन कि आपकी पास निक्षेव कितना जम्मा है surplus amount कितना है निक्षेव जम्मा पचत खाता है कोई saving accounts है या फिर कोई advance दिया हुआ है अग्रीम दिया हुआ है या कोई आपके पास में remittance आता है भार से कुछ remittance विदेश में कमा रहे है विदेश से आपके पास remittance आता है को बोलते है remittance लिख सकते है remittance प्रेशित या प्रेशन प्रेशन या रेमिटेंस ब्रीन होगे निक्षेब जमा होगे बचचत खाता होगे आपके advance अग्रीम होगे प्रेशन होगया इसके लावा जो अदर आपके पास जो जमा है जमा उन जमा की भी ओडिट की जा सकती अदर जमा तो क्या क्या सीखा यहां पर केंदर और राज्य सरकार के transactions कोशन कभी भी परीक्षा में आए क्या केंदर और राज्य सरकार के जो transactions होते हैं उनकी ओडिट की जा सकती है क्या yes की जा सकती है एक इंट्रेस्टिंग बात और मालो राष्ट पती जी को लगा कि जब यह राज्य पाल को ऐसा लगा कि राज्य पाली राष्ट पती में से किसी को भी ऐसा लगा कि कोई अन्य हमें ओडिट करके इस डिपार्टमेंट की या इस विभाग की या इस बोड़ी की हमें ओडिट करवाणी है तो राश्ट्रपतिया राज्ये-पाल दूआरा मांगे जाने पर अजने लेखा प्रिक्षन भी कर सकता है ये कथना ये प्रिक्षा में याद रखे आपके दिमाख में राज्ये-पाल क्यों कहेगा कह सकता है तो अगला पोइंट आप क्या लिखेंगे राज्ये- पाल पॉब्लिक राश्च्ट पति द्वारा मांगे जाने पर अन्य लेखा परिक्षा अधर अकाउंट भी ओडिट किया जा सकते हैं लेखा परिक्षा यहाँ पर दोनों का नाम लिखा हुआ है राश्च्पति भी और राश्च्पति भी अब अगली जो लाइन लिखा हूँ वो उससे भी ज़्यदा इंपोर्टेंट है इस लाइन में यह लिखा हूँ है कि उन्य लेखा परिक्षा अभी किया जा सकता है तो राश्च्टपति राज्य पाल जब निवेदन करें अन्य लेकाफ रिक्षा भी क्या जा सकता है यहां पे देखें इन दौनों में तूस्स है अन्य लेकाफ रिक्षा अब यह कोंड से होंगे स्पेसिपिक नहीं है पर यहां पर लिखावा है राज्य पाल या रास्पती यह निवेदन पर यह निवेदन वर्ड लिखना थोड़ा सा ठीक नहीं है आग रहे लिख सकते इंट्रेक्षिन लिख से पर निवेदन लिख ले तो भी ठीक है पाकि यह वड़ ठीक नहीं निवेदन पर अन्य कि निकायों का कि यहां पर निकाय वड़ आए लेका प्रिक्षा जैसे इस्थान यह निकाय अख माल लेते हैं कि राज्यरयेपाल साप को लगे कि साथ हमारी तरह क्या हम पहले और टो ॡॐ यह उन्टाइट है इन पहला नहीं से लगतर रावा जासकता है उइस निकावाए तो कभी भी कोशिन आये कि क्या 8 ग्रेजी में दोआरा स्थान ये निकायों का ओडिट किया जा सकता है कि या जा सकता है या आपको ध्यान रखना अच्छे से क्लीयर अब बात करते हैं अंतिम बात किसाब कर या सूल क की सुद आगम का निर्धारन और पर्माण उन्त के द्वारा किया जाता है और वह परमाण पत्र देता रैता हो अंतिम होता है अंतिम कार यह लिख लेते हैं अंतिम कार यह वह ये है इनका कि तो बात्या कुछ एड़िए ग्हें दो ट्ठ ठैक्स और एक सुल्क टेक्स और फीस इसकी जो सुद आगम है उसका निर्धारन है तो सुल्क और फीस टेक्स कर पॉब्लिक तुल्क के सुद आगम का निर्धारन करता पर्मानन असेश्मेंट डिट्रमिनेशन एंड कर्टिफिकेशन पर्मानन यह अंतिम होता है प्रमानन पर्मानन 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 किसके द्वरा किया जाएगा कोश्चन क्या लिखोगे सुल्क और करके सुल्क और टेक्स के सुद आगम का निर्धारन पर्मानन किसके द्वरा किया जाएगा लगा दिया अंतिम होगा इसका मतलब वो ला सर्टिफिकेट है यह ओगया 149 फार पीछे जलते कि आपके अपकी अपडूर नहीं हो इस एक बार बेंग्राउंड करके रिविजिन करवादें कि आपको कुछ आपकी मौनोड़नी टूट जाए है है कि अब लेगा पर साल या बताओ कि अब लेगा वरा साब की मोनोरी टूट जाएगी कि हाँ कुछ नया दिखाई दे रहा है तो बैक चलते देखे यह देखे क्या क्या लिखा हुआ है ऐसे अराम से देख लिजा कि अब और नहीं हो कि इधर आजाएगे अराम से एक एक बात को डिसकस करते चलेंगे वापस से पूरा यह लिखावा सी है यह दिख रहा ना यस यह वो गाईब कैसे हो गया हाँ वो तो अगले पेज पर आएगा इधर देखिए कि इस अब आराम से एक एक वर्ड को रिकॉल करते चलिए वाग किस में है अगर आब बोर हो रहे तो देखे बंद करके आपस से देख लीजिए वाग पांच में अध्याय कॉन सा पांच अनुचेद 148 से लेके 151 तक इसको उले किया गया यहां तक बात कोई दिक्कत नहीं है अब अगली बात 148 का अनुचेद क्या कहता है उस पर बात कर लेते पहले देखिए कि उसी आधार पर और उसी रित्ती से उसी मेंनर में अटाएंगे जैसे सुप्रीम कोड की नयद इसको टाते हैं ठीक है राष्ट पती नुक्ती वारंट और मुद्रा सहीत अधीपत्र से करेंगे बले ठीक है कार्यकाल सम्विधान में नहीं लिखा हुआ है पर कार्यकाल 6 वर्ष या पैसेट वर्ष कुछ फेक्ट देख लेते हैं फेक्ट यहां पर यह लिखे हुए है पद का स्रिजन है पोस्ट क्रियेशन अठार सो ठ्याउन के एक्ट से किया गया ठीक अपोइंटमेंट अठार सो साथ में पहली बार नुपती हुई नाम उनका एड़वर्ड डूमेंड था और वैसे नाम मालेखा परीक्षत था अगली बात 142 में लिखावा की सपतिया परतिज्यान राष्ट पति द्वारा या उनके द्वारा प्राधीकरत कोई भी जो अथर्टी होता है उससे उसके द्वारा दिलाए जाएगा थार्ड सीडूल में इसका प्रारूप है और साथ इसाथ में उसिगनेचर भी करेंगे प्रारूप सुप्रीम कोट की नयदीश का जसा हो सेम प्रारूप है 148-3 में लिखावा की वेतन वेतन पारलियामेंट संसद्र के दोरात है किया जाएगा जब तक की पारलियामेंट फिक्स नहीं करती है वेतन मिलेगा जो सीडूल टू में में मेंशन किया गया है अपॉइंटमेंट के बाद में इस एडवांचेट चेंजेज नहीं किया जाएंगे एलाबकारी परियूरतन नहीं किया जा सकता 148 में फिर अगली बात लिखी हुए है अब सेवा नीवर्ती के बाद अन्य पदप्राप नहीं कर सकते 148 पांच में क्या लिखा हुआ है इनकी जो सेवा सर्ते है वो राष्टपती तै करेंगे किसको पूच कर? CAG कोई पूच कर क्या क्या तै करेंगे? एक तो CAG की परसास्निक सकती तै करेंगे और दूसरा IIAD में जो करमचारी काम करते है इन करमचारीों की सेवा सर्ते तै की जाएगी कौन करेगा? राष्टपती किसको पूच कर? CAG को पूच CAG के कारिया लेकर जो जो खर्चे होते हैं वो भारत की संची निशे दिया जाएंगे हालांकि CAG काम राज्यों के लिए भी करता है आपको बता लगी गया पर वेतर उदर से दिया जाएगा CAG के पावर्स एंड डूटीज सक्तिवे करतवे तो यहाँ पर लिखा हुए कि यूनियन के स्टेट के अन्य परादिकार निकाए सारे पढ़ लिया अपने के करके यूनियन पढ़ी लिया इस्टेट पढ़ी लिया अन्य परादिकारी पढ़ी लिया अन्य परादिकारी कंपनियों के बारे बात करी लिए तो यूनियन के, स्टेट के अन्य अपरादिकारी के और निकाय के वो काम करेगा जो संसद बताए अगर संसद नहीं बताए तो वो काम किये जाएंगे जो भारत की आफजादी से पहले जो एड़वर्ड रूमंड साहब वाला डिपार्टमेंट काम कर रहा था वो करेंगे संसद ने का कि हम एक एक काम अलग अलग डिवाइड कर देते हैं और इसको लेकर संसद ने कानून भी बना दिया और कानून उनिसो त्रेपर में पहला बना सीएजी डूटी पावर एंड कंडिशन ये कोई इसको ये कानून देखना आपको उसको नहीं देखना है कि उसको चार बार अमेंड किया कि 1976 में 1984 में 1987 में और 1997 में इस इस कानून में सारे कारिये लिखे कि कौन कौन से कारिय करेगा सीएजी कि इसमें पहला कारिये ये बताया कि साब सीएजी यूनियन के स्टेट के और जो केंदर सासित परदेश है सारे नहीं जहां पर विधान सभाएं उनकी जो संचीत निदी है जहां पर पैसे रखते हैं उनका ओडिट करेगा और लेखा प्रिक्षा करेगा ठीक है दूसरा बहारत की जो आकश्मिंग निधी है और जो लोक लेखा है इसकी ओडिट करेगा राज्यों के आकश्मिंग निधी लोक लेखा इसकी ओडिट करेगा यहाँ पर संग्सासी-चेतर नहीं देखे घए उनकी ट्रेडिंग देखले गा किकता रेड कर रहे हूं क्या बना रहे हैं क्या manufacturing कर रहे हैं को लाब आनी कुतना होता है उनका balance sheet को ऐसा अन्य कार कैसे आँ पर करेंगे गार करेंगे मनुफजर करेंगे तो आपके लाब आनी होगी, लाब आनी को balance करना है अन्य Attounds के साथ में तो trade manufacturing, trade हो गया manufacturing हो गया, लाब आनी हो गया balance करना अन्य खाते ये सारे सारे काम किये जाएंगे इसके बाद में इसके बाद में राज़स्वर रेवेन्यू के कार ये विकरखाए याद रखना रे वहन्युकारिये किसके एंदर और राज्यें द्लों के आफ्य देखेगेका वहापे नमấर और उनकी रीशीप्स तश्कतर खर्च कर रहे हैं कई देष दी वालया दो नहीं हो रहा है प्राप्तिय मैं और वे देखेगाई, दूशतरा जब करका निर्दारन होता है, तो उसमें देखेगा कि उसका संघ्रहन कैसे है, निर्धान कैसे है निर्धान का हम दोड़ डिर्मिनेशन और सेस्मेंट कैसे है उसका कलेक्शन कैसे है और उसका अलोकेशन कैसे है अलोकेशन DCA देखेगा और इधर revenue and expenditure देखेगा तो revenue समंदित कारिये मैं इंग्लीज में लिखता हूं उनको अभी चिंता नहीं करें समंदित कारिये में दो कार्ये है सबसे पहला revenue and expenditure देखेगार दूसरा DCA देखेगा किसी का डेक्स का शापक एक के बारे में determination कैसे है उसके बाद में क्लेक्शन कईसे है और उसके बात में इसका और डिक français लेकर देखेगा revenue को लेकर ठीक है और थोड़ा सा इसको देखु सोट करके बताऊं तुम आपको यह काम हो गया नमर एक पहले सेंटर का इंग्लिश मीडिया वाले ज्यान देंगे इदर सेंटर स्टेट एंड यूटीज इनकी कित्ती चीज देखेगा दो जबकि मैं कहूं कि यहां पर क्यावले एक चीज उनकी कॉंसोलिडेशन फंड उनका कॉंसोलिडेशन फंड चेक कर लेगा तारे यूटीज नहीं करेगा ऐसे यूटीज इसमें विधान सबाएं हैं दूसरा क्या काम करेगा एक तो पब्लिक अकाउंट लोक लेखा दूसरा कंटिंजियंसी फंड देखेगा सीएफ देखेगा तीसरा चेंटर और स्टेट के जो डिपार्टमेंट्स हैं डिपार्टमेंट्स विभाग डिपार्टमेंट्स जो हैं चेंटर और स्टेट के जो डिपार्टमेंट्स हैं इन डिपार्टमेंट्स में क्या क्या देखे सब्सक्राइब कितना है ट्रेडिंग उसके बाद में मेनिफेट्चरिंग उसके बाद में पी एंडल उसके बाद में बेलेंसीट इसके बाद में अधर अकाउंट अधर अकाउंट अधर सब्सीडरी अकाउंट उसके बाद में चोथे निवर में देखे गा है रेवेन्यू का कितना है और फिर देखेगा टेक्स जो है उसका डिटर्मिनेशन उसका कलेक्शन और उसका एलोकेशन देख ले गाए ठीक और फिर अधरकाम भी इसको सुन्पे जा सकते हैं इसके मद आगे बढ़ते हैं आगे निमलेखित की ओडिट कर सकता है और वोडीज एंड अथिरोटीज विच सीक्स ग्रांट फ्रों स्टेट और सेंटर सबी सरकारी कंपनिया ओल गवर्मेंट कंपनी या अधर कोई भी अथिरोटी या फिर केंदर और राज्ये के लेंदेन ज पहले है राजाये लेगा जायेगा उसका सेने अकाउंट आजांगे सेविंग एकाउंट zajम कि उसके एडवानस आजेंगे सारे सदोच पति अगर क्ये तो साब अधर लेखा भी प्रिक्षयं किया जा है तो इस्थान ये निकाई के लिए का प्रिक्ष क्या जा सकता है और जो भी exam सुल के सुद्थ आग्म का निर्धार्न तो था प्रमानन की आ सकता हूं बस कि आप लोगों का बना रहें इंट्रेस्ट है अब बात करेंगे अपन आर्टिकल वन फाइफ जी रो की एक सो पचास की कि अब अच्छे वन फाइब जीरो यह कहता है दिखाए देरान आपको वन फाइब जीरो कि अनुशेद 150 आपको यह बताता है कि संग और राज्यों के लेखा का फॉर्मेट क्या होगा यस फॉर्मेट का मदलब दा एक्सल सीट होगी कितने कॉलम होंगे कितनी साइज का होगा कैसा फॉर्मेट रखा जाएगा अकाउंट्स का वो कि यह जी सला देगा रास्ट पति और राज्यपाल को कि आपको इस प्रकार का काउंट का फॉर्मेट रखना है तो लिखना है संग और तंग और राज्यों के लेखाओं का प्रारूप किस फॉर्मेट में होंगे यूनियल इस्टेट के जो अकाउंट्स फॉर्मेट होंगे वो कौन फिक्स करके देगा 150 में लिखा हुआ है इसमें यह लिखाओं इसाब यह जो फॉर्मेट है यह वाला फॉर्मेट यह फॉर्मेट एडवाई देंगे सीएजी किसको दो लोगों को रास्पती को और राज जेपान को मतलब जो सेंटर और जो टेट है इनका अकाउंट किस फॉर्मेट में रखा जाएगा इस फॉर्मेट के लिए एडवाईज किसके द्वारा किया जाएगा राज्य का अगर फॉर्मेट रखना तो राज्य पाल को सला दे जाएगी कि सीएजी के द्वारा और अगर सेंटर का तो राष्ट पती को एक यहां पर लाएं लिखिए कि 44 समिधान संसोदन से पहले प्रामर्स लिखावा था उसको अटा दिया थोड़ा सा लिखना चाहो तो क्या अपता कभी परिक्षाइन पूछे तो कि मालीसवास समिधान संसोधन है उससे पहले प्रामर्स लिखावा था तो यौशल संसोधन से पहले यह उसको याद लखना है इंद रामर्स है रिमूब कर दिया और यहां पर दिया तो जो अकाउंट्स के जो फॉर्मेट होंगे वो फॉर्मेट आप्र दे कंसल्टेशन ओप सी एजी उडभी उडभी लिट्रमाइनडेट बाई गवर्नर और प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट अध ऑथ अगली बात करेंगे 450, nephew 151 की इसमें किसाब रिपोर्ट अब wagon और कर लिया तो infant July आप म् surprise करेंगे लिपोर्ट किसको देंगे तो संप्रिक्षा प्रतिवेदन इसको आप देखना चाहों तो मुत 150 आपको बार दिखा से हुआ संग और राज्य के लेखा का प्रारूप संग के और राज्य के लेखाओं को ऐसे प्रारूप में रखा जाएगा जो राष्ट पती यह जी से प्रामर्स करने के पचात वहीत करें यह थोड़ा सा ध्यान रखना है और जंगो राज्यों के लिखाओं का प्रारूप ऐसे फॉर्मिट गा जाएगा जो सीएजी से प्रामर्स के पचात वीद किया जाएगा तो राष्ट पती थोड़ा सा एक बार स्टोप करते एक बार के लिए प्रामर्स केरा हुए कि प्रामर्स चार्श ब्रामर्स के बार लिए अप्विद आए युग आर ओख व्याओ एक अपिवार इस से थोड़िय। in terms of the president may own the advice of the auditor there will be prescribed in a minute the accounts of the union and the state shall be kept in such form as the president may on the advice of the comptroller of the auditor general of india prescribed iis ka matlab dekhi yeh galti hoi yeh sangko rajao ke lekhao ka prarup isko mitaate hai thoda sa or yeh yeh toh thik hai yaa pe likha na sangko rajao ke lekhao ka prarup kone fix karenge raasht pati dvara raasht pati or kis se pramers kala liga taong kis se kala kis se lenge tiye ji se iska matlab yaa pe kis kis ka rool nahi hai raja pal ka rool nahi hai yeh galti se dikha gaya thik hai iska matlab us form me rakhye jayenge legal in the accounts of the union and the state shall be kept in such form as the president may on advice of comptroller and auditor general of india prescribe jis minder me prescribe kya jaye usi minder means ko rakhha jayega clear okay next yeh ho gaya aapna kaam pura abat ka te report audit report sampricksa prati vedan one fifty one two camera audit report audit report audit report इसका मतलब यह कि अब ओडिट रिपोर्ट तोनों को दी जाएंगी किस किसको राज्य पालो रास्ट पती को ओडिट रिपोर्ट जो यूनियन की रिपोर्ट है संग की रिपोर्ट है और राज्यों की रिपोर्ट है राज्यों की रिपोर्ट तो यूनियन रिपोर्ट किसको दी जाएगी प्रसिडेंट को राष्ट पती को और राष्ट पती कहां पर रखेंगे इसको संसद में और राज्ये के रिपोर्ट किसको दी जाएगी राज्ये पाल को और मैं जुकर तो स्कारेविदान मंदली और भीधान मंदल स्क्राइब यूनिन यूर्ट राश्ट्रपति को राश्ट्रपति क्हां पर कहेंगे तुको और राज्ये की रिपटर राज्येपाल को और राज्येपाल कहां पर खाजाएगा राज्य विधान मंडल में एक चीज ओर जब ओडिट की रिपोर्ट दी जाती है तो तीन रिपोर्ट बेसिकली दी जाएंगी सी एजी के द्वारा तीन रिपोर्ट यह आपको प्रिक्षेक लिए ध्यान लखना है ती कि पेहली रिपोर्ट होकि वि न्योग लेखा परक हला रिपोर्ट दूसरी वीद्लेखा पर लिखो और सारजॅच को प्रणख रिपोर्ट ईक नोट लगाना इसके नीचे लिखे लेथे नोट लगा के लिए जी द्वारा यह परसन पुछा जा सकता है तीन प्रतिवेदल दी जाते हैं जो बेसिकली रिपोर्ट होगी वह विन्योग पर होगी इसका मदोर कितना आप प्रेशन हुआ है विन्योग लेखाओ पर लेखा रिपोर्ट होगी प्रेशन रिपोर्ट होगी विन्योग लेखाओ पर लेखा रिपोर्ट लेखा रिपोर्ट लेखते हो गई है दूसरी जो रिपोर्ट बेसिकली होगी वह सारोजनिक उपकरम पर होगी तो सारोजनिक जो पब्लिक एंटरप्राइज होते उन पर होगी तो सारोजनिक उपकरम पर रिपोर्ट पर एक जो रिपोर्ट हो कि वितलेखा पर होगी मतलब वितलेखा पर लेखा प्रिक्षा रिपोर्ट यह तीन रिपोर्ट दी जाते हैं लेखा परिक्षा रिपोर्ट यह बोले तो इसको एक अपर प्रोप्रियेशन अकाउंटS पर और रिपोर्ट यह बात कहांपे निकिया है यह 151 में 121 में ठीक है यह भी दिखा देते हैं आपको 151 का आर्टिकल लिखे लेते हैं कई केगी लिखा देखेएं इसल्गा डाश्य के दूरा इसे दी द्वारा इस्टी द्वारा आप इसी द्वारा आइजी अगर राश्टपती को देनी है संग की रिपोर्ट तो पार्लिमेंट के सामने रखेंगे और अगर तो राज्ix के विदान मट की रिपोर्ट हो तो राज्द्जे विदान मट के शामने रखा जाएगा ये बात आपके अभी तक समझ में आ गहीए अब इस रिपोर्ट का किया क्या जाएगा उसकी बात भी कर लेते हैं सब रिपोट आगी घटेखे एक डायग्राम बना के आपको मैं कुछ बाते समझाता हूं सबसे पहले करते रिपोर्ट आगी आक ॢ़िए तो रिपोर्ट अब यह तो भारत में ढुख दूर्ब Onut земt b की जाएगी कफार्लियमेंट के दुवारा अब बात करतें रिपोर्ट की जांच की है इसे पहले मापके डायग्राम बना के बताना हूं देखे रिपोर्ट जांच में की समधाना की आपको कि सबसे पहले क्या होता है कि पारेम में इसे पहले की बात कर लेते हैं सरकार budget लेके आती है harthar कमार कैटेक्वट कमे इतुनाम रूपे खर्च करेंक गे आप से सुनीगे को फिर इसको detail करते हैं कि पहले संसद सरकार बॉस्ट कर्ण करने के लिए मालो पैसे करने लिए budget लेके आती है budget बजट को पास किया जाता है पारित होता है तो संसद क्या करती है पैसे के अनुमती देती है तो संसद की द्वारा बजट को क्या किया जाता है पारित होता है पारित हो गया तो फिर सरकार जो हो पैसे खर्च करेगी सरकार क्या करती है धन खर्च करती है सरकार अगर धन खर्च कर लेती है एक बार इस धन को खर्च करने के बाद इसकी ओडिट की जाती है इसका लेखा देखा जाता है ओडिट कौन करेगा CAG करता है CAG जो अपनी रिपोर्ट है वो रास्ट पती को लाके देंगे कियेजी अपनी र Upper किसको देंगे राष्ट पती देंगे है राष्ट पती सी एजी की रिपोर्ट को एक रखवाएंगे छिए में अहां सभीत्य है क्मिति होति है कि Agr RHthis है लोग लेका समीथी लोग लेका समीथी द्वारा इसकी क्या की जाती है लाइँ कि जाती है है तो कहनो देखो कहा तक बात लूची सबसे पहले सरकार बजट क्षक्मिशच चो पारित के दोरा अर्थार सरकार को धन भी आपने पास अब आगई अब पिक्चर में आएगी लोक लेखा नमीटि पबलिक अक अब बात करेंगे लोक लेका समीथी पब्लिक अकाउंट कमेटी अब रिपोर्ट संसद के सामने रख दी इसका मतलब अब इस रिपोर्ट की क्या की जाएगी जाच की जाएगी जाच जाच कोंड करेगा पी एसी पब्लिक अकाउंट कमेटी इसका मतलब अब पी एसी चर्चा में आएगी पी एसी पी एसी समीधान के नुच्छे अदब एक बार पूरे होए है इसको लेकर सीजी को लेकर पीएसी का फूल फॉर होता पब्लिक अकाउंट कमेटी अकाउंट कमेटी पब्लिक अकाउंट कमेटी इसको इन्दी मोलते हैं लोकले का समीटी इसके पास सीजी की रिपोर्ट आ गई इसका थोड़ा कमपोजीशन चेक कर लेते हैं तो इसमें आपको ध्यान रखना है इसमें टोटल जो सदस्यों वाइस होते हैं वाइस में से 15 होते हैं लोक सभाके और साथ होते हैं राज्या सभाके अभी अपना मुद्दा इसको इतना समझ में आता नहीं है तोड़े से कम पड़े लिके लोग होते हैं वह क्या करेंगे बार बार से पूरा इनको अक्स्प्रेयन करके बताता है कि देखो मैंने ये रिपोर्ट तैयार किये क्या क्या वर्ड आया हमें गाइड करो यार दोस्त हमें गाइड करो अपना फिलोसोपिकल दिमाग लगाओ गाइड मित्र और दार्षनिक पोशन पुचा जाता है कि पीएसी का गाइड मित्र और दार्षनिक किसे का आजाता है क्योंकि ये कमेटी जब जाच करती है तो इनको थोड़ी चीज़े कम समझ में आती है तो फिर बार बार सीएजी को फोन लगाते रहते है याद रखेंगे आप इसका मतलब कि पीएसी को पीएसी लोकले का समीति का गाइड मित्र फ्रेंड टाइड फ्लोस पर और दार्षनिक का आजाता है दार्षनिक का आजाता है ठीक है साब ये पैक ने जाच कर ले है अब जो रिजेल्ट निकले वो संसद को बताएगी वापस पीएसी अब जो निसकर्स निकले इस रिपोर्ट के पीएसी द्वारा रिपोर्ट निसकर्स जो फाइंडिंग से जो रिजेल्स है वो किसको बताए जाएंगी संसद को संसद को बताए जाएंगी वापस पीछा जाते है पेक जाच करेगी और अपनी रिपोर्ट किसको देगी वापस संसद को बताएगी संसद को चलिजी इसका मतलब सबसे पहले साब सरकार बजट अब यह ना मुद्दा चुकि मैंने संसद अलग से पढ़ाया वाइसलिए मैं इसको आपको केवल यह अज्यूम करके पढ़ा रहा के बाद एक सिरीज शुरू करने का मेरा प्लान है इसलिए इसका कोई पेड कोर्स नहीं लोंच कि आप बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि पेड कोर्स में पढ़ाव क्वालिटी पेड कोर्स में वह सारे बच्चे वंचीत रह जाते हैं दूसरा कि मेरे पास एक लिमि अधान को लेकर तो फिर आप यह अप सारी सिक्वेंश से देख लीजिए वैक एक आर्टीकल को को ब्योंड डाइमेंसन जाकर आपको बहुत सारी चीजें बहुत सारे डाइमेंसन आपके क्लीर करने वालवा हूं अभी एक बार exam के लिए देखने में अपने आपको यांश्वति को देते हैं राश्थका पे रिपोर्ट को संसद के सी इसके साथ सी क्या करता है कुछ अन्य रिपोर्ज वह देख लेता हैं जैसे आपने पैसे खर्च किए तो सही उद्दे से के लिए खर्च करेंग नहीं करें मतलब यह कि 3E का कॉंशेप्ट का मतलब यह होता है कि साब जब CAG अपनी audit कर रहा होता तो देखेगा कि पैसे खर्च करने में efficiency से फर्च कैसे किये नहीं किये एकोनोमी बरती नहीं बरती और effectiveness तो यह तीन दो word होते है इसमें आपके दक्सता होता है पर बावसीलता होता है उच्चिते भी देखा जाता है इसमें अगर वो CAG को लगता है कि मुझे सरकार के द्वारा जो पैसे खर्च किये गए इनकी उच्चिते की जांच करनी है इनके उच्चिते का परिक्षन करना है साथ ही साथ में मुझे देखना कि परियोजन क्या था इधर देखिए खर्च करने ते दो लाक रुपे और यह एगृजामपल की तो एक रुपय घूश नहीं खा इए और ओफिस की गाड़ी लेंगे जरूभी गारे की टंकईने की ठीपूदर कि की दी दीबशएट की वा ठीख में क्या यूजन भी चेक कर सकता है Prab Вас सी दिख़ करते टाइम क्या क्या च्वाक्या चेक कर सकता है क्या क् क्या देखा जाता है कि पहली बात द्यान रख सकते हैं कि प्रियोजन चेक कर सकता कि क्या प्रियोजन था कुद्धे से ठीक था नहीं था कि दूसरा कि जरूत थी या उस चीज की नहीं जरूत थी तीसरा उसमें आपने एफिसेंशी मित्वेता रखिया नहीं रखी तीसरा दक्सता से काम किया और नहीं किया तीसरा प्रभाव सीलता क्या इतना क्या जरूरी थी प्रभाव सीलता इसका मतलब यह कि जब C.A.G. देखेगा तो यह जरूर देखेगा कि प्रियोजन क्या था अब्जेक्टिव्स क्या थे इसकी असल में नीड थीग नहीं थी एकोनोमी से काम लिया कि नहीं लिया एफिसेंसी थीग नहीं थी यह सारी चीज भी C.A.G. चेक कर सकता है और अगर आपने कहीं पर गलती किये तो C.A.G. फिर आपको लाइन में ले सकतेगी आप यह जो कर रहे हैं यह ठीक से किया नहीं या किया नहीं किया तो परिक्षाम एकर ऐसा कोशन पूचा जाता है C.A.G. ओडिट में क्या क्या देख सकता है यह सारी चीजें भी C.A.G. देख सकता है इसके बाद में आपको एक निश्पादन निश्पादन अंकेक्षन जो होता है इसको आप देखेंगे कि आरेस मेंस के सलेबल में निश्पादन अंकेक्षन लिखावा तो यह निश्पादन अरिविंद गुपता बनाम यूनियन ओप हिंडिया 2013 का मामला सुप्रीम कोट ने यह का निश्पादन अंकेक्षन यह भी CAG देख सकता है तो एक निश्पादन भी देख सकते हैं परफॉर्मेन्स ओडिट इस पाधन अंकेक्षन तो निश्पादन अंकेक्षन देखना भी किसका काम है CAG का यह आप केस सुप्रीम कोट का केस लिखना जाब तो लिख सक कि अरिविंद गुपता बनाम यून प्रिक्षा सहीता कोड जो है अकाउंट्स कोड हो खुद तयार खुद की नियामावली तयार करेगा एक नोट और लगा लो यह कुछ अब फेक्चुल लिटे लेके लिखनी है तो सीएजी द्वारा कि त्वेम की कि लेखा सहीता नियमावली तयार की जाएगी कि अन्य लेखा सहीता नियमावली सरकार की अनुमति के बाद तीक इसके बाद मैं आप ध्यान रख सकते हैं जो आप सीएजी जो है यह कुछ ऑडिट कर नहीं सकता तो ऐसी कौण सी ओडिट है जो सीएजी द्वारा नहीं कि जाएगी हेडिंग लगा लो कि निम लेकित ओडिट सीएजी नहीं करेगा आपके इसाब से कौण सी ओडिट हो सकती है जैसे रो है आई भी है जो बारत की गुप सेवा सेने सेवा है इसका मतलब है कि जो इंटेलिजेन सर्विशेस सेया इंका जो इनवने कितना खर्त्स किया इनगी करेगा यह जो सक्षम प्रादिकार इसका प्रमान अपतर ले ले दगाए इसका मतलब जो गुपत है यहला तरुपीश рахण इक्रेट इंटेलिजेन्स जो सर्वीश है इनका ओडिट नहीं करेगा ये थोड़ा ध्यान रखना येवल सक्षम प्राद निकारी का प्रमानपत्र प्राप्त करेगा का मतलब ये है कि निमलिकित ओडिट द्वार नहीं कि जाएगी पहली बात गुप्त सेने सेवा की ओडिट रिपोर्ट नहीं करेगा केवल और केवल जो सक्षम प्राद इकारी से सर्टिफिकेट लेगा मतलब ये है कि जो भी कोई अधिकारी है वो इसकी ओडिट कर रहा है उस क्योंकि संसद का अधिकारी नहीं होता CAG ये संसद के परती सिद्धे जवाब दे नहीं होता ये आपको ध्यानकना नोट लगाओ दो नोट इसा कोईशन है इन में क्या वो साथ डिटेल मेंने कोईशन भी आपको साथ लिखवाए है आपको नहीं पता चला पर कुछ जो ला लाइन की फोर्म में आपको लिखवा दिया है अगला लिखेंगे नोट लगा के दो नोट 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 की ये जी कंसद का अधिकारी नहीं होता है अर्थार्थ परतेक्स तोर पर अर्थार्थ हाँ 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 अ जो शोब देने एक बात तो यह इसका मतलब यह कभी भी संसद के परति जवाब देनी होता है दूसरी बात ही है कि संसद का अधिकारी नहीं होता है यह एक 27 परादिकारी है यह क्योंकि Constitutional है इसलिए 27 परादिकारी है यह आपको द्हान रखना ए आगली बात आप द्हान रखना तो एक रख सकते हैं कि जो भी CAG, कोई भी मंत्री CAG का पर्तिन्तव नहीं कर सकता कि मंत्री इसका पर्तिन्तव नहीं कर सकता और कोई भी मंत्री इसके द्वारा किये गए कारी की जिम्मेदारी नहीं ले सकता ये भी आपको याद रखना दोनु लाइन तो कोई भी मंत्री प्रति निदित्व नहीं कर सकता यह केक वन लाइनर पर बहुत मोस्ट है प्रति निदित्व नहीं कर सकता कर था इसके कार्यों की जिम्मेदार नले सकता और को उचन पूछा जा सकता है क्या को इसका प्रतिन्द वर कर सकता है कि नहीं और मंत्र के कार्यों को जिम्मेदार भी नहीं सकता साल टिर अ अब एक दो बाध और रहे गई क्योंकि होड़ना क्यों पुछत बीं दो बाते यह एक बात यह लिखी हैं इस की निगम के समन्द में क्या सकती है निगम जो क्वरपेस्ट जो होते हैं उनके समन्द में क्या सक्ति है तो एक नई अडिल गाएंगे CAG की निगम के समद्ध में सक्ति अरतार्त क्या क्या सक्ति है निगम के समद्ध में तो क्या लिखेंगे CAG की CAG की निगम के समद्ध में सक्ति कुछ निगम ऐसे होते हैं जिनकी परतेक्स रूप से ओडिट CAG करता है एर इंडिया है तेलेव प्राकृति गेस कमिशन है इनकी ओडिट खुछ CAG कर लेता है कुछ ऐसे निगम है जिनकी के अंदर सरकार करवाता है कोई CAisini को निक्त करके CAG से सलाgeon लेकाए कोई आप देख पूरग लेका तो CAG कर सकता आप वीद निगम देख सकते हैть IPCC देख सकते कुछ ऐसे हैं जिनकी ओडिट वहじゃ करवाते हैं और रवाट और अपने ही साफ़ से करवाता है और report संसत को दे देता है तीन निगम आपको ध्यान लखने हैं कुछ निगम ऐसे होते हैं निगम कि जिनकी ओडिट करता है कुछ निगम ऐसे होते हैं जिनकी ओडिट को पेसेवर केसेवर करते हूं पेसेवर करते हैं और इनकी न्युक्ति के अंदर सरकार करता है कि सला किसे ली जाती है सला सिय जी से ली जाती है पर यह पूरक ओडिट कर सकता है बाद में खुद ओडिट कर सकता है तीसरा तीसरा है कि कुछ निगम ऐसे हैं जो करवाएंगे तो शवतंतर रूप से करवाते अपनी इन से कोई इनको कई मतलब नहीं है मतलब जैसे आर्ल बी आई है और रिपोर्ट सिध्य संसद को देते हैं रिपोर्ट इस अंसद रखते हैं अपकुल ही मिलाकि क्या समझे कुछ निगम ऐसे होते हैं सभला लेगी कुछ अपने इसाफ से करवा लेता है और अपनी रिपोर्ट कि सोंब दिता अपनी रिपोर्ट को अपनी रिपोर्ट सोंब दी जाती जाती है अरून अग्रवाल वर्सेज यूनियन ओफ इंडिया में केस में सुप्रीम कोट एक आगी तो सीएजी ने मालों को गोटाला उजागर कर दिया और रिलीफ का दार है ये किति बड़ी बास सुप्रीम कोट ने बोल दी सीएजी की रिपोर्ट आई तो ना तो एक्षेन का दार आप अक्षेन निये ले सकते हैं सीएजी ना आपको रिलीफ मिल सकता तो एक नोट ओर लगाई है एक नोट यह इंटरेस्टिंग कैसे है कैस आप लिख सकते हैं कि अरून अगरवाल वर्सेज यूनियन ओफ इंडिया दो तर बारा का कैस है लिके अरून नोट लगा के अरून अगरवाल परशेज यूनियन ओफ इंडिया 2012 का केस है इस में साब ये का गया Supreme Goat ने की CAG की जो report है ये ना तो action का अधार है action कारेवाई का ना relief का तो CAG की report है ना action आप इससे अधार प्लिय सकते ना relief दे सकते यह CAG वाला टोपीक एक बार पूरा हो गया है पर अब एक दो प्रादिकारियों जिसका नाप CGA है उसके बारे में थोड़ा सा अपन देख लिए तो देख लिया अब यह CGA क्या चीज है इसको भी देख लिए करना चाहें तो सबसे पहले आर्टिकल 148 से अपने सुरू किया एक एक लाइन अपन देखते चलते हैं कि विस्तार से तो अपन एक बार कर लिया तो फिर जंजट खतम हो गया ना एक अच्छा मूट साब पास तैयार हो गया सबसे बहले आप ध्यान रखेंगें किसाब CAG तो CAG का उलेक आपको बता दिया 148 पढ़ लिया गुंचास पढ़ लिया आपको सब ज्यादा दिक्कत आरे CAG की कारियों में CAG की जो कारी हैं वो 149 में लिखे में यह पर यह लिख दिया एक साब कारी क्या होंगे तो CAG के करेगी पर पारलेमेंट ने इसके लिए बना दिये उन रूल्स के अधारप CAG के सारे कारे अपने डिसकस कर लिए एजिक रिपोर्ट जाएगी रिपोर्ट कहां पर रखवाई जाएगी पारलेमेंट में पब्लिक अकाउंट कमेट इसकी जांच करती है और जांच के बाद में CAG के ओविएसी बात है वापस पारलेमेंट को उसके निशकर से अवगत करवाई जाएंगे कुछ गुप्ट से ने सेवा उनकी जो ओडिटाव CAG नहीं कर सकते है इसके लाब को ध्यान रखना कि CAG जो है वो कुछ निगम के समन्द में से सकती है तीन प्रकार की निगम अपने देख लिए कुछ की CAG ओड यह माले का नियंत्रक होता है अधाले का नियंत्रक टी जी ए कि अधान चे आपको इस पद्द को देखना यह CAG नहीं है इस चीजी है कि अधा कि देखे कि देखे कि अधा कि देखे कि देखे यह देखो controller general of accounts लिखा हुआ है इसको देखना है CGA controller general of account और हिंदी में अपने क्या लिख लिया बहा लेखा नेंत्रण अब CAG पर तो समयधानिक है पर यह समयधान में नहीं लिखावा आया आपको द्यान लखना है इसका मतलब अब एक एक वर्ड को द्यान से देखना है यह अब है कि कि अब यहान लिखावा है पहली बात तो दूसरी बात ये है कि सर्मिधान भी तो इसका मेंन से नहीं किया गया पर आपको पता है कि जो DPC बनाए थे पारलिया में ने जब रूल बनाए थे 1971 वाले उनको छेतर में संसोधित किया तो जो 1971 में जो संसधने रूल बनाए थे नाव कहा था DPC CAG रूल याँ आरए उनको उनको छेतर में संसोधित किया नाइनटीसेंटीसिक्स में और संसोधन करके देखो इंट्रेस्टिंग क्या लिखा वो देख लो ध्यान से के वर्ड को आपको पता है कि 1 होता है केंदरी स्तर एक यहां समीति भी लिख सकते है अल के यहां समीति एक फोता राजcommandation ्वोग काम होते हैं एक होता account का काम मिदले ले खा का काम account को maintain करना parking एक होता उऑदिट का काम अणोरट नहीं करते अकोंगिट करना अवर गेमेंध से एक ऊता अकाउंट का काम और एक होता उडिका काम यह सम्झों फ़हं इसका मतलब केंदर में दो काम है और राजहे में भी धो काम में तो संसेट गो ऐसा लगा है कि साब सीएजी के पास बहुँ जा था बर्डन आया वाय इतने सारे काम सीएजी कैसे कर सकता है 1971 में उन्होंने का कि एक काम करते हैं और उधिकारी को देते हैं ae house का जो काम पने लातने कर देते हैं अधिकारी को पैसे इतने पैसे नहीं है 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 यह पर आपको धांग ना किस्केंद्रा और राज्यों के जो अकोंट्स है उनको मेंटेन करने का काम को गार जय ने मिना कर कर दिया है और हमारे पास इत्ते पैसे नहीं कि ए fasten एक ठीर पैसे दे फिर सीजीय ही का ल्गाइड का डिखन का मित ठाल करता है क्थन क्या दे सकता है जिए छाही कि tourism कि आज्वी राज उरड्शे में आपकाउट और डियत दोनों काम है कैसी दवारा कीश्य जाएंगे क्थन क्तन सही है क्धांदर इस तरफ परक्वात का काम सबसुदन कर देगा यहें चांदव में सबस्काइए करता है और उसके दो ये रुटांट पर आयगों के दौर अब अगर आपको बताऊं तो जैसे एक विभाग होता है डिपार्टमेंट जैसे शिक्षा वीभाग है इस शिक्षा वीभाग में एक IRC बनाते उसके उपर होता है जैसे उपरी उपर प्रमोन लेती है CBaby के अंडर में काम महलत कौन करते हैं CGA किजिए कि अंडर में काम कौन कर लेते हैं इंटेग्रेटेड फाइनेंसियल एडवाइजर उसके बाद में इनके नीचे काम कर लेते हैं चीफ अकाउंट अफिसर अकाउंट अफिसर उसके बाद में सीनियर अकाउंट अफिसर आते हैं इनमें उसके बाद में अकाउंट अफिसर आते हैं उनके बाद में आपको पता है कि अप्धा आते हैं ज्यादा हो रहा है पर देख लोग इसके बाद में नीचे इनके जुनियर कांटेंट्स आते हैं इनके बाद में इनके नीचे UDC आ सकते हैं, इनके नीचे LDC आ सकते हैं और इनके नीचे इनके सप्राइस आ सकते हैं कि अब देखी तांज से सबसे पहले तकर शीज आएंगे बालों फिर याल्यी से अपर उपर उडिशी फिर जुणने अकांट और फिर डबल एओ फिर अचांट अफिशर पिर सीनियर आट पर फिर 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 फिनेंशियल एडवाईजर फिर फिर ये ये बांव प्र आयार की चलती है इसका मतलब सबसे उपरी उपर यह जी के अंडर में काम कौन करेंगे सी जी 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 अपने नीचे किसको रखते हैं इंटेगरेटड फिनेंशियल एडवाइजर को यह इंटेगरेटड फिनेंशियल अकाउंट अडवाइजर अपने नीचे किसको रखते हैं इसके नीचे फिर अकाउंटेंट्स होते हैं उनके नीचे जूनियर काउंटेंट्स होते है या तक देख लो इए सौरे यह एक पद जिसका समिधान में लिखा हो बाकि किसी पद का समिretenमीने किया गया, आपको धहान रख लेना है ठिक है आपको पीमिशन पूचे कि जो की सी audit board को लेकर तो नई एडिंग क्या लगाएंगे audit board अंतिम लाइड audit board 1968 में मैंने आपको आज ही क्लास में पढ़ाय था कि अब याद नहीं रहा हो दंभी क्लास हो इसलिए प्रसासनिक शुदार आयोग बना यह आपको साइद आज नहीं पढ़ाय यह तो आप संगवाद वाले टोपिक में पढ़ाय था audit board second ARC जब आई दुईति प्रसासिक शुदार आया 1968 में इन्होंने का कि CSG को मदद करने के लिए कुछ बाहर से भी कुछ पेसेवर आने चाहिए कोई CSG कर रहे हैं तो कुछ बाहर का बहुत अच्छा एक पड़ा लिखा अकाउंट का जानकार या कोई और कोई डोक्टर आ गया कोई इंजनियर आ गया कोई भी ऐसा जो CSG को मदद कर दे इस काम में इसको लेकर audit board बनाया audit board में काईसाब एक प्लस दो मेंबर होंगे एक देख सोगा और दो इसके तरदस्य होंगे इसके audit board के और इनकी निउक्ति किसके द्वरा की जाएगी यह बाहरी पैसे और होंगे इसकी निउक्ति करेगा सी ए जी याद रखना ओडिट वोट इनकी नियुक्ति किसके द्वरा की जाएगी यह जी मेरे साब से परिक्षाक लिए अगर कुछ देखना चाहिए तो आप देख सकते हैं यह आपका मोटा मोटी सी एजी के बारे उपने डिक्सक्स कर लिया आपको इस लाइन में समझने में थोड़ी सी दिक्कत आई होगी यह वाली बाकी तो साइध कहीं नहीं आई होगी यह वाला इसको वापस से बता देता हूं एक पार यह अरून अगर्वाल यह तो लिख लिए आपने इसको वापस समझ लो यहाँ पे लिखाओं कि कुछ निगम के समझ में सकती कुछ ऐसे निगम होते हैं जिनकी ओ्डिट किसके द्वारा की जाती है इनकी ओ्डिट सी एजी द्वारा ही की जाएगी जैसे एर इंडू गया जैसे इंडियन एडर लाइन हो गया जैसे दामोदर गाटी प्रोजेक्ट हो गया इनकी ओडिट कुछ C.A.G करेगा इसका मतलब कुछ ऐसे निकाए है जिनकी ओडिट C.A.G करेगा जैसे इंडियन एर लाइन है इंडियन एर लाइन या दामोदर गाटी प्रोजेक्ट है इनकी audit CAG करेगा ठीक है कुछ ऐसे institution होते हैं जिनकी audit CAG नहीं करता है के अंदर सरकार कहते हैं कि हम किसी और से करवा लेंगे आपको टाइम नहीं है कोई CA को बुला लिया यह की निपती के अंदर सरकार करेगी पर पुछेगी किसे CAG से पुछेगी और साथ ही साथ में CAG कि उसका पूरक supplementary या complementary उसका audit और कर सकते वापस से जैसे वालों की केंद्रिय बंडार निगम है या फिर आप माल सकते हैं कि उद्योगी की वितनिगम है इनकी जो ओडिट है वह CAG नहीं करके किसी और से किजाए अद्योगी की वितनिगम यह नोट्स में मसारा अपडेट करवाद हुगा आपके लिए जो नोट्स बेजेंगे कुछ ऐसे निगम मज़िट की audit वह सवतंतर रूप से करवाते हैं RBI, SBI, LICA, FCIA यह audit करवाते हैं किसे? CAG से यह खुद से करवा लेते हैं रिपोर्ट संसद को देते हैं RBI, SBI, LICA यह खुद की audit खुद से करवा लेते हैं किसे करवाते हैं पता नहीं है रिपोर्ट जाके संसद को दे देते हैं यह हो गया CAG अंतिम एकफेक्ट हो रहे गया आज तक के CAG है उनकी detail और देख लेते लिस्ट ओप CAGs लिस्ट मिल जाए तो ठीक हो जाए यह मिल गी लिस्ट और यह लिस्ट है बहुत बड़ी देखे क्यों है इतना आपके लिए याद रखना संभवनी एड यह मैं लिखवा दिया आपको ड्रूमंड यह एड मंड है अपने क्या लिखा है एक बार थोड़ा सा देख लेता हूं मैं एड मंड रखे लिखा दिया आपको यह एड वर्ड लिखास है अपने एड वर्ड एड मंड एंड मंड करना है कोई यसे कोई खास प्रग नहीं पढ़ना पर कर लीजिए एड मंड डूमंड यह एक याद करना बस उसके बाद सिधा आजाते हैं आजादी के समय एक और चीज आपके लिए भूल गए बताना कि कंप्ट्रोलर क्यों और कंट्रोलर क्यों वह बात भी कर लेते हैं तो कंप्ट्रोलर ओडिटर्जन लोग इंडिया उन्ट्र पचास से परजेंट तक पहले पी नरहरी राव हैं पचास से चोवन तक यह आपको नाम लिख ले एठर इलि शोहनलाल गुपता और एलाल गुपता वहतर्से अधार तर ज्ञान प्रकास अधार से चोराची पिंप पिर लोगणाच चत्रवयदि चोराचीशें olm पिर सीजी समय नब्य से चान्म पिर विदे शूंगलू ज्शानम से नहीं 2002 पिर यह विजैंद्र नाती tutti- enrolled फिर विनोध राय काफी चर्चा मेरे 2008-2013 सशिकान सर्मा 2013-2017 और राज्जीव मेरे 2017-2020 और गिरीश चंदर मुर्जू 2020 से इनकमेंड वदब परजेंट तक कि आपको नाम याद दख लिने हैं इन में सबसे लंबा सबसे छोटा कारी काल सबसे डिटेल वो मैं आपको पीडिये में अपडेट करवा के देदूँगा अंति बात एक मिन्ट और कर लेते हैं कि इसका आप कंट्रोलर क्यों नहीं होकि कंट्रोलर क्यों रखा गया देखें यहां पर लिखावा है कंट्रोलर एंड ओडिटर जन्दरी इसका मतलब क्या है एक होता देखें कंट्रोलर कि एक होता कंट्रोलर कि एक होता कंट्रोलर कंट्रोलर का मतलब तो नियंतर को हो सकता है वैसे अगर देखा जाए तो ही इसका मतलब यह कि आपको एक चीज बताई थी कि साब पैसे निकल गए संसद ने पैसे खर्च कर लिए तो CAG जो है, CAG का धन्य निकालने पर कोई नियंतर नहीं है, यह तो post-mortem करता है, CAG देखा जाए तो, sub-pariction करते हैं, CAG, यह आलोचना है मालूप, अगर इससे CAG के आलोचना कर लेते हैं, आलोचना, पोल एपल भी, पोल एपल भी ने, CAG को का के, sub-pariction करता है, उसकी कारी कुट्टे की दर काम करता क्यों हो लिए, sub-pariction, sub-pariction का मतलब यह होता है, तंसद ने पैसे खर्च कर लिए, पैसे खर्च हो गए, उसके बाद यह बस पिछे से देखता रहते है, CAG की सही हुए, नहीं हुए, गलत हो गए, तो भी आपको बता है कि इस रिपोर्ट को एक्शन का आदार नहीं माना जाता है, धन की custody नहीं है इनके पास में, पैसे निकलने के बाद जांच करते हैं, इसलिए controller है, controller असल में controller होता है, पैसे निकालने पर नियंतर होता, पर वो नियंतर है नहीं, तो Apple बीने इनकी बहुत, सारी आलोच नहीं किए, इस हिकारी कुट्टे की तरफ बताया है, इन्होंने यह कहते है, साब सब प्रिक्षन करना कई सारी बात इन्हों न dispers Room तो desk Australia का मतलव होता है कोई आपको एक लाइन में पूछे सब इनका धन निकालने पर नियand those यसाब नहीं पूछता इनको पैसे निकाले टाइम इसे पीसे निकाल लेते हैं खर्च कर लेती है यह उसके बाद चर्च करने के बाद डेघर करते हैं ठीक वाइक नहीं वह असल में कंप्रोलर कंपर ट्रोलर नहीं हो कि ंप्रोलर है याद रहें है यह कै take signari written, और और अगला कुशन लिखो है क्विए हैं यह और अगला भारत में करते हैं सबस्ट कीजिए थीसरा कोशन कमट्रोलर एंड कन्डोलर में इन्तर सफ्ट कीजिए तीन कोशन आप यहां पे देख सकते हैं यह आपके दो टोपिक पूरय हो गए है अगला टोपिक अपन पड़ेंगे लोक पाल कि यह ज्यादा बड़ा नहीं छोटा ही है पांच मिनट का आपन करेंगे ब्रेक और उसके बाद में सिधा लोग पाल पर आ जाएंगे पांच मिनट का ब्रेक कर ले थो थोड़ा मुझे भी रिफ्रेश्मेंट मिल जाए लास आइट पांच के आसपा सुरू ही थी वाईस बज़ के पत्चीस और आपको बसते हैं आपको पता है कि आपको बात करेंगे लोग पाल को लेकर अगे सुराथ करते हैं यह चेंज कर देते हैं अब आप इससे बोर हो गए होंगे इसको चेंज कर देंगे कर रखेंग बताए अभी एक बार समाने से पढ़ा देते हैं आपको इसे पढ़ा ठीक है एडिंग क्या लगेंगे लोग पाल पांच मिनिट का ब्रेक है पांच मिनिट बाद में आपके क्लास को सुर्वार अपर रिजूम कर लेते हैं क्योंकि तब तक आप लोग थोड़ा सा रिफ्रेस्मेंट कर लीजिए आगे क्लास शुरू करते हैं पांच मिनिट करते हैं तो झाल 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 पांच मिनट का ब्रेक अपना पूरा हो गया है अगला देखेंगे लोक पाल तो लोक पाल वाला टोपिक अपना डिसकूस कर लेते हैं भी चलिए देखें लोक पाल अगर इंट्रेस्टिंग टोपिक है इंट्रेस्टिंग कई सेंज में पहले तो यह की से एक्जाम में कुश्न आते हैं दूसरा यह की लोक पाल को लेकर आपके कई सारे डाय मेंचन कलियर होंगे तो फुल मिला के अपड़ने अगर लोगपाल के बारे में डिस्कस करें तो उत्ता क्या है लोगपाल वर्ड तो यह दिमार्ट में आता अगर अलग जाके अब आपके Constitutional आयोग पूरे हो गए तो सम्मिदान के अनुच्छदों का जनजट नहीं रहेगा आपके जरूर समझ में आ गई होगी तो छोड़े चोटे भी हो जाएंगे आयोगी है कि दाता हता है कि अगर कोई भी देश है उसमें आपको शिकाईत करनी है तो चिकाईत मतलब यह है कि साब अगर आपके पास जन शिकाईत हैं शिकाईते हैं कि पास में एक अलग अलगलग मेकंडीजंब होता तंद तर अलगलग सिस्टम होना ठाई है कि तो सारे देशों में अलग-लग वेवस्ता है लोगों की स्हिकाइथे सुनने के लिए अगर कोई देश है उसमें लोगों को कोई प्रोब्लम है उस प्रोब्लम का सोलुशन करने के लिए उनकी पास में अलग-अलग मेकेनिजम बनाया हुआ है कैसे अपन बात करें श्वीडन की अपन बात करें फ्रांस की अपन बात करें रूस की इन देशों में अलग-अलग सिस्टम है अलग-अलग सिस्टम है कैसे अगर अगर अपन बात करें अगर अपन बात करें कि कि तो स्वेडन का जो सिस्टम है वो कुछ अलग सिस्टम है परांस का कुछ शिस्टम और रूस का कुछ सिस्टम अलग सिस्टम आप एक मिनट का मुझे टाइम डी जी में थोड़ा सा चेंग कर लेता हूं ठीक है स्वीधन प्रांस और रूद्श इन अलग द्येशों में अलग लग सिस्टम पाई जाता है तो सिकायतनिवारण के लिए लोगों की किन नीवारण के लिए क्या सिस्टम होगा वह यह अलग लग जय से चुटनने अलग सैना सीस्ट्म और में रूस में रम अगर आपको प्रसाशन है रूस में बर्शाचार का निप्टान के ना sciences प्रसासनिंग ने ले डे आप प्रसासनिक नया लिए जो जो हम्हें वाधी देश होते हैं उनमें उसका नाम स्पेशल होते हैं द्रो क्यूरीटर होता है को कुचा जा सकता है इसका मतलब इसका मतलब़ यह काय के लिए स्वीडन में रूस में उसको प्रट्य और स्वीडन में उसका नाव अम्ह्ट्स में होता जो आपने सुना होगा आधुट्स में आप पापस बोलता हूं मैं है लोगपाल का मतलब होता है कि सब कई सुनने वाला है इसे उस váyag जाता है प्रोस में उसे प्रोक्यृरेटर बोलते हैए extreme इसके बाद में फ्रांस में उससे नहायले भल जाता है और स्वीडन में उससे ओम्रूट्स में बोला जाता है इसका मूलब अलग अलग देशों में उसका नाम अलग-अलग है फिक स्वीडन व्लवा रिजन में आपको पुटा देता हुँ यह जो ओम्ब्यूट्स में जो वर्ड आये स्वीडिस वासा का सब्द है स्वीडिस वासा का और इसका मतलब होता है जनता की इकायत सुनने वाला जनता की शिकायत सुनने वाला वापश बोलता ह 750 बेस्डार गनेट निवारने के लिए लल्ग लै रूस में प्रोकुरेटर बोलते है फरांस में परसास्थिंग नाएले बोल ते हैं 승 beautmans बोलते ofcusman, Swedish bahasa का सब्द है, जिसका मद रूता जनता की सिखायच सुने वाला, अब बात करते हैं, पर único इंडिया की भारत में कैसे लॉट आयां है, अगर बात करें पने इंडिया की भारत की बारत में ये जो सब्द है ये लक्समी मल सिंखवी आपको बड़े विदिवेता में उन्हों करेंगे इनके बारे में इन सब्द को घड़ाएं इन्होंने पहली लोक्पाल सब्द यह लक्स्मी मल और लोग्पाल के लित सिफार जिसने करी तो analysis करी तभ साब पर्थम परसाषन कि शुदार आयोग ने सबतोत कंफ्यूज नहीं होना यह लख्मी ऐा लिए लगी बिए और सिफार सिने करी प्रत्थम प्रसासनिक सुदारायोग ने ठीक है जहां तक तो आपके कोई डाउट नहीं है बिल्कुल भी भारत में सब्द किसने दिया लक्षमिवल सिंग्वी साब ने कि प्रत्थम प्रसासनिक सुदारायोग ने यह कहा कि प्रसासन में और बर्ष्थाचार है करी करें और दर इस्तर पर लो और राज्जे इस्तर पर लोग का यूप्त क्यों क्योंकि प्रसाशन में जितना वर्ष्टाचार है उसकी सिकायते सुनने के लिए उसका निवार्ण करने के लिए इस परकार का एक सिस्टम होना चीए जैसे ही सिफारिस करी सरकारों को लगा कि इस परकार का एक कमिशन आयो गठन करना चीए इस परकार का एक सिस्टम बनाना चीए आपको अगर ध्यान हो तो ये बिल कई बार रखा गया और दस बार रखने के बाद में इसको पारीत हुआ लगबग 1968 से लेके और 2011 तक लगबग हर सरकार लगबग वड़ यूज करा हूँ लगबग हर सरकार ने इस बिल को रखा पर कभी लोग सबाका विक्ट अनुने कांड कभी बिल वापस आ गया कभी लोग सबाका विक्टित हो गई कभी पारीत नहीं हुआ ये बिल कभी पारित नहीं हुआ 1968 में पहली बार चोथी लोग स्वामी इस बिल को रखा गया तब केंदर में तो लोगपाल बना देंगे राजु में लोगपाल इस बना देंगे अंतिम बार दस्वी बार इस बिल को रखा गया 2011 में 2013 में जाके पारित हुआ 2014 में इसको लागू किया गया और 2019 में लोगपाल का गठनमा पतलब नुपती हुई इसका इथियास थोड़ा से जान लेते हैं क्योंकि एक्जामिनर का इंट्रेस्ट रहता है क्योंकि एक्जामिनर के जवानी के समय में इसके बिल चलता रहा अब उड़ावे में जाके पारित हुआ है क्या पता एक्जामिनर इसके इथियास को लेकर आप से क्वेशन यह लोगपाल की बेसिक पहले बात क्या हुई लोगपाल का मतलब था सब सिकाईत सुनने वाला अलग-अलग देशों में अलग-अलग-अलग सिकाईते सुनने की सिस्टम है स्वीडियस वासा का सब्द है जो स्वीडियन में जो कॉम्ब्यूर्स में बोलते है जनता शिकाईत सुनने वाला एक चीज में आपको थोड़ा सा और बता दू तो यह देखे यह जो यह जो वर्ड अधा वर्ड ओमश्मेंट कम फ्रॉड़ीष ओमश्मेंट अब इस व्लग पूर्ड़कित है अब यह देखते कि साब लोगपाल ओमश्मेंट अब यह थोड़ी सीज़ की सब्सक्राइब देख सकते हैं कि सब्सक्राइब स्वीडन में सबसे पहले उंब्सक्राइब की न्युक्ति कब हुई थी सब्सक्राइब दूसरी बात यह सब्सक्राइब इसका मतल्स को सुनने वाला अगली बात अगर आपन करें तो भारत में सब्सक्राइब शिफारी पर्थम प्रसाइब प्रसाइब इसको लेकर इंद्रा गांदी जीज़ा परदानमंत्री थे उनिस्व अड़ सट में चोथी लोग सबामे यह बिल को रखा गया है ने तो जार अड़ सट से लेकर नोज़ार ग्यारा तक दस बार रखा गया यह बिल और तो जाके पारित हुआ तो पहले बात अपनबात कर ले थे इतियास से अग्पाल का इतियास लोगपाल लोगपाल के थ्यास पर बात करेंगे देखें लोगपाल जो है ये पहली बार 1968 में लोगपाल का बिल रखा गया दो थी लोग से बाके दोरान जब इंद्रागादी बारत के प्रदान नहीं थे इतना भी याद नहीं करें पहली बार पस्ट टाइम इसको 1968 में रखा गया और 1968 में उसमें चोथी लोग से बाद फी और इंद्रागांदी परदान मंत्री थे इसको 1971 में रखा गया दूसरी बार 1971 में इस दोन्नों समय में PM कौन थे इंदिरागंदी पहली बार कौन ची लोग सबामे रखा गया ये थोड़ा सा आधकना चोथी लोग सबामे पहली बार इस बिल को रखा गया उसके बाद में साब मोरारजी देशाई बारत के परदानमंत्री बने तो मोरारजी देशाई काल में 1977 में वापस मोरारजी देशाई की काल में रखा गया 1977 में वापस मोरारजी देशाई जब पी एम थे तब रखा गया फिर वापस साब राजी युगांदी साब परदानमंत्री बने तो में राज जी इवगान्दी जी के समय ये बिल रखा गया पारित नहीं वा देखे पर्थम 1234 चारों बार लोक्सवा के विगटन की वज़े से ये बिल पारी कैंसिल हो गया आपको ये बता दूम है कि कोई बिल जो लोक्सवा में है या लोक्सवा से पारित होगे राजी स्वामी चला गया लोक्सवा का विगटन हो गया तो बिल लेप्स हो जाएगा फिर आपको पता एक साब वीपी सिंग परदानमंत्री बनें 1989 में तो वीपी सिंग जी के काल में ये वाप रखा गया और राज जी उगांदी जी के समय में इस बिल को वापस ले लिया गया वीपी सिंग जी परदानमंत्री बनें बारत के तब इस बिल को वापस इंट्रडूज किया गया उसके बाद में HD देवगोडा साब के काल में किया गया 1989 में 1989 में वीपी सिंग के समय इस बिल को वापस इंट्रडूज कब किया गया उस समय बारत के जो परदानमंत्री थे एस बिल को इंट्रडूज किया गया अच्छी देवगोडा एच्छी देवगोडा उस समय बारत के परदानमंत्री थे 1996 में इस बिल को इंट्रडूज किया गया उसके बाद में इस बिल को रखा गया उसके बाद में इस बिल को आपस इंट्रडूज किया गया तो जार एक में अटल वी बार वापस ब्रदानमंत्री थे तो आठवी बार वापस 2001 में अटल जी के समय में अटल ब्यारी के समय में उसके बाद में देखे अब कानिम चेंज आएगा चेंज आएगा कि 2011 में मनमोन शिंग जब परदान मंत्री थे उस समय बिल को रखा गया 2011 में थोड़ा सा अंतिम देख लेते 9 वी बार जो बिल है 9 वी बार जब बिल रखा गया 2011 में यह मनमोन शिंग जब परदान मंत्री मनमोन शिंग जी थे मनमोन शिंग जी के काल में इसको रखा गया पर उस समय पारित ने हो कि फित दुबारा रखा गया 10 वी बार 2011 में इसको वापस मनमोन शिंग्जे काल में वापस रखा गया तो देखिए इंद्रागार्दी वो प्रदानमंत्री थे जिनके काल में दो बार इस बिलको रखा गया अटल ब्यारिवाज परी वापस वो दूसरे प्रदानमंत्री थे जिनके दो बार कारे काल में रखा गया मनमोन चिंग जी वापस वो दूसरे परदान नतर जिल सिंग के दो बार कारय काल भी को रखा गया इसमबर 2011 में वापस दसवी बार इस फिल को रखा गया 2013 में इसको पारित कर दिया गया तो इसमबर 2011 में दसवी बार दस्वी बार यह पूछे गा तो नहीं परिक्षान पर ठीक है दस्वी बार 2011 में पिल रखा गया एक बात दिसंबर की बात है 2013 में इसे पारित किया गया 2014 में यह लागू हुआ और 2019 में पहली बार नुपती हुए अब सोच के देखे 1968 से लगा के 2019 तक का कितना लंबा सफर्टे किया है इन्होंने लोगपाल के बिलने यह आपको ध्यान रखना है तो आपको बताएं कि सब्सक्राइब दो जा एक कॉमन कोज वर्सेज यूनियन ओफ इंडिया एक एंजियो कॉमन कोज यह भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना लेना कॉमन कोज आप सर्च करेंगे कॉमन कोज एंजियो तो इसका केस आएगा कॉमन कोज एंजियो सुप्रीम कोट में गए सुप्रीम कोट में साब कहा कि इसकी नुक्ति आपको करनी चाहिए एक जनवरी 2014 को राष्पती के स्थाकसर हुए तेर 16 जनवरी 2014 को इस विलको लागू कर दिया गया इस तापित कभव वहा 2019 में जाके वहा थो नुक्ति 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 से पारित किया गया लाइक। में वहा क्योंकि एक जनवरी 2014 को स्थाक्षर हुए और 16 2014 को लगू वात तो याद रखना है कि फर्स्ट जनवरी को तो इस पर क्या हुए तो पर राश्पती जी के और 16 जनवरी यह याद रखना चाहें तो आप एढ़ने 12 जनवरी 2014 को यह लगू गया और भारत में जो establishment है इस्तापित है वो 2019 में जब लोगपाल की नियुक्ति वी तब किया यहां तक बात आपके अभी तक मेरे साब से परिक्षा के लिए को खास काम की बात नहीं है क्यों कि बेसिक बात परिक्षा में नहीं पूछी जाएंगी परस इतना देखना कि इस्तंबर 2011 में इस बिल को रखा गया था कि बले ही लागू तब ओपर यह लोग पालोग है तो दें 2011 इसका नाम रखा जाएगा 2013 में परित हो गया 2014 में इसे लागू किया गया और 2019 में निखती की गी अब बात करते हैं इसकी विशेश्ता की शिंपरेट है यहां से पर दो लागू हो गया तब देखते हैं कि इसमें क्या प्राधून रखे गया सबसे बढ़ देखतें हो इसकी विशेश्ता हूं पहली बात तो यह कि जो लोगपाल है यह इसका संगठन देख लेते हैं सरंचना देख लेते हैं विशेशता देख लेते हैं इसकी सरंचना देख लेते हैं कि यह जो लोकपाल यह एक मल्टी मेंबर बोड़ी है बहु सदस से संस्ता एक इसमें एक प्लस आठ सदस से अपको ध्यान करें तो इसकी सरंचना कैसी स्ट्रेक्चर कैसा है वन प्लस एट अभी एक एक लाइन काम किये है यहां से प्लस आठ इसमें सदस्य संख्या रखी गई है एक अद्धेक्ष ओगा इसका आठ सदस्य होंगे आठ सदस्य मेंसे च्यार जो सदस्य है वो नियाईक प्रस्ट भूमी से होने चाहिए वो ध्यान से देखना है इसको तब आपती कौन वगाउस की होगी ता क्या होगी बात में बात करेंगे या ऐसा समझ लेते हैं एक एक लाइन से चलने के लिए सरंचना में कितने सदस्य होंगे एक प्लस आठ सदस्य होंगे अब यह तो वही कि सदस्य संख्या अगली बात इसकी योग्यता योग्यता में आद्धेक्स के अलग योग्यता है कि सदस्य की अलग योग्यता है क्लेक्स के लिए आपको द्यान किसाँ 뉴스 की एक योग्यता हुड़ी चाहिये कि कि किसाब सुप्रीम कोट है इसमें यह तो मुक्यन-धिस हो या रह चुके हूं सुप्रीम कोर्ट में जज हो या रह चुके हूँ या फिर समाज के कुछ प्रबुद फरक्ट से तो लिप की आते हूं तो देक्स की यह दिःख्ष को गयता है यह देक्स की यह दो सकते हैं अब्सक्राइब प्र धिय तो मुख्य नहीद्श है कि यह 성ins या रह चुके हो या सुप्रीम कोट में न्यादिस रह चुके हो या हो या रह चुके हो या कोई समाज में प्रभुद्वरग मतलब कोई इमिनेंट प्रशनल्टी हो समाज में रभुद्वेक्ति जिनको कम से कम 25 वर्स कानुबव होना चाहिए सीविल सर्विसेस का या कोई अन्य सेवा का 25 वर्स कानुबव हो यह बहुत प्रोसेस है आपको पूछन पूछा जाए लोगपाल के देख्स की योगेता क्या बताएंगे सब लोगपाल सुप्रीम कोर्ट में तुजज हो या रह चुका हो या फिर समाज का परभूत वगलक से आता हो एक मिनिट आप वेट करें तो कुछ आपको मैं दिखा भी अगर अपना सप्ल हो जाता है साथ यह खुल गया एक एक चीज को ध्यान से देखना है क्योंकि अपन तो इसको एक्ट को थोड़ा सा देखे तो इसमें लिखावा देखे लोगपाल और लोकायूट एक्ट 2013 तेरा नाम है इसका पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकेंड लोगपाल फोर दे यूनियन डेफिनेशन दीवी है इस्टेबीश्मेंट दिया हुआ है इस्टेबीश्मेंट ओफ लोगपाल अपोइंटमेंट अप चेर मेंबरेन के बारें बात है कि सीदा सीदा देकी नीच्छ आते हैं यूरिज्डिक्षिन है चप्टर पाथ प्र आठ पावर ओफ लोगपाल सोशल कोर्सेस अब देखे एक बार यह लोगपाल का पार्ट इस्टेब्लिश्मेंट अफ लोकायुक्त की बात आ गई लोगपाल लोकायुक्त दोजार तेरह अब यहां पर फस्ट बात है एक एक वर्ड को द्यान से देखते चलना है कि यहां पर लिखावा है दिखावा है इसका रोट नाम क्या होगा इसके बाद में विस्टार कहां तक होगा यह लागू कब से होगा यह बात एक में बताई गई है इसबों बन सकता है जो लोग- सर्वेंट है जो भारत में और बाहरए रह रहे हैं मान लेते की कोई IFS अधिकारी अमेरिका में रह रहा है कोशन है क्या उस पे लोकला लागौ होगा कहां पर लिखा हूब है सहर्वास में लिखा हूब है इसब सेंटल गवर्मेंट जब नोटिफिकेशन पब्लिस करें तब से लागू हो जाएगा एक बात इसको अभी लिखेंगे नहीं अपन या चाहे तो ऐसा आप अगर समझना चाहे तो ऐसा लिख सकते हैं कि यह तो सदसे संक्या योगे था तो पहले मचा रहा हूं कि आपको एक बार ओरिजिनल एक्ट में दिखा दूँ ताकि आपके कई सारे ब्रहम दूर हो जाए एक बार इसको लिख लिए तो ठीक है अध्रवाज में इसको मिटा रहा हूं एक बार के लिए लोग पालन लोकाई एक्ट कब का यह एक्ट यह दो जार तेरा का है और इसके जो धारा एक है वो क्या कहती है लाग सोट नाम क्या होगा नहीं याद करना है लागू पूरे भारत में होगा यह याद करना है तारा एक इंसार यह लागू कहां पे है लागू भारत में तो है साथ में आउट साइड ओफ इंडिया भारत के भार भी तो लोग से अवे कौन पर लग हुआ है लोग से वकों पर यह बात आपके अभी समय में आ गई अब देखे आगे यह डेफिनेशन है परिवा से परिक्षा में नहीं पूछी जाएंगे आपसे इसके बाद में अगली ब दारा तीन चैप्टर अध्याय दो इसकी दारा तीन क्या कहती है इस्टेबलिश्मेंट ओफ लोग पाल वंदफ लोग पाल इस लोग पाल में क्या क्या होगा एचेर्में वह और हैज बीन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और हैज बीन जज़ वफ दे सुप्रीम कोट और इसका मतलब पहली बात है धारा तीन में यह लिखा हुआ है लोग पाल का गठन अगर आप चाहें तो धारा वाइज अगर आपको पढ़ना है तो मैं इसको आपको ऐसे बता देता हूँ कि एक्ट का नाम 2013 लोगपाल लोकायू धारा एक में क्या लिखावा लागू कबसे होगा तो यह टाइटल हो गया तागू तब होगा जब डेट में पब्लिस कर दिया जाए कहां पर लागू होगा भारत और भारत के भार पर अब याद करने हैं आपको धारत तीन अब लिखनी है दारातीन दारातीन में क्या लिखा हूआ है लोगपाल में कौण ौण होग़ा तो लोगपाल की सरंचना है अब इस पर आ जाते हैं यह वाला देखें यह आपने लिखा है इधर वाला लोगपाल की जो सरंचना अपने उपर देखी है यह वाली तब लोगपाल जो है इसका स्ट्रेक्चर कैसे होगा लोगपाल की सरंचना कैसी होगी लोगपाल की सरंचना धारा तीन में लिखी हुई है अब यहां से सुरुआत करते हैं धारा तीन से भरा तीन इसमें लिखावा है लोगपाल की सरंचना लोगपाल का संगठन सरंचना अब इसमें लिखावा है लोगपाल में कौन-कौन होगा एक चेर्मेन होगा सच नंबर ओफ मेंबर नोट अक्सीडिंग एक आउट ओफ फूम फिप्टी परसेंट सैल वी जुडीसियल मेंबर इसका मतलब यह यह धारा यह कहती है वन प्लस एक होंगे और यह वन कौन होगा या तो सुप्रीम कोट में मुख्य नयदीश हो या राओ या वर्तमान में हो या राओ हो या सुप्रीम कोट में नयदीश हो या कोई समाज का प्रभुद वेक्ति इमिनियेंट परसेंट प्रभुद वेक्ति वो इमिनियेंट परसनेलेटी यह जो आठ होंगे इस आठ में से अधे मतलब 50 परसेंट चार लोग नयाईक प्रस्ट भूमी के होंगे आठ से आप पल देंगे तो फिर कोशन चुटने की गुंजाईस ही नहीं है इसका मतलब 50 परसेंट मेंबर का से होंगे जुडिशियल बैग्राउंड से ए परसन सेल बी इलेजिबल टू बी अपोईटेड जुडिशियल मेंबर इफ नोट एज बीन जज उप सुप्रीम कोर्ट और एज बीन चीफ जस्टिस उप हाई कोर्ट अब जो जुडिशियल जो चार लोग होंगे नयाईक प्रस्ट भूमी वाले चार लोग आपको पूरी बाते में समझाना चार रहा हूँ आपको एक्ट दिखा के यह नयाईक प्रस्ट भूमी वाले कोर्ण होंगे इन में से या तो सुप्रीम कोर्ट में जज हो या रहा हो या हाई कोर्ट में मुख्खे नयदीस हो या रहा हो इनकी योगेता देखिया आप यह जो मेंबर है नयाईक प्रस्ट भूमी वाले इसमें या तो सुप्रीम कोर्ट का जज हो या रहा हो या हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस लेवल का वेक्ति हो या रहा हो ठीक अब अगली बात ये मेंबर अधर देन जुडिसियल मेंबर अब ये जो जुडिसियल मेंबर के अलावा इफ ही परसन इंपेक्वियल इंटेग्रिटी अ आउस्टेंडिंग अबिलिटी हैं देस्पेशल नोलेज और अक्स्परिटी नोट लेज देन 25 साल से कम का अनुबह नहीं होना चाहिए इनको अब क्या नहीं होंगे ये बात आगे करेंगे अपोइंटमेंट की बात बात में करेंगे धारा चार में अपोइंटमेंट लिखावा है इसका मतलब वापस देख लीते हैं धारा तीन यहां से शुरू होती है पहलत है इस्टेब्लिष्मेंट इसमें क्या किया लिखावा है लोगाण में सदंस और कितने होंगे तो ctor eight ओंगे एक प्लस आट में जो मुखै होगा मदलब चेरामें होगा वो यह तो चीफ जज हो या रहा हो और नमबर और मेंबर इलेजिबल स्वेश विदे क्लोज टू अब सच मेंबर आफ नमबर 50% मेंबर है जो 8 सदस से उनवे से 50% जो मलब 4 मेंबर जूडिशिल बैक्ग्राउंड की होने चाहिए अब यह अदर जो मेंबर है 50% तो होगे अब अदर मेंबर है वो कौण कौण हो सकते है schedule class से ST से या SC से backward class से minorities and women बहुत ध्यान से सुनना है इसका मतलब इसका मतलब यह है कि 1 प्लस 8 होगे यह समझना थोड़ा चाहको 1 प्लस 8 मेंबर होगे जो 1 है यह या तो सुप्रीम कोट में मुख्य नाय दीस हो या राओ या सुप्रीम कोट में नाय दीस हो या राओ या फिर परभूद वेक्टी हो कम से कम 25 साल का सेवा कानबो होना चाहिए इनको यह जो बाकि जो 8 है 8 में से 4 तो 99 पर्ष्ट भूमी के होने चाहिए या तो सुप्रीम कोट में जज या फिर आई कोट में मुख्य नाय दीस रहे हो अगली बात यह आपको PDF से तुम टेलिग्राम पर विजवा दूँगा आपको यह जो चार मेंबर है बाकि चार बचे इनमें एक होना चाहिए SC से एक होना चाहिए ST से एक होना चाहिए OBC से एक होना चाहिए महिला और एक होना चाहिए माइनूर्टी अलब संखेक आप होगे 5 होगे नई चाहरी में देखना अलब संखेक क्या समझे यह जो बाकि जो चार बचे यह कौन होगे यह बाकि चार बचे इनमें से SC से OBC मैला अलब संगेक वैसे 5 हो गए पर देखिए कोई OBC का देखती है वो मैला भी तो हो सकती है कोई SC की मैला भी तो हो सकती है कोई ST की मैला भी तो हो सकती है कोई अलब संगेक मैला भी हो सकती है तो मैला वाला कोटा यह से पूरा हो सकता है तो चार मेंबर तो यह होंगे इन में से चार मेंबर वो नयाइक प्रिष्ट भूमी से होने चाहिए एक मेंबर इसका नयादीस मुख्य नयादीस होना चाहिए या फिर रा हो इसका मतलब सरंचना एक एक वर्ड को आपको याद रहना सरंचना में क्या सीखा आपने इनके पास तीन में से एक akrab abMaster होया ठेख है गालिटी होनी चाहिए इया तो सुप्रीम कोर्ट में मुखे न्याय धीस रहे होन या अभी होया रहे हो या सुप्रीम कोट में न्याय धीस हो या रहे हो या कोई प्रभुद वेक्ति हो, इमिनेंट प्रसनलिटी हो, प्रभुद वेक्ति ये जो आठ सदस्य हैं, इनकी क्या योगिता है? इन में से का कि चार तो जुडिसियल बैक्ग्राउंड यह होने चाहिए इस आठ में से 4 तो ऐसे होंगे जो न्याय पर्ष्ट भुमी के हैं 4 हैं वो बार से पोड़े वाले हो सकते हैं, आपको पता लग गया 4 जो जुडिसियल पर्ष्ट भुमी के हैं, या तो वो कोई सुप्रेम कोट में न्या दीस के पत्तक रहे हूं यह दू चार है इन में से एक स्ट का एक स्ट का एक ओवी सी का एक अलब संक्यक एक महिला यह बात आपके समझ में आगे यहां तक इसका मतलब पहले मैं अपने क्या देख लिया इसकी सरंचना स्ट्रिक्चर देख लिया पर सबसे इंपोर्टेंट बात इसमें कि कोण बन सकता इसके अलावा कि कौण नहीं बन सकता वो भी यहां पर लिखाओ देखे हैं यह सब्सक्राइब Once अबन सकता ये बात लिखे हैं यहां पर चैर परशन और मिंबर सेलनोट भी यहां तक लिखावा कि को नहीं बन सकता उसको आपको लिक्के बता जेता हूं कोन बन सकता एक दो तीन चार पांग ठेश साथ आठ आठ एसी हैं साथ बाते कि वो बनी नहीं सकते वो लेख लेते हैं कौन से नहीं बन सकते कौन बन सकता इससे जदा important है कौन नहीं बन सकता तो कौन नहीं बन सकता ये बात होगी धारा तीन की अब कौन नहीं बन सकता बन सकता तो पहले तो ऐसा लिखाओ कि कोई विकति कि पेन्तालीस वर्श से क्म कि उमर का है वो नहीं बन सकता शब्से पहले कि मुझक कोनफी साल से कम कानूभ Tae S दूसरा ऐसा कोई व्यक्ति इसको 25 साल से कम कानुबह हुए सरकारी सेवा का कोई आईएस है 25 साल तो नोखरी करनी पड़ेगी उसके बाद आप इसमें आ सकते हैं तो दूसरी बात कि इनको 25 वर्ष से कम कानुबह है कि उस्टाने निकाई के सदस्य हों वो नीबन सकते या तो एमले कैया पिको लिए राजनितिक प्रस्ट भूमी या फिर से निकाय सारे आगेश में कोई सरपंच रावा तो भी नीं मिन सकता इस्थानिय निकाए कि उसको नहीं बनाया जा सकता इसको राज्य सेवा से बर्खास्त किया हो आपको तक टर्मिनेट कर देते स्टेट सर्विस से तो राज्य सेवा से सेवा का मतलब सर्विस यहां पर राज्य सेवा का मतलब यहां पर ओवी सिवा था के अंदर सेवा भी आ गया तेवा से इसको बर्खास्त किया हो तेवा लावा वो कोई कारोबार कर रहा है तो नहीं बन सकता कारोबार वेवसाई तो देखे कितना टफ रखा गया इसके लिए है कीया इसमे नहीं बन सकते है न कुली मिला के यह वाला कि पोइंट कलीर हो गया धारा अपनको की अपनको संव में यह बाते धारती इन में च्टेपलिश्मे तोफ लोगपाल लिखावाय लोगपाल का गठन लिखावा है यह बात समझावा आगई कितने सदस्य होंगई इनकी योगेता क्या होगी और सदस्य नहीं बन सकते इसके बाद बात करेंगे appointment of chair person and member recommendation of selection committee अब चोट्ती धारा नंबर 4 आप लिखेंगे धारा 4 अगले पेज़ आप अच्छे से बनाना उपर एक्ट 2013 फिर उसकी धारा लिख रहे हैं अच्यार अधस्य वह देख्स की नुकती अधेख्स वह सर्दस्यों की नुकती अधस्यों की नुकती किस प्रकार से की जाएगी इसकी सिफारिश पर की जाएगी सारी चीज़ यहां पर देखने बने आजाते हैं पीछे यहां पर देखने लिखावा एक एक लाइन टू जान से देखना है appointment of chair person and member on recommendation of selection committee the chairman and member shall be appointed by president after obtaining the recommendation of the selection committee अभी selection committee में कौन कौन होंगे prime minister होंगे speaker of house लोगसभा होंगे leader of opposition में लोगसभा होंगे मुखे नयादीस होंगे बारत के और एक कोई jurist मदब आप मान के चलिए कि एक विधी वेता होगा वो विधी वेता कौन होगा यह तीनों लोग मिलके उपरवाले सिपारिस करेंगे वो विधी वेता हैगा अभी बताता हो आपको में बताते सेवन परविधी व परेहर को Кhu एक वेट वेक indНе परतातर अंजा नर्ष नर्णाप्रतिष В Superintendent if you today प्रव वेस्ट झालिष और टा ऐन आफे हों क। मान कोई ज आ लुक्षेजी का हम तो सेडल इंड होगे होगे इंडिर बाक्षेजी में वätता होगे इसका मतलब यह है कि सद्देश्यों की न्युक्ति किसके द्वारा की जाएगी और उसमें क्या-क्या प्रावदान है यह वाली धारा सबसे इंपोर्टेंट धारा मेरे साफ से अब देख सोर्डेश्यों की न्युक्ति करेगा को न्युक्ति की रास्ट पती के द्वारा ओर एक क्या प्रास्ट पती किस सिफारिश पर करेंगे कैंग एक समीति की सिफारिश पर है तो तर्व इस धारा चार्का करट लिखा रहा हूं आपको Aren với कि सिफारिश पर और इस सम्मीति में मेंबर कौन कौन होंगे इस सम्मीति में टोटल मान के चलिए कि पाच मेंबर होंगे जिसमें परदान मंत्री होंगे लोक्स बाकी अदेक्स होंगे लोक्स बामी विपक्स के नेता होंगे बारत के मुखे नायदीस होंगे और एक कोई विद्धिवेता होग समित्य में कौन कौन होगा सबसे पहले पीएम प्रत्हान मंत्री स्मित्य के देक्स होंगे प्यम इसके देक्स होंगे ये बाद में कि लोक्स अधिक्स फिकरवप लोक्स वा तीसरी लोग सवामें वीपक्स का नेता तो था भारत का मुख्य नयद्धीस सुप्रीम कोर्ट की जी आई या ऐसा भी हो सकता यह किसी अन्य को भी बेज सकते हैं यह किसी अन्य को भी बेजाजा सकता ही अपनी तरफ से किशे पांच्वा इंट्रेस्टिंग इसको अलग से लिखता है पांच्वा कि यहां पे पांच्वु नम्रचार विद्धिवेटा विद्धिवेटा यह तो क्लियार ही है आपके प्रदान मंत्री जो भारत के प्रदान मंत्री है नलोक्स माकी प्श Hasan वामें इत ये लिखावा कि एक दो तीन चार ये चारों मिलकर एक नाम सुझाएंगे राष्टपती को ये विधिवेता लेके आना आपने को उस विधिवेता को लाया जाएगा इसका मतलब विधिवेता के चुनाव में भी आपको सिफारिश जनी पड़ेगी अभी जो लोगपाल अपन कि इसका मतलब ये है कि जो विधिवेता होगा पांचवा एक दो तीन चारों मिलकर शिफारिश देंगे राष्टपती को कि इस विधिवेता को लेके आना ये विधिवेता होगा एक इंट्रेस्टिंग बात हो रहा है ये लोग मिलकर पांचों लोग मिलकर कोई नाम सुझाएंगे राष्टपती को कि इसको लोगपाल में सदस्य बनाना या इनको लोगपाल का देख्श बनाना पर इसके लिए एक सर्च कमेटी और बनेगी वो सर्च कमेटी अच्छे ल पहले एक सर्च कमेटी और बढ़ेगी सर्च कमेटी सर्च का मतलब आपको भूता ढूलना होता है सर्च कमेटी अगर आपको कन्फ्यूज हो रहा तो देखें पीछे यह लिखा हुआ कि जब नुक्ति की जाएगी यह सिलेक्शन कमेटी है इसके जो लोग होंगे यह उन्हीं लोगों की पैनल की सिफारिश मानेंगे जिसको एक सर्च कमेटी बोला जाता है और सर्च कमेटी में at least 7 लोग होंगे जिनको विशेश अनुभव होगा और इन में 50% सदस्य जो SC, ST, OBC, Minority महिला होंगे ये जो सर्च कमेटी बनेगी सर्च कमेटी ये सर्च कमेटी मालो 50 नाम डूंड के लाती है वो 50 नाम जाएंगे कौन सी कमेटी के पास में इस वाली कमेटी जिसमें कमशे कम कितने लोग ये इस सर्च कमेटी में कम्से कम साथ लोग GP Sports लोग ये और ये रंजना प्रकास देशाई इस अधेख्ष देश है सर्च मेटी का सोच लत ले जदुक अब आपकोँ कशंविट स्वेघंड के में धर च्शमीर में डिली लिमिटेशने क सबखाइब कर देखे तो इस सप्मेंट इस वर उस्तिया डखिए तफ संदी यह थिए तफ तफ तो अई देखिए तो इस साथ इसमें कम से कम साहत में यह में सघ्ट इस कमेटी में भी समसे कम 50% लोग ऐसे होंगे जो SC, ST, OBC, पहिला या फिर अलब संक्यक होंगे तीक अब और अन्य कौन से लोग होंगे जिनको विशेष अनुबव हो इनको विशेष अनुबव हो किसका परसासन का हो सकता है, पैंकिंग का हो सकता है, फाइनेंस का हो सकता है और इस सर्च कमेटी के अद्देश पॉन्ट थे 2019 में बनाया गया तब रंजना प्रकास देशाई रंजना प्रकास देशाई हाँ एक बात जरूर है सर्च कमेटी ने मालों 50 लोगों का नाम दिया और हो सकता है कि उन में से उस कमेटी ने अपने साब से किसी और नाम को भी ले लिया तो इसके जो सिफारिस है उसके अतिरिक्त उसके अलावा भी किसी सदस्य को नुट किया जा सकता है ठीक का मतलब है कि नुक्ति किसके द्वारा की जाएगी नुक्ति राष्ट पती के द्वारा की जाएगी राष्ट पती की सम्मेटी की सिफारिस करेंगे तो राष्ट पती साब एक कमेटी बनेंगी और कमेटी में परदानमंत्रिय अदेख्स होंगे लोकस अब अदेख्स होंगे, लोकस अब विपक्स के नेता होंगे, भारत के नेएदिस होंगे या वो किसी वेक्षनी को पै greasy सकते है एक विद्दि वेता होगा, विद्दि वेता आएगा, यह 4 मिलकर शिफारेज करेंगे वह वेक्षनी आएगा वुपल रोतगी को लाय गया था इस सम्मीति के लिए एक सर्च कमेटी और बनेगी जो इसकी साहिता करेगी उस सर्च कमेटी में किते लोग होंगे? साथ लोग होंगे उसमें 50% इन में से होंगे महिला, OBCS, CST, अलप संकेक और बाकी विशेशन्बो वाले लोग होंगे इन में से बहुत बड़े बड़े नाम आप देखेंगे आप सर्प्राइजिंगली अरुंदत्ती भटाचारी है SBI से जुड़े है S Surya Prakas इसके लावा AS Kiran जो आपके अपता इसरों से जुड़े है इसके लावा ललित कुमार ची रंजीत कुमार ये लोग है जो इस कमेटी में थे ये कमेटी भूंट के लाएगी लोगों को पिपारिस करवाएंगे राश्टापती जी को और समीती से वो समीती राश्टापती जी को कहेगी कि निक्ति होगी קัr फिल्टर है और योगेता कितनी खतरनाक सदसे बनने के लिए कमके में तो Arctic या High Code का कमसे कम मुख्य नय क्योंस होना चाहिए उस सदसे बनेगा इसका अध्येख्यस बनने के लिए आपको पता कि अलगी परकार तो सुप्रीम कोड की मुख्य नहीं दिस या कोई 25 वर्स का कोई इमिनियेंट परसनल्टीज को 25 वर्स का नुब वो इसमें समें समेटी में समेटी की रिकमेंट के बाद में नूट किया जाएगा अब बात करते हैं थोड़ा सा आगे है यहां तक की बात हो गई अब बात कर लेते हैं यह वाला अपने ला लिया एक लाइन देखो यहां पर लिखी हुए प्रिंख द्णकेरोफ सिर्ड खे हैं नुड्र म्हां का रहत का में यहां भी भी होगा कि रहा है यह खालि और से मुझा निए यह घटन लेख लेते हैं तरह टनोंच अउडी हो हID सृल्ट तरह कर कि दा हमातक लीख alan यहां रंद न समेंडी कार्य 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 कार तीन माँ पहले, रास्ट पती, निकति कारेवाई शुरू कर देंगे, निकति कारेवाई शुरू करेंगे, इसका मत्लब यह है, ज्यादा तो उच्छ खास नहीं है, पर यह तीन माँ आप या दखलना, जब इनका कारे काल पूरा होगा, तो यह नहीं साब कारे काल पूरा होन नहीं कारेकाल पूरा होने के तीन माह पहले ही राश्पती जी काम शुरू कर देंगे कि अब नए अदेक्स को नए संद्शों को चुनाव करना क्योंकि उनका कारेकाल पूरा होने वाला है ठीक है अब बात करतें नेक्स्ट Saara 6 Term of the office of Chair動 been member the chairperson and every member had on that recommendation on the selection committee be appointed by the president by warrant and individual shield hold office as such for the among of five year from the date of which we enter upon his office until we attend the age of 70 year whichever一點 providing that while living under the president and ubinnahAddRI 熟 off इसका मतलब यह देखे इसका मतलब यह कि धाराथ 6 लिखते हैं अगली धारा धाराथ 6 कार्यकाल कार्यकाल सिदा सिदा लिखा हुआ है पांच वर्स और सत्तर वर्स इससे पहले जो सकती है या तो राष्ट पती को त्यांग पतर दें कैंदेiger को त्याग पतर कि यह धारां सैंटिस के थ dönसी कोटा दिया जाएं हा रचैन्दिपीressive कि इस अभी देख लेते हैं कि टैट हटा दिया जाएं इसका मतलब सीधा भी एक बार 37 पर चल चलते हैं, देख लेते हैं 37 का इसका मतलब इनका रिमूवल भी किया जा सकता है तो देखिए, लोगपाल सेल नोट इंक्वार इंक्वार इंटो अनी कंप्लेंड मेंड अगे चेर परसिदेंट अप्रोशिद्र में अलग से आपको समझाता हूं हटाने की परिकिरिया देखिए, हटाने की परिकिरिया में ये लिखावा कि ये अलगी प्रोशिजर है इस अलग प्रोशिजर का मतलब है कि अगर मेंबर को आपको हटाना है तो हटाने के लिए आपको कम से कम एक अलग परिकिरिया जो परिकिरिया ना तो सुप्रीम कोट की है ना फिर हाई कोट किये ना किसी अधर मेंबर की है इसमें कागयक साब हटाने का जो आधार है वो कदाचार या अक्षमता होगी मैं अभी आपको यहीं पर क्लियर कर देता हूं ताकि सारी चीज़े याद आज़े तो दारा चैमे कारी एकाल लिखा हुआ है त्याग पत्र किसको दिया जाएगा राश्ट पती को तारा 37 के जाएगा अब लिखो हटाने की परकिरिया हटाने की परकिरिया इनके लिए हटाने के लिए कि special परकिरिया है पहले आधार है और इसके बाद में हटाने की परकिरियां में सबसे पर लिखेंगे अधाने के आधार क्या Christ क चांगे पारी यह क्या अधार यहीं पर लिख लेते हैं अधार नमबर एक कदाचार और अक्षमता इसका मतलब यह कि यह तो उन्होंने मिश कंड़िक्ट किया हो या फिर वो केपेबल नहीं है पद पे रहने के लिए यह तो गया हटाने के अधार एक तो अक्षमता हो गया अगर मैं आपको बतरना चाहूं तो कि ये देखे अधाने के लिए जो आधार है यह आधार यहां पर मिश भीएवियर का एक एक और धुसरा जो है वह कि कि मीश विएवयर क्राण हम अब अटाने के लिए का परस्ताव है प्रफोज़ और अधाव पियас इसमें नात्र लोग्स्वा लिखा वाई ना राजय सभा यह लिखा विए लिखात कि सनसद के गम से सोस्द्थ से राश्ट्पति को पृस्ताव देंगे इसका मतलब है पहली पायंसे हो गई कि संसद के क्या पर ना लोग सभा ना राजय सभा संसद के कम से कम कम से कम तो सदस से परस्ताव किसको देंगे गास्ट पती जी को ठीक दूसरी बात दूसरा चरण होगा राश्ट पती कि सुप्रीम कोट से जांच करवाएंगे यह इंट्रेस्टिक है एक सो पैंटालिस के तैत परस्ताव प्रस्ताव प्रपोल्स देंगे राश्ट पती जी जांच करवाएंगे तीसरा चरण जांच के बाद राश्ट पती क्या कर लेंगे पता देंगे तो समझ लेते हैं एक बात पापसे इसको एक एक लाइन को पापसे यह कि चेर परस्तों और मेंबर सेल भी रिमूड रोम हीज ओफिस बाई ओडर ऑप दपरसिडेंट परसिडेंट के ओडर पे अटाय जाएगा अगर मिस बीएवियर के चार्जेज है तो और इंक्वाइरी करेंगे और इंक्वाइरी के बाद में रिपोर्ट सब्मिट कर देंगे अगर वह उन्होंने लाबगा पद ले लिया और इन्होंने कोई राष्ट पती की नजर में कोई माइंड और बोड़ी से अंसाउंड हो गये इसका मतलब ये इसको समझ लेते हैं ये तो हो गया कि अगर उसने देखिए बढ़ा समय और बताद दो आपको अगर कदाचार किया है तो इस आधारप्रट आएंगे कदाचार है तो इस आधारप्रट आदेंगे ये परकिरिया अगली बात जब तक जान चल रही होती है थोड़ा सा देखना इस एक्ट के एक एक वर्ड मापको डिक्टेट करके बता रहा हूं तो इसलिए कुछ चीजे मेरे से मिस हो जाती है तो आप इसको एक एक चीज़ को देखते चलिए लिखते चलिए रहात में जब तक जब तक जहां चल रही होती है तो अब राष्ट पती द्वारा निलम्बित क्या जा सकता है निलम्बित राष्पती द्वारा सस्पेंट के आजा सकता है एक बात हो गई यह दूसरी बात इसके अलावा और क्या क्या अधार है जो भीना जांच के अटा सकते हैं यह मैंने आपको जब आरपेस ही पढ़ायता बताया था या तो क्या हो गए तारी दी क्या मानसी रूप से अक्षम ह हो गए इन केपिसिटी आ गई या उन्होंने कोई लाब का पदप्राप्त कर लिया हूँ या फिर ऐसा हो सकता है यह दिवालिया गोसित हो गए हूँ अगर ऐसा कुछ है तो राश्ट पति भीना जांच के डिरेक्ट अदेंगए तो, guidance बिना जांच के क्या समझें अगर कद्दाचार कीया है मिस्विएव किया तो जांच होगी और प्रस्ताव सुप्रीम कोट में जाएगा और अगर कदाचार नहीं किया है इन में से कुछ है तो राश्ट पतीन को क्या कर सकते डायरेंट अपने पत से हटा सकते बात हो गई अभी अपने देख लिया धारा 37 हटाने की परिक्रिया इसके साथ देख लिए अब वाप कि और इन चीज किओगी तम इसका हो गया एलिए यह कहां से दिया जाएंगे इनके बराबर और पेमेंट कहां से दिया जाएगा और पेंशन मांट फंड यह परपोर्शन दो पेंशन और पैंशन का प्रावदान भी रखा गया है इसके बाद अगली बात तो यह वाली धार अब बात करते हैं साथ की दारा साथ की तो लिखेंगे दारा साथ अगली बार को वेत्तन भत्ते और पेंशन तो जो लोगपाल का जो अधेक्स है लोगपाल का अधेक्स इसको जो वेत्तन मिलेगा वो मिलेगा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य नहीं दी जितना और लोगपाल के जो सदस से हैं इनको जो वेत्तन मिलेगा वो मिलेगा सुप्रीम कोर्ट के नहीं दी जितना और साथ में इनके पेंशन के प्रावधान भी किये गए इसाब इनको संचीत निधी पर भारित होगा और पेंशन विन को परदान की जाएगी तो लिखना पेंशन भी दी जाएगी पेंशन के प्रावदान भी रखे गए है वेतन बत्ते और पेंशन के प्रावदान भी है इसके बाद आप लिखना चाहिए लिए संचीत निधी पर भारित होगा यह हो गया साब इनके वेतन बत्तों की बात है अब बात कर लेते इसका मतलब यह है कि जब इनका कारियकाल पूरा हो जाए कारियकाल कम्प्लीट हो जाए कारियकाल पूरा होने के बाद में यह रियर पॉइंट नहीं हो सकते यह लिए उसिशंट वात इन είναι की ठाषं ही घयाओ मांप्लीट मांप्ली पॉक्यस्ट र में इनए की डार्म भी स्विताव क्रेंड पॉक्लीटमीट बात मेंड यह रिम done ce इसको द्यान से देखते हैं यहां पर यह लिखावा एक साथ वेतन बत्ते पर पिछली धारा में अगर आये पिछली वाली धारा में यह हो गया कि यह देखिए कार्य कालपों होने के तीन माह पहली राश्पती कार्य वे शुरू कर देंगे पांच यह बैचिक बात बताई थी धारा पांच अपने करी ली यह देखे धारा खे इसको देखते हैं वापस से इसको नीचे करते देखे और दिखाते हैं हाँ यह धारा च्छे देखी एक बार ठोड़ा सा और इसको डगले कि यह दाराथ 6 पन्य क्या लिखी कार्य कार्य काल कि इसको राष्पती को त्याग पता दे सकते हैं अब यहां पर कुछ बात कार्य काल पूरा होने के बाद हैं पुन्हें निउसकते हैं एक सेकंड कारियकाल पूरा होने के बाद अन्य नियोजन प्राप्त नहीं कर सकते हैं अन्य नियोजन प्राप्त नहीं कर सकते हैं अगली बात कारियकाल पूरा होने के बाद पांच वर्स तक कोई चुनावने लड़ सकते हैं पांच वर्स तक चुनाव नीज़ा जा सकता है हाँ सद्दस से जो है वो अध्यक्स बनाए जा सकते हैं सद्दस से अध्यक्स बन सकते हैं पर पुल कारीयकाल 5 वर्स होगा 5 वर्स बहुत माईन्यूर बाते याद रखनी पड़ेंगी क्या समझे कारीयकाल धारा 6 में लिखा हुआ है कारीयकाल 5,70 ये बात जो है नियोजन वाली ये बात अलग धारा में पर मैंने एक साथ आपको एड़ करवा के लिखा दी ताकि दिक्कत आए नहीं ये बात लिखी गई है देखिए धारा नंबर आठ में तो अगर अलग से आपको मेंशन करना है कि अलग से मेंशन करेंगे तो येस आप अलग से मेंशन कर सकते हैं तो मैं बता देता हूँ धारा आठ लिखके अलग से अधारा आठ लिख सकते हैं आप अलग से है कि यहां पर लिखेंगे सेवा निवर्ती के बाद होने के बाद अन्य पद्ध राप्ति रत्ति बंध डिस्टिक्शन प्रत्ति बंध इसका मतलब यह कि अगर रिटाइड होगे उसके बाद में आप मानके चलिए कि वो अन्य पद्ध पर आप नहीं कर सकते कैसे यहां पर लिखा हुआ है पहली बात तो यह लिखी गई है कि देखे सब्सक्राइड है पॉज डिखिजि का ख सबस्सक्शन पर रषिचिए अ कह ब में रञे हुआ है अजिए है आपकूर्चा पोविद ट्सिति विखर गउट थे समांपने कर दापसेर्श है बेक्ट्बार कर DAVID Patri बंट लिखर है आन packs द्र रॉफिट अनन कर देविए और इंडिया और दे गवर्मेंट अब श्टेट एंटेस्टिंग इलेक्ष्ट उप्रसेडेंट वाइस प्रसेडेंट मेंबर आइधर हाउस पर्लियमेंट या फिर स्टेट लेजिसलिटर बंचायत विदिन प्रिएड ओफ इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि जब यह एक ब माना करात कर सकते दूसरी बात परसासक की चाल सकते अदमिस्टर अगे परशासक मुंध कि नहीं हो सकते तो इंक को लड़ना है पांच वर्ष बाद ही हां तदस्य जो है कि वह देख्ष बन सकते हैं पर कुल कार्ये काल पाच वर्ष पांच वर्ष और लाब का पद्र परसाद सब्सक्राइब चुनाव नहीं ठीक है यह वाली बात आपके आगी होगी यह बात होगी धारा आठ अब देखते धारा नो पे चलते धारा नो मेंबर टू एक्ट एक चेर परसों डिस्टार्जिंग फंक्संग एंट्रेटन थोड़ दीजी है किरा सेक्रेट्री अधर ओफिस स्टाफ फूब लोगपाल से लोगपाल का एक यह बी कोई काम की धारा नहीं है इंक्वाइरी मिंग होगी कोई काम की बात नहीं है इसका मदब लोगपाल के जो वे होंगे धारा तेरा लिख लो धारा तेरा थर्टीन लोगपाल के जो वे हैं कि वह भारत की संचीत में दीपर भारीत होंगे कि यह दारा तेरा में लिखावा है इसका मुख्याले नई दिल्ली में होगा इसके बाद कुछ और बात अपने धारा अलग से और देख लेते कुछ मिलता तो अपस्पेंसेज होगे यूरीश डिक्सन यह अलक से देखेंगे धारा चावदा इसको डिटेल लिखेंगे मैं अभी इसको लिखे छोड़ देता हूं धारा चावदा में इसका कहां पर इसका जूरीश डिक्सन होगा तो धारा चावदा में इसका जूरीश डिक्सन हो सकता है शिकायत यह बहुत इप्पोटेंटर धारा चावदा इसकायत किस किस के खिलाफ की जा सकती है शिकायत देखिए बागे धारा चावदा हो गया इसके बाद में धारा पंद्रा मेटर पेंडिंग विफोर दे कोर्ट कमेटी इस अथरी इंक्वाइर दो टूर्ट टूर्ट कोई खास बात नहीं तो स्टेटिशन ओव बेंच ओफ लोगपाल कोई खास बात नहीं है इस बिजिन्स छोट दीजिए पावर और चेर प्रस्ट ट्रांसपर कैसे इस डिसिजिन मेजरोटी अगेंस्ट टूद प्रिलियम छोट दीजिए पर्सन लाइकल टू भी खोड़ दीजिए आरो लोगपाल ग्रांट सेक्षन इपको काम की बात नहीं है प्रओजन पावर फोफ लोगपाल कोय खास बात नहीं है इस पावर देखलेंगे सर्च इजिए लोगपाल लाइविं दे पावर सीविल कोट डीजिए पावर फोड़ दीजिए और पिरश्ट टेट्स सम्पति वेकर जप्त करना टेच करना पावर लोगपाल ओमन एकमेड प्रेसल कोर्ट की बात यहां पे की गई उसको बिल देख लेंगे तो अरब 35 कि इस्पेसल कोर्ट की बात की गई है इस्पेसल कोर्ट कि अब लेटर ओफ रिक्वेस्ट टुब चोड़ दीजिए डिमूवल होई गया कंप्लेंड अगेस्ट ओफीशल ओफ लोगपाल विकास नहीं है असे लोगपाल छोड़ दीजिए चोड़ बजट ग्रांट एन्वल डेस्मेंट अकाउंट चोड़ दीजिए कि वाल्स कंप्लेंड अगर कोई करता तो एक सक्षिए एक लेस्ट नोस एक अंती में धहरा अड़तालीस लोगपाल की रिपोर्ट अड़तालीस रिपोर्ट इसको दी जाएगी प्रसीडेंट को रास्ट्पती को एक मिनट और अंती में धहरा और देख के फिर अपन अपना काम शुरू कर देते हैं पार ओफ जूरिस्टिक्शन लिगल असेंट कर देख लिए इसका मतलब अब अपन बात करेंगे धारा चवदा सबसे इंपोर्टेंट किस के खिलाफ सिकाउट की जा सकती है नकी बात अपनिकरने वाले स्काल इसका मतलब ये कि अभे धारा फुट्टीन अपन धारा चाउद sl देखने वाले लोगपाल की उसकाईट किसके खिलाफ रही पहलेंगे लोगपाल शिकाउट देखिए सबसे पहले किसा शिकायत किस किस के खिलाफ की जा सकती है कमप्लेंड किस के खिलाफ आप कर सकते हैं इंट्रेस्टिंग बात है कि प्रधान मंत्री के खिलाफ आप सिकायत कर सकते हैं पूरो प्रधान मंत्री के खिलाफ भी सिकायत कर सकते हैं तो प्रधान मंत्री और पूरो प्रधान मंत्री इनके खिलाफ आप कि सिकायत की जा सकती है पर च्यार मेंटर को छोड़ कर एक तो इंटरनल इंटरनेशनल रिलेशन एक बाईयर आंतरिक शुरुक्षा एक लोग व्यवस्तार एक परमानूरजा इनको लेकर आप प्रधान मंत्री खिलाब भी शिकायत कर सकते हैं तो शिकायत में कौन को नाएगा नंबर एक प्रधान मं और इसंवन ऑपा जनरेशन पत्विन शुक्षा को जोड़ कर तकर गवर्छा कर नाएगा परमां लोंने ट्रॉड़ को छोड़कर अगां झालने कंट से हों पहला होगा मैं अंतरास्व्थय संब्दक्श्च्र में आ यार लिख रहा हो अंतरास्टे संब्द अंतरास्टी स परमाणू उर्जा तीसा लोक व्यवस्ता लोक व्यवस्ता और एक चोथी है आंत्री गों बाई है सुरक्षा सुरक्षा मतलब है दान मंत्री लोक पाल के दाइरे में आते हैं पर छोड के चार माम लोको कौन कौन से इंटरनेशनल रिलेशन परमानूर्जा लोक व्यवस्ता और सुरक्षा पर एक बात आपको धान रखनी है ध्यान यह रखनी है कि जो सारे की सारे मेंबर हैं उनका 2 बटा 3 टोटल 8 सदस्य है उनका 2 बटा 3 जो मेंबर अगर अनुमोदर करेंगे परस्ताव का तो ही परदान मंत्री के खिलाब मामलों की जात कि जा सकती है आपको ध्यान रखना तोड़ा सा इसका मतलब जो कुल सदस्य है यह भी आप एक नोट लगा लो कि जो कुल सदस्य है कुल सदस्य है कुल सदस्य है इनका 2 बटा 3 परस्ताव को अनुमदर देते है सब्सक्राइब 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 जाच ओँ सकती है पी-म के खिलाफ अच्छी बात तो है इस तब परदान मंत्रियों परव परदान्तरी दाइरे में आते हैं पर चार मामलों की में तो आप जाच कर नहीं सकते और टोटल जो सदस्य है एक तो परदान्तरी खिलाप जाच करने तो की जा सकती है तो परदान्तरी पूरों परदांतरी आगे सब भी के अंदर सरकार के मंत्री और पूरों मंत्री आजाएंगे तो दूसरा और पूर्व मुंत्री ठीक है कि आगे तीसरी बात है कि साब जो अखिल बारतिय सेवा के जो अधिकारी होते हैं उस सारे एक सारे आ जाएंगे तीसरा अखिल बारतिय सेवा के अधिकारी ओफिसर्स ओफ ओल इंडिया सर्विसेज अगला लिखे अखिल बारतिय सेवा के पूरु अधिकारी इस के लावा भारतिस कार के अंतर गत जो भी विडेश ए बी सीडी गरुप के जो अधिकारी है वह अधिकारी आजाएंगे विदेश सेवा में जो न्यूक तैंड जैसे इंडियन फोरेंसरी इस टाहरे में आ जायेंगे तो अगला लिखेंगे A, B, CD चारो गूऱ्ूप के करमचारी और अदिकारी गूर्व यूर्व ए गूर्व अभूं दी गूर्ज शाय गूमा चारा भी ए इसके बाद में वीदेश्य वादि कर सभी अधिकारी इसके लावा इसके लावा तभी सांसद और पूरुव सांसद है पूरुव सांसद जो भी मेंब्रो पार्लियामेंट हैं वो और पूरुव के सांसद आ सकते हैं इसके अलावा अगर महलेते कि सांसद ने कोई अधिनियम पारीत करके कोई संस्ता गठित किया जैसे मान लोग मानवा दिका रहा हूं गठित किया संसद ने लोग पारीत करके उसके जो अधिकारी है वो भी इसके दाइरे में आएंगे वो भी इसके अंडर में आ जाएंगे आपको याद रखनी यह बात इसका मतलब इसका मतलब यह है कि साथ आठ्वा संसद के अधिनियम संसद के अधिनियम द्वारा गठित जो सेंस्टाइं होती है वो इसके दाइरे में आ जाएंगे तो पूले में लाके देखिए यह सारे इसके दाइरे में आते हैं पर कॉश्चन यह भी तो इंपोर्टेंट है कि इसके दाइरे में कौन नहीं आ सकता तो जाब राश्च्ट पती इसके दाइरे में नहीं आते हैं उपराश्च्ट पती नहीं आता है सुप्रीम कोट नहीं अभी थोड़ देर पहले सीएजी पढ़ा थोड़ देर पहले चुनावायोग पढ़ाता पढ़ने यह इसके दाइरे में नहीं आते हैं ठीक है तो कौन कि इसके खिलाब जाँच नहीं हो सकती नमर एक प्रास्ट पती दो उप्रास्ट पती कि इसरा कमीशन चुनाववा ता इन के खिलाब ब्रास नहीं कर सकते है कि इसके बाद आपको जहान रखना इसके कुछ अद्धर डिटेयल कें यह किसाब कुछ नोंट लगा के वो करेंगे है आप नोट लगा के कुछ फेक्ट लिख सकते हैं नोट एसा लगा के और कुछ फेक्ट लिखेंगे अपन ताकी question बने तो अपन ठीक कर ले इसमें नंबर पहला fact होगा तुझ कि जांच जेन सी एंध डेहन की जांच जेन आप लोग बहुर तो नहीं हो रहें कि क्लास अपने पाथ साधे पाथ के आसपास शुरू की थी फिक्स गड़ी में 0000 मतब फिक्स रात के विबारा बच चुके है ऐं 5 बजे चलेगी तो और और आप आराम से रिलेक्स कर लीजिए और कलास चलती रहेगी टीक है अपन देखते हैं अगली बात की इसकी स्वेम की जाच अजेन सी है और 7 ही साथ में यह CBI से जांच भी करवा सकते हैं CBI से जांच कोई मामले की CBI से जांच तो क्वेशन आये क्या लोगपाल की खुद की जांच अजेंस ये क्या आप पहेंगे बिल्कुल लोगपाल खुद की जांच अजेंस से जांच करवा सकते हैं से जान्च करो सकते हैं अगली बात जाच वो रही होती है उस समें और c by ये लोग पाल के प्रति उत्तरदाही लोग दोसरी बात c by जो ह생 यह जांच के दोरान लोगपाल के परती उत्तरदाई रहती है उत्तरदाई ठीक अगली बात मालनो कोई अधिकारी है उसके खिलाब CBI यह जांच चल रही है तो उसका ट्रांस्पर रोका जा सकता है यह आपको ध्यान अधिकारी है तो उसकी संप्ति जब्त की जा सकती है दूसरा उनके ट्रांस्पर्स वगेर रोके जा सकते है तो संपति जब्त करना अटेज करना यह पावर भी है लोगपाल के पास में संपति को पुरक करना संपति जब्त करना पुरक करना यह पावर भी है यह पाऊर भी किसके पास में है लोगपाल के पास में अगली बात तीन माह में इसको जांच पूरी करनी होती है या आपको ध्यान रखना है तीन माह में लगबग जांच पूरी करके कि याद रखना चाहें तो ऐसा भी याद रखना चाहें तो यह अपनी रिपोर्ट है वो प्रसिडेंट को सब्मिट करते हैं तो पिछले वाले में मैंने देख पता है आपको कि यहां तक हो गया कि कायत धारा 35 इस्पेसल कोड धारा 38 रिपोर्ट तो रिपोर्ट आपने लिख लिए धारा 48 के 23 को देंगे प्रसिडेंट को एक आपको इंट्रेस्टिंग बात मुझे और बतानी है वो यह कि साब जो लोकपाल है इसका वर्ड क्या देखिए लोकपाल जो है लोकपाल लोगो यह लिखना आपको यह देखिए इंट्रेस्टिंग में कुछ दिखाना चारा हूं आपको आप इसको लिख लोग आपको दिखाई दे रहा है इसमें लिखावा मा ग्रिध कस्षे सिव्धनम इसका मतलब दूसरे के धन पर रहना लालच मंदे रहना आपको तो इसका यह वर्ड आपको द्यान लिखना किसाब लोग्पाल का YE क्लियर आपको दिखाई दे रहा हां तो यह लिखावा मा ग्रिधर कंप लोग्पाल का लोगो यह वर्ड क्या है लोगो में लोट में लिखना लोगपाल का लोगो yeah कि राग्ये लिखावा य sièदodel कि इधा कि लिखावा से सिवी धनवा इसका मुदर दूसरे के धन पे दरस्टी मढ डालो कि इसका लोगो बेकर लोग पाल का और लॉग पाल जो ळिजाइन लोगोवी ऑप है वह परशांथ मिशय ने यार किया इसका यह बर्ड़ जालो और लोगो परत्रम प्रसांथ मिशय ने त्यार किया परशान्द मिशन नहीं और लोगो आपको दिखाई देए रहा होगा यह रहा लोगो इसका यह लोगो है इस प्रकार का लोगो ठीक इसके लाओ कुछ फेक्चुल डिटेल और जो लिखी रहे नोट लगा के नीचे लिख लो इसको सिविल कोर्ट की सकती प्रापत है सिविल कोर्ट ф against लोगो होए गया रिपोर्ट इसकी होई गयी किसके खिलाप जांज कर सकते हैं ले वाले पावर मने आपको है वो थोड़ा सा अलगी मेकेनिजम है एक इस्पेसल आप रिखना है इसकी कमप्लेंड कैसे कर सकते हैं सिकायत यह थोड़ा सा अलगर परीश्या में कोशन आप से पुछा जा सकता है सिकायत है देखिए यह आप कंफ्यूज करेगा लोगपाल में ऐसा लोगपाल ऐसे लिखा हुआ है तो आप याद रखना कि यह जो है यह साथ साल से पुराने मामलोग भी जहांच नहीं कर सकता है आपको ध्यान रखना है पर इसकी एक दिकत ओर है सिकायद कर कोई भी सकता है ऍंग्लिश में करनी होती है निश्चित पॉर्मियट में करनी हूती थोड़ा टफ तो ही आप क्या लिखेंगे कोई भी सिकायद कर सकता है दूसरी जब यह शिकायत करेंगे इसका निश्चित प्रारूप है अधिस प्रारूप निश्चित प्रारूप निश्चित फॉर्मेट में शिकायत करने पड़ती है आपको दूसरा कि only English में आप केवल English में इसकी सिकायद कर सकते हैं only in English यह देखे थोड़ी से दिक्कत तो ही English में सिकायद करेंगे तो फिर हर आदमी थोड़ी हर क्या को सारे लोग नहीं सिकायद कर पाएंगे आप courier डाक या मेल से भी सिकायद कर सकते हैं अगली बात अगली बात आप यह कि मान लेते हैं कि 7 साल हो गए अब साथ साल दो बहुत पूरानी बात होगी ना तो साथ साल के से पुराने मामलों की जांच नहीं कर सकते हैं यह आपको ध्यान रखना है तो पाच भी साथ साल से पुराने मामलों की जांच नहीं कर सकते हैं मदब शिकायद नहीं कर सकते हैं कि साथ वर्ष से कि पुराने मामले कि मामलों की शिकायद नहीं अंतिम एक चीज और लिखेंगे अगर किसे ने जूठी शिकाइद कर दी मिथ्या शिकाइद करी है तो मिथ्या शिकाइद वाले मामले में आपके खिलाफ एक वर्ष तक की सजा और एक लाख रुपे जुर्माना होगा एक वर्ष की सजा और एक लाख तक का जुर्माना हो सकता मिथ्या शिकाइद में एक वर्ष सजा इसको स्टार लगाना और एक लाख जुर्माना एक लाख तक जुर्माना और एक वर्ष तक सजा यह गया अगर आपने क्या कर दी आपने मिथ्या शिकाइद कर दी आपने दलवा के लिखा रहो मुख्याले, नई दिल्ली, और यह मुख्याले भारत में और कहीं भी बनाया जा सकता है, इसका मतलब है कि आपने पढ़ाओगा अनुचे देख 130 सुप्रीम कोट का, सुप्रीम कोट की बेंच, हेड बेंच दिल्ली में होगी पर इसके लाओ भारत में औ रह 54 पर यहीं भी हो सकती है, तो बैठाट अनोय सहहर में ही तो इसकी बैठाक या हेड़estar हैहाने सहर में भी औन्य बनाया जाए सकता। इसमें एक सचीव भी होते हैं जो आई एस इस तरके होते हैं तो सेक्रेट्री इसके होते हैं सचीव इसमें आई एस लेखे आपको यहां तक क्लियर कर लेकर अपने यह देखा कि साब लोगपाल का क्या है अलगलग देशों में अलगलग क्या सिस्टम में लोगपाल को लेकर भोत बार बिल रखागया पारलियमेंट में इसको 2013 का नाम देके 2013 में से पारीत करवा दिया गया उसके बाद आपको ध्यान रखना के साथ लोगपाल में सदसे कैसे नुक्त होंगे कैसे अठाई जाएंगे इसके अलावा ये भी बता देक साथ नया पद है तो पूनत इनमा में भढ़ना पड़ेगा त्याक पत्र किसको दिया जाएगा एक आपको चीज और याद रखने है कि जो अभी जो अध्यक्स बने अध्यक्स बने थे पिना की चंदर घोश इनके बारे में बात कर लें पिना की चंदर घोश के बारे में बात कर लेते फिर एक्टिंग चेहर परशन लोगपाल इनकी बात कर लेते इन चीजों से थोड़ा समय बच रहा हूं बच इसलिए रहा हूं देखें यह क्या लिखा हूं कि थोड़ा सा जस्टिस परदीप कुमार मोंती के जोईनिर काउंसिल अठेंदर और इस अव्ड़ाइज दे काउंसिल लोगपाल 27 मार्च 2019 इसका मतलब यह है कि पहले आपको पिना की चंदर गोश जो पर्थम थे उसके बाद में जो परदीप कुमार मोंती हैं उनके बारे में थोड़ा सा देखना से देख सकते हैं इतना अगर मैं कर रहा हूं तो खोटा सा काम आपको इतना करना कि जब एक्जाम से पहले हूं तो उस टाइम इनको एक लाइन की जगह छोड़के अपडेट कर लेना किसाब आई ये लोगपाल के नए जो एर परसन बने वो यान रख सकते हैं इसलिए आपको याद रखना है कि पिना की चंदर गोस्त इसलिए भी इंपोर्टेंट है कि वह मानवा दिकारायो के सदसे रह चुके और फिर लोगपाल जो सेंस्ता बनी इसके पर्थमत देख सिंको बनाया गया तो ये इंपोर्टेंट हो जाता परिक्षा के लिए तो पीसी गोस्त के बारे में पर लिख लेते पिना की चंदर गो पिना की चंदर ये थोड़ा साथ है पीसी घोस्त या फिर पिना की चंदर गोस्त लोगपाल के पर्थमत देख्स बनाया गए ये में कलकत्ता हाई कोट में न्याधिस न्यूख्त किये गए है उन्यूस्त अत्याण्वे में कि अधा कि तो कि 2012 में अंदर पर्देश हाई कोट के कार्यवाक मुख्य न्याधिस बने कि 2013 में सुप्रीम कोर्ट में न्याधिस बने कि 2017 से लेके 2019 तक राष्ट ये मानवा दिखा रहे हैं कि सदस्य रहे और अभी जो कार्यवाक एक्टिंग बनाया गया उनका नाम आप करेंगे परदीप मात कोंती आपको इनका नाम याद रख लेना है पुली मिला के अपने लोगपाल का टोपिक भी मेरी तरह तो इसको क्या कर लिया फिनिस कर लिया अब जो अपन बात करना चाहेंगे वो करे होगे पर जैसा की है पासात मिन पांच मिनट साथ है एक केंटिन्यों अब बात करेंगे अपन पर इवी सी चेंट्रल विजलेंट्स कमिशन के सत्रक्ता अगला योग हैडिंग लगाओ जो अपना अगला यो इसको आप दो मिनटी का ब्रेग करेंगे योग एजिए योग दो को झाल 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 तो अब जो टोपी करेंगे वो करेंगे इंट्रल विजलेंस कमिशन का नाम है केंद्री है ततरक्ता आयोग इंट्रल विजलेंस कमिशन पहले तो आपको बेसिक बाते पर डिसकस कर लेते हैं एक अपड़ने साब बात कर ली लोगपाल के उपर जो बर्शाचार निवान से समधित कारिये करते हैं अब जो बात करेंगे वो करेंगे शेंट्रल विजलेंस कमिशन एक एक चीज़ डिसकस करते चलेंगे ताकि आपके सब दिकत नहीं आए तो इसकी बैक्ग्राउंड को समझते हैं कि सेंट्रल विजलेंस कमिशन मतलब असल में है क्या क्यों चर्चा में रहा क्यों आया कि अब इसका एक्ट बना यह सारी बात अभी तक एक्जाम में केवल एक कोशन पूछा जाता वो है कि समीति कि सिपार इस प्रिष्टाचार पर नकेल कसने के लिए नाइनटी सिक्स्टी टू में संथानम समीति बनाई गई और समीति ने जो अपनी सिफारिस दी गो नाइनटी सिक्स्टी फोर में दी यह संथानम आपको पता है समीधान सबाके एक्टिव मेंबर भी रहे वे हैं 1964 में ग्रह मंत्रा ले के प्रस्ताव पर सी वीची की स्ताफना कर दी गई और सी वीची का मुखे काम क्या था चेंट्रिली विजिलिंस कमिशनका वर्ष्टाचार को कम करना वर्ड वर्ड पर सीखते चलते हैं पहले इसकी बैक्ग्राउंड में चलते हैं इसकी इत्यास में चलते हैं या फिर इसकी प्रश्ट मुमी क्या है तो आयाए कि प्रश्ट मुमी अपन जान लेते सबसे पहले बात है कि करप्शन पर रोक लगाने के लिए ब्रिस्टाचार पर अंकुष लगाने तुँ में एक समीति का गठिन किया गया समीति का नाम क्या था संथानम समीति कि इस समीति का काम यह था कि आप यह बताओ कि भारत में बश्टाचार कैसे कम किया जाए इन्होंने का अगि साब बर्ष्टाचार कम करने के लिए आपको पूछ एक बोड़ी का घठिन कर देना चीए जनली जब समीतियां बनती है तो किसी कमेटि का सुझाब दे देती है इन्होंने पिसाद दे दिया इन्होंने का कि साब आपको एक अमीटिक आएक आयो का घठन या एक संथानम समीति ने 9064 में अपनी रिपोर्ट पेस की कि इसके बाद में पिक्चर में एक साब सेंट्रल विजलेंस कमिशन बना देना चाहिए इस समीति की सिफारी इस पर आपको ध्यान रखना है किसाब कर इस इस का नाव है दीवीच इस संथानम समीति थी संथानम समीति में में टोटल अठ मेंबर थे एस समीति ने सिफारीश करी कि अगठन किया जाना चाहिए तो प्रस्ट क्या है बस्टा दातार नग्र्शा लगाने के लिए संधान इस समीति इस इस ने अपनी रिपोर्ट में दी इस समीथी में इस समीथी में कुल आठ सदस्य थे कुल आठ सदस्य इन अगर आठ सदस्यों के नाम भी आपको लिखना चाहिए तो अपने लिख सकते हैं तब संधानम समीती में सदस्यों के में इस सदस्यों के पूछण पूछा जाता प्रीक्षम करेक्शन नाम आपको चोंका तिकाराम पालिवाल तिकाराम पालिवाल तिकाराम पालिवाल तिकाराम पालिवाल राजस्तान के मुख्य मुंत्री मतलब संथानम समीती में राजस्तान के उसमें तो पूर्व सीम हो गए थे विसे भी ठीकाराम पालिवाल भी सदसे थे संतोस बसू थे संतोस बशू तो थे जो सदसे थे खरदीर कर पहले सदसे के संतानम दूसरे टिकाराम पालिवाल तीसरे संतोस बसू चोथे आर के खरदीर कर अगले सदसे सिर्नात पाई सिर्नात पाई आपके सदसे संतानम समीती में नहीं था क्या कॉन संतानम समीती में था फिर आपको याद रखना है अगले सदसे थे चठ्ठे नंबर के कमवनाथ कमवनाथ चत्रवेदी इसमें जो सात्वे नम्मर के सदे से थे वो थे एलपी सिंग एलपी सिंग और आठवे सदे दीपी कोहली इसका मतलब टोटल इसमें किते सदे से थे आठ तो समीति बिनाई गई तब केंद सरकार केंद दर सभी गत्तिवी दियों पे बरस्टाचार निवारण के लिए समीति बनाई गई थी यह थोड़ा सा नाम खदील कर है खदील कर सबसे पहले बश्टाचार बंगुष लगाने के लिए समीति बनाई गई गई समीति ने उनसे चोंचेट में रिपोर्ट दी इस समीति में कुल आठ सदस यह थे और इन्हों ने इस समीति ने क्या सुझाव दिया हिसाब आपको यह केंद सकार की जो कारिया लें में बश्ट बश्टाचार के निवारन के लिए समीति का मुखे मुखे सिफारीस क्या थी मुखे सिफारीस यह थोड़ा सा लेकले अगले पाले पेच प्र समीति की मुखे सिफारीस कि यह आपको जहां रखना है कि यह जो समिति यह जो雇न्य मुख्रान के आदार पर लिखें हैंगे इस समिति की सिफारी सवार कर दिया गया लिखेंगे इसी समीधि की सिफारी dash पर ग्रैम मंत्रा ले के प्रस्ताव पर यह याद रखेंगे ग्रैम मंत्रा ले के प्रस्ताव पर तीवी सिखा गठन कर दिया गया इसका मतलब इस कमेटी की सिफारिज के आदार पर ही ग्रैम मंत्रा लेका प्रपोजल आया और फर्वी इसके बाद में राष्ट पती निकाला पत्चीस अगस्त उन्यूसोट्यान में क्योंकि अभी तो यह केवल यह मान के जली कि ग्रैम मंत्रा लेका प्रपोजल है कारी कारिया देश से बनाया गया है उसके बाद में अगली बात लिखेंगे राष्ट पती का जो बादेश आया आध पती ओडिनेंस राष्ट पती का जो ख साभ भाण घ्म अले बादेश की बादन्यूसोट्यान अगॉट को इयूको पारित के आराष्टी ने पच्छी सब्सक्राइब को इसके बाद 2003 की बात है 11 सेप्टमर 2003 में संसद ने एक बिल पास कर दिया लो पास कर दिया एक्ट बन गया और यह साम इदिख सहस्ता बन गई तो यहाद रखना है संसद ने इसके लिए कप पास किया संसद द्वारा पारित कब हुआ सब संसद द्वारा 2003 में संसद ने 2003 में जैसे पहले तो देखो कि एक रहा मंत्राले की परस्ताव पर टेंपरेरी बनाया ती राश्पति ने एदादेह जारी कर दिया फिर संसद ने एक्ट बना दिया 2003 में 11 सेप्टमब्र यह डेट लिखेंग संसद में आ गया इसका मदद दो सीवी सी है सेंट्रल विजिलिंस कमिशन है कि साम विदिक सेंस तक बनाया गया 2003 में बनाया इसके लावा इसके लिए जो एक्ट है वह एक्ट फिर 2003 में पारित कि इसमें पांच अध्याय और 27 धाराएं है तो अगली इस एक्ट को अपन औरी सब्सक्राइब 23 में जो एक्ट पारित किया इस एक्ट में कुल पांच अध्याय इसका अपन पूरा एक पीडिएफ डाउनलोड करके उसकी सारी सारी चीज देखेंगे इसमें 27 धाराएं रखेंगे 5डियाय और 27 धाराएं है यह लिखा आप सबसे पहले क्या लिखैंगे इसकी प्रिस्ट फ्रूमी प्र着अचार के निवारं के लिए एक समिति का घठन किया गया उस सम्मुति का नाम क्या था संथानम समीति संथानम तेल 8 स JUDGE्य थे गि right。 1964 में संथानम समीति की रिपोर्ट आई इसने कायक साथ आपको एक CVC का गठन कर देना जही है ग्रय मंताले के एक प्रपोजल परस्तावपर सद्सक्राइब दिंदों के दिखन्द पर किया पिर इसके लिए एक पारित किया और इसको एक कंस्ट इस्टेट्री बोड़ी बना दिया गया लडखनाने लगई क्योंकि इस मोर्निंग में जो क्लास थी वो आपको बता गया संगवाद की क्लास डाली दो गंटे लगातार फिर एक दो गंटे एप की 11 गंटे और उसके बाद में ये लगातार गंटे ये तो ऐसे 11-12 गंटे लगातार ही चल रही है भी तक ये क्लास तुब ऐसे लेके पतलब जब साम को दो बज़े से लेके वो क्लास एप के लिए रिकोर्ड करी ये तो थोड़ा सा आवाज में आपको डिफ्रेरेंस लग रहा होगा क्योंकि एक एप एक एप पे देनी थी क्लास दो एप फी क्लास हुई एक संगवाद एक टोपिक पे दो घंटे वो क्लास हुई और अब साम पांच बज़े से अभी पोणिये कोने को आया ये लगातार ही चल रही है कुछ वर्ड थोड़ा सा आपको ऐसा लग रहा है दूसर पांच अध्याय हैं और 27 इसमें धार रहे हैं यह साब राष्ट पती साब ने द्यादेश जारी किया और उसके बाद में पार्लेमेंट ने इसके लोको को इनेक्ट कर दिया गया अब देखा जाए तो इस आयो की अपन सरंचना देखते हैं धारावाईज तो आप चाहें तो सीवी सी एक्ट 2003 में डाउनलोड कर लेता हूं यह इसका बैक्राउंड त्यार हो गया अब करते अधिनियम दो जार तीन एक्ट कि दीवी सी एक्ट करते हैं तो जार देखिए यह घड़बड कर रहा है इसे हैं कि वेग्ग्राउंड चेंज कर लेते हैं कि अधिवी सी एक्ट कि दो जार तीन कि इतने अध्याए हैं कि पाच कि अधाराएं कितनी हैं कि इसका मतलब आप अपन को इसको लेकर डिसकस कर लेना एक एक बात है अपनिया पर तर्चा करते चलेंगे हैं ठीक कि एक्टा करते हैं कि इस मेंची संसाओिया डा भीक हैं कि आपका डोँ कि ऑंगे हैं कि ःता कर ला मतलबी को घर हैं कि उप्राः वाता हैं कि अधिवी बाताथ टू भार are a फो खेयरे हैं कि दूह कि पातार हैं झाल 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 देखिए ये केंदरी सतरता है आपको दिखाई दे रहा होगा देखिए मेरा इस बोलने का परपज एक होता है इससे आपके नम एक अथेंटिसिटी आ जाती है कि ओरीजिनल साइट से अपने चीजे पढ़ रहे हैं त्षाराओं का करम अध्याए 1 अध्याए 2 अध्याए 3 अध्याए 4 और अध्याए 5 टोटल कितने द्याए हो गए पांच अध्याए ये बात अपने लिख लिए अब देखिए अब अगर अपन इसकी बात करें तो यह 2003 का Act है एक एक चीज यहां पर नोट करते चलेंगे अपन धारा एक दो तो काम पी नहीं होगी धारा तीन से अपन शुरुआत कर देंगे यहां पर लिखा केंदरीय सतर तय तो 2003 का लिखिए 11 सेप्टेmbr 2003 थोड़ा सा जूं तो सब filho जा अपको बग्त को थोड़ा साब दिखाइद जाये गाओं 107 देंगेंदर सर्कार के किसी भी केंदरीयय दिनएव धोरा उसके प्रश्टाचार के लिए बर्श्टाचार निवान अधिनियम के 1988 के अधिन के लिए बनाय गया है एक चीज तो अपन को यहां से याद करना क्या वह लिख लेंगे अब लिखा वह एक साब यह अधिनियम का संख्या 45 हुआ यह आपको नहीं लिखना है लिखा गया कि भारत गंडराजे के चोवनवे वर्स देखते हैं कि चोवनवे वर्स में इसको पारिप किया गया कि प्रारंबिक इस अधिनियम का संक्षिपत नाम केंद्रिय शतर्कता यृक दो जार तीन है यह पनी देख लिया कोई बात नहीं है इसमें दो में में जाठा परिवा है तो केंद्रिय शतर्कता आयूक करें कि बारे में तो के परिवास आयो किसे नंबर दो में धारा नंबर तीन नंबर तीन में लिखावा कि केंद्रिय सतर्क्तायों का गठन इसका मतलब यांसे पनी बात सुरुआत करेंगे इसको पहले पढ़ देते भी दारा चार प्या जाएंगे देरा वोगा आप लोगों को नहीं देरा देरा तो फटोड़ा और देखें दिख जाएगा के अंद्रिया सतर्तायोग के नाम से ग्यात एक निकाय होगा इस अधिनियम के दिन उसे परदश सक्तियों का प्रियोग करने और सोपेगे करते होगा पालन करने के लिए गठित किया जाएगा भी पालन या इसे अधिक सतर्त अायोग और जो अधिक्ती के जाएगे जो अकहिल बारते शेवा में या संक्या दिन शिविल पदपे रह चुके है या जीनके पास में सत्रक्ता नीतियो और परसासन के बारे में विशेष अनुबव हो किसी कैंद्रीय दिनियेम दव्य संदिनियेम के इस्तापिक सिनिगम केंद्र सरकार के स्वामीत वय नियांतार के सरकारी कंपनीय पद दाण कर चुके और ड कि de लिए कोई काम की बात नहीं कोई का मुख्याले दिल्ली में होगा और केंद्री सतर्ता आयूक और सतर्ता आयूक रास्ट पति द्वारा अपने स्थाक्सर मुद्रा अधिपत्त द्वारा निवक्त किये जाएंगे यह लिग दिया धारा नंबर च्यार में इसका मतलब धारा तीन किसके बारे में बताती है धारा तीन बताती है सब इनके कंपोजिशन के बारे में छीक इसके बाद में धारा च्यार में लिखाओ कि इनकी निवक्ति किसके द्वारा की जाएगी और उस निवक्ति के लिए कमेटी कैसे बनेगी तो चीज़े से शुरू कर देते हैं अपन धारा टोटल 27 है और इसमें अध्याइट टोटल 5 है तो धारा एक से अपनी बात शुरू आत कर देते हैं एक छोड़ दीजे दो छोड़ दीजे शीदा धारा टीन पर आईए धारा नंबर 3 धारा टीन क्या कहती है आयोग की सरंचना की बारें बताती है आयोग की सरंचना लब सीवीसी की सरंचना इसमें क्या होगा वन प्लस टू एक तो यह होगा दूसरा या तो योगेता क्या होगी योगेता भी यहां पर लिखी गई है योगेता तो देखें सिविल पर रह चुके हैं जिनके पास कुछ अनुबव हो या के अंदर सरकार के स्वामी तो जिनको इस सरकारी पद्धान कर चुके हो या तो योगेता नंबर एक या तो किसी सीविल सेवा पर रह चुके हो दूसरा किसी सरकारी कंपनी या निगम में पद्ध पर रह चुके हूं और साथ ही साथ इन दोनों में यह लिखाओ कि इनको विशेश अनुबव होना चाहिए विशेश अनुबव मतलब क्या है मतलब है कि घारा तीन में कुछ खास नहीं बताया गया एक तो यह बताया गया या अगर साफ-साप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि जब आप Two अखिल ब आर्थे सेवा या किसी संग की सीविल सेवा में शंग की दिन सिहुल सेवा में रह क्यों पर रह चुके हो डूसरी बात को किसी कंपनिया अधी में इसको कुछ विशेस अनुबव और चाहिए किसी सरकार इसको थारा तीन कितनी बात बताती है बस तो थारा तीन में ये बात आपको समझ में आ गई होगी अब बात करते हैं धारा त्यार की त्यार त्यारा चार में लिग लिए ते न्युक्ति अपोइंट्मेंट इसके बारे में बात करते हैं अपोइंट्मेंट या न्युक्ति के बारे में अपोइंट्मेंट किसके द्वारा किया जाएगा न्युक्ति किसके द्वारा कि जाएगी तो सबसे पहले तो आपको पता है किसा आप न्युक्ति धारा चार्ट राष्ट पती द्वारा की जाएगी यह आपको एक बात अच्छे से याद अगलने नियुक्ति नम्बर एक राष्ट पती द्वारा युक्ति राष्ट पती द्वारा की जाएगी एक बात हो दूसरी है कि तीन सद से सम्मीति की सिफारिश पर की जाएगी आपको ध्यान रखनी है तो क्या लिखेंगे तीन सद से सम्मीति समिति की फारिश पर इस तीन सद से समीति में कौन-कौन मेंबर होंगे कौन-कौन अधेख्स होंगे तो सबसे पहलता आपको याद रखने है इसमें परधान मंत्री समीति के देख्स होंगे क्या सा लिखा वहां देखिए मैं दिखाता हूँ यह देखिए दारा चार में क्या लिखा हुआ है के अंद्रिय सतरक्तायव नियुक्ति राश्ट्पति द्वारा अपने स्ताक्स और मुद्रा सही तदीपत्र वारेंट से की जाएगी लिख लेते हैं परन्तु प्रदान मंत्री ग्रह मंत्री और लोक्स वामिपक्स का नेता मि बिखिं रिखिल कर क्या करेंगे और समेति रिक्तिकान अधिवारेंगे नहीं होगी सकतायव सथाइव के नद्रिस तरक्ति की दिरबंधन चलिए कants मतलब रास्ट्पति द्वारा की जाएगी कैसे की जाएगी फारेंट द्वारा लिख लेते वारेंट warrant के сाथ लिख ली लिया तीन संधस्य समीति की सिफारिक पर इसमें परदान मंत्रिय हो गया दूसरा विपक्स के नेता कि पक्स के नेता तूसरा locks बार देखस locks बार देखस इसका मतलब फिए कि एक तो साथ परदान मंत्री होंगे एक लोक्स-वामनी विपक्स के नेता होंगे और ग्रेह मंतरी, सौरी, वोग मिनिस्टर, ग्रेह मंतरी, ग्रेह मंतरी ये तिनो मिलकर सिफारिष करेंगे रास्टपती को एक चीज यहां पे और लिखी गई है विपक्स के नेता का मतलब या तो ओबेसी वाता विपक्स का नेता हो पर साथ में दूसरा सबसे बड़ा दल लोग सवामे दूसरा सबसे बड़ा दल यह यहां पर लिखावा देखे इस पस्टिक रण लिखावा है यहां पर यह लिखावा है कि साब लोग सवामे विपक्स का नेता है जब किसी नेता को इस प्रकार मानेता ने दी गई हो तब लोग सवामे सरकार की विपक्स के एकल सबसे बड़े समय का नेता होगा जैसे माल लेते हैं कि 10% सीटे और लोग सक्वामें नहीं मिलते हैं तो विपक्स के निता को मानेता नहीं मिलती है ऐसे में क्या किया जाएगा ऐसे में फिर क्या करिया किया जाएगा दूसरा जो सबसे बड़ा दल है उसका जो सदस्य है उसको रिपक्स के नेता की मानेता देज जाएगी अगली बात माल लेते हैं एक एक इस प्रस्टिक रोड लिखा हुआ है माल लेते हैं कि इन में से एक कोई पद खाली रह गया अब गरण मंत्री आये ही नहीं और इन दोनों ने मिलकर शिफारिस करके कोई न्युक्ति दे दी तो क्या इसको गलत साबित करते जागा है नहीं अगर समीती में कोई पद रिक्त है समीती में पद रिक्त है होने के बावजूद भी बावजूद भी न्युक्ति इसका मतलब है कि मालो एक कोई पदी खाली पड़ा है तो क्या पद खाली होने का या अधार माल लिया जाएगा क्या किसाब पद खाली पड़ा है पिर यह न्युक्ति अवेद कर देते नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है यह बात आपको समयोगी नुक्ति वाली बात में तो धारा तीन अपने देख ली धारा चार अपने देख ली आप बात करते हैं यह आपको बताये कि धारा पाच कि पुन्हुक्ठी बारे में लिखा हुआ अब इसको खूले दर पांच के देखिए अरव वाए केंद्रिय सत्रक्ता आयुक्त की सेवा के निर्बंधन सत्रक्ता आयुक्त की बात है कि यहां पे की कि अधीन रहते हैं केंद्रिय सत्रक्ता आयुक्त उस तारीक से जिसको अपना पद्ध रहता चार वर्ष की अवदी के लिए 65 वर्ष की आयुतक रहेगा यह यहां से है तुल मिलाकर 4 साल का कार्यकाल होगा यह बात लिखी गई है आप मानके चलिए की अब अब फाझा काई और अब लुखे दारब पांच आ पार आप सिधा शिदा दो बाते लिख सकते कारियकाल और कारियकाल पुल्हक नुप्तिHey मं नुप्ति कि इसमें आपको द्यान रखना है कारिय काल ये सबसे जो अजीब कारिय काल है C.V.C का ये चार साल 65 साल किसी का यह नहीं है तो आपको ये ध्यान रखना है कारिय काल होगा वह 4 वर्स या 65 वर्स होगा अब दो परकार के यहां पर हैं एक तो मुखे अदेख्स हो गया दो सदस्य हो गया इसको थोड़ा से लिख लिए जो केंद्रिय सत्रक्ता यूगत है केंद्रिय सत्रक्ता यूगत यह तो पुनन्यूगत हो यह नहीं सकते हैं पर जो सत्रक्ता यूगत हैं सत्रक्ता यूगत है जो सत्रक्ता यूगत है वह पुनन्यूगत हो सकते हैं मतलब तदस्य जो हैं वह केंद्रिय सत्रक्ता यूगत पदपनित हो सकते हैं पदपर पर पुल कार्ये काल चार वर्स इसका मतलब यह कि मानलो कोई सत्रक्ता यूगत पदपनित हो तो बन सकते हैं पर टोटल कार्ये काल हो चार साल ही रहेगा यह आपको ध्यान रखणा है इसके साथ आप याद रखना चाहें तो लिख सकते हैं वह राष्ट पति द्वारा इनको दिलाई जाएगी इसी में एक नोट लगा कि अलक्षे लिख सकते हैं फिर अगली बात लिक इसके बाद में इसमें अगली बात लिखे सदस्यों का हटाय जाना धारा 6 आप लिख सकते धारा 6 का मतलब यह कि जो मेंबर हैं सदस्यों उनको रिमूव करना हटाना है तो हटाने के लिए धारा 6 में कुछ प्रावदान लिखे गए है कि अधारा 6 में कुछ प्रोविजन लिखे गए हैं कि बात अपन कर लेते हैं कि यहां पर यह बताएगा है कि साब अटाने के आधार सेम के सेम रहेंगे कोई दो बागों में इनके आधारों को बांट लेंगे पहला एक साब साबित कदाचारिया अगर ऐसमर्ता हो गई तो राश्पति सुप्रीम कोट की जांच के बाद अटाएंगे और अगर दिवाल कि दूस्वे वार है साबित कदाचार है तो राश्पति और सुप्रीम कोटी जांच के बाद अटाएंगे अन्यत राश्पति ऐसे टार देंगे देखिए कि देख लेते हैं कि यह लिखावा कि देखिए पूरा हो गया निउक्ति चार वर्स ये बात हो गई केंद्रिया सत्रक्ताय तो राश्पति को समभजी त्याग पत्र देगा प्रसाशनी रूप मेंने किसी समभजे स्विक्ति को जो विदीद्व राश्पति आगे नियूजन के लिए पात्र नहीं होगा कि अंदे वेतन और बत्ते सेवा सर्थे केंद्रिया सत्तर राश्पति को वही जो यह ठीक है एक बार इसकी बात बात में कर लेते हैं पिर एकी साब दिवाली यह केंद्रिया सत्तर रखता है कि समझ में धारा एक अटाने के लिए वही दो आधारा आप लिख सकते हैं पिर साबीत कदाचार है एक बात यह यह एसमर्थता है अक्षमता लिख सकते हैं अक्षमता अक्षमता तो सुप्रीम कोट की जांच के बाद राश्पती रहेंगे ठीक और अन्य अगर ऐसा कोई मामला है जिसमें यह दो दिवालिया हो गया हूँ या लाबगापद स्विकार कर लिया हो या विक्रिचित का मतलब यह अक्षमता को वहां पर क्लियर नहीं किया तो आप यह याज सकते हैं कि सब्वांशिक या सारीरिक कुछ इस प्रकार की इन केपेसिटी हो तो मांसिक और सारीक लिख सकतें कुछ इस प्रकार हो गया यह बात अपने ओलेडी पर रखें मांसिक या सारीरिक कमी आ गई हो तो या नेतिक अधमता ओ नेकरिस्ट काम कर दिया हो नेतिक अधमता क्या देखें गेंगे अगर प्रूड मिस अपसी हो गई ओफिस और प्रोफिट ले लिया या फिजिकल या फिर मेंटली इनकेपेबल होगे या फिर नेतिक अधमता उनमें होगी कुछ इस परकार की तो फिर बिना जांच के खटा दिया जाएगा बिना जांच के बिना जांच के राश्पती अटा देंगे इसमें के राश्पती देखे पीछे एक बार थोड़ा सा को गया और त्याग पतर किसको देंगे इसी दारा में रिखलो थ्याग पतर राश्पती को कि contrasting इसके बाद में अगर आपन बात करें कि Central Vigilance Commission उनका जो status है वो UPSC के DEX के ब्राबर है और जो अन्य सदस्ति है उनका जो status है वो UPSC के सदस्ति के ब्राबर है एक 노क अलग से अपने लिख लिएते हैं बिकना डहरा करें किसाब UPSC के जो VC है टीवीसी टीवीसी का जो स्टेटस है जेंटल विजियन्स कमिशनर का वो यूपीए से क्या देक्स के बराबर है और जो अन्य है बतलब सत्रक्ता आयूक तो नहीं है इंद्रे सत्रक्ता आयूक जो है उनका जो स्टेटस है वो यूपीए सी सदस्य के बराबर और अब इसके बादमें बात करते है air के ешь और इसके लिए कोई ज़्यादा काम के बात नहीं है धारह आर्ठ मेंन किया गयि तो अपन dife दधारह पैपस बात कर लेते है यह हटाने की बात अपनि करी लिएoud जारी एक सारी कि यस व्यत्तनवा भत्ते की बात अपने कर ली है चार पांच अपने क्या क्या देख लिया कुछ अगर चुट गया तो आप एड़ोन कर लेना यह मानके चली कि फाइनल ही क्लास है फिर आपको और कुछ नहीं करने की जोर्थ पड़ेगी अपने राष्पतिया उसके समख्ष योच में सपत लेका सपत वाल अपने लिखी लिए जागपतर देगा यह लिखी लिए करदाने की प्रिकेर आपने देखी ली कि मातृति और सबत्रक्राँने रहें सबस्क्राइब नोडया ऐसे समय क्या देख द्धूने के लिए जो राश्वपती द्वारे अधी प्तर की जानिए पेक्सित है भारत सरकारिक भारतिक वेनलाब के पतर के प्लाइन नहीं होगा यह आप दाउन करके लिखो कून सी धारा में ये जो धारह संह्ख्य अपने पीछे लिखे लिखे है अधारा संख्या पाँच पाँच में आप लोग एक नोट एक चीज ओ लिखो कि रिटार confess के बाद में लिखे रिटारफ के बाद में के बाद में सेवा निवर्थी के बाद में अन्य न्युक्ति के बाततर नहीं होंगे अठरीटारिमेंट और इलिज़िबल नहीं Goroth T一下 लिए यह बात समझ में आगी और एक बात और लिख लो किसी राजनेक या थंग्राज्य छेतर में परसाशन के लिए भी नियुक्त नहीं होंगे तो राश्ट्पती द्वारा नियुक्त किये जाते हैं यह बात आप लिख लेना है एक तो जोब नहीं प्राप्त कर सकते दूसर आइस सदेखारी है और उसको एक लाक रुपय पैंसन मिल रही सरकार की तरप से और सीवीसी का वेत्रमालों डेढ़ लाग रुपे है तो फिर कहें कि साब एक लाग तो आपको लेडी मिल रहा है पेंशन की रुपे पता जारों लेलो आप उनसे आप कहीं लेखना चाहों इंट्रेस्टिंग फेक्ट की रुपे दो लिख सकते हैं जो पेंशन जो रासी उसक कोई अक्षमता होगी यहां पेंशन की रासी गटाती जाएगी आप लिखना चाहों तो इस बात को लिख सकते हैं कि यह बात छोट दीजी कि यह अगली बात एक चीज और देख लेते हैं यह अंदर सरकार आयो के प्रामर से आयो के करमचारिवन के सदस्यों की सेवा के समन में नियम बनाएगी यह इंपोर्टेंट है इसको आप लिखिए एक एक चीज और लिख लीजिए मैं लिखाता हूं के अंदर सरकार द्वारा यहां पर राश्ट पती नहीं है तो लिखे नोट लगा के विग नोट के अंदर सरकार द्वारा प्रामर स्कर यह को सिवी सी यूपेसी के देख्स के समान वेतन समान वेतन यह लिख लिया और इनको यूपेसी सर्दसेक समान वेतन बत्ते के अंदर सरकार सी वी सी से प्रामर स्कर सेवा सर्थे तथा सेवा सर्थे तथा यह यहां पर लिखा हुआ है करमचारी वंदों की संख्या आयो के करमचारी वंद के सदस्यों की संख्या और उनकी सेवा सर्थों की समद्ध में यह बना सकती है इसका मतलब सी वी सी से प्रामर स्कर सी वी सी से प्रामर स्कर इसके सदस्यों की संख्या कि इसके करमचारी की संख्या सदसी नहीं करमचारी करमचारी वर्ग या वरिंद की कि अंख्या कि अथा कि देवा सर्थे कि आई की जाएंगी कि के दिए कि यह तेक की बात अगली धारा इसको थोड़ा सा अच्छे से देख लेये यहां पर लिखा वा कारिये क्या यह कारिय ने बात करेंगे यहां पर लिखावा धारा 10 के अंद्रिय सतर्क्टाय के पंद पर उसकी मर्थे त्याग प्त्रिया अन्य कान से इसी रिक्ति के दिसा में राष्ट्पती अधिसुचना 12 dyras奇 से कारीu करने के लिए जिब तक रिक्ति पर कीर्षराह न ही है सब्सक्राइब कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई आप तो केवल और केवल अब धारा आठ लिखेजिए के कारियों के बारे में तो धारा आठ लिखे धारा आठ है इडिंग लगाके नहीं है कि इसी वी सी के कारी है इसका मतलब यह कि सेंट्रल विजलेंज जो कमिशन है वो क्या-क्या कारिये करेंगे इनके कारियों का नेक्चर किस परकार से होगा अब पहली बार तो यह सब सी वी सी जो है वहं करन्द सरकार के निर्देशित कोई भी विशय है उनके खरकार कशा कर सकता है कोई भी केंस सरकार की मंत्राले भी भाग उन से समन्दी जान्द कर सकता है आठ वे कारियों की लिष्ट हünüz जो Ond अरान से देखके कि कारिये को अ पहला लिखावान नंबर एक कारी है कि दिल्ली प्लीस के जो कारी है उनका अन्वेक्षण किया जाएगा ये कित्ती बड़ी बात है अपना की ये कारी हो निदेश देना अधिक्षन करना के इन सरकार के निदेश पर अभीकात्र किसी लोग शेव के खिलाब जाच करना परस्थाचानिवान दिनेम के प्रादों का दिलीबली स्विशिट इस अपना निविक्षिन किसी लोकिषय के खिरोप जाच करना, परस्थाचानिवान दिनेम दिनेम सो ठेशी के अधियोजन की मन्जुगले एक्सक्षम प्रादी का अरिलंबित आवेदन को पुनर लुक्त क करना के अधिन सरकार के इस तापीत निगम स्वामिति वाले सरकारी सुसाइटी आदरी में जांच करना इसका एक एक सारांस निकलता यह है कि जो एक थैप्डा बस्ताचार निवारण अधिनियम 1988 उसके तैट जांच करना तो क्या लिखेंगे कारियों में कारियों में लिखें नमबर एक अचार निवारण अधिनियम मिच्ण फैसे के तैट जांच कारिये के तैट इप इपी आई आर ये प्रेवेक्शन एक बात ऊगई ये दूसरी बात है अखिल वारतिय सेवा किंद्रिय सेवा किंद्रिय सेवा अधिकारियों के किस्टाचार अन्वेशन मामलों का इसके बाद आप अगर द्यान लखना चाहें तो केंद्र सरकार के जो मंत्रा ले और जो विभाग हैं और सरकारी संगठन है आधि की बश्टाचार समन्दीद मामलों की जांच करना हैं तो केंद्र सरकार के तीसरा लिख लो केंद्र सरकार के विभाग हो मां मंत्रा ले और में ब्रश्टाचार मामलों का प्रवेक्षन प्रश्टाचार समन्दी जांच अन्वेक्षन कि यह किस में लिखे गए धारा आठ में कारिये लिखे गए जांच के समय इनको सिविल नायले की सकती पराप्त होगी अगला लिखेंगे तो था पोइंट जांच के समय जांच के टाइम में इनको सिविल कोर्ट की सकती होगी मदब जब यह जांच कर रहे होंगे उसमें इनको पास सिविल कोर्ट और एक बात ध्यां रखना है आपको एक बात जरूर समय में आई होगी कि यह जो जांच कर रहे होते हैं इस जांच में यह परवेक्षन के कारी यह कर रहे हैं CBI अगर जांच कर रही होती है तो उनके कारियों का परवेक्षन करेंगे या फिर परवर्तन निदे साले जो इसकी खुद की कोई inquiry agency नहीं है यह ओनली शुप्रवाइजरी काम करेगा जब करेप्शन के कुछ चार्जेज लगे हो किसी पेर वहां पे अगर कोई TBI या फिर ED अगर वहां पे कुछ जांच कर रहा हुँता है, उस टाइम में यह उनके कारियों का सूपर्यूजन का कारिये इनके दोबरा किया जाएगा इसके बाद में आप प्तिहान रखना है किसाब इसका जो जूरिस्टिक्षन है अधिकार छेत्र है एक बात और याद सकते हैं कि यह केंदर सरकार को कुछ वर्ष्टाचार की मामलों में सला दिने का कारिये भी कर सकता है तो केंदर सरकार को कारिये का मतलब है जो गवर्मेंट से संबंदी अगर कोई कारी है तो वहां पर बश्टातार संबंदी मामलों की सला दिने का कारी करेगा इसका जो अधिकार छेत्र है कि किस-किस के अधिकारियों की जांच कर सकता है यह थोड़ा साब देख सकते तो आप इसका लिखेंगे कि अधिकार छेत्र यहां पर देखे यह लिखावा कि यह रिपोर्ट थोड़ी सी कि पिर्ची हो गई तो ऐसा कर लेते मैं यह आपको लिखवा देता हूं सारे कि अधिकार छेत्र कि इसके को अधिकार छेत्र लिखो अधिकार छेत्र पतल भी कि सका जूरीश्टिक्षिंड कहां कि है अधिकार कि इसक के सारे अधिकार जाएंगे कि सारे अधिकारियं तो नंबर एक कि अरे आधिकार एक को जांच कर सकता है एक बात तो यह दूसरी बात है गुरूप ए जो गुरूप एक जो दिकारी है इनके खिलाब जांत की जा सकती है आर बियाई जो नाबार्ड उसमें जो स्रेनिक घैके उपर किया दिकारी उनके जांत की जा सकती है सकती है कि उतिसालिके आर बियाई डाबार्ड इन जो गुरूप चैर से उपर किया दिकारी इसमें गुरूप ग्यार कि उपर कि दिकारी हों कि जांत कि जांत कि उपर मार्ट का पेरुब sudah और हम अभर और मारव ऐसे कोई घ्न कोई तो एक भांपनी है यह इसी कोई बैंक है यह सार मेद स्याहन उपकरम है इसमें96 00 सारवजनेक उपकरम में यह याद पूरे है कोई इस सारवजनेक उपकरम में निदेशक मंडल तो ही है डारेक्ट बोड तो निदेशक मंडल और इस निदेशक मंडल के साथ इसाथ में इसमें ज़्यादा ज़्यादा फोकस अधिकारियों पर किया गया है इसके बाद में सामाने जो भीमा कमपनी है इसमें परबंदक मैनेजर और इससे उपर के कार्मिक आएंगे तो सामाने भीमा जो कमपनी है सामाने भीमा कमपनी जर्ल इंसोलेंस कमपनी सामाने भीमा कमपनी इसमें मैनेजर से उपर के अधिकारी करमचारी नहीं है मैनेजर से उपर के परबंदक के उपर से परबंदक के उपर के ठीक है इसके बाद में बात करते है छह में ऐसे कोई भी करमचारी जिनको डियर नेल्स अलाउंस जो डिये जो मिलता है सत्यासी सो रुपे से ज्यादा मिलता है उनकी जांच की जाएगी ऐसे कार्मिक ऐसे करमचारी ये कार्मिक जादिकारी इनका टर्प डिये हैं डेर्नेन्स अलाउंस मेंगा इजबता है 3700 ज्यादा ढका है 2700 ज्यादा उनके खिलाब जांच य caso यह याद मत करना कि उल्प Unlike इसमें अधिकारों को ज्यादा फोकस किया जाता है न कि करमचारियों को खिलाउ जांच यह जाती है 2 के देखिये तो अगली यह note लगा कि आप ऐसे डारेक्ट लिख सकते या चाहिए तो इसा देख सकते इसमें कुछ आपको धारा और काम की नजर आती है तो अब डारेक्ट लिख सकते हैं यह report note लगालो note अपनी report रास्ट पती को इसका मतलब यह अपनी report की इसको सब बीट करेंगे प्रसेडेंट को और प्रसेडेंट इसे सनसद में रखाएंगे राश्ट पती से संसद में रखाएंगे राश्ट पति द्वारा इन्हें इसको संसद में रखवाय जाएगा यह बात यह आंतक समझ में आ गई है अब इसका सची वाले भी होता है शिकायत आप इसके वेबसाइट में जाके भी कर सकते हैं इसमें आप पैचान गूप भी रख सकते हैं और पैचान उजागर भी करवा सकते हैं यह दोनों भी बात यहां पर हमज़ लेड़ी है यह बात आपके CVC को लेकर होगी जो मुझे समय में आ रहा था मैंने आपको बता दिया है अब अभी तक को जो CVC उनकी लीश्ट देखते हैं तो अगली हेडिंग अपनी क्या रहेगी यह सी वी सी देखो किता जोरदार यह आख है यह निली आख बनाए गई है और यह सारी सारी बात यह पर डिजिगनेशन सारी लिस्ट यह सारी सारी लिस्ट यह पूरी लिस्ट इसको आपको लिखना भी इसमें जो फर्स्ट है वह देखो एन एस रहा होग यह 64 से 68 तक रहे है फिर एस दत्तु 1968 से 9072 के बीच में रहे पके आचारी यह 1932 से 1977 तक रहे यह इंपूटकर 37 से 80 के बीच में रहे फिर आरके कि अब्बे से पिछार के बीच में रहे आछ एनिविट्रल ये इन सब्टमर में निस्फो ठ्यार्वं से दो जार डो से तक रहे पी संकर दो जार जांकि ब्ला ये दो जारघू से दो जार पांच रहे पित्यू शिना ये 2006-2010 तक रहे पीजे थोमस 2010-2011 तक रहे परदीव कुमार 2011-2014 तक राजीव 2014-2015 तक केवी चोधरी 2015-2011 तक संजेक उठारी 2020-2021 तक तुरेश अन्पटेल 2021-2022 तक और परवीन कुमार शिरिवास्तव ये दिसंबर 2018-2022 तक है यह थोड़ा सा देखना चाहों तो इनकी लिस्ट आप देख सकते हैं कि अलावा इसका वोई लोगो अगयरा बन वो दिखाई देरा तो देख सकते हैं एक अंद्रिया सतरतायव लिखाववा है सत्य मेव जयते हैं आई एस बनते हैं तो आपकी टेबल के पीछी यह लगा होता है कि यह उख्याल है कि आज बाती टम लिखाववा है और के संतानम समीती लिखिवी है और और लिए और तो कुछ को टीवी सी डोट जी ओवी डोट इन इसकी वेब साइट है यहां पी आपके कर सकते हैं इसके बाद में जो अपना कमिशन आएगा वो आएगा केंद्र यह सूचना आयोग है इसका मतलब पीवी सी मेरे साब से क्लीर हो गया अब अगला जो आयोग आएगा वो आएगा अपना नेक्स्ट आयोग इसकी बात करते हैं तो जार पांच का केंद्र यह सूचना आयोग है इस सूचना आयोग है इस तरह अचना क्या है त्रेक्ट्र कैसे होगा इसमें धूठी की प्रिक्रिया क्या क्या होगी इसनार इकRe सूचना आयोग या सूचना अधिनियम बात कर लेते हैं और ऐड़िंग क्या रगरेंगे केंद्री सूचना आयोग कर लेते हैं इसके बाद केंद्री सूचनायक तर्चा करते हैं कि हर एक उसके बाद में ब्रेक करी लेते हैं सेली मिलते हैं कोड़े देर के बाद में करते हैं इसके बाद Hmm करते हैं जस्म mitigation एैं आच करते हैं झाल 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 चलिए ब्रेक ओवर हो गया, अब बात करेंगे अपन, केंद्रिये सूचना आयो की चेंटरल विजलेंस कमिशन की, ठीक है, तो ये वाला जो है, ये काफी इंपोर्टेंट भी है, अपनने इसको डिसकस भी कर लिया है, तो सबसे पहले आप चाहें तो इसका एक्ट देख सकते हैं, केंद्रिये सूचना आयो 2005 का, इसमें कैसे में बन्यूक्त किया जाते हैं, कैसे इनकी योग्यता होगी, इसका मुख्याले कहां पर होगा, पदावधी कैसे होगी, मुख्य सूचना आयो क्या होंगे, तरपत कौन गिलाएगा, बच्चे कैसे अटाय जाएंगे, ये सारीक सारी बाते अपनी यहां पर कर सकते हैं, तो सबसे पहले अपन इसका एक मोटा मोटी बात करें कि अंदरी सूचना आयो की, तो इसका पहली बात होगी, समीदान में उलेख ही, है ही नहीं, तो Constitution में उलेख नहीं है, इंदरी सूचना आयो का, इसका मतलब यह एक है, हां विधिक, जनस्ता है, ठीक है, चेचुएटरी कमिशन है, दूसरा, इसका गठन, तूचना के दिकार, अधिकार अधिनियम, 2005 के तैथ, कि तैथ किया गया, कि इंदरी सूचना आयोग है, यह एक, इसका गठन है, उसका गठन है, इसका गठन के दिकार अधिनियम, 2005 के तैथ किया गया, इसका हम दो 2005 में RTI एक्ट पारित किया गया, जिसमें टोटल 6 धायो, लगबग 31 के असपास धाराएं, और 2 इसमें सिडूल दिये गए, इस आधार पर इसका गठन किया गया, तो अब सारी सारी चीज़े अपने इसमें देखते चलेंगे, पर सबसे पहले क्या, यह तो इसक इसका एक बेसिक सी बात हो गई, अब बात कर लेते हैं, इसका जो केंदरी सूचना आई हो गया, इसको अपन डाउलोड कर लेते, PDF को उसमें देखते हैं, औरीजनल एक्ट में क्या लिखा हुआ है, तो चलिए, यह चलिए, आधान सेख एक चीज को देखते चलेंगे, और लिखते चलेंगे, नहुझ मत आगया आपके, इंदरीय सूचना योग पढ़ेंगे, इंदरीय सूचना आई हो उलेक समीधान में नहीं किया गया, और एक कैसी बोड़ी है, ओब यहीज़ी बात है, एक स्टेचुएटरी बोड़ी है पार्लियमेंट इसका गठन किया है पार्लियमेंट के लिए लो पास किया इसको अपन देखने वाले है धारत सरकार का लेटर आया है विद्यो और न्याय मंत्रा लेका गवर्मेंट आफ इंडिया मिनिस्ट्री ओफ लो एंड जस्टिस देखो आपको साइद यह साप भी दिख रहा होगा बड़ेक्स रोम में है जूम आउट इन कर लेना तुम अब दिखाए दे जाएगा यह है और राइट टू इन्फोर्मेशनेट दोजार पांच एक्ट बाइस दोजार पांच यह नमर का है वोडिफाइड यह छोड़ दीज प्राइट टू इन्फोर्मेशनेट दोजार पांच यह देखें यहां से अपने को शुरुआत करनी है तो सबसे पहले बेसिक बात क्या करेंगे अध्याए एक अध्याए दो अध्याए तीन अध्याए चार अध्याए पांच अध्याए च्छे टोटल धारा 31 अनुसुची दो तो सबसे पहले क्या लिखेंगे सबसे पहले लिखेंगे कि आर कि आई एक्ट कि दोजार पांच कि में टोटल जो अध्याए हैं एक्टर कि इसंग्या कितनी है ए कि इसमें कि आरा कितनी है कि अध्याइब पीस और अनुसूची कितनी है कि तो कि अध्याइब कि इसका मतलब इसका मतलब यह कि आर्टेक दोजार पांच में टोटल चेप्टर कि संग्या कितनी है हैं तारह कितनी हैं इस और इसमें सिड्यूल कितने हैं अब आज आते वापस यह तो होगी एक बेसिक बात इसकी अब एक एक पर बात करना शुरू कर देतें यह देखिए अराम से इसको देखते चलेंगे एक एक वर्ड को दल्दी बादी तो बिल्कुल नहीं करनी है पूचाने के लिए यह काम किया गया है और बाहरत के संविदान के लोगतांत्र गणजी की स्टापना कीर सबसे पहले बात है प्रारंबिक अध्या एक संक्षिप्त नाम विश्थार प्रारंब इसमें क्या क्या लिखावा इसको देख लो इसका संक्षिप्त नाम क्या होगा और यह इसका विश्थार जम्मू को स्मीर के शिवा संपूर्ण भार्ट पर होगा जो बादकल जदा खास बाद यह परीवास में बढ़ा है कि यह आपको पर नहीं है को यह सूचना दिकारी की बात है मुखे सूचनायुक्त की परिवासा akshman Prakadhij की परिवासा है राज्य पाल की परिवासा है उन थह सारे बते अपर इपह लेखी गई है अकट अध्याइदो में यह सारी सारी परिवासारी दी गई देगे सीद्द हाथना अध्याय Suite में अध्याइद्धू की धारा टीन सूचना का दिकार क्या है लोग प्रादिकरी की बाद डिЕता उसके बाद में अनुरोध का निप्टान कैसे किया जाएगा उसके बाद में पहुंचा सुविक्रती पर्थक्रणियता धारा दस अरा ग्यारा परवेक्ति मदब थर्ड पार्टी सूचना यारे समें था पिछली बार इसके बाद सीधी बात करते केंद्रिय सूचना आयोग यह लीजी मैंने का ना धारा बारा अपने लिए सीधी काम की यहां पे है किससे मिलकर बनेगा मुख्य सूचना आयोग्त और से अनठीक मतलब 10 से ज़्यादा नहीं होंगे होन्य सूचना थो विज्यान परद्यों Europered एवनर सेवा पिस् while no सब्सक्राइब कर लेते हैं तो सबसे पहले एडिंग आली धारा बारा इसमें लिखे धार धारा बारा में साप साप लिखा गया है कि साब यह जो केंद्रिय सूचना आयो गया इसकी स्ट्रेक्चर कैसा होगा तो धारा बारा में पहली बात तो लिखी गई है तरंचना को लेखकर तरंचना का मतलब यहां पर क्या लिखा गया सद्धस्यों की संख्या एक प्लस दस होगी यह लिख लेते हैं तरंचना अर्थार्थ सद्धस्य संख्या कि इतनी होगी वन प्लस वन प्लस टेन इसके बाद आपको द्यान रखना कि इसमें अधिक्तम होगे वन प्लस टेन कम भी हो सकते हैं वन प्लस टेन उसके बाद में इसी धाराबारा में लिखावा कि साब न्युक्ति कैसे की जाएगी न्युक्ति के बारे में बात है तो धाराबारा में दूसरी बात दखिने करिगा इनकी नियुक्ति है वह राष्टर पती द्वारा कि जाएगी यह तो लिखावा शाब शाब टीन लोग की तिफारिशक पर एक परधान मंत्री कि खुद होंगे समिटी के देख्स एक होंगे इपक्स के नेता और एक कोई मन्नोनीत के बिनेट मंत्री यह सिधा काम किया जाएगा इसका मंदूर न्युकति किसके द्वारा की जाएगी राष्ट पती द्वारा रास्ट्पति निप्ति करेंगे पर रास्ट्पति अकेले नहीं करेंगे रास्ट्पति द्वारा रास्ट्पति एक सम्मीति की सिफारिश पर करेंगे एक सम्मीति की सिफारिश पर और इस समीति में तीन लोग होंगे, एक परदान मंत्री, एक विपक्स का नेता, और एक परदान मंत्री द्वारा मनोनित को एक केबिनेट मंत्री, पीम लेके आएंगे, पीम मनोनित केबिनेट मंत्री, नियुक्ति राष्ट पती, एक समीति की सिफारिश पर करेंगे, इस समीति में तीन मेंबर होंगे, यह एक परदान मंत्री खुद होंगे, एक विपक्स के नेता, और एक इन के द्वारा कोई मनोनित वेक्ति होगा, इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि विपक्स के नेता का अगर पद मालो खाली है, या विपक्स के नेता को माननेता नहीं है, तो फिर यह माना जाएगा सबसे बड़े दल का नेता, दूसरे सबसे बड़े दल का नेता, या फिर सबसे बड़ा दल तो हो गया, जिसने सरकार बना ली, और दूसरा सबसे बड़ा दल हो गया, वो यहां पर हो गया, मैंने पिछे भी आपको बात उता दी, तो दूसरा सब से बड़ा दल क्योंकि जनरली एक्ट बनाते टाइम यह ध्यान रखा जाता है कि अगर प्रोपर आपको पास दस परशेंट शीट नहीं तो आपको विपक्स की मानिता देती नहीं है सरकारे कोई सीव सरकार हो चाहिए बीजेपी हो तो कॉंग्रेस को नहीं देंगी कॉंग्रे कि इसके बाद इसी 129 में तीसरी बात लिखी गई है कि जो तो सूचनायो के कार यह हैं तीसरी बात क्या लिखी गई है वह भी लिखे लेते हैं सूचनायो के जो घर यह हैं सूचनायोग का जो अधिक्षण का कारी निदेशन का कारी परबंधन का यह मुख्य सूचनायोग करेंगे ध्यान रखना आपको तो कारी लिखना ठीक नहीं रहेगा ऐसा लिख लो सूचनायोग का अधिक्षण का अधिक्षण का यह काम कोन किसके द्वारा किया जाएगा मुख्या सूचनायोग के द्वारा यह थोड़ा ध्यान रखेंगे आपके अधिक्षण का यह कार यह का मतलब सूचनायोग जो है इसका निदेशन परबंदन और अधिक्षण का जो प्रद्वारा किया जाएगा इसके बाद इसे द्वारा में इनकी योगयता का उल्ले किया गया एक चाहब योगयता है वो इनकी क्या होगी यह बात यहां पर लिख अब चोत्ती बात लिखेंगे योग्यता क्वालिफिकेशन वैसे तो कुछ साफ नहीं लिखेंगे पर ऐसा लिखा कि विधी विज्ञान प्रोध्योग्य की समाद सेवा पत्तर कारिता परसाशन आदि में कोई अन्वा होना चाहिए तो किस-किस में विधी में कि विधी कि विधी विखेंगे प्रोध्योग्य की कि पत्तर कारिता लो है साइन्स है टेकनोलोजी है पिर पत्तर का जनलीजम है या फिर प्रसाशन है या फिर समाद सेवा है एडिमिनिस्ट्रेशन प्रसाशन इसमें विशेष अनुबव इसमें विशेष अनुबव हो गई नियुक्ति की सम्मीति की सपर हो गया सूचन आयोका निदेशन परबंदन अदिक्षन मुखे सूचन आयोक के द्वारा क्या जाएगा योग्यता की बात हो गई इसके बाद इसकी बात लिखेगी कौन इसके सदस्य नहीं बन सकते यह तो कोई कि यह तो कोई MLA है MP MLA या कोई ऐसा भी हो सकता कि साब कोई कारोबारी हूँ अब अब颜ॉट का कारोबार कर रखा है या कोई लाब का पद न ne प्रांप्र कर रख और वर आज्जतिक दलसे जुड़ा हो और आफending का पद इसक्रावारी को या फिर कैसी ने जी मैं अनलय कोई कुछ नख़कों कि या टीरतिकक दल से जुड़ा में हो हो ये वाले इसके मेंबर नहीं बन सकते क्या योगेता होगी ये भी लिखावार क्या योगेता होगी तो आप नहीं बन सकते ये भी आपे लिखा हुआ है इसके बाद में बात करते हैं किसाब इसका headquarters कहाँ पर ये भी आपे लिखावार मुख्याले अगली बात क्या लिखेंगे इसका इसी में पांचवी बात फिप पॉइंट क्या लिखेंगे इसका उख्याले पांचवी बात क्या ले तही दिल्ली और अन्य स्थान पर भी स्थापित हो सकता है अन्य इस्थान पर भी इस्थापित किया सकता है इसके बाद में आशाइक सब इनको जो ओथ है सपत है तो आफ राश्ट पति के दोफ़ा दिलाई जाएगी तो अगली बात लिखेंगे इनकी अग्ली इसी में सपत राश्ट पति मिला कि वापस एक्ट पे आते हैं यह अपने देखो बारा पड़ा क्या क्या पड़ा बारा में साथ बाते देखिए अपने प्रवार क्यों हो गया क्यों हो गया अपने कर लिया कि निकाय होगा और ऐसी सत्य करते होंगी जिसमें एक मुख्य सूचनायोगत होगा आप मिलान कीजिए और दस अन्य सूचनायोगत होगा लिख लिए कि नुटिराश्ट पती दोरा की जाएगी और इस सम्मिति की सिपारिश्प की जाएगी मिलान कर लिया केंद्रिय सूचनायोग के कार योगा सादान अदिक्षन निदेशनन और प्रबंदह मुख्य सूचनायोगत होगा जिसकी साईटह सुचनायोग दौर रखिजाएगी ईसी साइसे प्रियोग और ऐसे सभीकार ये करेगा जो इसको केंद्री सूचनायुक्त से इसा दियम के दीन करने के लिए दिया जाता है यह बात अलग से करें इस ऐसे संकाय राजी दानकर सदस्य नहीं होगा की राजनितिक दल से संब्ध होगा की कीदूचनायुक्त si यह सब्तिया नहीं है अभी लिख लेते इसको आप खोड़ा सा सपत वाला देख लीजी वापस से यह जो अपने ओथ लिखा इसको एक बार यह से काड़ दीजिए ठीक है मुख्याले कहाँ पर होगा नई दिल्ली में और यह चीज और एंड कर सकते हैं के अंदर सरकार के पूरो अनुमोधन से के अंदर सरकार के कि अनुमति के बाद कि अनुमति के बाद कि अन्य स्थान पर भी अन्य सहर में भी कि देखे एक चीज और बताओं आपको मैं कि देखिए कि मुझे बताना था नई दिल्ली नहीं लिकावा है क्यों कि उसमें ने दिल्ली का दिल्ली लिकावा है पर ठीक है यह माइनूर बात पें। कर सकते हैं एक चीज camping अनुषार तो यह हो तो यह हो गया मुख्याले यहां पर होगा एक चीज और थोड़ी सी मुझे नहीं जचरी है यह जो लिखा हुआ है ना यह वाला और इसको यह हो गया यह हो गया इसके बाद यह वाला हो गया कि यह चीज जो मैं आपको बताना चाहरा था मेरा मतलब यह था कि अपने वह बात लिखी कि इसके कारियों का अदिक्षन नियंतर्ण करने के लिए वह बात में आपको दिखाना चाहरा था कि सरंचना होगी एक न्युक्ति राष्ट पती द्वारा सम्मीति की सिफारिस करेंगे यह मुख्य सूचना युक्ति होगे और इसके लावा योगर्था की बात अपने कर ली और इसके अलावा विशेशन ओं की बात अपने को सद्द शी नहीं में बंशेक्ता ये बात कर ली हैं एक चीज मैं मिस कर रहा हूं तो यह यह स्क्रीन जदा बढ़ी लो उसकी साहिता के लिए अन्य चुनाव आयुथ होंगे ऐसा लिखेंगे कि जो मुख्य सूचना आयुथ हैं आप को ये बताय था कि कार्यों का निदेशन परबंद नदिक्षिम करने के लिए होंगेए उस यसाएता के लिए एक लाइन वो यह टो इस हसा के लिए लने अब बात करते हैं पंड्यकि पदावदी को लेकर अगेत फ्रसक्रेत 13 13 basically बताती है अपन को पदावदी के बारे में यह पर इंट्रेस्टिंग है इंट्रेस्टिंग इसलिए कि पहले इनका कार्यकाल अलग था अब इनका कार्यकाल अलग कर दिया यह थोड़ा सा जान रखना पड़ेगा अपन को जब इन वर्स का कार्यकाल और अपने पद पर उन्हें नुक्त भी हो सकते हैं पर अब यह एक्ट में नहीं है तो देखिए क्या लिखावा उसको और 2019 में बदलाव आ गया वह बदलाव यह नहीं देखिए पदावदी यह क्या लिखावा देखिए मुख्य सूचनायुक्त जिससे पद ग्रेंड करता है पांच वर बात और आपको बताओं यह हो गया को के सूचनायक सूचनायक पर राष्ट पतिया उसके द्वारा यह सब पत्तों लिख लेंगे भी किसी राष्ट को अस्ताक्ष्ट्याग पत्त्र नहारा 14 के तैजिन को हटाए जा सकता है और वेतन बत्ते फिक्स होगे यह वेतन बत्ते आपको बताओं अभी आप लिख लेते हैं 13 अपन लिख रहे हैं 13 13 13 में पहली बात आप लिखेंगे पदावदी तो ऐसा लिखेंगे कन्फ्यूज नहीं होना है मूल एक्ट में मूल एक्ट में या ब्रेकिट में 2005 बाच में पार्यकाल कितना लिखावा था पांच वर्स देखें यह वापस माइपको बतादू मूल एक्ट में जो कार्यकाल लिखावा था यह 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 वाला आप इसको बहुत ध्यान से इसको देख लेंगे क्योंकि यहां से कोशन बनने की गुजाइस मुझे लग रही है पांच वर्स की यह लिखी हुए है और 65 वर्स लिखा हुआ है तो मूल एक्ट में क्या था 2005 में 5 वर्स और 65 लिखावा था पर अब बड़ा सा नोट लगाना है गडबन नहीं करना मूल एक्ट में 2005 में से लिखावा था परंतु 2019 में इसे तीन वर्स कर दिया तीन वर्स तो क्या बदलाओ किया उसको अपन एक फोर्म में अलग से ले लेते हैं धारा तेरा लिख रहे है ना धारा तेरा में ऐसे डिवाइड करके मैं बता तूता की कन्फ्यूज नहीं हो आप देखे धारा तेरा में ऐसा लिख होता की बहुत अच्छा आपके याद रहे जाएं iso 35 में क्या था अऔर 2019 में क्या हो गया कैसा कि आ पड़्यां के कि ये एक्ट में नहीं लिखा हूआ है एक्ट में इतना लिकावा ये यह अट में लिकावा था पास वर्श और 65 बडिए तरा को और साथ में दूसरी बात क्या लिखिए थी एक बात तो य कुकश कई लिखिवी थी छी दूसरी बात यह ली कुवी थी कि तो न युकत में न्युकत नहीं कि कहाच यह ओरीजनल एक्ट में यह लिखावा था चेंज कर दिया इसको देखो इस पांच वर्स के जगे कर दिया तीन वर्स और पुने नियुक्त भी हो सकते हैं एक बदलाव तो किया यह वाला और द्यान रखना इसका मतलब अभी एक नोट लगाने इसके नीचे की वर्तमान में ऐसा लिखो एक्ट में एक्ट में पांच पैसेटी लिखावा पर यह 2019 एक्ट में कुछ ऐसा लिखो यह 2019 के रूल है यह एक्ट है यह बहुत ध्यान से और यह रूल्स है रूल्स और जब भी रूल्स बनाए जाते हैं वो संसद के द्वारा फोर्म नहीं किये जाते हैं इसलिए अब वो सकता है कल को कार्यकाल 6 वर्स कर दे कोई संसोद नहीं करना पड़ेगा यह यह रूल्स है 2019 रूल्स लिखना आपको मोटेक्षरों में रूल स्टार लगाके 1 दूल्स कर दिया और पुनन न्यूपतेनी एक बदलाव तो किया यह वाला इसका मतलब कोश्न पूछे कि वर्तमान में एक्ट में क्या लिखावा है आप कहेंगे साब एक्ट में कुछ नहीं लिखावा है सभी बात तो यह लिखावा यह निरिष्ट हो गया अब एक्ट में कुछ लिखाव नहीं यह अलक्षे रूल बना दिये रूल की कोपी लियाई सरकार आसुद में आगई इसके बाद आपको ध्यान रखना किसाब जो अपुन्दन नुक्ति होई जाएगी एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है कि सपत है वो राष्ट पती द्वारा दिलाई जाएगी यह आप यहां पे लिख लेते हालांकि 2019 में और बदलाव किये गए हैं व्यत्तन को लेकर बदलाव किये गए हैं पर अभी मैं नहीं ल लिखावा था पहले यह लिखावा था कि एक तो गया यह वाला बदलाव कि यह वाला और क्या बदलाव यह लिखावा था पहले कि जो वेत्तन है ना वेत्तन वो मुख्य चुनावायूत के ब्राबर मिलेगा मुख्य सूचनायूत का वेत्तन मुख्य चुनावायूत के ब् मिलेगा तो देखे वेत्तन को लेकर क्या लिखावा था एक्ट में कि ज्ञान से सुनना तो मुख्य सूचनायुक्त जो है मुख्य सूचनायुक्त इनको तो मिलेगा मुख्य चुनावायुक्त के बराबर टीफ कि इलेक्षन कमिशन लिख राओं में मुखे चुनावरा वके बराबर और अन्य सूचनावट हैं कि इनको मिलेगा है जो चुनावायूग थेệnकि इनके बराबर 2019 में बद्दाव कर दिया रेका कि केंदर सरकार ते करें गियागा कि अंदर सरकार द्वारा कया जाएगा कार द्वारा कया येड एपिन बना लेना बहुत इंपोर्टेंट चैनले मोरत कम екст मैं कुछ नहीं लिखांगों रूओल लेक्शर काड़ीस में एक्ट तो राई नहीं वैसे एक्ट रहर है पर इस मामले में एक्ट नहीं रहा या आपको जुरूर ध्यान रख लेना है अब बात कर लिते हैं इनको भारा 14 की यह वाला समझ में आ गया हुआ आपके पीछ आते हैं तो इसका मतलब यह वाला लिखावा था यह वाला लिख लिए आपने अब बात करते हैं आप जवता से पहले देखिए एक चीज़ और तो अब इनका वेतन आपको मैंने बताई दिया और अब इनकी सपत और यागपतर यह दोनों और हटाना तो के सूचने सूचने अजय कुए ङक अब बात करते हैं जो शुचने गला है इसके द्वारा आपिक गुद्ध कि द्वारा त्यार्ड़ उलाव्ट्ध कई और राश्ट्पति और त्यागपत्र भी राश्ट्पति एक अब बात करते हैं मो अब बातकरिया दहारा 14 दो 12 त्यार बात कर ली आब बात करते दहारा 14 कि लिखे 14 झाल झाल इसका मतलब होता है कि मुख्य सूच नायकतों और अन्य सूच नायकतों को अपने पद से इस प्रकार से उनको अपने पद से हटाये जाएगा उसकी बात अपने यहां पर करने वाले तो बात वही है हटाने वाले दो पिछे आज़दार पटे राश्ट पती द्वारा टाय जाएगा अगर साबित करदाचार प्रूड मिस बिहेवियर या फिर इनकेपेसिटी है तो सुप्रीम कोर्ट से जांच करके टाएंगे और अगर Divalya, नेतिक अदमता, मानसिक, अक्षमता जाए ले लेता है तो उसको बिना जांच कैट आज़ेंगे तो इसका मतलब इनको फटाने केलिए वो इह दो बात है आप एकलियर करके लेंगे अपन फटाने केलिए दो बात हैं पहली बात हटाएंगे रास्ट पती रास्ट पती पर हटाने के बाते अलग लग है अगर साबित कदाचार है प्रूड मिस बिहेवियर है अबित कदाचार या ए समर्थता है तो सुप्रीम कोट की जांच के बाद राश्ट पती रटाएंगे तो सुप्रीम कोट से जांच के बाद रटाएंगे एक बात हो गई यह दूसरी मान लेते हैं की वो दिवालिया हो गए या नितिक अधमता हो गई या वित्य और ने वो लाबगापद ले लिया या कोई नियो जिन सुप्र कर लिया तो बिना जांच के राश्ट रटा देंगे चिर जांच के पतीन कोट दिवालिया हो गए और दूसरा नेतिक अधमता या लाब का पद दिवालिया हो गए या नेतिक अधमता इंसोलेंची बैंकरप्सी हो गई लाब का पद ले लिया या सारीरी क्या मानचिक अक्षमता हो गई सारीरी क्या मानचिक अक्षमता तो अटाएंगे तो आपस से राश्ट पती पर बिना जांच के अटा देंगे तो बिना सुप्रीम कोर्ट की जांच के बिना सुप्रीम कोर्ट की जांच के है कि है कि जब तक यह जांच चल रही होती है सुप्रीम कोर्ट की तब तक कि राश्ट्पती निलंबित कर सकते हैं यह आधर राष्टष पेषिया करसकते हैं राष्ट्पती कें ज्शक ने एंट्रेस्टल अधिए उप सुप्रीम कोट प्रूड मिस्ट बिएवियर किया इसको यहां पर प्रिवासित भी किया इस एक्ट में अलागि पिछे वाले में भी है यह मने आपको ओलेडी जब अपने आर्पेसी पड़ा तब मने क्लीर कर दिया था एक चीज यहां पर फिर भी लिखना चाहो तो लिखो कि साबित कदाचा किसे का जाता है यह जो साबित कदाचार है यह किसे का जाता है सुप्रिम कोड जांच कोंचिन उच्छेचे करेगा बहुत बार मैंने बता दी 145 से अब यहां पर साबित कदाचार क्या है चबित कदाचार अबित कदाचार दो ही बाते यहां पे कलि het अबित कदाचार को लेकर पहली बात तो यह हैं वह कोई नियोजन सोिकार कर ले नियोजन वै esse को कमपनी है किया पोपोर्फ कोई कॉर्परेट श्रीम है उसमें अपनाऄ documents दिखा दे या फिर bother सरकार उसके ओर चेट कोई समीधाय करार कर ले तो या तो कोई निगमित कोंपनी है उसमें कोई सदस्य बन जाए या उसमें इसमें पना हीद दिखाए फेहली आओ या भारज सरकार या किसी अन्य सरकार या राज्य सरकार इनकी तरफ से कोई सरकारी में कोई समीदा वगेर कर ले, कोई कॉंट्रेक्ट वगेर कर ले, तो ये क्या कहलाता है? अर्थार्थ बारसरकार या उसके और चे कोई समीदा वगेर कर ले, करार एग्रिमेंट और कोई कॉंट्रेक्ट कर ले, या फिर कोई निगमित कमपनी में कोई हिस्यदारी ले ले, लिको निगमित कमपनी में हिस्यदारी, तो इसमें ऐसे कंडिशन में इसको रिमू कर दिया जाएगा अब बात करते हैं अधारा 12 हो गई धारा 13 हो गई धारा 14 हो गई एक नोट लगा लो लग से कि यह जो सूचना जो आयोग अपन पढ़ रहे हैं इसका सुप्रविजन का कारिय किसके द्वारा केंद्रिय सूचना आयोग पर प्रवेक्षन कोन करता है कार में को प्रशिक्षन विभाग मतलब अगर आगर आई एस बनते हैं आरेस बनते तो डियो पीटी जो है वो इस पर का कारिय करता है अलग से नोट लगा लो एक चीज दिमार्ट में तो लिख लेते हैं कि लिखे सूचना आयोग पर निरिक्षन और प्रवेक्षन एक बार मुझे लिखने दीजिए का कारी है कार्मिक प्रस्रिक्षन एक विखाग और एक विखाग और एक विखाग प्रस्रिक्षन कार्विक पर्षिक्षन विभाग जो है उसके द्वारा कंद्रा परर्षिक्षण विभाग द्वारा मत्राले द्वारा ड्पार्ट्मेयन ड्यito-pt जो है तो पर क्या करेगा डीनों करेंना चाहे हूँ कार्मी और प्रस्रिक्ष्ण विभाग केता है संगतन ठीक है ठीक ठीक समझ गें कार्मी और प्रस्रिक्ष्ण विभाग द्वारा केकिया लिख कृमें कर्मी और प्रस्रिक्ष्ण के क्या प्रस्रिक्ष्ण deprived रख शकते अब सीधा चलते है पन्रेंह dwar शोचनायोग के क्रते कारिय किसकिस हैं गार तरा तूचनायों के कारियों के बारे में अब अपन धारा ठारा पर चलते हैं कोई भी चीज बच नहीं जाए मतलब यह जरूर धान रखना को कि अधावदी सेवा सत्य आगई तूचनायों की कि अधाओ आ कि देखे सूचनायों की सकतियां करते और अपील सास्तियां तूचनायों की सकतियां क्रते तटे कारिये लिखावा है को सूचनायों की सकतियां और करतेabeth 17 कि ऌह अपील पनीस में लिखी गई यह यह देख लेंगे थोड़ा था corresponding owner जुर्माना लिखावा ये भी देख लेंगे फिर राजी सूचनायोगा गया तो 18-19-20 तीनों हल्का सा देख लेंगे वैसे 18 देखेंगे तो चल जाएगा तो आप एडिंग क्या लगाएंगे अगली एडिंग लगाएंगे धारा अठारा क्रते केंद्रिय सूचनायोग जो है इनके functions क्या होते हैं कार ये क्या है तो धारा ठारा में केंद्रिय सूचनायोग के क्रते लिखेवे हैं अब इनके क्रतियों के लीस्ट जो अपन देख सकते हैं किसाब ये निमली खिते कुछ issues होते हैं उनमें ये शिकायते या जांच कर सकते हैं इसका मतलब होता है कि धारा ठार लेकिन वापर लिखा कि निमली खित मामलों में जांच कर सकते हैं या शिकायते प्राप्त कर सकते हैं इसमें सीधा सीधा लिख सकते हैं कि ऐसा लिखे कि सूचना योग मैं थोड़ा लिखवाता हूं इसमें से लिखे सूचना योग निम लिखित कामलों में क्यायद प्राप्त कर सकता है पहला तो अगर लोग प्रादिकारी कि नुपती नहीं कियो अभी आपके समझ में ऐसे आएगा नहीं इसको देखते हैं जैसे माल लेते हैं यह विभाग है वन विभाग फॉरेज डिपार्टमेंट और द्यान से इसको समझ लेना है आपको पिता कि वनवी वाग में बहुत सारे कारी यह होते हैं बहुत सारा बजट आता है अब जनता इधर खड़ी है जनता यह है जनता को चाहिए वनवी वाग से सूचना है अब पास कितना बजट आया कितने पुद्य लगाये कितनी नर्स स्वास्ते विभागो आपको अपने विभाग में एक अधिकारी रखना है या पर यहां पर आया इसको पूछा तरह आपके विभाग में इस साल कितनी नरसरिया त्यार की है कि इसकी जिम्मेदारी क्या है इस सूचना को लिख के देगा कि हमने भी इस नर्स्रीय त्यार किया है सूचना इसको मिल गई मालो ये चूचना नहीं दे कि इस आजमी के पास यह पास्प्शन होता है कि इस नहीं दी इस उपकर वाले पाच जाएगा कि सर मैं पील कर रहा हूं आपके पास में यह वने वाकता है इसने घिकर साथी यह नहीं दे चो पिर शीधा उपर उपर का उपर जाने के दो रस्ते एक ये रस्ता और एक ये रस्ता ये रस्ता जाता राजय सूचनायोग में ये रस्ता जाता केंद्रिय सूचनायोग में आपको जिसमें मर्जी उसमें जा सकते हैं दोनों मालों की पैरलल है। ludatיה हैं की सब्सक्ष जाएंगे कि सदार प्रभाब तो यही तो है। पहला तो यह कि सब fewer वह बागवाले किसा हमारे पास करमचारी नहीं हूँ है इननुरा ने उनकी नहीं कि यह तो यह फे से इदर चली focus पहली सर्थ यह अगर आपने लोग प्रादिकारी को नुपती नहीं कर रखा तो दस्ताई नहीं है सिदा सिदा जाओ इधर से इधर से इधर एक तो तब सूच आप अपनी सिकायच कब कर सकते पिच्छा हो पिच्छा हो कुछना यो को निम लिखित मामलों में आप सिकायच कर सकते हैं वो शि है अबर इसने बिल्कूल यह सुखना प्राप्ति न कराивать को यह क्या करना तुम्हें नर्सरियों के आने का की बात है इसने अइसस्विकार कन दिया और दूसरी बात तो फिर आधन इसने लिन लिए तो वह पस रस्ता इदर से जाने का लेगा लेगा प् bullish तीसरी बात ही है कि इसने खा कि ठीक है देदेंगे सूचना अभी तो आया है लेटर अगले साल तक बताते हैं इनको समय में सूचना दी नहीं तो अब इसने लेट लेट कर रहा है इसने फाइल अपने ड्रोवर में रख दी तो आपस इधर चले जाओ या कि इधर चले जाओ पाच्वी बात पाच्वी बात अचानक लाइट चली गई लाइट तो वैसे पहले भी गई थी अब यह आपको पता कि लगातार आठ या नो गंटे की क्लास चल गई बीच में पहले दो गंटे की हो गई तो यह इन्वेटर का बेटकर भी पूरा होने को आया यह बीच में सारा सब कुछ बरगाईब हो गय अब महते है आपनी तो यह अपने लिखा कि अठारा में यह लिखा वात है कि सूचनायो के कृतियों के बेरें बात की गई अप्येंट्री सूचनायों के जो क्रते हैं वह किसप्रकार 18 में में निम्लिखित जो मामले उनके खिलाप आप सिकायत प्राप्त कर सकते है तो शिकायत प्राप्त करने के लिए आपको पताए कि जैसे अपने एक्जाम्पले रहते हैं फोरेस डिपार्टमेंट का बन विभाग का यह माले हैं कि या तहुँ सूचना कि कि इस विभाग नियुकती नहीं किया तो आप स्टेट वाले AIG में जा सकते हैं या आप सेंटर वाले AIG में जा सकते हैं aí दूसरी बात आप माल सब्सक्राइद यह जो अधिकारी यह वाले अधिकारी और यह बिस वन convergence तैने कर नहीं कर रहे हैं तो आप यहां पर जा सकते हैं तो यह इस अधिकारी ने आपको सूंचना बामग दी या सूंचना देर में बहुत डिले कर दिया या बेला तो इस आप से ज्यादा ले ली या कम सूचना दी या चाहिए की सूचना नहीं दी इस प्रकार के जो सारे मामले हैं इन मामलों में केंद्रिय सूचना योग में आप अपील कर सकते हैं आप शिकाइत दे सकते हैं कुछ शिकाइत की बाते जो अपने लिख लेते नंबर एक अब य ये विभाग ने कि लोगप्रादिकारी निवसमें किया मलति है कि विभाग ने लोगप्रादिकारी यह निवसमें किया पहली बात तो और इस चुभागवाले महरे पास करमचारी नहीं है सर हम P.I.U कहां से न्यूक्त करें आप सीधा वापे सूचना के लिए आप आवेदन वापे कर सकते हैं सीधा आप अपील कर सकते हैं दूसरी बात है कि साब अगर ऐसा हो सकता है बूसरा का आवेदन आपने दियार आवेदन को तो दूसरा है आवेदन एस्विकार कर देना को अरू अवेदन कि और स्विकार कर दिया थी आप का अवेदन लिया लोचो डिया खिशा Dazu आप कर सकते हैं और किया भाइऐ रूंचे कूछ आपको साही समय पर नहीं दी है उना पंद सोचना नहीं देना समय पर है cu कि तो थी बात कौछ तो थी 4 बात इए कि और कि आप से फीस्जाल चार्ज करली मतलब आंक से पैसे ज्यादा ले लिए तो वीस आप से अधी Social या एसा है कि साव आपसे अपको ब्रामक सूचना देदी जुठी सूचना देदी फाल साप को इनफर्मिशन देदी पीस ज्यादा चार्ज कर दिया या फिर गीवन टाइम में आपको इनफर्मिशन नहीं दी या फिर आपका जो अप्लिकेशन फोर्म उसी को रिजेक्ट कर द इसे मामले में आप सूचनायोग में जाके अपील कर सकते हैं दूसरा यह कि माल लेते हैं आपने शिकाई तो करी नहीं पर सूचनायोग को खुद को एसा लगा कि हमें स्वेम को जांच कर लेनी चीज़ इस मामले की तो ऐसा है कि वो स्वेम को अगर समाधान हो जाता तो सोत संग्यान लेकर भी किसी मामले में वो जांच कर सकते है तो आपको ध्यानकना सोत संग्यान वाला अगर कोई ऐसा मेटर होता तो सोत संग्यान करके भी जांच कर सकता है उसको स्वेम को ऐसा समाधान हो जाए कि जांच क कि समादान हो जाए कि जांच करनी चाहिए तो जांच की जा सकती है इसी मामले की शिकायत प्राप्त की जा सकती है अब जब यह जांच करेंगे तो आपको पता कि जांच शिविल प्रकिरिया सहीता 1908 के जांच की जाती है इसका मतलब है कि ऐसे में इनको सिविल नाय ले की सकती प्राप्त हो जाती है सिविल नाय ले की सकती का मतलब है कि सज्जा तो नहीं दे सकते हैं यह पर सम्मन जारी कर सकते हैं दस्तावेज का प्रक्टिकन करवा सकते हैं, इसके अलावा कोई तूचनाई मांग सकते हैं, कोई दस्तावेज रिकोर्ड मांग सकते हैं, कोई गवाई ले सकते हैं, यह सारे काम, तो जब यह जांच कर रहे होते हैं, जांच के समय, प्राप्त होती है और वो सिविल परक्रिया सहिता 1908 स्यक्रीय सहिता 1908 के तहत अब यह hours हाउर ऑ जाते civil वाले में यहां पे आप लिख सकते हैं कि आप संब्मझ जारी कर सकते हैं कि अ स्कादम गष लेसकते हैं कि रिकार्ड मंगा सकते हैं ऐक बात और और अगर यह कोई जांच कर रहे हैं वह ऐसी कोई जांच जो कानून से ऐसंगत है तो भी जांच की जा सकती है अर्थार्थ नोट लगाओ एक लाइन में और ऐसा लिख सकते हैं नोट में कि जांच करते समें अगर अधिनियम से अगर यह थोड़ा समझाता हूं कि अगर संगत हो तो भी तो भी कि रिकोर्ड प्राप किया सकते हैं अगर मतलब क्या है कि मालते की जांच कर रहे हैं और जांच करते टाइम उनको लगा कि सब यह वाला अगर जांच करते धारा 19 आप ध्यान रखेंगे जो अपील को लेकर अपने बात की अब बात करते हैं धारा 19 की 19 consist palace अपील को लेकर है अपील पहली बात थो यह कि कैसे कैसे का प्रोसीजर क्या है अपील का मैं ने क्या बता दिया विभाग वाली बात करते है सबसे पहलिए विभाग में पियाइव आपको मिलेगा आगे बेठा उसके बाद में अपी लिये दिकारी मिलेगा अपी लिये दिकारी उसके बाद में ये भी नहीं सुनता तो फिर आप या तो तो केंदर की बात करें या फिर राज्य में तो आप वहां पर फिर या तो केंद्रिय सूचना योग में केंद्रिय सूचना योग में या फिर राज्य नायोग में आप जा सकते हैं तो दारा 19 में अपील के बारे में लिखा हुआ या पर लिखावा या पी-ाई-ई-उ पी-ाई-उ चै ट्रै निवे दिगारी के पास जाएंगे या तो फिर केंद्रिया सूचना योग में जा या फिर आप राध्य सूचनायोग में जा सकते हैं इसके लिए अवदे भी लिखिविक साब पी आयो की अपील आप 30 दिन ऑप्रज सूचनायों में ते अपना कि अपील कर सकते हैं अंतिन धारा धारा 20 जुर्मानों को लेकर है कि क्या सास्टी क्या हो सकती जुर्मानें तो धारा लिखे धारा 20-22 कि अपर सास्टी जुर्माայणें के बारे में लिखावणें इसका मतलब किसब कैसे किसुर्माने अधि रोपित होंगे कैसी नियुकैंगे यां पर किसाँ अगर कोई सूचना नहीं देता तो दो सो 190 रुपे से लगा के 20,00 तक और अधिक्तम झूर्माना लगा जा दिख्टम आपने मालव सूचना देनी थी आपको 30 दिन में और आप 40 दिन में 40 दिन तक आपने शूचना नहीं देव देवें तो पिर आपको पता कि यह साइब about 10 दिन के एसाफ से आपको 2810 रुपए के साफ से आपको पे करके और लेंगे यह दिश्य क्यों 25 जूरुपाना वह सकता है कि यह आपका हो गया सब तुचनायो के बारे में के अंध्री सूचनायो के बारे में अगर आप चाहें तो कुछ उचना एक दो इन्फोर्मेशन में आपको और बता सकता हो, अपील को लेकर, जब किस परकार से सूचना की अपील के बाद में परकटी करन किस परकार से कह जा सकता है, परकटी करन का मतलब यह होता है, जैसे आप सूचना आपने मांगी, तो कितने दिन में आपको इन्फोर्मेशन देनी पूछ ले पूछना यह अलग से नोट लगा के है नोट करना परकट करने की अगर सामाने प्रिष्थिती है अगर सामाने प्रिष्थिती उख मत चाहिए तो आपको सी दिन में दिन में प्रिष्थgado करेंगे धिक दूसरी बात है कि सूचना P.I.O. से सम्मधित नहीं है सूचना चाहिए थी आपको चिकिछाई वाग की माल लेते हैं और भेज दिया आपने वनी वाग में इसका मतलब P.I.O. की सूचना है यह नहीं वो तो फिर वो 5 दिन और अक्स्टा ले जाएंगे उसमें अगर P.I.O. की सूचना नहीं तो 5 दिन एडिशनल आपसे चार्ज के जाएंगे अगर सूचना P.I.O. से सम्मधित नहीं है अगर सूचना P.I.O. से सम्मधित नहीं है तो वो फिर दूसरे विवाग में बेज़ेगा संबंदित नहीं इसमें तो फिर टाइम लगेगा तो प्लस फाइफ डेज ओर लग जाएंगे अगर सूचना थर्ड पार्टी से संबंदित है तो फिर चालीस दिन आपको लगेगा तो प्लस पांस दिन समय लगेगा और मालों को यह से सूचना जो विक्ति के जीवन मरन से जुड़ी हुए मतलब जीवन के अधिकार से जीवन की सब्चुनतरता से जुड़ी हुए जीवन के अधिकार से जुड़ी हुए तो फिर सूचना 48 गंटे में देनी पड़ेगी 48 ऑवर्स मां 48 गंटे कि आपको ध्यान दे कुछ सुल की बात कर ले तो अगली बात ही है कि साब इस परकार मैंने आपको पढ़ाया था कि अब राजय सूचना यह सब पढ़ा कि कोई प्रारूफ फिक्स नहीं है आप सादा कागज लीजिए उस पर सूचना मांग सकते हैं तो कोई प्रारूफ प्रारूफ निर्धारीत नहीं है इसका सबसे खूबसूरती इसकी यह है तब इसमें लिखावा कि सुलक और प्रारूफ प्रारूफ की बात करें यह अलग इन्फोर्मिशन है प्रारूफ आप क्या लिखेंगे इसका प्रारूफ फिक्स नहीं है या निर्धारीत नहीं है आप सादे कागज पर भी सूचना मांग सकते हैं और इसके लिए अलग लग वैसे सुलक हैं जिसे 10 रुपए का आपको पोस्ट लोडर लगाना है और बीपील के लिए यह जो आवेदन निसुलक रहेगा इसका जो आवेदन सुलक है साम्माने रूप से 10 रुपए अलाकि फोटोकोपी के चार्ज आपको अलग से किये जा सकते हैं पर सुलक किसे भी बासा में आपसे आप मांग सकते हैं और अगर आपको लिखना नहीं आता है तो आप जाएंगे मानलों विभाग में तो फिर पियायो की जिम्मेदारी है कि वह आपकी सूचना को खुद लिखेगा कि आपको कौन सी सूचना चाहिए ऐसा नहीं कि आपको हैंगे हमे वो खिक सूचना पी आई यू की जिम्मेदारी है कि वह तो यह में लिखवाएगा फिर आठ फिर नहीं सूचे की कोई भी जो भासा है उसमें आप सूचना को मांग सकते हैं इस अब आपका हो गया सूचनायो की बेसिक डिटेल इसमें कुछ मेंस के मुद्धे जो मैं यहां पर दोनों बाते लिख रहा हूं एक पर्तिबंदित सूचनाय लिख रहा हूं यहां पर मैं मेंस लिखो मेंस हारेस मेंस पर्तिबंदित सूचनाय दूसरा लिखिया तर्तिए पक्सकार थड़ पार्टी अब देखिए अब जो अपन डिसक्स करने वाले वह डिसक्स करेंगे जो सूचनाय होगे इसमें अभी तक कौन-कौन सूचनाय रह चुके हैं तो लिस्ट ओफ कि यह आगया सी आई-सी तो इसक्राइब कर देखिए लिखावा है आई किसी न लिखे वे हैं अलांकि कुछ यह साइट से यह अपडेट होने में समय लेती हैं देख लेता हूं अब आउट अश में देखते हैं तो इंट्रोडक्शन अच्छन विए अर्ग कि अधि कि इसकी लिस्ट आपको द्यान रखनी है कि सबसे पहले देखो वजात अभी बुला यह याद रखना है है दो जार पास से दो जार दस तक रहे है कि ए एन तिवारी साब रहे दो जार दस से लेके फिर वापस दो जार दस से ठारा दिसंबर तक कि इस देखो दिपक संधु यह दो जार दस से वापस दो जार तेरा पास से ठारा दिसंबर त कि लिए तुसमा सिंग रहे दो जार पना से दो जार च्व्दा तक पिर राजी माध्वर यह दो जार जार जाब जार तक पिर ये विजेज सर्मा रहे 2015 से वापस 2015, पिर आरके माथूर साव रहे 2016 से 2018, और उसके बाद में सुधीर बार गवरे 2019 से 2020 तक, और उसके बाद में भीमल जलू का रहे 2020-2020 लिखावा है, और इधर ये वाई के सीना साब साथ नूमर 2020 से लिखावा है, तो ये थोड़ा सा आप देख सकते हैं, देखना चाहिए तो वैसे से कोशिन जनली पूछ चेंगे तो नहीं, क्या ही पूछना है इनका, पर थोड़ा सा देख लिजे, ये वाई के सीना साब, साथ नूमर 2020, इनकी लिस्ट पूछी नहीं जाती है प्रिक्षा में जनली साब, इनकी लिस्ट भी आपको पूछ लिया जाएगा, आपके जुलब नहीं किया जाएगा, अब बात करते हैं, अगले आयोग की जिसका नाम है निति आयोग, प्लानिंग कमिशन निति आयोग, हैडिंग लगा लिजे, निति आयोग, देखें, पाच सवा भाच क्या, साम को क्ल पढ़ रहे हैं, तो फिर बाताना है, अब देखें, निति आयोग, निति कमिशन, नितियायोग, आयोग, निति आयोग, प्ले हिंदी में लिखते है, नेशनेल, इस्टवर्चि इस वी एंपरी इस थिस्टवर्चिए्ट स्वर्चिस्ट इस प्र सु् टूब्स षघ्बर्च ऑर ईस्टवर्चिछे प्र सीछूर्च वय्ए条 प्र दिद्टिकिह कंच गूपिट्चिट ऑक inn blush डब ग्लत स्बनी प्योörtches य्दिया अच्छ नेस्टिदूशन फोर ट्रांसपरिंग इंडिया यह आपको ध्यारणर कड़ा है रास्ट्रिय भारत परीवर्तनसैंजटा धीम्य धे तेको रास्ट्रिय भी है है भारत भी घे अस्ती अरत प्लेक्स नेशनल इंस्टिशन फोर ट्रांस्वर्मिंग इंडिया अगला लिखावा राष्ट्रिय भारत प्रिवर्तन संस्ता नेशनल इस्टिशन फोर ट्रांस्वर्मिंग इंडिया यह जो कमिशन यह जो आयोग है यह कार यह कार याद्धे से गठीता है इसके लिए कोई लो नहीं है तो पहले समिदान के आयोग वाला जंजट खत्म अनुछेद नहीं पढ़ने के बाद यह लगा कि अब लो नहीं कैया अब करेंगे इसका संकल्व इसमें किया करेंगे इसका इसका सब से पहले गठन सबसेपीलिक इसमें कोई एक्ट मगएरे कुछ नहीं कर तर जन्वरी कि तो ऑढ पनरा को कारीय कारी या देश से गठन किया गया ते याद रिखेंगे किई इसके इस्तान पर योजना के स्तान पर प्लानिंग कमिशन की इस्तान पर जोजना कि लानिंग कमिशन की स्थान पढ़ चुछ नायकि इसका गठन किया गया रुफर्फजन जनुर्पन्दा मुष्का गठन किया आं यहां तित आपको बात समझ लेनी है मंतरी मंगली को आदेश से पूछा कारी का रियादेश से यह आपको क्यों किया गया क्यों का कुश्चन जबाब मिलेगा वाई क्यों का इसका उत्तरेसाब सहकारी संगवाद को बढ़ाने के लिए क्या लिखेंगे सहकारी क्यों कि अध्यारी संगवाद को बढ़ाने के लिए क्या लग और कोपरेटिव फेडरिलिजम को प्रमोट करने के लिए इसका अगठिन किया गया दूसरा है कि यह जो मुख्य रूप से यह जो कारिय करेगा यह थिंक टेंग की भूमिका में रहेगा नितियायोग निति निर्मान में सहयोग करेगा साथ में थिंक टेंग की भूमिका में रहेगा तो इसका पहला काम तो है कि सहकारी संगवाद को परमोट करेगा दूसरा नीति निर्माण नीति निर्माण एक बात तो यह है दूसरी बात थिंक टैंक नीति निर्माण में सहयोग थिंक टैंक के रोल में थिंक टैंक का मन भुता कि इसमें बहुत सारे उद्धिमान लोग होंगे वह विचार करेंगे कि किस प्रकार से प्रोच बढ़ाना चाहिए तो थिंक टैंक की रोल में थिंक टेंक में एक इसके लाब राज्यों को सक्रिये भागिदारी लेना राज्यों की अध्रिये भूमी का बढ़ाना सक्रिये एक्टिव रोल ओफ स्टेट्स एक्टिव प्रमोट करना इसके लाबा देखे दो अप्रोच होती ही वैसे आपने नेनो टेकनोलोजी पढ़ाओगा एक बोटम टूप और टूप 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 और रिचर्ड फीन में नारियत अने बूच आपने पढ़ाओगा तो इसका मतलब होता है कि नीचे से उपर और उपर से नी योजनायोग क्या करता कि आपको यह बास समझ में आजाए अब यहां पर तुलना नहीं करेंगे कि प्लानिंग कमिशन जो योजनायोग था वो क्या करता था योजनायोग उपर से निटी बनाते थे और निचे राज्यों में लागू कर देते थे इसका मतलब योजनायोग क यह पूर्टम कैसी थी अप्टु बोटम थी तो प्टम निति बने कि बोटम में लागू कर देंगे यह उल्टा चलेगा यह बोटम टू अप अप्रोच पर चलेगा बोटम टू अप जिस इससाफ सेराज्वों को ज़रूत होगी उसाफ से नीतियों का बनाया जाएगा इसका आप्रोच होगी वह बोटम तू अप या बोटम टू टॉप अप्रोच अप्रोच किया अप्रोच इसकी होगी तैकारी संगवाद कोप्रेटिव एडलीजम को पर्मोट करेगा निति निर्मान में सहयोग करेंगे सिंक टैंक के रोल में रहेंगे राज्यो की सक्रिय भूमिकाप बढ़ाएंगे और साथ साथ में दिसागत और नितिगत इन्पूट यहाँ पर पर्दान करेंगे अगला कार यह दिसागत इसका मतलब यह देखिए कि जब भी पॉलिशी फोर्म की जाएगी पॉलिशी बनाई जाएगी तो एक डायरेक्शनल और एक पॉलिशी के लिए जो इन्पूट है वो पर्दान इसके द्वारा किया जाएंगे तो दिसागत और नितिगत इन्पूट पर्दान किया यह अन्पूट जाय वार कि फैकारि संगवाद को पर मोट करने के लिए का नीति निरमान में नयोक करनेके लिए कि टेंग के रोल में शेट की एक्टिव पाटिसिपिस बनाने के लिए और बोटम तु अप्रोच के लिए लिए टिसा आत्मु नितिकत निर्मान के लिए एक टीम इंडिया और आवदांगुली जी समय के लिए काम करें कोई कैप्टेंजी नहीं कि यह सब नहीं कोई गेम को जीतना होता है तो सारे लोग कि अपना भी जब थे लोग एक साथ मिलका कम करते तो उसको तें टीममिंड्या कॉंसेप्ट पूछे यह ऑच्छा एक लाइन है टीम इंडिया कॉंसेप्ट है इस टीम इंडिया कॉंसेप्ट को बढ़ाने के लिए भी नितियायो गठन किया गया यह बात तो होग जो योजनायो के इस्तान पर गठन किया गया राष्ट्य भारत परिवरतन सेंस था इसका नाम है, नेशनल इस्टिटूशन फोर ट्रांसफर्मिंग इंडिया है, गठन फरस्ट अफ जनवी 2015 में इसका किया गया, मंत्री मंगली के संकल्प के द्वारा इसका गठन हुआ, कारिये, कारिये बहुत सारे प्रकार के कारिये करेगा, निती निर्मान में सयोग करेगा, फिंक टैंक क सक्रिये बहुमी का बढ़ाएगा, बोटन टू अप्रोच टोप पे चलेगा, दिसात में निती के इंपूर्ट परदान करेगा, टीम इंडिया कॉंसेप्ट को बढ़ाएगा, यह तो वाइस के कारी है, अब बात करते हैं, इसकी स्ट्रेक्चर पे, इसकी सरंचना पे, इसक सरंचना की स्ट्रेक्चर किस प्रकार सी होगी, इसके बात करें, सबसे पर लिखेंगे सरंचना स्ट्रेक्ट, इसको समझ लिया तो कई सारी चीज़े हैं, इसको समझ में आ जाएंगी, प्रधान मंत्री होते हैं, यह परिषदे होते हैं, कुछ सदस्य होते हैं, सारी चीज़े करके चलेंगे अपन, इसका मतलब सबसे पहले उसमें अद्धेक्स होंगे जो परदान मंत्री है तो टोप पे ऐसे ऐसे बना लेगा परकार के ये अध्धेक्स है और ये कौन होंगे बारत के पी एम होंगे अलग लग पेंग से लिखते हैं अगर आपको दिखाए दे जाए तो अध्धेक्स बारत के पी एम होंगे अचोटा लिख heading लगाओ नितियायोक की सरंचना में structure इसमें सबसे पहले बनाते हैं ये पी एम पी एम पी एम इसके अध्धेक्स होंगे कि इसके बाद में पी एम के नीचे होंगे अध्धेक्स पादेक्स ये उपादेक्स होंगे इसके पादेक्स ये पी एम के द्वारा ही होंगे पिएम के द्वारा मनुनीत। है दिखाए देरा क्या सब्सक्राइब को एक ऊंगे इसके उपाधिक्स को बेल एक से उपाधिक्स ब्लेक्स उपाधिक्स यह भी पीम के द्वारा कोई मनुनीत होंगे देख सोंगे पीम द्वाराय कोई नूप इसके अलावा इसमें यू मानके चलिए कि जो परिशद होगी एक जो इसमें जो अगला जो इस ट्रेक्चर अपन देखेंगे वो देखेंगे इसका परिशद है परिशद यह दिखाएए परिशद होंगी दो एक होंगी छेत्रिय परिशद ये गवर्निंग काउंसिल मैं इंगलिश में गवर्निंग काउंसिल गवर्निंग इसको संचालन परिशद लिखलो संचालन परिशद मैं ये चारा होंगी दिमार्ग पर फिट बेट जाए आपके संचालन परिशद संचालन परिशद दिखाए देर आपको एग तर यह तो की गवर्निंग काउंसिल इसके अलावा उसकी एक होगी छेत्रिय परिशद इसके एक होगी छेत्रिय परिशद तो वापस देखो ही दब नीतिया यह में एक प्रदान मंत्री इसके अधेकन होगी ठीक है एक उप्रदान मंत्री की दौः दो इसकी परिशद यह होगी एक संचालन परिशद जिसमें राज़्यों के सभी मुख्यह मंत्रि आंगे यूट्टी के राज्य पालाएंगे इस उनके जो यूटीज, उनके वूपराजय पाल, अद जाएंगे वूप राचाज पाल solution और पर्सासक वगरें भी आ जाएंगे बाकी जो यूटीज बासें उनके उपराज पाल जाएंगे कुझ होती है छेत्रीवे परेशान ह ऐसा आगिसाब मालो नोर्थ इस उत्तरपूरी राज्यों की समस्या है और उन समस्याओं का आपको समाधान करना है समस्या समाधान करने के लिए एक नीतियायों की बैठेक बुलाई आगिसाब ये छेत्रिये परिशत में अपने छेत्रिये मुद्धों को डिसकस करेंगे इसक तो परदानमंत्री या उसके द्वारा कोई व्यक्ति है उसमें सीम हो सकता उपराजय पाल वेठे की क्या करेंगे अधेक्स्ता करेंगे तो छेत्रिये परिशद में खेत्रिये परिशद क्यों क्यों ठीट की जाती है यह यह परिशद छेत्रिये मुद्दों के लिए यह यह य समस्याओं के लिए कि नामीट कर लेंगे नमीटमозм़ कर सकते यप सकते हुआ कि यह होगा जर्यवाइप देख्ष होगे डो परिशन हो गई अब बात करते हैं कि इनके सद्स्द्श होकी इसमें कुछ तदर्थ सदस्य होते हैं कुछ पदेन सदस्य होते हैं कुछ विशेशामंत्री सदस्य होते हैं इसमें सदस्य तीन परकार के आपको दिमार्ट में रख लेना कि एक बार के लिए इसमें जो सदस्य होते हैं वो तीन परकार के basically सदस्य होंगे इनको भी अपन लिख लेते हैं आपे अब आपकते हैं इनकी सदस्यों की इसमें सदस्ये कितने प्रकार अपन लिख रहे हैं तीन प्रकार एक बार के लिए इसमें जो पहले सदस्ये होंगे वो तदर्थ सदस्ये होंगे जो दो सदस्य होंगे तो पहले एड होग मेंबर होंगे तदर्थ सदस्य होंगे इसके अलावा इसमें कुछ पदेन सदस्य होंगे पदेन सदस्य और यह जो पदेन सदस्य इनके संक्या 4 होगी और यह 4 केबिनेट मंत्री होंगे जो परदान मंत्री बुलाता है यह पदेन सदस्य होंगे चार केबिनेट मंत्री चार केबिनेट मंत्री और यह किस के द्वारा बुलाई जाएंगे पी-एम के द्वारा प्रदान मंत्री द्वारा इसके अलाव कुछ विशेय साम्मंत्री सदस्य हो सकते है विशेय साम्मंत्री इस्पेशल इन्वाइटी हो सकते है यह जो विशेय साम्मंत्री होते हैं यह इस्पेशल फिल्ड के कुछ जानकार होते है जिनको PM के द्वारा इसे साम्मंत्रन कर लिया जाता है तो विभीन चैत्रों के विशे सग्य होते हैं और एक इसके क्या होते हैं विशे साम्मंत्रन बाद में एक इसके CEO होते हैं तो मतलब जिसको आप सची बोल सकते हैं ये भी परदान मंत्रे के द्वारा होते हैं एक इसका CEO होता है एक CEO अब यह याद दिमार्ट में बठाना है देखो पहले एक आया फिर एक आया फिर एक आया फिर दो आये फिर चार आये देखो कैसे याद करवाता हूं आपको में सबसे पहले एक आया एक आया मतलब पी एम आये है उसके बाद में उप्पा देख साए है उसके बाद में कि यू आगे साया देख लो उसके बाद में दो परिसद्य आ गई है उसके बाद में में ऺपारिश से आगे चार प्रकार करकर आगे उसा सबसे पहले कौन है पी-म एम फिर उपादेक्स फिर सीयो फिर परीशद इदर वापस परीशद ये तदर सदसे इत्ते इसमें दो ये पदेन सदस से थोड़ा बड़ा लिए थे पदेन पदेन सदस से इतने चार उसके बार में विशेश आममंत्री सदस से विशेश आममंत्री आमंत्री ये इसका structure हो गया और फिर याद रखना है कि साब इसके जो सीयो आँ हो वी वी आर अभी सुबर्मन ने मैं इन से बच रहा हूं ये वरत्मान वाले क्योंकि चेंज हो जाते हैं तो यहाँ पर आपको याद ना साब ये नरेंदर बोदी आपकी प्रदान मंत्री होई गए और उपा देख साइज सुमन बेरी है आप देख लेना अब इसका प्लीज आप नीचे ये वाला कमेंट मत करना क्योंकि बताने जोरत नहीं आप खुद का नोट्स में आपकी नोडाउन कर लेना जो जो है ना सुमन बेरी इसके बाद में साब इसके सी यू टीफ एक्जेकुटिव अधिकारी पी वी आर सुबरमन नेम और ये बदलते रहते सारे एक सारे चेज होते रहते तो ये आपको नितिया की स्ट्रेक्चर आपको ध्यान लगना है ठीक है और इसमें आप अपडेट करना चारो केबिनेट म कारियों में देख लिया राज्यों की सक्रिय भागिदारी हो जाएगी ससक्त रास्टर वोटम तो अप्रोच वर्ग उन वर्गों पर भी ध्यान दिया जाएगा जो विशेश रूप से उपेक्सित है क्यान नवाचार उद्दम सीलता को बढ़ाया जाएगा तो लिखना चा तेजच छेतर और एक राज्यों की भागिदारी ससक्त राज्यों ससक्त रास्टर इस्ता ज्यान नवाचार उद्धम सीलता को बढ़ाना अगला छेतरी विशत्ता को दूर करना को लेच इनोवेशन एंट्रपेंजर्शिप को बढ़ाना इस्टेंटन सेट एंट इस्टेंटन नेशन एक्टिव पार्च्पेंट इस्टेट केतरी है विश्मताओं को केतरी है विश्मताओं को विश्मताओं को दूर करना पाच्पी बात अपने देखेंगे यहां पर सभी वर्गों का विकास इसके बाद वह बातें भी सारिया जाएंगी और सूचना परद्यगी को बढ़ाना सूचना परद्यगी को बढ़ाओं देना परिक्षा में तो यह नहीं पुचेंगे सारे काश्पी क्लिक्स इसके बाद में इसकी कुछ ब्रांचेज और साखाएं और है एक सोध साखा एक प्रामर्स दातर साखा एक टीम इंडिया इसकी साखा लिखो साखा कौन कौन शी साखा काम कर रही है इसमें साखाई नीतिया की साखा तीन साखा है अपर लिख सकते हैं एक सोध साखा R&D Research and Development advisory branch स्वोई साखा Spencer Division पहला हो गया Research and Development R&D लिखना हो R&D advisory ts Mumbai India Team India कि इसकी डिवीजन होगे मतलब साखय होगी इसके बाद में नितिया के दो कारिया ले ओ रहे हैं यह भी आप द्यान रखना चाहों तो रख सकते हैं कि एक तो रास्ट्रिय सरम और सास्तक अनुसंदान और मैं इसको गूगल करके आपको बताता हूं नितिया के दो फिस कोंड स झाला घो आपको ऐसे हैं कि दोल आप मारे कर दो करें हैं। कर दो कारियाल चलो वैसे कोई खास बात नहीं मैंने चुछा लिखवा दो आपको लिखते कि यह रहे हैं कि नीतिया के दो सलंगन कारियाले कौन से है पहला राश्ट्रिये स्रम अर्थ सास्तर अनुसंदान और विकास और दूसरा विकास निग्रानी और मुल्यानकन कारियाले दोनों लिख लो आप पहला कौन सा है राश्ट्रिये स्रम अर्थ सास्तर अनुसंदान और विकास और अगला है इसको बोलेंगे एन आई एल ए आर डी आप इंग्लिश वाड़े गूगल कर ले आप लिए जिसको अन आई एल ए आर डी और अगला है विकास निग्रानी और मुल्यानकन कारियाले तो नंबर एक लगा के लिखो नितियाव के कारियाले का नाम राश्ट्रिये स्रम अर्ष सास्त्र अनुसंदान और विकास अन्स्थान और दूसा लिखो विकास निग्रानी और मुल्यानकन कारियाले दोनों कारियाले के आपको नाम लिख लेने क्या पता कभी पूछा जाए नितियाव के कारियाले के नाम आपके यह नितियाव का पूरा हो गया स्ट्रिक्चर अंतिम अपना आयोग तासे देखते हैं तो फिर अब अगला जो अपन लिखेंगे वो लिखेंगे आश्ट्री मानवा दिकार आयोगे वैसे ही अपन इजे लिखते चलेंगे धारावाइज अपने को इसको डिसकस कर लिके चलना पिर आप चाहेंगे हिम्मत बचेगी समय बचेगा रिविजन भी करवाद मुँद्ध अब बात करते हैं क्योंकि आपकी चीज़ें चुटनी में चीए एक भी अब बात करते हैं राष्ट्री मानवादिकार आयोग है नेशनल खुम्मन राइट कमिशन 1993 का एक्ट हैस को पर हैडिल को राष्ट्री मानवादिकार आयोग है राष्ट्री मानवादिकार तो अपने चर्चा करी लिए राष्ट्री मानवादिकार को एक्ट वाइज अपने यहां पर डिसकस करने है heightuxe सबसे पहले राष्टे मानवा अधिकार आयोग जो अधिनियम 1993 का है और यह जो अधिनियम है इसमें टोटल आठ ध्याय और 43 यहां पर धार आये हैं और यह लागो 28 सित्मबर 1903 को वाख एक एक बात को माईनियूर माईनियूर ड्रेल के साथ अब पढ़ते से लेंगे कुमन राइट कमिशन एन एच आप सी एन एच आर्स इसके लिए जो एक्ट है वो एक्ट में पर इन साथ में लिख लू आस्टिय आन्वा दिकार आयोग नाइन्टी नाइन्टी राष्ट्री मानवा दिखा रहे हूं 1993 यह अपना एक्ट है छीक है यह जो एक्ट है इसमें टोटल जो चेप्टर है अध्याय है वो आठ है और इसमें धाराओं की संख्या 43 है इस वाले एक्ट को आप लिख लो यह ऐसा करते हैं पहले राष्ट्री मानवा दिकार रहे हूं 1993 में क्यों आया एक बात आपको बता देता हूं असल में क्या वाकि 1991 में भारत में LPG रिफोर्म हुए है मतलब उदारी करण, बेश्विकरण, भूमंटली करण, पुल मिला के भारत की अर्थ विवस्ता को विदेश के लिए ओपन किया गया LPQ लाइसेंस परमिट और जो कोटा सिस्टम था उसके स्थान पर भारत में लिब बंद अर्थ विवस्ता एक खुली अर्थ विवस्ता विफोर 1991 इंडियन एकनोमी भारती अर्थ विवस्ता सेक्ट्रोल था वो वो लो सेक्ट्र था उन्सों एक्याण में में जब LPG रिफोर्म आये राव मन्मों सिंग मोडल हम और Cinnamon के तहट भारत में भारत में बहुत सारे संपर लाउर मां जाने लगा आपको पता है कि दो प्रकार के काउंट होते हैं करेंट अकाउंट मतलब उस पर चलिए आप मानके चलिए कि भारत की चीज अगर विदेश में जाएगी देशी बासा में तो और अगर आपका बुगतान संतूलन पोजिटिव में आ रहा है इसका मतलब आपका जो किसी देश के साथ वो कम है अगले देश की जुए लेसी हो जाएगी आपका इंपोर्ट कम है अक्सपोर्ट ज्यादा है तो फिर विदेशी देशों ने भारत पर आरोप लगाने शुरू कर दिये भारत में मानवा दिकारों के नाव पर तो उलंगन उठता है ना यहां पर कोई सरम के कानून बने वे हैं योगों से 20-20 घंटे 15-15 घंटे काम करवाया जाता है और म अमान का कम खरीद हो रही है कि इसको लेकर में बारत ने एक पर इतक्यास का नाव मानवा दिकार संक्स दिनियम 151 1993 यह जो दिनियम है यह 1993 का है और लागू 28 सितंबर 1993 को हो गया था और फिर 12 अक्टूबर को राष्ट्रे मानवा दिकारायों का स्टेबलिस्मेंट करी लिया आपको इस बात का पता है यह तो आपको इसको बैग्राउंड सुन में आ गया कि रास्ट्री मानवा दिकारायों क्यों इस्टेबलिस की आ गया कि सबसे पहले लिखो कि यह पानवा दिकार कि अच्छन मन राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1993 यह लागु कब हुआ मानवा दिकार्सरक्षन आयोग आयोग ने एक्ट अधिनियम कब लागुआ 28 सेप्टमबर 1993 को लागु कब हुआ एट लिख सकते हैं कि इसमें मुख्य रूप से क्या है कि इसमें मुख्य रूप से कुछ अध्याए है कि इसमें जो टोटल अध्याएं इस एक्ट में चैप्टर जो उनकी संक्या आठ है और इसमें जो टोटल धाराओं की संक्या वो 43 है और ये मुख्य रूप से एक्ट वैसे तो बहुत सारी बाता है बताता अपर ये तीन इस्टिट्यूशन के बारे में बताता है केंद्रिय मानवा दिकारायोग राजय मानवा दिकारायोग और एक हुम्बन राइट कोर्ट इन तीन संस्ताओं के बारे में उलेख करता है इसके साथ एक चीज़ ओर लिख लो ये अधिनियम ये अधिनियम अधिन इस्टिट्यूशन के तीन संस्ताओं के गठन का प्रावदान करता है आटीन प्रकार के इस्टिट्यूशन होने चाहिए Mr. सबसे पहले आप लिखने, लिखां आपको, रास्ट्री, मानवा दिकार, आयोग, टिक, दूसरा करता है, राज्य मानवा दिकार, आयोग, राज्य मानवा दिकार, आयोग, और ती सकता हुमन राइट कोर्ट, मानवा दिकार नियाएले, नियाएले, ठीक है साब, तो कोश्चन पूछे कि राज्य मानवा दिकार, आयक्ट कब 28 स्टमबर 1993 में को अध्याय और धाराब को समया गई, और 21 के गठन का प्रावदान करता है, ये अधिनियम, तीन सेंस्ताओं के गठन का प्रावदान करता है, इसके बाद में है कि साब, इस वाली एक 10 दिसम्बर, एक चीज आपको मुझे बतानी थी, एक चीज और लिख लेते हैं भी, यहीं पर, इसके नीचे ही, आगले पेज़ पर, एक नोट लगा के अलग से कहीं भी, 10 दिसम्बर, पानवा दिकार, दिवस, तुमन राइट डे, क्यों, 10 दिसम्बर कोई क्यों, क्योंकि लिखना 10 दिसम्बर, 1948 को, एक डिजुलिशन में आपको बता रहा हूँ, डिजुलिशन दोस्टों, सत्रा, यस, 1948 को, संयुक्त राष्ट संग में, एक सेकिंड, अभी क्या थोड़ा सा, यह UDHR है, United Nations Declaration of Human Rights, UNDHR, UNDHR, मानवा दिकारों की सर्व यापी घोशना की गई, स्युक्त राष्ट्र मानवा दिकार सर्व यापी घोशना, और प्रस्ताव संख्याकन कोण सा था, प्रस्ताव रिजुलूशन, संकल्प कोण सा था, संकल्प था 217, कोशन पूचे जाएं कि, संकल्प 217, United Nations UNO संब्धित कोण सा है, आप याद रखेंगे, संकल्प 217 का संबंध है, मानवा दिकारों की, सारो बहभमी घोशना, मानवा दिकारों की, सारो बहभमी घोशना संब्धित है, क्या, संकल्प 217, इस दिन मानवा दिकार्दी में सेलिबरेट किया जाता है, अब ओरिजनल एक्ट पर आ जाते हैं, अब सर्च कर लेते हैं, यह देखिए, औरिजनल एक्ट अपर खोल लेते हैं, कई सर्चीजे अपन को मिली जाएंगे आपर, पहले बात तो यह ही अपनको देखनी है, यह थोड़ा सा इसको जूँए, सर्वे भाउन्तु सुखिन है, इसका लोग यह लाइन क्या पंच लाइन, यह एक एक चीज लिखते हैं चलिए, इसका पंच लाइन क्या है, लिखे मानवा दिकार स्रेक्षन आयोग, अब आयोग की बात कर लेंगे यह तो हो गया, और यह लाइन एक एक पंच लाइन आपको याद रखनी है, मैं भी लिखवाता चलूँगा आपको, इसमें देखे, इसके निचा आयोग का यह एक्ट है, और पानवा दिकार स्रेक्षन उन्सेट चौराण में इसकी एक एक बात पर चलेंगे, यह इंग्लिश में लिखा हुआ है, इसके नीचा आये का हिंदी में है, यह पर लिखा हुआ है, आपको दिखाई तो दे रहा है क्या, अध्याय 6, अध्याय 7 और अध्याय 8, यह टोटल अध्याय 8 है, दाराइन लास्ट कितनी है, 43 43 दाराइय तो अथ्याय और 43 दारा इस एक्ट में है। अब इसकी एक-एक की बात कर लेते हैं एक-एक लाइन टू-लाइन आपको द्यान रखना है, यहां पर लिखावा इस अधिनियम का संक्षित नाव मानवा दिकारसरक्ष अधिनियम 1993 है, इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है, यह बात तो कोई खास बात नहीं है, इसके बाद आपको दिखान रखना कि इसमें कुछ धारा एक में तो एक संक्षित नाव लिखा गया है यह तो आपने बेसिक बात लिख लिए, अब यह जो एक्ट अपने लिखा यहां पर है, यह वाला एक्ट जिसमें आठ द्याय और 43 दा रहाए है, आठ द्याय और 43 दा रहाए है, तो सबसे पहले नमबर के केक पी अपन चलेंगे, एडिंग क्या लगाएंगे, राश्टी मानवा दिखार आयोग, उनिसो, 1993 यह लिखने के बाद में, तो राश्टी मानवा दिखार, आयोग, 1993 यह आपको यहां समझना है, ठीक, इसमें आपन शुरुआत कर देंगे, सबसे पहले, टोटल कितने, यह आपको समझ में आगए, आठ द्याय हैं, लिख लो, 43 यहां पर धार रहाए है, तो यह मानवा दिकार अधिनियम है, आयोग क्यों लिखा गया, बार बार, मानवा दिकार, एक्ट, राश्टी मानवा दिकार सरक्षन, प्रोटेक्शन, एक्ट, प्रोटेक्शन, एक्ट, राश्टी मानवा दिकार सरक्षन, अधिनियम, 1993 में, आठ अध्याय है, 43 दाराय है, अब वैसे तो सारा पूरा एक्ट, पढ़ना आपके से लिए उसमें तो क्यों रास्ते मानवा अधिकार आयोग है पर अपन और डिटेल में जाके पढ़ने सबसे पले धारा एक पर बात करेंगे धारा वन इस धारा एक में बेसिकली तीन बाते हैं ये कोई खास बात नहीं है पर इसमें तो संक्षित नाम है इसका है पिक कि पासाओ इसका परसार है और एक लागू कब से ओगा ये बात है की टीवाट एं तीन बाते पैला क्या लिखा वाइफ कर लेंका संक्षित नाम क्या है दूसरा क्या लिखाओ इसका विश्तार, तीसरा लागू कपसे होगा, तो संक्षित नाम तो आपको पता चल गया, उम्मन, राइट, प्रोटेक्शन, एक्ट, 1993, मानवा, अधिकार, सरंक्षन, अधिनियम, उनिसो, तिराण में, ये तो इसका हो गया, संक्षित नाम, परसार, संपूर्ण, भारत और प्री, ये इसका डेट है, किसका लगू होने का कमिंचमेंट का डेट है, एक वाली में कोई खास बात नहीं है, तो इसलिए काम का है कि दो में कुछ परिवास हैं दी गई है, मानवा धिकारों की परिवास हैं दी गई है, राज्य मानवा धिकारायों के बारे में बताया गय तो पीछ आपको दिखाते हैं एक बार दो देखे एक वाली धार आपन ने कर लिए इंग्लीश वाले इंग्लीश में बता देते है ये लिखावा है तो टाइटल अक्स्टेंट एंड कमिश्मेंट इस एक्ट में बी कोल्ड दे प्रोटेक्शन आप हुमन राइट एक नाइट 28 डे ओफ सेप्टेंबर 1993 देन आर्टिकल 2 और यू सेक्शन 2 बेसिकली डिफाइन देफिनेशन या पर कुछ परिवास हैं लिखी गई है परिवासाओं में एक परिवास आपको द्यान राइट वोट इस हुमन राइट मानवा अधिकार होगी परिवासा कहां पर लिखी मानवा अधिकारों की परिवासा मानवा अधिकार क्या होते हैं परिवासा कहां पर धारा दो डी में उसको मैं दिखाता हूं क्या लिखा हुआ है तो डिपल मानुवा दिकार से जीवन साथन्तरता सम्मानता और वेक्ति की गरीमा से हैं, ऐसे दिकार अभिपरेथ हैं, जो ऑधन द्वारा प्रत्याबूत है। या अंतराष्ट ये संधी संधी संजोत नहीं डिफाइन करके या भारत के किसी नियायले ने इनको डिफाइन किया वही मानवा अधिकार है ये परिवासा नहीं पुछेगा इन फ्यूचर है सब पूछ सकता है कि मानवा अधिकारों के परिवासा कहां पर लिखी है ये इंपोर्टेंट है तो धारा 2D में लिखी है एक तो ये याद करना है अगली बात इंट्रेस्टिंग आयोग राष्ट्रिय मानवा दिकार आयोग का उलेक धारा 3D में है ये यह आपे लिखा हुआ है आला कि धारा 3D न लगए पर परिवासा के तोर पर लिखा हुआ है ये लिखा हुआ राज्य मानवा दिकार आयोग राज्य मानवा दिकार आयोग इस लोग सेवक की परिवासा वह यह जो बाहरतिर दंड सहीता 1860 की दारा पैंतालिस सहीता 21 में है मैंने आपको नगरपालेक एक्ट में पढ़ाई थी बात इसके लाव आप देखे थोड़ा सा इंग्लिश में आले देखना चाहें तो what is human right human right क्या इसकी परिवासा 2D में दी गई है मानवा दिकार की परिवासा यह देखे यह लिखावा human right mean the right relating to life, liberty, equality and dignity of the individuals granted by the constitution or embodied in the international convention enforced by the court of इंडिया इससे क्या निकल कराएगा तीन चीज़ें आप निकल कराएगा एक human right court में बता देता हूं human right court human right नियाए ले कि इस धारा में परिवासी था धारा 30 में लिखे वे मानवा दिकार की नियाए ले तो धारा 2 से 2-3 बाते अपने क्लीर होगी वो लिख लेते हैं यापर धारा 2 धारा 2 में आपको 3-4 बाते समझ में आगी होगी कि आपको ध्यार नखना लांकि कि संबव नहीं है हर एक धारा को यादगरना पर मोटे मोटे चीज तो यादगरी लें जो अपने चलेवस में लिखी हुए है कि सबसे पहले मानवा दिकारों की प्रिवासा है कि मानवा दिकार की जो प्रिवासा है ये धारा 2 धैय लिख लो या तो या तू डी में यह मानवा दिकार की प्रिवासा देगर त्या है वो यादरी करनी है है कि इसके लाँ दिया गए कि राश्टीन मानवा दिकार आयो गहें इसकी उल्ये कहां पे राष्टिन मानवा दिकार आयो का तुप यह मानवा दिकारायोग यह कहां पर लिखा हुआ है धारा तीन में धारा तीन पूछन पूछे कि कीस धारा में राश्टी मानवा दिकारायोग और ले किया कि धारा तीन में इसके बाद आपको पूछे कि राज्य मानवा दिकारायोग कहां पर धारा 21 में या पर राज्य मानवा मानवा दिकार आयोग बानवा दिकार पूमन राइड कोट कर अंवा दिकार निया ले ले तो आपको थोड़ा सा याद रिख रहा है या क्या गारा दो में परिवासें लिखे गई है परिवासा एक्जेक्ट लेकरने खारा याद चनए है यहां पे लिखा हुआ है मानवा दिकार, the definition of human rights clearly mentioned in 2D और दो घ्य में, human rights commission mentioned in section 3 of human rights production 93, state human rights production defined 21 में and the human rights court basically defined in section 30, ये बात आपके आपके आपक समय में आगे होगी, अब इसके बाद जो अगली बात करेंगे, मानवा दिकार आयोग को लेकर बात करेंगे, ये राष्ट्री मानवा दिकार आयोग को लेकर बात करेंगे तो कई सारी चीचे अपने को क्लियर हो जाएंगे अब ये आगे धारत तक कर ली ये कर लिया अपने धारत तीन पर आते हैं देखें सब्सक्राइब करेंगे, ये राष्ट्री ये मानवा दिकार आयोग का गठन, इसको थोड़ा ध्यान से समझना है, इसमें क्या क्या बताएगे, ये अंदर सरकार एक निकाय का जो राष्ट्री मानवा दिकार आयोग के नाम से ग्यात होगा, परदस्ष सकति होगा, प्रियोग करने, सौपएगे करतेंगे को घठित करेगी, इस से मिलकर बने होगा, एक अर्देक्स होगा, जो उच्छतम नय मुख्य नयदीस रहा है यह चेंज हो गया इसको अपन चेंज कर लेंगे सुप्रीम कोट का मुख्य नयदीस हो या फिर नयदीस हो यह चेंज करना है क्योंकि यह एक्ट औरीजनल पढ़ा रहे इसके बाद 2019 में आपको पता परिवर्तन होगे उन परिवर्तनों को अलग से लि वारी अनुबवग हो यह चेंज होते गये अब रास्टेयलजिंग्य जिभी यह मुद्ध्य बदल गये यह मुद्य बदलके पर आपन को यह ध्यान रखनी में दिया रास्ट यह मानवादिकारायोग है इसमें इस्ट्रेक्चर किस प्रकार का होगा तो रास्टे मानवा दिकारयोग में इस्ट्रेक्चर में आपको ध्यान रखना है कि साब एक तो अर्धेक्स होंगे पात सदस्य होंगे और साथ सदस्य होंगे अरे ये कैसे बोल दिया पात साथ हां होंगे ऐसे होंगे कि आप इसको अपन ऐसे अच्छे से डिफाइन करके लिखेंगे और लिखेंगे धारा तीन धारा आयोग की सरंचना तो लिखेंगे धारा लिखना आयोग की सरंचना इसका मतलब इस कमिशन का ट्रेक्चर किस प्रकार से होगा है सरंचना कैसी होगी सरंचना को बहुत असे आपको ध्यान में रखना एक एक वर्ड को ध्यान से देखेंगे तिर लिखना है इस सरंचना को ऐसे लिखते हैं अपन वन एक प्लस पाच तार्थ ये कैसे लिख दिया ये इसे लिख दिया एक तो देख सोंगे पाच सदस्य होंगे तीन अन्य सदस्य होंगे और बच्चे वो SC, ST, OBC, मैला, अलफ संक्यक, बालदिकार और दिव्यांग इनके सदस्य पदेन होंगे अपर तो असल में देखा जाए तो एक अद्धेक्स होगा और 12 सदस्य होंगे इसमें ज्यान से एक वर्ड को देखते चलना है एक अद्धेक्स होंगे वो सुप्रीम कोर्ट के ज़र्ज हो सकते हैं आपको पता कि पहले प्रावदान था कि आप सुप्रीम कोर्ट के मुख्य नादिस हो सकते हैं पांचजो सद्धसे होंगे इनको और बारते हैं पांच सद्धसे को और डिवाइड करते हैं इसे अइसे और पांच में से ये लिखावा कि जो दो सद्धसे होंगे इसमें एक सदस्य जो होगा मरब दो और तीन में बाट लेते हैं इन में जो दो सदस्य होंगे वो तो नियाईक होंगे और तीन ऐसे सदस्य होँगे जिनको मानवा Father आरों के मामले में कुछ जानकारी हो इसमें मंहिला होने होनी चाहिए बहुत बच्चों ने कमेंट किया जब राज्य कायोग पढ़ाए राज्य मैंसा नहीं है कुछ वगिर में लिखा तो गलत चप गया होगा तो दो और तीन याद रखना आपको क्योंकि कई सारे बच्चों ने कई कोचिंग के वह नोट्स का मुझे फोटो भी वेजा वह सकता ह है कि सर ने ठीक लिखवाया वपर गलती से टाइप हो जाने में भी कई बार गलती हो जाती है फिस जो टाइप फिस जो इस्ट्यूशन में बेटते हैं वह थोड़ा इतना जानकार नहीं होते तो गलतियां कर देते हैं तो अच्छा ही पढ़ाएंगे ना सारा चीज़े पढ़ा दिया जलत नहीं पढ़ाया वह एवा टाइपिंग से हो जाती है या गलती से बोला जाता है जो और तीन ही आपको ध्यान रखना है तो मुख्य नहीं धीज ये अद्धेश में तो कोई दिक्कत आएगी नहीं आपके आपके दिक्कत आएगी बेसिकली इन वालों मे इनके दूर कर लेते हैं यह जो दो सदस्य होंगे इनमें एक तो होगा सुप्रीम कोट का कोई जज रिटायर जज हो सकता है पद्ध पर हो सकते है इनमें जो एक मेंबर और होगा वो कोई हाई कोट का मुख्य नहीं धीज होगा हाई कोट का सीजी होगा मुख्य नहीं धीस मुख्य नहीं धीस ठीक है यह जो तेन सदस्य होंगे इनमें से इनको भी दो बागों मांट लेते हैं वन प्लस टू वन तो मैला अब यह बहुत कंफ्यूज कर सकता है कम से कम एक मैला यह कोशन दूँगा मैं कभी एक्जाम में अधिक्तम तीन मैला हो सकती है और आप गलत मालोगे अरे हो सकती है नियूनतम की बात कह रहे हैं नियूनतम एक मैला तो होनी चाहिए हो सकता है कि तीन की तीन मैला हो जाएं आप यह सारी मैला हो जाएं क्या पता पर नियूनतम एक होनी चाहिए एक तो मैला होनी चाहिए इ इनको मानवा दिकारों में विशेश ज्ञान हो मानवा दिकार मामलों में विशेश अनुबव ठीक है कैसे होंगे इनका भी लिख लेते हैं अभी इन में एक तो होगी महिला कम से कम एक महिला और दो होंगे इसमें सदस्य दो पूरुष होंगे मनदब महिला भी हो सकती है दो सदस्य होंगे तीन तो हो गई यह तो हो गई यह लोग एक हो गया आठेक्स यह पांस तो पूरे हो गए बात इन साथ की करते हैं ये कौन होंगे ये जो साथ होंगे इनको ब्लेक पैन से लिख रहे हैं क्योंकि ये पदेन सदस्य होंगे पदेन सदस्य होंगे और ये भी टाइम टू टाइम बदलते रहे हैं पर अभी की स्थिति है और आने वाले समय तक ये ही रहने वाली है आयोग की सरंचना आयोग में एक अदेक्स होंगे जो कि या तो सुप्रीम कोर्ट के नयादीस हो सकते हैं या सुप्रीम कोर्ट के मुख्य नयादीस भी हो सकते हैं वो रिटाइर हो सकते हैं पदपे रहने वाले हो सकते हैं पांच सदस्य होंगे तो एक प्लस पांच यहां पर हो गया प्लस साथ अलग होंगे इन साथ को अलग ही कर देते हैं एक प्लस पांच में एक सुप्रीम कोट का है तो मुख्य नहीं दीस या कोई नहीं दीस पांच जो है इन मेंसे दो जो मेंबर है या तो सुप्रीम कोट की नहीं दीस या सुप्रीम कोर्ट का नहीं दिस होया रहो या एक ऐसा मेंबरों जो किसी आई कोर्ट का मुख्य नहीं दिस रहो जो तीन है इन में से एक महिला होनी चाहिए कम से कम और दो और होनी चाहिए इन तीनों को मानवा दिकार के मामने विशेय सन्भू होना चाहिए और इन दोनों में से एक सुप्रीम कोट का हो और एक हाई कोट का मुख्य नहीं दी, यह पुरा हो गया, अब बात करतें पदेन वाले की, कि पदेन का कैसी शिनेरियो है, पदेन में एक हैसाब स्थी आयोग का धेक्स, रास्टिये जाती अनुसुची जाती आयोग, रास्टिय के पिछड़ आयोग, रास्टिय अलब संक्यक आयोग, रास्टिय बालदिकार सरेक्षन आयोग, और एक दिव्यांग आयोग कमिशनर होता, उनका यह सारे साथ आएंगे, पदेन सब्दस्य के रूप में ध्यान रखना आपको, सबसे पहले आप लिखते, SC आयोग, SC, दूस इस तरह लिखते, OBC, तोधा लिखते, महिला, तो महिला होंगी, तो महिला यह आगई इधर, और एक इधर भी महिला आगई, इसके बाद में आपको या दखना की, अलब संक्यक, पाच्वा अलब संक्यक, माइनूटी इस थोड़ा इधर की, पाच्वा अलब संक्यक, ठाथा, पाला दिकार, पाला दिकार, सरेक्षन आयो के देख्ष, पाला दिकार, सरेक्षन, और सात्वा, दिव्यांग, इसका मतलब, मानवा दिकार रहा है कि तो सरंचना कुछ और ही पढ़ी आज आपने, जो आपको नहीं है, जो मतलब कुछ और ही पढ़ावा था, कुछ और ही आगया, यस द्यान दखना है, वापस देखना है, आयो की सरंचना, एक एक वर्ड को मैं इसलिए बार बार बोल र देखे, आयो की सरंचना, आयो में एक अध्यक्स और पांच सदस्य होंगे, और सात पदेन सदस्य होंगे, जो आयो की अध्यक्स होंगे, या तो सुप्रीम कोर्ट के नियाए धीस रहे हो, या सुप्रीम कोर्ट में मुख्य नियाए धीस रहे हो, इसके लाव आयो में हाइक परस्ट भूमिके हों इन में से या तो सुप्रीम कोर्ट में नयदीस रहे हो या नयदीस हो पुक्य नहीं नयदीस यह जो एक सदसे हाई कोर्ट में पुक्य नयदीस हो या रहे हो 3 जो सदस से हैं इन में से 1 मैला कम से कम जरूरी है लिखना है कम से कम 2 SSA लोग होंगे ये 3 नोई SSA जिन को मानवादिकारों के मामले में अनूबह वों पर इन में 1 मैला होनी जरूरी है UX O facilitating जो member है इसमें 1 SCIO की ADDEX 1 STIO की ADEX यह आपको लिखना क्योंकि मेरे पास तो इदर इस पेस नहीं था इसलिए मिली लिखा STIO के देक्स, OBCO के देक्स, महिला के देक्स, अलब संकेक का देक्स, बाला दिकार संक्षण का देक्स और दिव्यांग जो कमिशन उसके देक्स यह जो साथ जो कमिशन जो है इनके जो चेर परसन आएंगे वो इसके पदेन सदस्य होते हैं ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि इसमें कैसे कैसे सदस्य होंगे एक मिनिट में कुछ एक चीज और क्लियर कर दूँ है झाली जो होगा है इसको एक पर रोग देए आपको बता अब नहीं बता पूंगा ठीक है यहां तक बात आपके समझ में आ गई होगी इसके लावा लिखा कि इसमें एक मास अच्छी होगा जो मुख्यकारी यह पाला का दिकारी भी होगा इसके यह सदस्याप किसमझ में आगए हो आई क्यूसरा चना इसके आगे लिखो तीसरे पॉइंट में जो तीसरा बिंदु लिखावा इसमें एक अच्छी जो मुख्यकारी पाला का दिकारी होगा आयोग में एक महासची होगा जो मुख्यकारी पाला का दिकारी होगा और के अंदर सरकार के अनुमोदन के बाद में इसे अन्य स्थान पर भी स्टेब्लिस किया जा सकता है अगला लिखेंगे इसी में लिख लेते आयोग का मुख्या ल आयोग का मुख्याले गिली और अन्य इस्तान पर भी हो सकता है इस्तान पर भी संभव है आयोग का मुख्याले दिल्लियोगार वो अन्य इस्तान पर भी इसको क्या किया जा सकता है इस्तेबलिस किया जा सकता है इसके बाद में बात करते धाराद 4 की अब्धेक्स और सद्धस्यों की अपोइंट मेंट कैसे की जाएगी इसकी नुप्टी कैसे की जाएगी अब बात करते धाराद 4 की धाराद 4 कि अपोइंट मेंट ओप मेंबर एंड एर प्रस्ण ओफ नेशनल हुमन राइट कमिशन एक बात आपके समझ में आई गई कि साब जो नुप्टी है वो रास्ट पती के द्वारा की जाएगी और कोई वारेंट जारी करके की जाएगी सबसे पहले क्या लिखेंगे नंबर एक नुप्टी रास्ट पती द्वारा एक बात हो गई ये अपोइंट मेंट कोण करेंगे रास्ट पती करेंगे कैसे करेंगे वारेंट द्वारा वारेंट इसका मतलब मानवा दिकार है कि आदेख सबसे नुप्टी के समय रास्ट पती के द्वारा वारेंट जारी किया जाएगा पर रास्ट पती जब भी नुप्टी करेंगे तब एक समीति की सिफारिश पर करेंगे उस समीति की सिफारिश पर करेंगे आगे लिखेंगे राष्ट पती निफ्ती समीति की सिफारिश पर करेंगे इसे दहराचार में लिखावा है राष्ट पती द्वारा एक समीति की सिफारिस पर न्यूकती होगी और इस समीति में सदस्य कौण कौण होगे इसको लिखना है समीति के सदस्य लिख लेंगे समीति के सदस्य लिखना है नम्मरिंग डालके आपको समीति के सदस्य सबसे पहले इसमें लिखना है सब परदान मंत्री तो होगे समीति के सदस्य में नम्मर एक परदान मंत्री पी एम पी एमी समीति के अध्यक्स होगे दूसरा लोग सबा में लोग सभा के अध्यक्स तीसरा लोग सभा में विपक्स के नेता तो था राज्य सभा के सभापती नहीं करना है एक्जाम में एक रोप्शन में आये तो राज्य सभा के उप सभापती क्योंकि गड़बर हो जाएगा राज्य सभा के सभापती उप्राश्पति होते हैं परदानमंत्री जीस के अधेक्स होंगे उप्राश्पति उसके सदस्य कैसे हो सकते हैं क्योंकि प्रोटोकॉल में उप्राश्पति उपर होते हैं इसलिए नंबर चार राज्यसभा के उप्राश्पति यहां पर क्यों नहीं क्योंकि वह पीम से उपर के नेता राज्य सवा में इपक्स के नेता इसका मतलब कि मैं यह कह सकता हूं कि और अंतिम आप प्राइब दानमंत्री होगे लोग्स वामे देख सोगे लोग्स वाम इपक्सी नेता होगे उस्वाप्ति और ग्रेमंत्री ग्रेमंत्री तो ग्रेमंत्री हो मिनिस्ट्र ये सारे मिलकर और राष्टपती को सिफारिस करेंगे राष्टपती द्वारा निफ्ति की जाएगी अच्छे से याद कर लेना है एक नोट और लगा लेते हैं यहें पर नीचे वो नोट भी इंपोर्टेंट है वो नोट यह कहता है कि माल लेते हैं कि किसी सुप्रीम कोट के नोट लगाईए कोई सुप्रीम कोट के या आई कोट के जो सिटिंग नाय दीस है मतलब ऐसा है कि साब ऐसे कोई नाय दीस है जो वरतमान में पदपर कारिये कर रहे है और पदपर कारिये करने वाले नाय दीस को आपको निक्त करना है मानवा दिकारयोग में है ओर वो किसी आई कोट में नयायदीष है सुप्रीम कोट में तो फिर भारत के मुखे नयायदीष से सला भी लिढाएगी तब इस आई कोट के नयाय दिकारयोगों सदस्यया बना रहे हैं रिटाइर है तो नहीं ली जाएगी क्योंकि रिटाइर तो अपनी घर पे आपको ध्यान रखणा है इसका मतलब है कि अगर सुप्रीम कोट या हाई कोट का कोई निया धीस निया धीस जो पदपे है जो पदपे है कि न्युक्ति के समय हमें भारत के मुख्ये नया धीस से कि प्रीम कोट लिए थे भारत मुख्ये नया धीस से कि अगर कोई यह आपको याद ना स्टार लगा के अगर कोई सीटिंग के नियुक्ति करनी है मानव अधिकारायोग में उस समय जो सुप्रीम कोट के जो मुख्ये नया धीस है उन से भी आपको एडवाई लेने पड़ेगे तो आप यकोति करेंगे एक नौट zakा सकते हैं मानल लेते हैं कि इन में से कोई साथ खाली यह घृत खाली यह ठाली कोई साभी पद खाली है तो क्या ऐसी इस्ति में मन्युक्ति में होगी क्या हो सकती है एक लुट लगाओ, कि अगर कोई को लेजियम का कोई पद खाल लिया तो नुक्ति को अवेद नहीं मना जाएगा, एक नोट लगाओ अगर को लेजियम या समीती लिख़ेद लो को लेजियम पुबिक समीती कोमे, कोई पद रिक्त है तो भी न्यूप्ति एवी दिमाने नहीं होगी इन्वेलिड नहीं होगी क्या क्या शिखा यहां पर कि अगर कोलेजिये में कोई पोस्ट खाल लिए की माल लो कोई करंचारी इन में नहीं विसे अधिकारी नहीं है उसिफार्ट के शुर्ण कश्बाओं थे utan भग दर ही नहीं और यह 6 और न॑ गया राश्टा-अव में नहीं किया जा सकता है अगर कोई विदान्चवा भंग थी और भाग नहीं लिया तो वह कोर्ट में जाके थोड़ी कह सकते हैं तर हम तो भंग ते और अमारा वेट नहीं किया जाएगा ठीक है अगली बात अगली बात आप ध्यान रखेंगे धारा पाइप की इसमें किसाब अद्देक्स और सदस्यों का त्यागपत्र और उनको पद से हटाया जाना धारा लिखे धारा पाँच अब देक्स हुए है अब देक्र पत्याग पत्र अद्दागा पत्र पत्स आइवा स इलागा पत्र पत्स आइवा कि इंडरा झामारा पत्र अद्धेख्स व सदस्यों का त्याग पत्र ता 5 से यकादा दना इसका मतलब है कि जो अद्धेख्सожет से है यह रास्थपती को त्याग पत्र दे सकते हैं पहले बात पर तो यह हो गई दूसरा इनको 5 से कुद बुद midnight आने का वो सेम आधार है जो पर यह पहलने पहले तो पहले त्याग पत्र की बात कर लेते हैं त्याग पत्र तो लिखे अद्देख्षव सदस से अपना त्याग पत्र रास्ट पति को देंगे अद्देख्षव सदस से अपना त्याग पत्र रास्ट पति को देंगे ठीक अब बात करते हटाना है कैसे जाएगा हटाना वह ग्राउंड है वापस दवादार है क्योंसे दवादार आपको पहले ही बता रखा कि अगर हटाने में साबित कदाचार या ऐसमर्ता तो सुप्रिम कोर्ट से जाँ चोगी और दिवालिया मानसिक विक्रति आधी है तो ड या समर्थता है इन कैपैसिटी है समर्थता तो सुप्रीम कोड से जाँच के बाद और यह जांच कैसे होगी आर्टिक लेक्सेतालिस कई बार अपने डिसकस कर लिया है सुप्रीम कोड से जांच के बाद प्रिम कोर्ट से जाच के बाद राश्पती एटाएंगे एक बात तो हो गई यह अगर कोई अन्याधार है अन्याधार का मतलब दिवालिया है सहवेतर नियोजन है मानशी की विक्रती है विक्रचित है अपराज सिद्धोस हो गया तो ऐसे एटा देंगे तो क्या क्या हो गया दिवालिया है आप आप से के विक्रति और या फिर मांची कि अ सारी डिक है अरी रिक हो सकता है तरीक मांची की विक्रति या कोई अन्य पराप्त कर लिया हो जोkee संदधरी कर लिए होग मैं ऐसा वह सकता है उसं फ्रिक्ति नहीं कोई अपराद वगश्य कर लिया हो अपराद जोशिद हो गया हो नियोजन सीउटर कर लिया हो वहाँ अपराद उसने क्यों अपराद क्राइम कर दिया हो एसी स्थिमें भी राष्ट पती इटा देंगे बट बिना जाच के बिना ये बात आप लोगों के समझ में आगे अब बात करते धारा नेक्स की धारा नंबर 6 धारा 6 में लिखावा की अध्यक्स और सदस्यों की पदा अवदी कि आपको ध्यान है अब देखो सदस्यों की पुन्दनिक्ति इसमें आपको ध्यान रखना एक साब तीन साल और सत्तर साल ये कारियकाल भी वेरी कर गया अब एक्ट में आते हैं ओरिजनल में कि नार थे बात गर गिए है टुड़ा साथी बाते हैं यकश्यां की बात टान कि आच and आक कर्तर ग Arms assum की ये और फयण रखनाने quanto अब देख सो और सदस्यों की पदावदी इसमें आप या दखने इन सान लोग सत्तर साला देख सुबहें अब दावदी इसमें अध्यक्स और सदस्यों की पदावदी पहले अलगती पर अभी वाली आपको पदावदी बता देता हूं लिओं यह रखना पुझान नुक्ति के पात्र है अब दावदी रही आखना पुझान नुक्ति के पात्र है अधिक पॉइंट मेंट के पात्र यह आपको सम्झे आ गया कि धारा में यह लिखावा अब लिखावा है में आयोके खारी जो लग से लिखेंगे अरा तेरा में जाँ समंदी सकती है धारा चोदा में अन्वेक्शन समंदी सकती है यह अपर डिसकस कर लेते तरहाबीच में फिर रिपोर्ट की बात है एकीज में तो अब बात करते हैं 12 की 12 की 12 इसमें अपन देखते हैं आयो के कारी है कि इसमें आपको ज़्यान रखना है कि जो मानवा़ दिकार्व के मामले में तो कारिय करता हि今日は कुछ आपको बतादेता रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास्ट्रास् कि आप खिकाइद कर सकते हैं कि मानवादिखारों के मामले में मानवादिखार आयोग इक्तर संग्यान ले सकता कि मानवादिखार-चारियी के कारिय द्यान अगले कारी होग में admitted जाग उटता भी फेलाएगा जेलों का निरक्षन भी करेगा वुमन राइट का जहां-जहां वॉय लिशन होता है वहां पर कर सकता है इंटर फ्रेंस कर सकता कई मामलों में अगली बात है धारा 20 यहां पर लिखावा की रिपोर्ट किसको दी जाएगी रिपोर्ट के अंदर सर कि एक मिनट थोड़ा सा ही चल जाए तो ठीक रहेगा ताकि आप लोगों को वह वापसे एक बार ओरीजनल एक्ट अपन देखके आपको मैं को कई सार्थ चीज़ें बता दूँ हूँ है क्योंकि अब जब एक्ट अपन ओरीजनल पढ़ रहें औरीजनल कई चीज़ें डिसक आ रहा हूं कि कई सारी चीज़ा आपके क्लियर हो जाए साथ-साथ में ठीक है तो इसको एक बार सट डाउन करते उसके बाद वापस ओन करते क्या आप ता नेट्वर्क का जो इश्यू आ ठीक हो जाए अब यह भी बहुत आज काम कोई ओन हुआ था च्यार बजे चार बजे कि अर्बी जो टाइम हो रहा है वह आपसे टाइम हो रहा है चार पाथ चार साड़े-चार का 12 तेरा गंटे से लगातार यह चल रहा है मेरे साथ ही तो दिक्कत आ रहती है को जों करते है को ओन होने के बाद में आपन चलो करते हैं ताकि वो ओरिजिनल एक बार PDF है इस PDF का आपस आपने डिसकस कर लें ताकि आपकी कई सारी चीज़े और क्लिर हो जाएं धाल और कि लेटे करेस्ट सेखने रशेस्चे और कें सकति आपकी के ड्या always आप आप कि आप लेया कि और मिन Sin j कि इसको करना है अब यह तो बाद में देखना पड़ेगा इसका यह लोड नहीं चली कोई नहीं कि करते हैं अब दिखा रहे एक तो ऐसे मैंने आपको बता तो दिया पर मैं सोच रहाता है कि एक बार आपको ओर इसके दर्शन करवा देते हैं में अपना मुद्धा वही रहेगा मानवा दिखा रहे गोड़े अपने बात कर लिए धारा थर्टीन थ्वेल में क्या लिखा हो था एक बार मतादू में धारा 12 आपको पढ़ाय हुए है आप देखे पीडिएफ में डालाबा टेरीग्रम पे पे इसमें देखे मानवा दिकार आयोके आई ये और ये कारिये भी उससे कोपी पेस्ट करके आपको पीडिएफ मिल जाएगा अगली बात अगली बात लिखते हैं धारा 13 धारा 13 धारा 13 में आप क्या समझेंगे धारा 13 में ये लिखावाया कि इसको जात समंदी सक्तियां प्राप्त होंगी तो पता नहीं किस पास सीविल कोर्ट की सक्तियां प्राप्त होती है तो जात समंदी सक्तियां साथ समन्दी यह इसके बाद में इसमें यह लिखावार गिसाब दारा 20 के तेद अपनी जो रिपोर्ट है अगर राजे में मैंने राजेपाल बताया वा तो वो सहीद ऐसा सल्दी से बोला गया होगा जो धारा 20 के तयात, यह जो रिपोर्ट है, यह किंदर सरकार को दी जाएगी, यह आपको ध्यान रखना है, धारा 20, यह 3 धारा आप और यादर रखन चाहिए, धारा 20, रिपोर्ट के अंदर सरकार को, रिपोर्ट के अंदर सरकार को, इंदर सरकार को, एंदर सरकार को, ठीक है एक नट तो मानवा दिकारों के कृते जात समंदी सक्तियां और रिपोर्ट के इन सरकार को अब अगर कारिय की बात कर ले कारिय रिये तो आपको ध्यान अखड़ा की मानवा दिकारों को बढ़ावा देने का रिचार उसके लावा सवतर संग्यान भी लिए जासकता है को इसके पाद की मैंने बताई दी और इसके बाद आपको द्यान रखना किसाब धार होग 30 हैं यहां से फिर आइयोगवालं 첫 denied पिनिस मैंने कर दिया है और यह इंटरनेट का इश्यू है अधरवाइज में आपको दिखाता है कि रास्टे मानवा दिखा रहा है कि कौनकोर एक्स रहे हैं इंटरनेट क्यों नहीं चल रहा है इसका मुझे भी नहीं पता और कुल मिलाके सारे के सारे अपने कमिशन आई वाले अध्यक से ओभी सिवाता देखी लेंगे साकर के तो आज की क्लास में बेसिकली अपने कई सारे कमिशन डिसकस करी लिए और आयोप आप लोगों के क्लास समझ में आई होगी अगर आप चाहें तो अपने इस क्लास को वापस से शुरूआत से लेके एंड तक चुनाव आयोग से बात शुरूख करी क्यों क्यों से अपने उसकी थोड़ी सी सर्चा कर लो आपको सबसे पेले बात करीं चुनावायोग को लेकर नावायोग कि एक बात मैं परकुर्द करें इह दोनों प्रampaud कर लेकर नावल गया कुछ याद हा आप लोगों के है कि नहीं हम तर्फ हैं कि c i2o सब्रू है पसे याद रखना डिक साथ चुनावायो के लिएक यू आर्टिकल आपको डिस्कस करना एक है और लिसे में इसको लेकर कई सारी बातों सीर्ष की गई है वाकिन क्रोट में कर लेते ऐसे आजिए निर्वाचन आयोग है निर्वाचन आयोग को लेकर आपको पता है कि कुछ आर्टिकल से अपने डिसक्स करते हैं अनुछे डिसक्स कर लेते हैं इसको सबसे पहले आर्टिकल और इसके बाद में इसका गठन डिस्कस कर लेंगे कुछ याद आ रहा है तो मैं बोलके बता देता हूं सबसे पहले आपने बात करें साब निर्वाचन आयोग की साब नीर्वाचन आयोग का जो गठन है वो 25 जनुवरी निषूपचास को किया गया 25 जनुवरी का डे इसलिम है तो पुर्ण होई जाता है क्योंकि इस दिन रास्टी मद्दाता दिवस मनाया जाता है इसके बाद मैं अपने बता है कि 1950 जो है बेसिकली 1950 जो है ये टोल फ्री नंबर है इसके बाद आपको मैंने बता है कि अपना कॉंस्ट्यूशन एक पार्सियली लागूआ एक पूर्ण रूप से लागूआ तो 27 नुवंबर के दिन जो भारत का समीधान है ये पार्सियली लागूँ किया गया और 16 अनुशेद अपली केबल हुए उसमें से 324 का अनुशेद भी है गठन आपको बताए दिया 25 जनुशेद को 25 जनुशेद को मद्दाता दिवस 59 नंबर इसके बाद मैंने आपको बता है कि 324 जनुशेद अपने को डिसकस करने है इसमें आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो 324 का जो अर्टिकल है 324 का जो अनुशेद है इसमें 6 बाते बताई गई है 324-1 में आपको तीन बातें बताई गई है पहला S, DC कुछ याद आ रहा है इसका मतलब है supervision फिर direction उसके बाद में control चुनाओ में निदेशन करना उसके बाद में चुनाओ का control नियेंतरन करना और उसके बाद में supervision करना फिर 4 के चुनाओ के बारे में बताया कि आप MLA के चुनाओ करवाए जाएंगे इसके बाद में MP के चुनाओ की बात है राष्टपती के चुनाओ की बात है और उपराष्टपती के चुनाओ की बात है 19-20 संसोदन से पहले चुनाओ अधिकरन की उले किया गया था इलेक्षन ट्रिविनल चुनाओ अधिकरन चुनाओ नयदिकरन जिसको 19 संसोदनी बाद में इसको रिमूव कर दिया कुछ याद आ रहा है चलिए कंसेंट्रेट करी नहीं पाया आप लोग शुरू से बताता हूं वो ध्यान से कर लेना कंसेंट्रेट आयोग को लेकर अपन एक बात देखते कि रिविजन अपने तो रिविजन का प्रियास करता है ठीक है चुरुआत करते है मुझे भी थोड़ा सा एक्टिव होने दो सबसे पहले अपने बात करी चुनाव आयोग पर चुनाव आयोग आपको समझना किसाब चुनाव आयोग के लिए समिधान में ना केंद्रिय चुनाव आयोग लिखा हुआ है ना कुछ और लिखावा यहां पे केवल निर्वाचन आयोग सब्द का उले किया गया है इसके जो आपको अनुछेद याद करने हो 324 से लेकि 329 तक याद करने है और राज्य चुनाव आयोग के समझनी जो बाते हो 243 क से 243 ZA में लिखी गई है फिर आपको ध्यान रखना किसाब 324 का अनुछेद शुरू होता है 324 के अनुछे दूशियां तयार करना इलेक्टल रूल तयार करना साथी साथ में चुनाव में तुपर इविजन करना सुपर टेंडेंथ करना डाइरेक्षन और कंट्रोल SDC के कारिये करना, साथ में च्यार पदों के नाम लिखें, जिसमें MLA लिखावा, MP लिखावा, रास्टपती लिखावा, उपरास्ट इनके चुनाव करवाना, 19 समिदान संसोधन 1966 से पहले, तुनाव नया दिकर्ण का उले किया गया था, जो कि अब रिमूव है, अब हटा दिया गया है, यह 321 हो गया, अब बात करते हैं 322 की, 322 में लिखावा इनका नंबर संख्या और इनका अपोइंटमेंट, संख्या कूंड फिक्स करेंगे, ऑसपती द्वारा, किसके अधीन रते वे, पार्लियांमेंट के लोग के अधीन रते वे, लिखावा था, इसका जो अध्यक्स है, siis member है, वो मुखे निरवाचन आयुखत को बनाय जाएगा, 324 में आपको बता है कि regional जो commissioner है छेत्री है जो प्रादेशिक जो निर्वाचन आयुक थे उनकी बात की गई थी 4 को 4R से आप याद कर लेंगे उसके बाद 324 में कुछ और आपको बात बताई थी कि साब इनके लिए राष्ट पती चुनाव आयुक से कुछ प्रामर्स करेंगे उसके बाद में इसका appointment हो जाएगा 324-5 में मैंने आपको बताई था कि जो निर्वाचन आयुक थे और जो प्रादेशिक निर्वाचन आयुक थे इनकी जो सेवा सर्ते हैं वो राष्ट पती के दुवारा ने की जाएंगी संसद लोग के दीन रहते वे साथ में इनकी पदावदी के बारे में बताया था पदावदी पहले 65 थी और 1991 के बाद में 6 65 कर दी वीमूवल के बारे में लिखावा कि मुखे नयदी जो मुखे चुनाव आयुक थे उनको उसी परकिरिया और उसी आदार उसी रिती पर से इसा एक मामला गोपाल स्वामी का मैंने आपको बताया था नवीन चावला को अठाने को लेकर एक मुद्दावा था उसके बाद में बात करते हैं स्ट्रेक्चर की सरंचना की Erfolg से लेकि 1908 सन्वांति की सिंगल मेंबर बोडी रहा कर दिया तो आपको पता उस समय चुनाओं के पास में थोड़ा सा ओर और बड़न सारी का भाड़ बढ़ गया 1990 में इसे वापस सिंगल मेंबर बोडी बना दिया कि यह चांथ करदिये इसके बाद में अपने बात करी election commission के कुछ मुद्दे क्या-क्या है मुद्दे तो पहला तो यह कि इनकी न्यूकती है वो पोलेजियम के आदार पर नहीं होती है इतना बड़ा पद है और फिर इसकी ऐसे न्यूकती कर दी जाती है तदस्य संक्या इनके लिए कोई fix नहीं की गई constitution में तदस्य संक्या भी वेरी करती रहती है तीफ election commission तो फिर भी ठीक है पर जो अन्य election commission है को कारी अगाल की सुरक्षा नहीं है योग्यता तो कुछ है ही नहीं किसको न्यूकत किया जाएगा कुछ पता नहीं है कि इसके बाद में देखा अपने इसके कारी है कारी यह को तीन-चार भागों बाठके अपने देख लिया सबसे पहले चुनाव करवाना परीशी मन करना सलाकारी कारी है और इसके लावा रास्ट्रे पार्टी दलों को मानने तादिने समंधी कारी है और कुछ अन्यकारी है कि इसमें पहला देखा आपने चुनाव करवाने समंदी कारी में अपने देखा कि आप अधिसूचना जारी करेंगे यह कि चुनाव करवाएंगे और मत करना करेंगे कोड ओफ कंड़क्ट आचार सहीता लागू करना उसका पालन करवाना तीज से लेकर नब्य डेज के वीच में आचार सहीता हो सकती है साथ में वोटर लिस्ट को लेकर आपको पता कि वोटर लिस्ट जो इलेक्रों रोल जो प्रिपेर किया जाएगा उस पर कानून बनाने का ऐसे तो पॉंसिबिलिटी पार्लियमेंट की है और आपको याद रखना कि राज्ये का विधान मंडल भी कानून बना सकता है उसके बार में आपके द्हान करें पारिशी मन सब्सब्सकारों यह से जाएग़ा अनुचेद आपको 32 के याद रखना को सन संतर दोरा अबनाए जाएगी और पारिशीमन आयो की तुम्ड मेंट होग प्रेसीडिठ के द्वारा की जाएगी परिशिमन आयोग में अधेक्स होते हैं, अधेक्स के सासाथ में इसमें मेंबर भी होते हैं अभी तक आपको पताए कि साब च्यार बार परिशिमन आयोग का गठन हो चुका है 52, फिर 62, फिर 72, फिर 72 का 73 और फिर 2002 पुल्दीप सिंग जी के देख्षता में जो परिशीमन आयोग अभी जब्मू के श्मीर के लिए बना उसमें आपको पता है कि रजना प्रकास देशा है उसके देख तो आपको याद रखना मैंने अलग से बताया था इसमें एक अधेक्स होते हैं जो सुप्रीम कोट के अवकास प्राप्त नयदीस होते हैं और अगर सदसे की बात करें इसमें तो एक पदेन सदसे होते हैं अन्य सदसे कुछ सहयोगी सदसे और कुछ नीड होती उससे आपसे सदसे बुला लेते हैं कि अधैन सधसे होते हैं वो आपको पता है सिसी ॔रे इस ट्रिक्ष्टिया किमिशन जो है कि अधें में पांच लोग सभाखे विधान सबाखे में इसीं संथ से मंबर होते हैं कुछ मेंबर होते हैं जो नीड यह साफ से बुला लिए जाते हैं जनगनायूत को बुला लिया तरवेर को बुला लिया या तो द्या इसको लेकर आपको पता है अगर ये बात वहां पे छुट गी तो याद अखना इसके लिए कानून संसत बनाएगी और न्युक्ति रास्ट पती की द्वारा की जाती है इसके बाद आपको द्धान अकना कि अगर परीसिमन आयोगा ने अपनी रिपोर्ट दे दी ओवह court में challenge नहीं कर सकते या आपको ध्यान रखना की इसको court में challenge नहीं कहाजा सकता यह final report हो थे फिर आपको election commission के कुछ सलाकारी कारिये बताए थे इसमें अपने 102, 103, 191, 192 में की चर्चा की 102 में ये लिखा हुआ है तब disqualification के grounds क्या होंगे member के अगर उलाब के पत पे चले गए वो विक्रिचित हो गए वो दिवालिया हो गए भारत के नागरिक नहीं रहे किसी दूसरे राजे में उसने निस्टा ले ली या फिर संसद ने कोई संसद के किसी विदी के तहत वो आयोगी गोसित हो गए दल बदल कर लिया उपर वाले जो पांच बाते लिखी गई है उसमें फैसला 103 के तहत रास्ट पती करेंगे पर तुनाव आयोग से सला लेके करेंगे अंतिम जो बात दल बदल लिखी गई है उस पर निर्ने करने का कारी है लोक्स बात देक्सका होता है इसके लिए स्पेसिक कोई समय टाइम लिमिट नहीं है दल बदल पर निर्ने समन्दीद एक बहुत फेमस केस है कि यो तो होलू नू बनाम जचलू अपने इस पर कभी वापस से बात करेंगे संसद एयोगदा ती नियम 169 भी बनाया गया संसद की दुआरा इसके बाद में होता है अगली बात अगर राज्यों के बात करें तो 191 में अठाने के आधार सारेक सारे लिखे गए और 192 में फिर कोई अठाएगा ये बात लिखेंगे राजनितिक दलों को मानेता देने समन्दिक कारिये में में आपको ध्यान रखना है कि साब चुनाव आयोग राश्ट्य पार्टी और राज्य पार्टी को उनके स्टेटस के इसाब से बतलब कुछ कंडिशन के आधार्पन को इस्टेटस पर दान करता है पहली सर्थ तो यह हो सकती है कि राश्ट्य पार्टी है राश्ट्य पार्टी बनना है है कि चारसो चोशषट का रूर फोलो करना पड़ेगा चसी इसका कि arb से कम फिर चैर स्टेट मैं प्रीच ने और प्लुस चार को इसंट का रूस आपको फोलो करना पड़ेगा तो परसेंट इन्षट को लेनी यह लोक सभा में पासिन राज जोलिगल्म ही हो लग प्राप करनी है या ऐसा हो सकता है कि वह पार्टी कि जो राष्टे पार्टी बनना चाहती है यार वेरियोस स्टेट में उनको इद्वर्थ का दर्जा मिला हो mean aware दो ऊंचालों डिखना की आठ राष्टे पार्टी सांध है इस्ताफना वर्स आपwny करती है आप्स्वादी कम्मिनिस पार्टी के बात कर ली थाषडर्स के इसा इसा और आफे पार्टी थे के लिए और भी आपको पाच सब्धानम见 रखनी है विदान सबाह सब्सबा आप चुनाओ में वोट और दो सीट में आपको बताई है दूसरी विदान सभावली सर्थ में तीन परसेंट सीटे या तीन सीटे जो भी ज्यादा हो वो प्राप्त कर ले लोग सभा आम चुनाव में 6% seat या 1 seat प्राप कर लें लोग सभा की 25 seat में से 1 seat प्राप कर लें या फिर 2011 में एक सरजोड़ी कि लोग सभा या विधान सभा के जो आम चुनाव होते हैं उसमें 8% आप वेलिड वोट प्राप इसके बाद आपको बता है मैंने अन्यकारी है अन्यकारी में हिंसा हो गई लूट पार्ट हो गई कुछ भी हो गया तो चुनाव को रद कर दिया जाता है ऐसे राज्ये जहां पर राष्टपती सासर लगावा 356 के तैत उन राज्यों में इलेइक्शन करवानने है या नहीं खरवानने है इसको लेकर सिफारस देने समंधिकारी कह जाता है फिर अपने देख़ा है इसाप सबसे लंबीकार ये कालवाले सबसे चोटे कालवाले एक मातर महिला रमा देभी किनोंने पत्तप रदेव़यतियाँ पतर दिया फिर थोड़ी से अपने EVM के बारे में बात की Electronic Voting Machine के बारे में 1982 में पहली बार इसका केरल के पर रूप से पर रूर विदांसबाद चेतर से इसका पहली बार परियोग किया RPA Represential of People Act 61 की धारा में Amendment करके और EVM के concept को अपनाया इसके बाद election reform के लिए कुछ committees अपने डिसकस करी इसमें आपको द्यान रखना गी संयुक्त संसद्य समीथी बनी 1972 में तार कुंडे कमेथी बनाई गी 1975 में उसके बाद में दिनेस पोस्टवामी समीथी बनाई कि इन्होंने चुनाव सुधार को लेकर एक सबसे महत्तोपुन शिफारिश दी किताब मुख्य रूप से तो आपको द्यान रखना कि ये election commission को बहुँ से निकाई इन्होंने बनाने की सिफारिश करी जो अपने पास में जो वोटर कारड है उसकी इन्होंने सिफारिश करीअच Свाब यह फोटर वाला वोटर कार्ड कार्ड होना चाहिँ है इसके बाद में इन्होंने दो से अधिक स्थानों करनने की समंधि सिफार चुछक लाली यह सारी सारी बात चुनाओ सुर्दार की कमेटी इज की ओगई थिर अपने बात करी अगला पने दूसरा आयोग जो अपने डिसकस किया कि तो सी एजी का मतलब कंप earn tahu नोट नोट कंट्रोलर कंट्रोलर और ओडिटर जनरल ओफ इंडिया तीए जी भारत के समिधान के भाग पांच के अध्याई पांच के अनुचेद 148 से 151 तक मेंशन किया गया है कि ये जी को लेकर सबसे महतुपन आर्टिकल आर्टिकल 148 है आर्टिकल 148 में 6 बाते रूप से मेंशन की गई है जैसे भारत का एक राष्ट पती होगा ये बात अनुचेद 22 में मेंशन की गई है 148 में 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 148 एक में इनकी जो अपोइंट मेंट है वो राष्ट पती दौरा की जाएगी उद्रा सही ता दीपतर के साथ में इनकी न्युक्ती होगी अटाना उसी ground पे उनी मेनर्स के साथ अटाय जाएगा इस पे सुप्रीम कोट के नियाधीस को अटाय जाता है कारियकाल जबरजस्तिका अपने लिख दिया है जबरजस्तिका मतलब constitution में इसका कारियकाल खास में से नहीं किया गया 655 कारियकाल लिख दिया कुछ फेक्ट अपने जो डिसकस किये वहां पे मैंने बताया एक साथ पद का जो है वह 1858 में के एक्ट से आया उसमें नाव महालेखा प्रिक्षत था और फिर एडमंड डूमंड है नाम के वेक्ति पहली बार सीजी बनाएगे लिस्ट में भी पड़ने देखा था एडमंड ड इसकस किया िनकी सपत और परतिग्यान है अ परतिग्यान के राश्चपति द्वारा इनको सपत दिलाए जाएगी परतिग्यान और सपत में क्या डिफ्रेंट्स होता है एक आपने देख लिया कि तीशरी अनुसुच में के प्रारूप का डिसकसन है ना केवल सपत लेंगे पर सिग्डेचर भी करेंगे, इनकी सपत के लिए सेम वही फॉर्मेट है, जो सुप्रीम कोट के निया दिश के द्वारा सपत ली जाती है, एक सौटालीस तीन मेन के वेतन के बारे में देखा, वेतन संसत के द्वारा फिक्स किया जाएगा, और अगर संसत फिक्स नहीं करती है तो उतना वेतन मिलेगा, क्यों की अनुशुची जो में मेंन किया गया है, पद पर आने के बाद में Time कारी परीवरतन नहीं किया जाएग 148-4 में अपने देखा सेवा निवर्ति के बाद में यह अन्य पद्ध पर नहीं जा सकते अन्य कोई जोप आप नहीं कर सकते 145 में देखा इंट्रेस्टिंग की एक तो विभाग का नाम लिखावा आई आई एडी इंडियन अकाउंटर डिफेंड सर्विस का सर्विस तो नही सर्वा सर्थे हैं किनकी एक तो सीएजी की प्रसासनिक सकती और दूसरा आई एडी भारतिये लेखा प्रिक्षाव लेखा विभाग इनकी जो सेवा सर्थे हैं वो राष्टपति द्वारा तय की जाएंगी किसे प्रामर्स करके खुद सीएजी से यह आपको ध्यान रखना ह उसके बाद में 146 में देखा कि सीएजी के जो प्रसासनिक खर्चे है वो बारत की संचित निभी पर भारित होंगे संचित निभी पर नगे वो और डूटी का पालन किया जाएगा जो संस्तिए करती है और अगर संसद नहीं ते करें तो जो आज़्यादी के पहले भारत जो ढमीनियन था और जो प्रान्तों के समय मालिका प्रिक्षक service के जो करतवे थे और तो सारे के सारे करतवे हैं वो पालन किसके दवारा है जाएंगे सादार पर अगर सियेजी के कारिये देखे तो बहुत सारे कारिये हैं पहला कि केंदर की संचीत निधी संची निधी संसाशी चेट्र जहां पर गिधान सबाया है उनके संसी निधी ईखा परिक्षा करेगा कि एअगेεταιर सरकार की आख्रिक्ष्मिंग निधी ँप tampoco सरकार का लोग लेका किसका परिक्ष्म करेगा राज्यस्वा के डिपार्टमेंट से विभाग है इनमें ट्रेडिंग देखेगा इनमें बेलेंसीट देखेगा इनमें भुगतान संतुलं देखेगा तुलंपतर देखेगा और अन्ये अनुसंगी लेका प्रिक्सा करेगा है तिर राजश्वय रेवेन्यू संबनीद बात देखेगा केंदर और राज़ी दोनों की इसमें प्राप्तियां देखेगा और अक्ष्पेंडिचर देखेगा आज साथ टेक्स की बात में देखेगा कि टेक्स का निर्धारण संग्रेंड डी सी ए determination के बाद में इसका collection और allocation ठीक तरह से वाकिक नहीं वाया है इसके अलावा आपको पता है कि साथ अन्य लेखा परिक्षा भी कर सकता है जो सभी निकाय और प्राधिकारी प्राधिकरन हैं जो की ग्रांट लेते हैं अनुदान प्राप्त करते हैं उनके लेखा परिक्षन भी किया जा सकता है इसके लाव आपको याद दखना है कि जो सरकारी जो कंपनीज है सरकारी कंपनी सरकारी जो कंपनी होते हैं इन सरकारी कंपनीयों के लेखा प्रिक्षा इसके द्वारा किया जाते हैं या कोई अन्य निगमिया निकाय हैं जो चाहते हैं किसाब हमारा लेखा प्रिक्षा भी किया जाए तो लेखा प्रिक्षा किया जा सकता है इसके अलावाद केंदरो राजुय सरकार की जो लेंदेन जो परेक्षन है जिसमें रास्ट प्रति मों माणगा जाए उन्य लेका परिक्षन भी कर सकते हैं सात में एक राष्पतिया राज्यपाल कहें तो वह ऐसा हो सकता है कि इस्तानी निकाय के लेखा प्रीक्षा भी इनके द्वारा किया जा सकता है सात में जो टेक्स है जो कर है या सूलक है इसका सुदा अगम होता निर्धारन और सर्टिफिकेट और आपको पता है कि सीए जी का जो सर्टिफिकेट होता हूँ होता है इसके बाद बात करते हैं उच्छे देख सो पचास की यहां पे लिखावागी संग और राज्यों के लेखाओं का प्रारूप फॉर्मेट 50 में फॉर्मेट लिखावागी फॉर्मेट वह होगा जो राष्ट्रपती से कंसल्ट करने के बाद में राष्ट्रपती से डिसकस करने के बाद में सीएजी फिक्स करें उसके बाद में मैंने आपको बताया कि 151 में किसाब संप्रिक्षा परतिव्यदन audit report audit report center के मामले में राष्टपती को दी जाएगी और राज्यों के मामले में राज्येपाल को और ये रस्पेक्टिव ये विधान मंदल में और वो पारलियमेंट में इसको रखवा देंगे आपको ये ज़रूर ध्यान रखना कि तीन रिपोर्टे CAG सब्मिट करता है एक विनियोग लेखा पर अपोपरेशन पर एक फिनेंस अकाउंट पर और दूसरा पब्लिक अंडर्टेकिंग पर ये थ्री रिपोर्ट परजेंट करता है अब साब जब रिपोर्ट आ गई तो आपको एक चार्ट बताया था कि साब पहले अगर पैसा आपको खर्च करना है तो गौभर्रमेंट बजट लायेगी बजट पार्लियमेंट पास करेगी औरकार खर्च करेगी उसकी जाच पि ये जी करेंगे CAG रिपोर्ट वापस राष्टपति को देंगे की यह ईतल समीति की भातत अपने आपे कर ली बाही सदस्य होते हैं और जो आवसेक्टा पढ़ति है ठीया जाता है क्या कॉब साथ में आपको पताए कि सब सीएजी है वो 3 is efficiency, economy और effectiveness, performance audit भी कर सकते हैं इसके साथ ही बारत के जो सीएजी है वो अपने जो लेखा परिक्षा सहीता है और नियमावलियों खुच से तैयार करेंगे पर अन्य नियमावलियों सहीता अगर तैयार करनी है तो सरकार से permission ली जाएगी इस पादरंग के action के बारे में पर ने बात कर ली साथ ही है कि सीएजी जो गूब सर्विसेज होती है जो सिक्रेट सर्विस इंठेलीजेन्स होती है उनका लेखा प्रिक्षा तो नहीं करता है सक्षम परा दिकारी का परमानपतर जरुशू कर लेते हैं प्र आपको या दिखना है कि ॐ ॐ ुपकराइध सब्सक्राइधन नहीं होता है वो एक 67 प्राढ दिकारी होता है इसका मतलब सिद्रान चीद है संसद के प्रथिया जवाब दे कि कोई भी मंतरी प्रतेक्स को फोटेट कि कर सकते हैं कुछ नीजी पेसे वर ऐसे होते हैं जिनकी भी ओडिट द्वारा की जा सकते के अंदर सकार कुछ नीजी पेसे वर नुक्त करेंगी कुछ निगम और उनकी जो ओडिट है वो करेंगे तो नीजी पेसे वर पर उनकी नुक्ति जब के अंदर सकार करेंगी तो सीजी से सला लेग और साथ ही साथ में चाहें तो CAG उनका पूरक लेखा भी कर सकते हैं पूरक उनका मान के चली कि आप सप्लीमेंटरी ओडिट कर सकते हैं कुछ ऐसे पेस कुछ ऐसे बोडीज है जो कोई लना देनी CAG से इसका हम लोग खुचे कर लेंगे ओडिट करवा लेंगे जैसे RBI हो गया कराम में कि CAG की रिपोर्ट है यह ना एक्षन का अदार है ना रिलिफ का अदार है उसके बाद में बात करें CAG मालेका की जीए मालेका नियंतरन की समीधान में पहली बात तो इस पद्दकाईव लेक नहीं है फिर आपको बता है कि 1976 में जब वो DPC में परिवर्टन हुआ एल के जहा समीती की सिफारिश पर तो का की लेक खांकन और ओडिट को अलग लग बाड़ते हैं के अंदर सरकार के लिए के लिए सारे काम करेंगे राज्यों ने मना कर दिया हमारे पास इतना पैसा नहीं कि मोड़ीट अलग करेंगे के अंदर के लिए जो CGA करता है और ओडिट का काम यह जी द्वारा किया जाता है साथ में आपको याद रखना है कि साब यह जो CGA है यह हर एक विभाग में इंटेग्रेटेड फाइनेंशियल एडवाईजर रखता है और इनके नीचे मनें CEO बताए सीनियर आपको अकाउंट ऑफिसर बताया अकाउंट ऑफिसर बताया फिस जूनियर काउंटेड यहां अपना लड़ीची तक गए है 1968 में जो शेकिंड ए आर्ची आई तो उन्होंने सुझाओ दिया कि ओडिट बोर्ड का गठन करना चाहिए ओडिट बोर्ड में एक प्लस दो सदस्य होते हैं एक अधेक्स और दो सदस्य इनकी न्युक्ति है वो सीएजी के द्वारा की जाती है साथ साथ आपको ध्यान रखना की सीएजी ऐसे वेक्तिव को न्युक्त करेगा जो बहरी पेशिवर लोग हैं जिनको अच्छी अक्सपरिटीज है अपने काम में हैं इसके बाद अपने बात करी लोकपाल की लोकपाल का मतलब आपको ध्यान रखना कि सिकायत निवारन तंतर के तरह है इसके अलगलग देशों में अलगलग नाम है जैसे प्रसाष्णिग नयायले फ्रांस में प्रोकूरेटर रूस में प्रसाष्णिग नयायले फ्रांस में और ओम्ब्यूट्समेन स्वीडन में तो यह जो उम्ब्यूट्स में सब्द है स्वीडिस वासा का सब्द है और इसका मुद्धा जनता की सिकायत को सुनने वाला भारत में जो सब्द है यह लक्षमिमल सिंग की द्वारा धिया गया गया और शिफारीस लोकपाल की सबसे पहले पर्थम परसास्निक शुदारायोग इन्होंने का कि के अंदर के इस्तरप्र लोकपाल और राज्यों के इस्तरप्र लोकपाल को बनाया जाना चाहिए इत्यास की बात करें तो पहले बिल से लेकर चोथी लोकपाल में 1968 से और 2011 तक तस बार बिल को इंट्रोड्यूज किया चुका है 1968 में जब इंद्रा गांदी जी थे उस समय इंट्रोड्यूज किया गया उसके बाद में जाके पारीत हुआ और उसके बाद में एक जनवरी 2014 को रास्पतीजी ने इस्ताकसर किया और शोला जनवरी 2014 को लागू किया गया जब यह common cause पनाम union of India, common cause NGO, supreme court interference किया तब जाके कोई 2014 में लागूआ, 2019 में established हुआ, पहली बार में उपती अगर एक बात उस टाइम अगर आप ध्यान रखना चाहिए तो रख सकते हैं, आप 160 सोल वास सम्विधान, 100 दिन बिल भी लेकर आये थे इसके लिए, कि हम लोगपाल को सम्विधान में जगर देंगे, पर ऐसा जिस प्रकार लोगपाल को लेकर इतना बड़ा, वा ऐसा उन्होंने अपनी कुछ ऐसा बड़ा काम किया नहीं है, अब लोगपाल बिल जब पारित हो गया, तो फिर अब इसकी निउपती को लेकर बाते हैंगी, कितने सदस्य आयोग हैं, इनके सदस्यों में क्या-क्या योगता ही होनी चाहिए, तो इनकी विशेशता देखें तो ए चाहर जो मिंबर है, वो नियाइक परस्ट बुमी के होने चाहिए, नियाइक परस्ट बुमी का मतलब होता है, कि हाई कोर्ट में कम से कम से स्टिस देंग के, और चाहर जो उसमें एक SC से, SC से, BC से, अलप संक्य को और एक मैला, और इक मैला होने को पांच होगे, पर दो पन एक साथ भी तो हो सकते हैं, महिला है, इसी की भी तो सकती है, बाहपती के लिए Vin slightly में टाइक साभी सूपरीम कोट में यहां तो मुखियन इदिस हो या रह चुकी हो, या कम से कम से कम सूपरीम कोर्ट में जज़् हो, या रह चुकी हो ? समाज में से कोई प्रभुद वैक्ती हो जो बहुत Imminent personality हो जिनको कम से कम 25 वर्स का प्रशाशिंगनबव होना चाहिए क्या योग्यता इस इंपोर्टन है कि क्या योग्यता मलब कौन नहीं बन सकता ऐसा वैक्ति नहीं बन सकता जो हो 42 वर्षे कम किया यूँका है ऐसा नहीं बन सकता कोई जिसने कोई पॉलिटिकल पार्टी चे कोई रिलेशन रखता हूँ यह सारे मेंबर इनके सदसी नहीं बन सकते इसके बाद में पड़ने देखा कि इनका पॉइंटमेंट जुक्ति वड़ी इंट्रेस्टिंग राष्ट पती करेंगे वारंट किसे और एक समीति की सिफारिस पर करेंगे और समीति में किते लोग होंगे एक प्रदानमंत्रिय इसके लिए सर्च कमेटी में साथ मिंबर इसमें से कम से कम 50% मेंबर है से स्टी ओबी सी महिला से होने चाहिए रंजना प्रकास देशाई इस कमेटी के तो सर्च कमेटी इसके चेर परसन बनाए गए और उन्दती बटाचारी आपको मैंने बताया और पीएसी के पूरुवा देख्स ललीत कुमार साब इसके सदस्य बनाए गए उसके बाद में रंजीत कुमार इसके एक मेंबर थे इसक जाके तर्च कमेटी जब रिकमेंड करती है तब जाके इनकी न्यूक्ति की जाती है इसके बाद आपको बता है कि लोकपाल का जो सभाप्ती होता है इसको सुप्रीम कोड के मुखे नहीं इसके बराबर का दरजा होता है इसके जो सद्दस से होते हैं को सुप्रीम कोड जज मतलब नया पद है अगर आपको complete पद हो गया तो तीन माँ पूर्वा ही नया पद बढ़ने की कारवय शुरू कर देनी चाहिए कोई यूटी में परसासक नहीं बन सकते कोई लाब का पद नहीं ले सकते अगर रिटार वनिक बाद में चुनाव लड़ना तो पात साल तक वेट करना पड़ेगा उसके बाद में आप चुनाव लड़ सकते हैं अटाने के लिए एक अलगी इनका मेकेनिजम सिस्टम है अधार कदाचार या अक्षमता हो गया कि शुरू संसद की किसी भी सदन से हो सकता है प्रपोजल और है कि सब्सक्राइड मेंबर चाहिएंगे रास्टपती सुप्रीम कोट से जाच करवाएंगे और उसके बाद इनको अटा दिया जाएगा इनका वे संची निपर भारित होगा मु पर दाइरे में कौन आता है को दाइरे में नहीं आता है दाइरे में प्रधानमंत्री आएंगे पुर्व प्रधानमंत्री बैंगे प्रधानमंत्री के चार चीजी नहीं आएंगी एक इनके आयार इंटरनेशन लेशन नहीं आएगा एक बाई या अंत्रिक सुरक्षा को लेकर मुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् का इसके बाद आपको ज्यान रकना कि शाब पूरोर केंद्रिय मंतरी आएंगे सारे केंद्र केंद्र आ जाएंगे अखिल भार्ती सेवा के डिकारी आ जाएंगे त circumstant direct VOC में बूर जाएंगे शांचज पूरव विद्धायक वुंषत न faleiकि जाएंगे सब्सक्राइब कोछ नहीं आएगा तो आपको पताएक सब्सक्राइब राश्ट्पति नहीं आएगे पूरा पावर है इन तीन मा में लगबग जान्थ पूरी करने का इनका पॉसीजर होता है रिपोर्ट है राष्टपति को दी जाती है इसके बाद आपने पड़ा सी चेंट्रल विजलेंज कमिशन जिसका नाम है केंद्रिये सत्रक्ता आयोग है कि एंधरिये सत्रक्ता आयोगे क्साम इधिक बोड़ी है स्टेच्वेट्री बोड़ी है और आपको पता है객 क्साब बश्टाचार रोकने के लिए 1962 में समिधान सभागेसाद से क्या संत्ठानम क्या देखस्ता में ए मैच मेंटी बनाई संत्ठानम समीथी है संतानम समीति में आपको पता है कि टोटल इसमें मेंबर की संक्या संतानम समीति में आठ मेंबर और इसमें आपको पता है कि क्या संतानम थे इसमें संतोस भासू थे इसके बाद में इसमें इकाराम पालिवाल थे इसमें आर के खतील कर थे इसके मेंबर थे और इसने सिफारिस करी कि आपको एक के दिवीची का गठन कर लेना चाहिए और फरवरी 1964 में चीवीची का गठन कर लिया गया और इसके बाद यह कारिये मतलब यह माले की ग्रेम मंत्रा लेके गठी तो गठी तो क्या हो एक आदेस से बनाया गया इसके बाद मैं आपको ध्यान रखना है कि साब इसका एक्ट है वो 2003 में पारित किया गया और जब यह तीन पारित किया तो उसमें आपको जाना है कि इसमें टोटल अध्याय पांच है और धारा सताई जो अपने डिसकस करी है रास्ट पती का जो अध्यादेस हो 25 अगस्त 1908 में को आया और संसद ने अब जादेस होता तो उसको पार्लियमंट फिर लो में परिवर्तित कर सकती है तो पार्लियमंट ने 11 सित्वह दोजार को इसको लो में परिवर्तित कर दिया इसको बदल दिया कि उसके बाद अपने देखा आयो का स्ट्रेक्चर आयो की शरंचना टीवीची का है IST तीन नाम तीन सदसे सारा तीन यह कहती है कि इसमें एक प्लस दो अधिक्स फॉर नो नो से ज्यादा सदसे नहीं होंगे न्युक्ति आस्टपति करेंगे कि लिए देधार में यह इसमें लिखा कि अगर न्युक्ति की जाएगी समय कि सिपारिश पर की जाएगी पड़ानमंत्री होंगे फ्रे मंत्री होंगे और लोक्स वाई पुम्हें रहें निता होंगी अगर कोई पद्द खाल ली है तो यह माना जाएगा कि अपोईंडमेंट को धीमाने निकोसित कि या जाएगा और अगर ऐसा है कि साब वीपक्स का नेता ही नहीं है तो दूसरा सबसे बड़ा दल है वो समझा जाएगा कि वीपक्स का नेता ही है योगेता मैं आपको बताए कि साब इनके लिए जो पेसल सब्सक्राइब आपको पता है वे समय का निधी यह पर शासन में पर फिर वीथ थैद्य या कोई निगम कंपनी इसमें अन्य पर सासनिंग उन्भी होना चाहिए आपको पताएगी लिखावागी साथ यह जो मेंबरेन का जो टम उफ ओफिस कारीकाल होता हो च्यार पैसेट होता है यह यूनिक कारीकाल है सीवी से च्यार प्लीक पैसेट आपको याद रखना है साथ में आपको याद रखना है कि इस पद पर पुने नियुक्त इनकों नहीं किया जा सकता बट प्रदस से हैं वो अगर अध्यक्स के पद पर आते हैं साथ में आपको ध्यान रखना किसके हटाने का प्रोशीजर धारा में अपड़ने डिसकस किया और इसमें मैंने आपको बताया था कि जो इनका आधार है वो साबीत कदाचार या समर्थ था है राष्टपती सुप्रीम कोर्ट की जांत के बाद अटाएंगे अगर ये आधार है तो सुप्रीम कोर्ट किस अनुचेज से तैस जांत करेगा 145 के तैस जब तक जांत चल रही होती है तब तक राष्टपती साहब इनको निलंबित कर सकते है बट दिवालिया नेतिक अधमत कि अन्य वेत्तनलाब का प्राप्त कर ले मानसी का सारी एक्षमत आ जाए तो बिना जाच के भी हटाया जा सकता है ुवीस जो सेंट्रल विज्लेन्स कमिष्नर है वो यूपीचिं के अध्यैक्त की एक्वली स्टेटस पर रहें गे और जो अन्य सदस्az願 वो एक्ट है 98 उसके तैज जो मामले आते उनके परिवेक्शन के कारिये करना जब सीबिए जांच कर रही होती है इडी जब जांच कर रहे होते हैं तब साथ आपको या दखना कि स्टीवी सी के पास स्वेम की कोई जांच अजेंशी नहीं है यह जांच करवाते हैं उनकी कारियों का प्रिवेक्शन करते हैं कि सलात देने समदीद कारिये करते हैं कि अधिकार छेतर इनका बहुत बड़ा है अखिल वार्तिर सेवा के अधिकारीओं साथ में गुरूप एक अधिकारियों के खिलाफ जांच कार्यायों के अधिकारीओं के लेते हैं तारोजनिक छेतर की जो बेंक है उसमें स्रेणी 5 के उपरके जो अधिकारीयों की जांच और i-बहाज नाबाड में स्रेनिक और से उपर के अधिकारिओं की जांच करते हैं इसे कोई भी कार्मिक अधिकारी जो डीय उनका 2700 रुपएयसे ज्यादा उड़ के जांच inge इनकी रीपोर्ट राष्टपति को डी जाती है, राष्टपति पार्लेमेंट मना ही और अगर आप खुप शिकायत करना भी कर सकते हैं और इसका आपको मैंने लोगों भी बता है आख लेड़ें के वेबसाइट बेपने बात करीए अब बात करते हैं केंद्रिय सूचना केंद्रिय सूचनायोग 2005 केंद्रिय सूचनायोग 2005 जो अदिनियम है इसमें आपको पता है किसा आप कई सारी धारा हैं कई सारे आर्टिकल अपने आपर डिसकस किए इसमें बेसिकली आप देखेंगे तो धारा बारा से अपनी शुरुआत होती है कि सद्धस्यों की सरंचना कितनी होती है इनकी ख्याले कैसा है तो धारा बारा बेसिकली अपनी आपर डिसकस करने वाले है राबारा में लिखा होता है कि इसकी सरंचना वन प्लस टेन मेकजिमम हो सकता है राश्टपती द्वारा की जाएगी राश्टपती सम्मीति की सिफारिश पर करेंगे प्रदान मंत्री होंगे और मन्नोनित कोई मंत्री केविनेट मंत्री होंगे है अगली बात बताई थी आपको बारा में अधिक्षन निदेश्चक और जो परबंदन का कारी है मुखे निरवाचनायक के द्वारा के जाएगा मुखे सूचनायक के द्वारा और मुखे सूचनायक की साहिता देने के लिए कि योगेता के बारे में कुछ खास मेंशन नहीं है इसमें कोई अगर आपको विशेश अनुबव है इस्पेशल क्वालिफिकेशन है तो आप यहां पे मेंबर बन सकते हैं अधिक्स बन सकते हैं तो आपको पता है कि मुख्याले दिल्ली और नहीं दिल्ली का आपको बता दिया अंदर और अन्य इस्तान पर भी इस्तापित किया जा सकता है सपत राष्ट पती के द्वारा दिलाए जाती है तेन्योर 13 में इनकी पदावदी के बारे में लिखा हुआ तो आपको इध्यान र सपत की अगर बात करें तो सपत राष्ट पती द्वारा और ट्यागपत्र भी राष्ट पती को दिया जाएगा इसके बाद में धाराथ 14 में लिखा हुआ कि किस प्रकार से सूचना आयुक्त और मुख्य सूचना आयुक्त है इनको हटाय जाना तो सेम ग्राउंड है जो आपको पहले ओ लेडी मैं बता चुका हूँ राष्ट पती द्वारा थाबित कदातार या समरता होगी तो सुप्र जोजन में लगेवें पांच क्या सारी एक्षमता है अन्य कोई अन्य ही तरते हैं तो ऐसी इस्थिती में इनको बिना जाच के प्रसिडेंट द्वारा दिया जाएगा इसमें आपको बहुता द्या था कि इसको है इसको अच्छे से अक्ष Kelli क्रते क्या ह। करते क्या में के कारिए में आपको आपा अगर आप सूचना दी हो या फिर आपको सूचना दे दी हो या फिर आपको सूचना में ज्यादा समय लगा दिया हो इसी स्थी में आप यहां पर सिकाईत कर सकते हो और यह हुआ कोई जरूरी नहीं कहलें लेकि के उन्नरा में जाएंगे दोनों separate लजते हैं यह स्वेम भी आपको बता कि ध्यान दे सकते हैं कि साब गलत हो रहा कुछ इंके पास अब यह जांज करते हैं तो वही सीविल नायले कि समान सकती है होती है और यह ऐसे मामनों भी जांज कर सकते हैं जहां पर ऐसा है कि साब यह कानून से एसंगत मामला है हारा उननीस में फिर खास अपने बताया साथ कि और फिल को लेकर पहले पियाई और फिर वरिष्ट पियाई को फिल कि जाएगी इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि साब हारा ट्वंटी में जुर्माना और यहां पर लिखाओ कि साब जो जुर्माना वह 250 प्रतिदिन खिर आपको मैंने सूचना परकट की सीमा बताया थी कि सूचना किते दिन में परकट की जा सकती है तो अगर सामाने परिष्टिती है तो 30 डेज लगेंगे अगर सूचना पियाई उसे संब्दी तो प्लस पांस डेक्स्टा कर देंगे पूचना अगर थर्ड पार्टी की है 40 दिन और आपको मैंने बताया कि कोवीड के समय मालो ओस्पिटल में आपको पूचना एक साब सलेंडर है या नहीं है एक व्यक्ति की जान जा रही है तो फिर ऐसे में ओभी सी बात है कि 48 गंटे में आपको अगर जीवन मरन का कोई परसने जीवन के दिखार समदी तो 48 और में आपको सुझना दी जाएगी कोई प्रारूफ फिक्स नहीं है आप किसी भी भासा में इसके लिए आवे दिन कर सकते हैं बीपियल के लिए तो फ्री है बाकी 10 रुपीज आपको सुझ दरना प इतिया की फॉर्म होती है नेशनल इंस्टिटूशन पोर ट्रांस्पर्मिंग इंडिया और रास्टी भारत परिवर्तन थेंस्ता है इसमें आपको ध्यान रखना है किसा आप जो गठना वो एक जनवरी 2000 को किया इसके आदेस के बाद में आदेस आया कारी कारी आदेस इसके के स्टान पर सब्सक्राइब किया गया इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि इसका गठनी क्यों किया गया तो आपको पता है कि साथ इसका कारी यह निति आयोग में निति निमान में सयोग करना इसात में निति इंपुट परदान करना इंडिया को बढ़ाना आपको पता है कि यह जो निति आयोग बनाया गया निति आयोग बोटम अप्रोच टॉप पर चलता है जैकि रोप टू बोटम पर चलेगा इसके स्ट्रेक्चर के बारे में आपको ध्यान रखना कि इसके इसक दान मंत्री द्वारा नियूक्त उपादेक्स होंगे एक इसकी संचालन परिशद होगी एक इसकी चेत्री परिशद होगी और यतनी मुदोगन इप्टाने के लिए सदस्य होंगे, जो कुछ सदर्थ मेंबर होंगे, पदेन सदस्य होंगे विशेसामंत्री सदस्य होंगे एक इसके में आपको CEO होंगे कारी इसको मैंने आपको अच्छे से बताए दिये इनकी उद्दे से बताए दिये, दो इसके अटेज ओफिसे अपने बात कर ली इसके बाद में अंतिम बात करेंगे, अपन मानवा अदिकार Human Rights Act 1993 की इसमें टोटल आठ अध्याय 43 दाराए है इसमें इसमें तीन सेंस्ताओं का उले किया गया है एक National Human Rights Commission का एक State Human Rights Commission का, एक Human Rights Court का एंप उले किया गया है अब आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले धारा एक बताती है संक्षित नाम जिसका नाम है Human Rights Protection Act पिस्तार संपूर्ण भारत में इसमें लागू कबसे होगा 28 सेप्टम्ब्र 1993 में को मानवा दिकार दीवस कब मनाया जाता आपको दस दिसमाद क्यों मनाया जाता एक Resolution 217 आपको मैंने बताया है वो आपको याद करना है धारा दो में कुछ परिवासा है में इंसन की गई है इसमें आपको पताया है कि साब Human Rights Commission की परिवासा है साथ में Human Rights मानवा दिकार की परिवासा तू ती में या दो घह में बतायी गई है एक National Human Rights Commission के बारे में बताया है कि धारा तीन में राज्य मानवा दिकार आयो कावन लेकिया गए धारा 21 में मानवा दिकार कोर्ट की बारत की ये धारा 30 में इसके बाद अब को ध्यार रखना की राष्टि मानवा दिकार आयो कि धारा 3 गर्षार से इसका इस्टेक्स लिए इसका सरंचना है उसमें एक प्लस साथ 10 से 10 से 5 साथ होते हैं ऐसे एक तो अधेक्स होंगे, पांच इसमें मेंबर होंगे, और साथ इसमें पदेन सदस्य होंगे, तो एक इसके अधेक्स है, सुप्रीम कोर्ट के या तो मुख्य नयदिस या कोई भी नयदिस हो सकते हैं, बाकी बचे पांच में से दो सदस्य होंगे, वो नयाइक पाद से पीछे बतते हैं उसमें स्टिया बता दिया तो बीसी आए हो गया हो गया है अलब संक्यक है पालदिकार सरंक्षण है दिव्यांग कमिशन है इसके बाद में आपको जाँ दिखना कि इसका एक मास अचीव जो मुखे καरी-कारी दिखारी होता आयों का मुखेले दिल्ली और केंदर शलकार के अनुमोदर के बाद में किसी ने मंत्री देख्ष होते हैं लोक्स बात देख्ष प्लस विपक्स के नेता उस वापती विपक्स के नेता और ग्रह मंत्री आज साथ आपको वोट लगवाया कि अगर सुप्रीम कोट या हाई कोड़ का कोई सिटिंग जज इसका सदस्य बनाया जा रहा है तो भारत के मुख्य नयदी से आपको कंसल्ट करवाना पड़ेगा कंसल्ट लेके फिर कर सकते हैं अगर कोलेजिये में कोई पद रीक्ट है तो यह नहीं माना जाएग एक साब एमाने हो गया अब यह तो गड़बड हो गया और यहां पर आपको बताएक साब विपक्स के नेता का मतलब द अगर साबीत कदाचार या ऐसमर्था होती है तो सुप्रीम कोट जाच के बाद अटा देंगे दिवालिया है प्रवेत नियोजन है पानशी के सारी सिथिलता है ऐसे में जो हटाय जाएगा वो विक्रिचीत है तो बिना जाच के टाह जा सकते हैं या प्राशी दोर इसके बा अरशी है कि जो पदावद्य हो तीन सत्तर होगी चाह और सब्स्ट्चे वर देख से हो ठीकी के पातर हो सकते हैं इसके बाद में धारा बारा आयो के कारीये मैंने बताया रज्य जो मानवा दिकार मामलों में जाग रूपता फैलाना जेलों का नियर्क्षन करना मानवा दिक आजाच समंधी सकतियां जब यह जाच करते हैं किसी मामले की यह राज्य करते हैं कि तो सजार तो नहीं दे सकते प्र हां तौन जारी कर सकते हैं रिकोर्डिंग कर सकते हैं गवा को बुला सकते हैं तरह कामिक बात करते हैं धारा 14 की धारा 14 में लिखावा अन्वेक्षन समंदिकारी है यह आपको नहीं करना है धारा 20 रिपोर्ट के इंदर सरकार को दी जाएगी धारा 20 के तैथ और इसी के साथ ही आपका मानवा दिकारायोग भी पूरा और पांच बज़ के सामको पांच बज़ के कुछ मिनट पे साइद क्लास शुरू करी थी वापस सुबह के पांच बज़ के पांच 23 और अपनी क्लास पूरी हो गई है मैंने कोशिश तो यह करी कि आपको सारे सारे फेक्ट साथ में याद करवा दिया जाए पर फिर भी बहुत सारी चीज़ें जो रही जाती है इसके लिए आपको अगर कुछ और अच्छा कंटेंड मिलता तो आप और भी देख सकते हैं मैंने तो एक बार यह प्रियास किया कि कि आपको यह अच्छे से आयोग डाइमेंशन यूपीए सी और पीए सी अगर कोई परिक्षा देते हैं किसी एक परिक्षा को अपर ने फोकस नहीं किया सारे के सारे डाइमेंशन मतलब जो परिक्षा हैं आप यह रहेंद देंगे वो परिक्षा हैं आपकी ठीक से स्वोल कर पाएं आप में इतना सारा आपने डिसकस कर लिया इसके नोट्स अगर आपने प्रिपेर किये तो ठीक बात है नहीं नोट्स आपने प्रिपेर किये तो तेलिग्राम आप लोगों ने जोइन कर रहा हूं नहीं जोइन कर रहा हूं नीचे में लिंक डाल रहा हूं वो जोइन कर सकते हैं साथ ही साथ में पॉलिटी के जो सारी क्लासेस हैं जिसमें प्रसिडेंट करवा दिया पारलियमेंट करवा दिया लेट लेजिसलेचर हो गया ग कुछ नए टोपिक और साथ में जो पंचाय तिराज वाले कुछ टोपिक ऐसे इनकी भी महराथन लेके डिटेल के साथ में महराथन का मतलब निप्टाना रिटेल के साथ में सारे आयोग आपको और करवा दी जाएंगे तो लिए बहुत लंबा समय अपन साथ रहे आप लोगों ने करें देखी नोट्स आपने प्रिपेर कर लिए होंगे नहीं करें तो फिर इसके नोट्स आपको टेलिग्राम पर मिल जाएंगे जैसे वायों की मिलें तो लिए मिलते पन अभी नेक्स क्लास में आप पढ़िया र नेक्स आपका क्राम्झे किय और हो इसके मैं पाल्स से लिए